आप यहाँ पर सारे ही जो एजुकेटर से उनका जो एक्सपिरियंस है उसका अच्छी तरीके से इस्तेमाल करें फिल्स कमिस्टिम मैं जब आप यहाँ पर तीनो सब्जेक्ट्स को बहुत अच्छ तरीके से मास्टर करते हो तो आपको यहाँ पर conveniently JE में अच्छे नमबर लाने का मौका मिलता है तो make sure कि आप यहाँ पर कभी भी किसी एक सब्जेक्ट को लेकर आगे ना बढ़ें तीनो सब्जेक्ट आपके हाँ पर स्ट्रॉंग होने चाहिए ठीक है और साथे-साथ यहाँ पर आप हमारे साथ में further connected रह सकते हैं टेलिग्राम चैनल के उपर आप मेरी profile को follow कर सकते हैं आप ताकि आपको वहाँ पर भी जो मैं classes लेता हूँ उनका भी notification right time मिलते रहे और अगर आपने बायाचांस यहाँ पर अभी इसके बारे में नहीं देखा है तो एक बार इसको जा कि देखना बच्चों live daily.me.je के उपर हमने यहाँ पर physics chemistry maths का पूरा syllabus आपको यहाँ पर पढ़ाय हुआ है और उसको freely available करा दिया है तो this is the best resource for your jee preparation जो आपको यहाँ पर free में unaccardly jv team ने create करके दिया है make sure कि आप इसको बिलकुल भी miss out ना करें अगर आपको किसी भी topic में दिक्कत आ रहे है या फिर आपका backlog बायचांस create हो चुगा है किसी भी topic का तो आप इस particular एक single link के थुरू उन सभी chapters को tackle कर सकते हैं सभी ने यहाँ पर मेहनत करके free and quality education access करवाना काफी एक मुश्किल task होता है luckily we are able to do that आप सभी बच्चे को भी यहाँ पर फायदा काफी हो रहा होगा ऐसा मुझे पूरा यकीन है ठीक है और आप सभी बच्चे जानते होंगे unaccardly subscription के बारे में भी अगर आप यहाँ पर एक level और help चाहते हैं उपर वाली help चाहते हैं in the sense कि आपको यहाँ पर entire ecosystem अगर चाहिए क्योंकि आपको यहाँ पर live classes तो यहाँ पर भी मिल रही है लेकिन आपको unaccardly subscription के उपर क्या मिलता है unaccardly subscription के उपर आपको live and interactive sessions मिलते हैं जहाँ पर आपको doubt अगर कभी भी आते हैं तो उसी समय वो tackle हो जाता है उस समय handle हो जाता है और काफी interest के साथ में वहाँ पर पढ़ाई आपको आगे बढ़ाते आती हैं क्योंकि वहाँ पर monotone बिल्कुल भी नहीं होता है और यहाँ पर किसी भी educator की classes में जानने के लिए कोई restriction नहीं है आप किसी भी batch में किसी भी course में जाके अपनी पढ़ाई आगे बढ़ा सकते हो so that is the freedom which students enjoy and that is the reason कि इतना amazing result बच्चों नहीं हाँ पर निकाल के बताया है so make sure कि आप भी अगर यहाँ पर transition कर रहे हैं तो आपको पता होना चाहिए कि यहाँ पर plus और iconic आपके असमें दो options होंगे iconic में आपके साथ में हाँ पर बच्चों additional facilities जो होती है जैसे कि यहाँ पर personal coach आपको मिलता है आपको यहाँ पर study planner मिलता है और अब आपको यहाँ पर unacadion branded notes भी मिल रहे है तो यह सारी चीज़े आपको काफी help करती है अपने preparation को आगे बढ़ाने में आप समीर live के साथ में यहाँ पर अपना subscription का purchase करेंगे तो आपको maximum possible discount भी मिलेगा आपके सारे revisions यहाँ पर जो होंगे वो आपके short notes के through ही होने वाले है make sure कि आप पहले lecture से ही उनको ready करना start करते है ठीक है alright with this advice let us begin our discussion on trigonometry सारे बच्चे यहाँ पर हमारे साथ में जो जूट चुके हैं जल्दी से मुझे बताएं कि आपको क्या यहाँ पर right angle triangle के अंदर trigonometry का idea already लग चुका है yes we already have the idea कि trigonometry कैसे work करता है तो उसी को हम यहाँ पर आगे समझना चाहते हैं लेकिन थोड़ा सा थोड़ा सा यहाँ पर वैसे मैं live chat में देख पार हूँ बच्चे बोल रहे हैं कि उनका favorite chapter है trigonometry I hope that remains your view towards the end of the playlist as well यहाँ पर जो playlist आपकी create होने वाली है यहाँ पर जो पूरा एक course के तरह से आपको यहाँ पर present किया जाने वाले पूरा trigonometry chapter I hope कि आपको end way भी यही बोलते हैं कि trigonometry आपका favorite chapter है ठीक है क्योंकि इसके अंदर कई सारे यहाँ पर हमारे discussions होने वाले है जहाँ पर आपको कई सारी चीज़े याद भी रखते हैं कि जरूत पड़ेगी ठीक है लेकिन कुछ observations है अगर हम पहले इनको discuss करेंगे तो हमें यहाँ पर एक basic feel आती है कि trigonometry पढ़ने का main reason क्या था या फिर यह जो branch of mathematics basically develop होई है वो क्यों हुई है ठीक है तो यहाँ पर सोच के देखो हमारे पास में अगर let us say यहाँ पर यह figure जो है obviously मेरे पास में जो है केवल एक triangle की तरह बनाओ है लेकिन मैं आपको कहना चारूँ कि यहाँ पर AB जो है मानलो कि आपके उसमें एक बहुत ही बड़ा building है अगर AB आपके समें बहुत ही बड़ी building है तो क्या आप उस building की height find करके दिखा सकते हो इस तरह का challenge हमारे पास में अगर है तो क्या हम actually building के उपर चड़ेंगे क्या spider man की तरह मैं जो है tape लेके चड़ूँगा पूरी building को यहाँ पर नापने के लिए है ना वो किया जा सकता है no doubt वो किया जा सकता है लेकिन यार वो इतनी महनत जादा हम क्यों करेंगे क्या हमरे पास में कोई दूसरा रास्ता नहीं है कि हम यहाँ पर बिना बहुत technologically advanced हुए है ना या फिर बिना mutation के भी यहाँ पर जो है इस task को complete कर पाए है ना अगर यह बहुत बड़ी building है अगर यह बहुत बड़ी building है तो अगर मुझे इसकी height find करनी है तो बहुत ही एक amazing idea हमारे पास में होता है ठीक है हम यहाँ पर करते क्या है हम एक बहुत दूर से बहुत दूर रही है और इसको हम usually theta से represent करते हैं now there is one trick that we can use which we have studied in our junior classes which is called similar triangles which is called similar triangles ठीक है तो मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ मैं यहाँ पर एक छोटी सी stick है या फिर एक बहुत ही छोटा सा एक rod introduce कर रहा हूं रास्ते के अंदर ठीक है अरड़ी मैं यहाँ पर देख रहा हूं मैं इस observation point स अरड़ी अपने building का top देख रहा हूं ठीक है लेकिन अब मैं क्या कर रहा हूं एक छोटी stick introduce कर रहा हूं ताकि मुझे उसी line में इस stick का अपर end भी नजर आए और उसी के आगे चलके मुझे उस building का top भी नजर आ जाए अगर मैं इस तरीके से stick को place कर पाता हूं तो मेरे पास अब यहाँ पर होगा क्या मेरे पास यहाँ पर basically दो similar triangles बनते हुए नजर आएंगे एक similar triangle आपको यहाँ पर नजर आएगा with the help of the building जिसका नाम क्या रख सकतों में यहाँ पर ABC जो आपको यहाँ पर सबसे बड़ा triangle है उसके अंदर एक side length actually हमारी building वाली है और एक और यहाँ पर triangle देखो सबसे छोटा वाल triangle जो है आपके पास में which is PQC यह जो PQC हमारे पास में एक triangle बन रहा है इसके अंदर अच्छी बात क्या है अच्छी बात यह है कि हाँ पर हमने तो stick या फिर जो rod इस्तिमाल करी है वो तो बहुत ही छोटी है तो हमें उसका length पहले से पता है उ और जो भी distances हमें यहाँ पर horizontally सड़क की उपर या फिर horizontally earth की उपर count करने होते है उसके अंदर जाद हमें परिशानी नहीं होती है हमें दिक्कत आती है जब हमें उपर जाने की जरूत पड़ती है तो हम यहाँ पर कौन कौन से distances further निकाल सकते हैं हम यह देख सकते हैं कि जिस त stick को इस तरीके से place करना है ताकि आपको उसी direction में अब stick का जो upper end है वो भी दिखने लग जाए तो मतलब यहाँ पर अब decide क्या होगा यह जो particular हमारा एक stick place करने का तरीका है उससे distance of stick from observation point यहाँ पर अपने आप select होने वाला है ठीक है लेकिन यह भी मैं measure कर सकता हूँ यह जो horizontal distance distance x है इसको भी मैं measure कर सकता हूँ what can I further measure मैं यह भी देख सकता हूँ कि मेरा foot of perpendicular है from the top मतलब जो building का यहाँ पर जो lower most point है वो कितना दूर है मेरे observation point से वो भी मैं काफी आसानी से measure कर सकता हूँ so I have in all three distances which can be measured very easily with the help of these three distances now we can actually answer the सवाल जो हमने starting में आप से पूचा था वो क्या थ कि building के height कितनी है और ऐसे सवाल आपने heights and distances एक जो application होता है trigonometry का वो आपने 10 वी class में बहुत बार किया हुआ है और वो actually यहीं से start हुआ हमारे जो पूरा यह idea है कि trigonometry यहाँ पर important क्यों हो यहीं से start हुआ है आप यहाँ पर देखो कि मेरे पास में similar triangles यहाँ पर बन रहे है जो similar है किसके triangle PQC के good thing is कि हमारे पास एक ही unknown यहाँ पर आपके पास में side length है which is the height of the building और दूसरे जितने भी हमारे यहाँ पर lengths है triangle के वो हम पता कर चुके है हम यहाँ पर practical measure करके उनको पता कर चुके है ठीक है तो सोचो यहाँ पर ध्यान से कि हम मैं क्या क्या ratios लिख सकता ह अगर मेरे दो triangle similar होते हैं तो यहाँ पर आपके corresponding sides का ratio से हम होता है तो मेरा जो यहाँ पर AB corresponding vertical side है उसके corresponding छोटे वाले triangle में side कौन सा है वो मेरे पास में L length है जिसकी value मैं जानता हूँ मैं जानता हूँ क्योंकि rod तो मेरे हाथ में थी ठीक है मैं इसके length जानता हूँ कितनी है दूसरी बार आपको यहाँ पर बेस का distance है observation point से यह है y के बराबर इसका भी length है बड़ी आसानी से क्योंकि ground के उपर है तो measure कर सकते हो कोई tension नहीं और obviously आपके यहाँ पर जो end point है जो ground के उपर है stick का उसका distance भी हाँ पर आपको पता है which is equal to x तो हमारे पास में यहाँ पर जो perpendicular upon perpendicular is equal to base upon base करेंगे तो यहाँ पर हमें अब l y और x की मदद से हमारी building की height successfully पता चल जाएगी l into y upon x and this is this is the idea जिसने हमें यहाँ पर हमें नी हमारे जो पूरवजे है ना उनको basically यहाँ पर प्रेरित किया है ना उनको motivate किया to develop something like trigonometry क्योंकि यहाँ पर वो क्या notice कर रहे है यहाँ पर वो यह notice कर रहे है कि यार अगर इसी के बीच में मिर पास में एक दूसरी building होती या फिर ले के साथ में similar करके निकाल सकता था मतब फिर से L और X की मतब से ही मैं यहाँ पर यह जो बीच वाला एक extra tree आ रहा है बीच में उसकी भी height बता सकता हूँ बस मुझे क्या करना पड़ेगा उस tree का जो base है वो कितना दूर है मुझे पता करने की जूरुत पड़ेगी ठीक है मेरे पास में हाँ पर L और X तो change होने वाले नहीं है यह जो Y का value यह change हो जाएगा तो उसके according मेरे यहाँ पर tree का जो height है वो भी निकल के आ जाएगा So what we observe in this particular arrangement is कि हाँ पर ratios basically equal आ रहे हैं because similar triangle लेकिन यह depend किस पर कर रहा है यह जो ratio का value है यह change कब नहीं होगा यह ratio का value change तब तक नहीं होगा जब तक यह angle आप change नहीं करते तो हमें यहाँ पर basically अब angle पर dependency create करवानी है हमें बोलना है कि यह ratios जो है हैंने कहीं ने कहीं इस angle के साथ में linked है अगर मैंने angle change कर दिया तो फिर हाँ पर यह जो perpendicular और base के ratios है वो भी change हो जाएंगे ठीक है तो हम यहाँ पर अब इन ratios को theta के terms पर लिखना start करना चाहते हैं क्या अब हम इन साइट्स के ratio को नाम देना चाहते हैं हम इनको नाम देना चाहते हैं ठीक है और हमारे पास में क्योंकि यहाँ पर जब भी इस तरह के practical scenarios होते हैं हमेशा हमारे पास में जो है right angle triangle की create होता है अगर मुझे यहाँ पर कोई बहुत बड़ी building या फिर बहुत बड़ा tree जो है उसके height अगर निकाल नहीं है तो right angle triangle हमारे पास में यहाँ पर create होता है है न प्रैक्टिकल ही अगर यहाँ पर सोचो तो इसलिए यहाँ पर हम जो आज यहाँ पर study करने वाले हों क्या है हम यहाँ पर अपने trigonometry पूरी right angle triangle के अंदर ही study करने वाले है ठीक है लेकिन ज foundation that thought will lay the foundation for upcoming lectures ठीक है और यहाँ पर ही आकर आपका basically जो है right angle triangle में class 10th का पूरा syllabus wrap-up हो जाता है है न वो जहाँ wrap-up होता है वहाँ से आपका class 11th का syllabus start होता है ठीक है but good thing is हम यहाँ पर क्योंकि आप just stringonometry पढ़ना start कर रहे है ठीक है so we will discuss a few ideas which you already know and obviously जैसे कि यह आला idea भी काकि सारे बच्चों को अलड़ी पता होगा and जो में यहाँ पर अब further आपको नाम बताने वाला हूँ वो भी obviously कई सारे बच्चों को पता होगे जैसे कि हमने यह आपर ratios हैं यह कहीं कहीं important है हमें पता चल चुका है और यह ratios कब तक change नहीं होगे जब तक मैं यहाँ पर अपना angle change नहीं करूँगा तब तक यह ratios change नहीं होगे ठीक है जैसे कि अगर मैं यहाँ पर एक और छोटा triangle introduce कर दूँ लेकिन यह angle change ना करूँ ठीक है यहाँ पर यह A1 यहाँ पर रखते हैं ठीक है तो हम यहाँ पर जो नाम रखना है वो हमने क्या क्या रखे हो है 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 रीकॉल कर पा रहे है सारे बच्चे सबसे पहला obviously sign theta आपका favorite chapter था है है ठीक है यह जो हमार पास में ratio create होता है उसको हम basically sign theta बोलते है मतलब basically opposite वाले को हम denote कर सकते हैं पर perpendicular T से जो adjacent है उसको denote कर सकते हैं base B से और जो hypertenous है उसको हम denote करते है हँहाँ से तो हमार पास में sine theta की value कितनी आती है यह आती है हमारे पास में opposite upon hypotenuse मतलब P upon H, ठीक है, वैसे cos theta, है ना, जिसका full form क्या होता है, cosine, वो value कितनी आती है, base upon hypotenuse, और जो आपके उसमें हाँ पे tangent theta, जिसको लिखते कैसे है, tan theta, ये value कितनी आती है, ये हम दे ratio किसका, ये नाम किसको दिया है, ये basically एक ratio का नाम है, किसके ratio का नाम है, triangle की sides के ratio का नाम है, ठीक है, और triangle की concilii sides का ratio लेते हैं, तो tan बनता है, तो perpendicular और base लेते हैं, तो यहाँ पे tan बनता है, ये हमने नाम खुद से दिये है, ये हमने नाम दिये हैं, इसके बिछे as such, आप अगर मुझसे कुई proof पूछ होगे, तो वो नहीं है, मेरे पास में, है न, sin theta, मतलब p upon h, होता है, मैं आपको ये ग्यान दे सकता हूँ, और आपको ऐसे के ऐसे उसको लेना पड़ेगा, ठीक है, alright, so हमारे पास में triangle के सारे ही sides का ratio important था, तो हमने उनके नाम रख दिये, फिर हमें याद है, याँ रेशो है, तो रेशो दो उल्टा भी हो सकता है, तो हमने उल्टा करके, जो यहाँ पर reciprocal करके, जो यहाँ पर हमारा ratio create हो रहा है, उसके भी हमने नाम रख दिये, sin theta, हैना अब यहाँ पर theta देखो, introduce करना जरूरी है, theta introduce करना जरूरी है, theta के terms में आपर नाम रखना जरूरी था, क्योंकि अगर यह change हो जाएगा, तो ratio change हो जाएगा, अगर यह आप same रखते हो, तो ऐसे कितने ही triangle बना लो, कितना ही छोटा triangle बना लो, कितना ही बड़ा triangle बना लो, आपके यह जो ratio ही यह change नहीं होने वाले है, P upon H का value, क्यों? Similar triangle, अगर आप यह आप यह similar triangle की idea को actually समझ चुके हो, तो आपको भी समझ में आगया है, कि आप यह अगर triangle में छोटा कर दूँ, तो भी sin theta का value change नहीं होगा, क्योंकि theta change नहीं होगा है, yes, similar triangle की वाज़े से हम यह basically constant चीज notice कर पा रहे है, तो हमने यहाँ पर reciprocal करना start किया, हमने बोला कि sine का reciprocal करके कुछ नया नाम देना पड़ेगा, तो हमने उसको kozec नाम दिया है, ठीक है, इसका reciprocal हमने kozec बोला है, obviously reciprocal कर रहे तो है, H upon P बोलेंगे, है ना, उल्टा कर दिया, जो cos theta है, उसका reciprocal हमने secant बोला है, sec से उसको denote करेंगे, तो यह hypertonus upon base हो जाएगा, और tan का reciprocal हमने co tan बोला है, मतलब cot जिसको हम represent करते हैं, यह आपका base upon perpendicular होता है, ठीक है, तो यह कुछ ratios हमने decide कर दिए, इस से आधा ratios हम create नहीं कर पा रहे थे, आगर और create कर पा रहे होती हैं, तो हम और भी हापे नाम देने के लिए ready थे, नाम की कोई कम जी नहीं थी, लेकिन अब ratios खतम हो गए, तो हमने हापे 6 ratios बिसकली अपने decide किये होए हैं, clear है सारे बच्चों को? Yes? Alright, right angle triangle देखके, अभी भी आपकी दिमाग में सबसे पहले जो आता होगा, वो क्या होगा? पायतोगरस थेरम हमारी दिमाग में सबसे पहले वैसे भी आता है. तो हमने हापे realize किया, अगर मैं right angle triangle में अपने ratios को, कुछ लोग कुछ नाम अलड़ी दे चुका हूँ. और अगर मैं right angle triangle में already पायतोगरस थेरम भी जानता हूँ, तो कियों मैं इन दोनो thoughts को merge करूँ? और जब हमने इन दोनो thoughts को merge किया, तो हमारे पास में क्या निकल कराईगी? हमारे पास में निकल कराईगी कुछ fundamental identities, fundamental identities हमारे पास यहाँ पर develop होती है, एक right angle triangle के अंदर, जिसमें सबसे famous, सबसे simple, sin square theta प्लस cos square theta आपका 1 होता है, sin square theta प्लस cos square theta आपका 1 क्यों होता है? because, पायदोकरस थेरम वाला idea से हमने यहाँ पर अपना discussion start किया है, हाँ सोचों यहाँपर हमारे पास में ध्यान से देखना सारे बच्चें, हमारे पास में यह जो AB है, जिसको हम P से perpendicular से denote कर रहें, यह जो BC है, जिसको हम base B से denote कर रहें, और है जो hypertenuous है, जिसको हम H से denote कर रहें हैं, अगर मैं यहाँ पे P, B और H में relation लिखने की कोशिश करता हूँ then we all know कि यहाँ पर पायतगर उस तरम कैसे work करेगा कि P square plus B square yes or no? कैसे work करने वाला है P square plus B square जो है आपका H square होगा ही होगा और क्योंकि अब मैं हाँ पे अगर H square से पूरी equation लिवाइड कर देता हूँ तो कोई मना नहीं कर सकता हूँ मुझे अगर मैं H square से पूरी equation लिवाइड कर दूँगा तो मेरे पास मैं आएगा P upon H square and plus B upon H square is equal to 1 and interestingly अभी इनी ratios के तो हमने नाम रखे हैं तो उनके हाँ पे इस्तिमाल कर लो P upon H हमने किसको बोला था P upon H हमने किसको बोला था sine को बोला था B upon H हमने किसको बोला था cos को बोला था ठीक है तो P upon H और B upon H को जैसे आप यहाँ पे replace करते हो sine और cos से आपके आपके अच में एक जो है theta के terms में एक बढ़िया सी fundamental identity create हो जाती है which is sin square theta plus cos square theta is equal to 1 which is basically pythagoras theorem it is basically converted format of pythagoras theorem clear हो रहे है सारे बच्चों को है ना ये भी कई सारे बच्चों को बता होगा तो यहाँ पर जल्दी से इन चीज़ों को देख लेते हैं फिर करेंगे हम questions तो आप यहाँ पर मेरे solve करने से पहले भी सारे questions का answer live chat में दे सकते हैं अगर देंगे तो बहुत अच्छा लेगा मुझे तो यहाँ पर सारे बच्चे attentively सारे questions को भी solve करेंगे apart from listening to the theory obviously हमारी पहले identity जो हमें याद करना है that is sin square theta plus cos square theta is equal to 1 बोलने का तरीका change किया है कि अब हमने पहले हम यहाँ पर sides के terms में बोल रहे थे अब हम यहाँ पर ratios की terms में बोलना start कर रहे तो ratios के क्योंकि नाम है तो हमने नाम लिख दी इसका नाम sin theta है इसका नाम cos theta अब यहाँ पर हमारे पास में और भी दो identities हैं एक identity हमारे पास में tan square theta is equal to sorry tan square theta plus 1 is equal to sec square theta यह कहां से आया यह भी पायताग्रस theorem ही है किसी और चीज़ से divide कर दिया होगा शायर एक बड़ चेक करके देखते हैं ठीक है फिर से आपके असमें अगर यह perpendicular है यह अगर आपके बेस है और यह आपका अगर hypotenuse है ठीक है तो आप हैंपे relation कौन से create करते हूँ आप relation create करते हूँ यहाँ परपेंडिकलर square plus b square is equal to x square यह तो पाइधाक्रस तरह हमको पता ही है फिसली बार हमने h से divide किया था इस बार b से divide करो इस बार b square से divide करो b square से divide करो तो आपके इसमें क्या आएगा p upon b का whole square plus 1 is equal to h upon b का square and let us now look at let us now look at the ratios जो हमने अलड़ी यहाँ पर लिखे हो है p upon b हमने किसको बोला है p upon b हमने किसको बोला है p upon b हमने यहाँ पर tan theta को बोला है ठीक है और क्या चीए मुझे यहाँ पर तो यहाँ पर तो tan theta आ जाना चीए यहाँ पर tan theta मतलब tan square theta आ जाना चीए और h upon b क्या है h upon b क्या है देख लेता है नहीं वार क्या दिक्कत है h upon b हमारा secant है h upon b हमारा जो नाम है वो क्या है, secant theta तो वहाँ पे डालते हैं, और हमारे पास में अपनी दूसरी fundamental identity ready हो जाती है, which is tan square theta plus 1 is equal to secant square theta, और इतने ही आसानी से, literally 3 step के अंदर, आप अपनी third identity भी ready कर सकते हो, which is 1 plus cot square theta is equal to cosec square theta, कैसे करेंगे, फिर सिहाँ पर आपके उसमें, जो p square plus b square है, वो h square के करते हैं, तो 1 plus b upon p, k square is equal to h upon p, k square, ऐसा create होता है, तो आपका यहाँ पर यह बनता है cot, और यह बनता है आपका cosec, तो इसे के साथ में आपकी जो तीनों identities हैं, जिनके उपर आपने महरत already, हासिल करके रखी है, yes or no, आपने class दस्वी का board नहीं दिया है, इस बार, लेकिन इसक आप जो है, ऐसा valid proof नहीं रहेगा, कि आपने महनत करी थी, आपके इसमें जो result आएगा, वो questionable रहेगा आपकी बार, क्योंकि आपके actual papers नहीं हो रहे है, but I guess that is good for everyone, ठीक है, actually यहाँ पर जो है, हमारी जो सेहत है, है न, वो ज्यादा important है, ठीक है, so आप अगर यहाँ पर यह सो लेटर, rather than die today, ठीक है, तो बेटर यह है कि हम यहाँ पर अपने आपको अगर प्रूव करना चाहते है, तो आगे यहाँ पर बारभी में प्रूव कर लेंगे, है न, जेई में प्रूव कर लेंगे, या और आगे जाके कभी प्रूव कर लेंगे, ठीक है, दस भी गई तो इंग्रेंड है, है न, आपको पता है यहाँ पर, कि यार यह तीन आइडिल्टीज होती हमारी जिनको हम फंडामेंटल आइडिल्टीज बोलते है, ठीक है, और आपको यह सारे नाम भी पता होंगे, ठीक है, एंड कुछ तो यहाँ पर जो है, आपको स्कूल डिचलने, इतने बच्चे जो यहाँ पर शॉटकट इस्तिमाल करते हैं, इसको याद रखने के लिए, I don't think कोई भी करता होगा, है कि न, क्या ज़रूत है, मतलब, क्या ही है, मतलब, यह साइन थेटा मतलब, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपॉन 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 होता है, ठीक है इसके लिए इसके लिए पंडित बंदरी प्रसाद ऐसा कुछ बोलने की ज़रूत है, ठीक है, अल्रैट चलो, लेकिन बच्चे को अच्छा लगता है, इसलिए हाँ पर टीचर्स दसी क्लास में बता देता है, लेकिन अब हम बड़े हो गए, ठीक है, अब हम बड़े हो गए तो यहाँ पर जो है, ज़ादा कोशिश करेंगे कि हम questions ज़ादा ज़ादा solve कर पाएं, अल्रैट, great, लेकिन अभी यहाँ पर और एक दो चीज़ें में discuss करना चाहरा हूं, before we actually move on to the questions, and which is, कि हमारे पास में जो ratio से उनको हम अगर थोड़ा और अच्छे तरीक से study करेंगे, ठ ठीक है, ओहो, यह लगांगे, repeat होगे के, ओहो, चलो को यह बात, यह slide extra है, है न, इसको जाने दो, हमारे पास में, एक slide यह, एक slide यह, और एक slide यह, ठीक है, हाँ, तो यह तीनो entities हमारे cover हो चुके है, sin square वाली, tan square वाली, और cot square वाली, great, alright, तो यह था extra ही, इसको जाने दो, हा sin का reciprocal जो है, उसको हमने कोजेक बोला है, और cost का reciprocal है, उसको हमने हापे secant बोला है, हो सकता है कि हमें question solve करते समय, इन values को आपस में exchange करने से फायदा मिले, तो याद रखना इस बात को, इस बात को याद रखना, आपने हापे यह कई बार किया हुआ होगा, कि यार cot दिख रहा कि अगर हम solve करना start करते हैं, और अगर हम यहाँ पर करते जाएं, करते जाएं, कुछ ने कुछ करके answer तो आ जाता है, but important thing is, कि with practice, हमें एक ऐसा राश्ता select करते आना चाहिए, which is the shortest path, यह ना, क्योंकि हाँ अगर हम मेहनत करते हैं, तो trigonometer में इधर उधर करके, कुछ ने करने से हमें जादा जल्दी answer मिल सकता है, ठीक है, और एक, तो हम यहाँ पर फिर से आज भी बहुत सारे question करने वाले हैं, आपको वो सारी चीज़ याद आ जाएंगी, एक पूरे साल का, एक तरीके से आपका recap होने वाला है, एक single lecture के अंदर, ठीक है, और तो reciprocal system यादे सारे बच्चों को, reciprocal entities यादे हैं, एक और combination आपको याद होना चाहिए, और वो सभी बच्चों का favorite होता है, क्योंकि मेरा भी था, अगर आपको tan, seek and, caught, इस टाइब की चीज़े अगर बहुत सारी दिखाई दे रही है, अपने question के अंदर, और आपको यहाँ कुछ prove करना है, तो आ which is this thing, अगर आपको यहाँ पर tan नजर आ रहा है, और आपको tan अच्छा नहीं लगता, तो आप उसको sign upon cost लिख सकते हो, और अगर आपको caught अच्छा नहीं लगता, तो आप उसको cost upon sign लिख सकते हो, yes, yes or no, हाँ, तो इतने सारे बच्चे agree कर रहे हैं, बिल्कुल क्योंकि मैं इसा ही था, मैं भी यही काम करता था, अगर मेरे पास में कोई भी एक अजीब सा दिखने वाला question आता था, पहले sign cost में change करते हैं, फिर देखा जाएगा क्या करना है, ठीक है, हालकि कुछ question बहुत amazing होते हैं, कुछ question ऐसे होते हैं, जिनको sign cost में अगर आप change करते हों तो और अटक जाते हैं, और मेरे खाल से वो सवाल सबसे आता जो हैं, दिमाग में हमरे रहते हैं, आज भी हम एक सवाल करने वाले हैं, जो आप सभी बच्चों को याद होगा, literally याद होगा कि और ये वो सवाल है, जो हमने किया था class में, डस भी class में, ठीक हैं, तो बताना सारे इस थोट के साथ में, क्योंकि हमने यहाँ पर जो sin theta लिखा था, वो लिखा था हमने अपना perpendicular upon hypotenuse, जो हमने cos theta लिखा था, वो लिखा था हमने कितना, base upon hypotenuse, और आपका जो tan theta है, वो कितना है, perpendicular upon base, तो literally आप यहाँ पर divide करके देख सकते हो, अगर आप यहाँ पर divide करते हो, sin theta upon cos theta, तो वो ही आता है, literally आता है, perpendicular upon happiness and base upon happiness, आपका happiness cancel हो जाएगा और यह P upon B आता है, बास वन में आ रही है, तो इसलिए हम यहाँ पर जो है, यह बोल पाता है, यह हमारी जो है, कोशन वाले identity है, कि आपका tan theta, जो है, it can be replaced with sin theta upon cos theta, and similarly इसका reciprocal, कि cot theta can be replaced with cos theta upon sin theta, ठीके, इतना knowledge अगर आपके पास में है, तो आप बहुत amazing questions कर सकते हो, ठीके, क्या knowledge, fundamental identities का अगर आपके इसमें knowledge है, तो आप बहुत amazing questions, trigonometry के आप करना start कर सकते हो, and let us begin, let us begin with a simple one, okay, तो यहाँ पर questions का, आप यहाँ पर लड़ी लग गई है, है न, आप आपको यहाँ पर बहुत सारे questions solve क Alright, हाँ जी questions के उपर आचुके हैं, सारे बच्चे यहाँ पर, I hope pen paper के साथ में ready है, ठक तो नहीं गई है हाँ पर, physics और chemistry पढ़ पढ़ के, mathematics में आज हमारा नया chapter स्टार्ट हुआ है, पहले दिन से ही हाँ पर आप पकड़ के रखो सारी चीज़ों को, okay, principle of mathematical induction, class alone में, पढ़ principle of mathematical induction, and इसलिए फिर मैं पढ़ा नहीं पाता हूँ, alright, ठीक है, अंकुर की query थी है, हाँ जी, हाँ ये 10th में था ना, अरे बिलकुल, अरे रजनी, यहाँ पर मैं तो कह रहा हूँ कि, आज जो भी सवाल हम करने माले, अगर आपको लगे किया, ये मिरे 10th में नहीं किया, तो म सवाल है, अरे ये तो NCRD में था, अरे ये तो RD में था, अरे ये तो RS में था, अरे ये तो जो है, टीचर ने क्लास में कराया था, ये तो हमारे boards की paper में आया था, boards का इपर दुआ नहीं आपका, sorry, ठीक है, pre-boards में आया था, ठीक है, alright, A for Akshay, अच्छा है, चलो, बढ़ी आ एक बार चेक कर लेता हूँ, यहाँ पर में, कि यहाँ पर आपका answer के अनिकल करा रहा है, 2 cos theta, I guess, is the right answer, यहाँ पर कुछ भी खास काम नहीं करना है, आपको किवल LCM लेना है, LCM लोग है, आपका answer आजाएगा, कैसे आएगा, यहाँ पर देखें सार बचे, हमारे पास LCM ले Now, if you open this, 1 plus cos theta का whole square, आपके पास हमें यहाँ पर जो है, काफी एक बढ़िया expression create होने वाला है, sin square theta plus 1 plus cos square theta plus 2 cos theta, है ना, बिल्कुल भी यहाँ पर बड़ा नहीं हो रहा है, solution, बिल्कुल गभणाने के ज़रूत नहीं है, cos theta into sin theta, ठीक है, तो हम क्या बोलेंगे, identity दिग गई, द तो sin square theta plus cos square theta आपका हो जाएगा, क्या, 1 के बराबर, और यह आपके पास में और एक 1 है, तो यह तीनों चीज़े मिलके कितने हो जाएगे, 2 के बराबर, और आपके पास में उसके साथ में क्या है, आपके पास में 2 के साथ में है, 2 cos theta, तो आप यहाँ से 2 common निकालोगे, और ultimately आपका 1 plus cos theta ऊपर नीचे से cancel हो जाएगा, and we will get our answer, दिख्या, आगर आपने मुझसे पहले solve कर लिया है, तो बहुत ही बढ़िया बात है, अगर मेरे साथ साथ solve कर रहे हो, तो भी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, तो हमारा answer यहाँ पर क्या बना चाहिए, 2 cos theta हमारे यहाँ प yes, alright, a for atma, a for atma, a for atma, a for atma आपके दिवांगे कहां से है, alright, so आगे बढ़ते हैं यहाँ पर, आगे बढ़ते हैं, let us do the second question of the day, हना, second question is this, क्या यह सवाल भी आप फट से एगदम से करके दिखा सकते हूं, cos a upon 1 minus tan a, plus sin a upon 1 minus cot a, ABCD में से क्या आपका answer निकल कराना चाहिए, जल्दी से सारे बच्चे बताएं, and along with that also, tell in short, क्या आपने क्या approach इस्तमाल करी, I think हैं यहाँ पर, हम काफी अच्छे से इसका explanation दे सकता है, हना, क्या किया आपने इस question को solve करने के लिए, वो भी यहाँ पर live chat में जरूर बताएं, okay, okay, Samy is from Bangladesh, all right, बेटा, welcome, good to know, that we are able to help people, even outside India, great, यार, काफी अच्छा लगता है, यह सब सुनके, बहुत सारे बच्छे इहां पर ओलोरी जो है, D option तक पहुँंचे हैं, बहुत सारे बच्छे D option तक पहुँचे हैं, क्या आप भी उन में से एक हो, जल्दी सी यहाँ पर चेक करो, यहाँ पर आपको जो idea इस्तमाल करना है, वो यहाँ पर हमने सब से पहले आपके साथ में disclose क पन्ने वाला यहां पर यहां पर कॉसे अपॉन हने माईंस साइन ऊपॉन कॉसे ठीक है और वैसे ही अगले में कॉऻ्ठ नज़रा लाएगा तो उसको भी हाप पर जो है आपका solution काफी है ना number of steps count करें ना है आपके number of steps count करें कितना हमने जगे ले लिए उतना जो है नहीं देखना यहाँ आप देखो ध्यान जए अगर आप यहाँ पर पहले that is created यहाँ पर भी LCM लो यहाँ पर LCM लेने के बाद में आपके इसमें जो नीचे sign आएगा वो पलटके ऊपर जाएगा तो यह उपर जाएगा तो यहाँ पर भी COS से माइनस sign है बचेगा यहाँ पर भी COS से माइनस sign है बचेगा मतलब आप denominator directly merge कर पाओगे क्या करने से minus sign common लेने से तो आपका ultimately यहाँ पर denominator merge करने के बाद में expression क्या create होता है COS square A minus sign square A upon COS A minus sign A आगे बात दिमाग में हमने आप से क्या बोला कि आप यहाँ पर minus common निकाल लो minus common निकालोगे तो COS से माइनस sign है यहाँ पर भी COS से माइनस sign यहाँ पर भी तो cost से minus sign है आपका common denominator बना दो और minus sign क्योंकि आपने common निकाल की यहां पर डाली थी तो sin square a के आगे आपका minus sign आएगा आप क्या करोगे numerator में आपको a square minus b square अपलाए करना है a square minus b square जब अपलाए करोगे तो आपके इसमें cost से plus sign है तो बनेगा ही बनेगा लेकिन उसके साथ में cost से minus sign है भी बनेगा cost से minus sign है अगर आप उपली इसस कैंसल करते दे हो तो आपके बास में हाँ पर क्या आता है cost से plus sign है final answer आपके हैं पर create होता है which is your d option yes ओके तो पहले सवाल में हमने क्या क्या था पहले सवाल में कुछ नहीं किया था LC में ले ले था हमारे यहां पर identity लग गए थी sign square theta plus cos square theta वाली और हमारा answer आगया था इस सवाल में हमने थोड़ा सा better यहां पर step किया जहां पर हमने sign cos में चीजों को change किया है ठीक है एक एक करके आप सवाल करते होगे आपको सारे ideas जो है recall हो जाएंगे साल भर में आपने जितनी practice करी है वो एक lecture में आपकी पूरी नीचोड के सामने आ जाएगी and this is our next question which is so easy so easy कि it surprises everyone कि यह J main में आ चुका है this question जो NCRT के लायक question है ठीक है वो आपके J main में आ चुका है तो जल्दी से यहाँ पर answer बताओ ABCD में से आपका answer क्या होगा 2013 main में ऐसा सवाल बच्चों आपको पूछा गया था ओल्राइट try करें सारे बच्चे ओल्राइट everyone कुमार शुब में सेंग NCRT का questioning last time का अरे वाख्या बात है बाकी बच्चे भी recall कर पा रहेंगे इतना कुछ अगर आप recall कर पा रहेंगे बढ़ी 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 बात है लेकिन जहां तक मुझे पता है NCRT के तो याद नहीं मुझे लेकिन हाँ यह J main 2013 में जरूर आया था ठीक है कुछ-कुछ slot से जिसके अंदर एकदम से easy questions आ जाते हैं कुछ-कुछ slot में एकदम से difficult questions आ जाते हैं ठीक है So हम यहाँ पर कुछ भी expect तो नहीं करके जाना है paper में हमें तो यह मान के चलने कि difficult आएगा तो हम हमेशा खुश रहेंगे अगर हम यह सोच के जाएंगे हमारे slot में simple आएगा तो दुखी होने के chances जादा है ठीक है तो इसलिए यहाँ पर जो जो यह mean और जो यह advance है ना दोनों ही paper को देते समय आप तो भी मान के जाओ कि difficulty आने वाला है and we are ready for everything है ना तो we have to be ready for everything अभी दो साल बाद हम यहाँ पर paper देना है ठीक है so make sure that everybody is ready तो यहाँ पर यह question को अगर आपको solve करना है तो यहाँ पर solve करने के लिए जाधा आसान पड़ेगा अगर आप यहाँ पर reciprocal वाला idea इस्तिमाल करोगे तो court को आप यहाँ पर time में change करो तो वह इस question को solve करना है सबसे आसान और जल्दी से solve करने वाला थरीका है ठीक है instead of changing everything into sign cause ध्यान से सुनने सारे बच्चे instead of changing everything into sign cause जाधा कच्रा हो जाएगा है ना जाधा कच्रा मत करो ठीक है instead आप क्या कर सकते है यहाँ पर अपने court को 10 में change कर सकते है that is also an idea that we want to use anyways for practice so let us use that method हाला कि आपने कर यहाँ पर इस question को पहले किया हुआ होगा है ना और अगर sign cause से गया होगा तो फिर मेरे खाल से वो भी आपको comfortable यहाँ पर लग रहा होगा but this is something which I want to introduce in this question ठीक है कि हम यहाँ पर court को 1 by 10 लिखेंगे and 1 by 10 अगर में यहाँ पर भी लिखूँ 1 by 10 अगर में यहाँ पर भी लिखूँ तो अगली step में basically यह नीचे आपको नजर आएगा ठीक है so I want to do two things here है ना पहले तो यहाँ पर मैं क्या करना चाहरा हूँ LCM लेना चाहरा हूँ LCM जब में लूँगा तो 10 A minus 1 बनेगा और यह जो नीचे आपको यह उपर जाएगा पलटके तो आपको इसमें कितना आ रहा है इसका उतलब यह हो जाएगा आपको इसमें 10 square A upon 10 A minus 1 now यहाँ पर भी 10 A minus 1 में create कर सकता हूँ अगर मैं minus sign बाहर दे दूँ यहाँ पर अगर मेरे denominator में अगर similar से bracket बनेगे तो उनको merge करना ज्यादा आसान होता है यह तो हमें पहरे से पता है ठीक है so let us take out minus common from here यहाँ पर minus introduce करते हैं नीचे हमारे पास में क्या हो जाएगा 10 A minus 1 हो जाएगा और यह जो ऊपर वाला 10 है यह नीचे आने वाला है अगली step में वैसे भी तो उसको नीचे लेते हैं उपर वन बच्चे का बस now if I take LCM in this case अगर में यहाँ पर अब LCM लूंगा तो मेरे पास में यह तो है यहाँ यहाँ पर यहाँ पर दो है तो basically यह हमारा LCM हो गया LCM ऐसे लेते हैं LCM कैसे लेते हैं LCM लेते समय आप यहाँ पर जो है जो बड़ी वाली वैल्यू है उसको लिख लेते हो तो यहाँ पर यह बड़ी वाली वैल्यू है बड़ी वाली वैल्यू को आप यहाँ पर छोटी वाली वैल्यू से आपका denominator cm हो गया, तो आपको directly merge करके statement लिखते आ रहे हैं कितना, tan cube a minus 1, ठीक है, and with this, I guess we have the last step after this, अगर मैं यहाँ पर अपना a cube minus b cube का idea इस्तेमाल करूँगो तो क्या, यहाँ पर cancellations हो जाएंगे, जो मुझे यहाँ पर दिख रहे हैं, yes, a cube minus b cube दिख रहे हैं, यहाँ पर one को आप one cube बोल सकते हो, one को आप one cube बोल सकते हो, ठीक है, तो a cube minus b cube होता क्या है, a minus b into a square plus a b plus b square, और नीचे क्या गया है मेरे पास में, नीचे मेरे पास में है tan a minus 1, और उसके साथ में a core tan, तो tan a minus 1 तो देखो, कटने के लिए ही दिया है, अगली step में आप एक छोटा सा काम और क कर लो, कि tan square plus 1 कितना होता है, secant square होता है, yes, तो हो जाएगा secant square a plus tan a upon tan a, upon tan a, जो है, अगर आप इसको अगली step में split कर लोगे, तो आपको क्या मिलेगा, secant square a upon tan a plus 1, and secant square a upon tan a को अब आप यहाँ पर जो है simplify कर सकते हो, by changing tan into sin and cos, अगर आप इसको sin and cos में change करते हैं, तो आप इसमें final answer क्या मनता है, आपके इसमें final answer बनेगा, यहाँ पर, secant a into cosec a plus 1, एक बार सारे बच्चे चेक कर ले, yes, sign नीचे रहेगा, cos नीचे के भी नीचे है, तो वो उपर जाएगा, पलट के, तो cos और sign, आपस में, secant, sorry, cos और secant आपस में एक दूसरे के recipe को कर ले, तो cancel बच गया हो, यहाँ पर है, और नीचे जो एक sign बच गया हो, उसको हमने basically cosec करके लिखाए, तो secant a into cosec a plus 1, कौन सा option है, secant a into cosec a plus 1 is the B answer we have, ठीक है, इतना simple सवाल, yes, yes, बिलकुल, यहाँ पर values डालके भी आप बेटा solve कर सकते हूँ, ठीक है, लेकिन अगर मैं ऐसी method आपके स सीधी तरीके से चीजे solve करना बता दो, ठीक है, और values डालके आप यहाँ पर एक एक option चेक कर सकते हूँ, ठीक है, आगर आपको वह अच्छा लगता है, आप बिलकुल करो, nobody is stopping you to do that, लेकिन मेरी suggestion अगर मानो, है न, और यह बहुत ही genuine suggestion है, उन सभी बच्चों को जो यहाँ प यहाँ पर अपने practice problems और class illustrations को solve करते समय इस्तमाल कर रहे हो, then you are losing out on a lot of learning experiences, यहाँ पर यह सब जो हमने किया है, आपके demand में कभी यह process आएगा ही नहीं, अगर आपने अपने घर के ओपर, घर में भी solve करते समय सारे questions, shortcut से करना start कर दिये तो, और होगा यह कि कई सारे अच्छे questions भी होंगे, कई सारे अच्छे questions भी होंगे, जिसके अंदर कुछ एक नया, आपको book वाला सिखाने की कोशिश कर रहोगा, या फिर कोई एक educator आपको कुछ नया सिखाने की कोशिश कर रहोगा, and you will miss out on that point, and that will be costing your use thing, आपके है पर जो mind का actually development होना चाहिए न, वो development होई नहीं आप यहाँ पर गिन रहे हों कि मैंने 100 सवाल कर दिये, लेकिन actually आपने 100 सवाल किये ही नहीं, आपने यहाँ पर 100 सवालों के answer निकालें बस, आपने किये कहा हैं, तो जो ही बच्चे यहाँ पर अभी है सोच रहे हैं कि यार इसके नदर तो value डालके sir में 2 seconds के नदर इसका answer ब आपको आगे जाके hit कर सकता है बहुत गलत तरीके से और आपको यहाँ पर rank में भी बड़ी costing देनी पड़ सकती है उसके, ठीक है, so this is a genuine advice from an educator who has a lot of experience, ठीक है, and I think गलत बात कुछ नहीं है, लेकिन as an educator मैं कभी भी यहाँ पर आपको initially shortcut नहीं बताऊंगा, we can discuss multiple shortcuts, जीसे कि आपके सबने कर रहा हूं, कि हाँ values बगर डाल की कुछ सोचा जा सकता है इस case में, ठीक है, और कई बार आप देखोगे, होता क्या है, कई बार आप यह देखोगे, कि shortcut use करने से comparison में कुछ questions न, actual method इस्तमाल करके जल्दी हो जाते हैं, लेकिन अगर आपने कभी actual method इस्तमाल की आप यह सब करने से डरोगे, और आप अगर यह करने से डरोगे, तो फिर आपने क्या सीखा, अगर आप यह मामुली से steps करने से अगर डरोगे, तो आप फिर क्या सीख रहे हो, आप कुछ नी सीख रहे हो, आपको किवाल ऐसा illusion है कि आप यहाँ पर बहुत अच्छा कर रहे ह don't be under that illusion don't be under that illusion बास वन में आ रहे है ठीक है shortcuts nobody is saying no to it ठीक है but don't actually use it while practicing ठीक है चलो अगला सवाल करो यह लोग question का क्या answer निकल कर आना चीए कई सरे ऐसे questions होगे जो shortcuts होई नहीं सकते है नहीं यहाँ पर आपको actual 2-3 step करना ही पड़ेंगी तो जाके आपको यहाँ पर correct answer निकल कर आएगा ठीक है ट्राइ करने सारे बच्चे इसको ABCD में से क्या answer होना चीए ओके हाँ जी next question is already on your screen find the value of 5 sin theta minus 3 cos theta if it is given to you कि आपका 3 sin theta plus 5 cos theta जो है वो 5 के बराबर what is given to you we have this idea we have this input in question कि 3 sin theta plus 5 cos theta यह 5 के बराबर और आपको यहाँ पर निकालना है क्या कि 5 sin theta minus 3 cos theta यह कितना है तो मान लेते हैं कि यह कुछ है हमें इसकी value निकालना है है find the value of this expression मान लेते हैं कि let's say m constant के बराबर है मुझे नहीं पता मेरी मर्जी इसलिए मैंने m ले लिया ठीक है आपकी मर्जी यहाँ पर चल रही होती तो आप कुछ और लेते हैं ठीक है लेकिन यहाँ पर कुछ भी ले लो c ले लो k ले लो उसे फरक निपड़ रहा हम यहाँ पर basically जो भी आपने माना है वो value यहाँ पर find करके बताना है तो जब भी आपका समय यह arrangement होगा यह arrangement काफि अच्छ है इस arrangement यहाँ पर आप देख सकते हो कि हार cos और sin एक equation में 5 cos के साथ में एक equation में 5 sin के साथ में एक equation में sin के साथ में 3 है दूसरी equation में cos के साथ में 3 है और यहाँ पर plus minus का भी difference है ठीक है तो यह जब भी आपके समय combination exist करेगा you will always find it beneficial to square and add the given equations ठीक है squaring and adding करने से आपको यहाँ पर definite फायदा मिलने वाला है remember this as one of the major steps जो आपको यहाँ पर पता होनी चीए अगर मैं दोनो equations को square करो तो पहले वाली equation को square करके देखते है पहले वाली equation को अगर मैं square करता हूँ ठीक है तो यहाँ पर a plus b का whole square open होगा किद्र हो जाएगा 9 sin square theta plus 25 cos square theta and यहाँ पर further आपके समय कितना 15, 30 30 sin theta cos theta और यह right hand side में equal हो जाएगा 25 के और वैसे ही अगर मैं यहाँ पर second equation को भी अब यहाँ पर square करूँ second equation को अगर मैं square करूँ तो अब यहाँ पर क्या बन रहा है 25 sin square theta और further यहाँ पर आ रहा है plus 9 cos square theta लेकिन क्योंकि हाँ पर minus sign है इसलिए 2AB वाल अटम minus sign के साथ में आएगा and it will become how much minus 30 sin theta cos theta and right side में हमारा m square बनेगा जो actually हमें find करना है squaring हम ने कर लिया अब adding करो squaring and adding is helping us in this particular question squaring and adding alright, चलो तो यहाँ पर अगर आप add करते हो तो क्या हो रहा है अगर आप यहाँ पर add करते हो तो आपके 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 9 sin square theta and 9 cos square theta पायदा दिख रहा है सारे बच्चों को यहाँ पर combination इस तरीके से create करना है आपको अगर आप यहाँ पर 9 sin square theta M square is equal to 9, मतलब M is equal to plus minus 3 होगा, तो we will have two correct answers in this case, B as well as D. समझने है, सारे बच्चे? B और D, दोने हाँ पर हमारे correct answers होने चाहिए. बढ़ सकते हैं आगे? थोट लिए है, सारे बच्चे को squaring and adding वाला? Yes. बहुत ही बढ़ी हाँ बात है. Great. So, let us, let us, हाँ, जैसे यहाँ पर बच्चे बोल रहे हैं कि अब इसके नदे देखो दोका होगा होगा न आपके साथ में. यहाँ पर जैसे बच्चे बोल रहे हैं सार, यहाँ पर हम थीडा के value 0 डाल के अपने answer तक पहुँच सकते हैं. ठीक है? उस case में उसका यहाँ पर negative marking हो जाएगा. You need to understand this. यह बहुत ही छोटी-छोटी चीज़े हैं. आपको लगता है कि यहाँ पर यह सब जो ही मस्ती चल रहे हैं, नहीं मस्ती नहीं चल रहे हैं, आपके career का सवाल है. आपके हाँ पर college का सवाल है, आपके Ryan का सवाल है. क्या आपको लग रहे है कि एक ऐसा सवाल आप solve कर रहे हो, जिसके अंदर cable value डाल कि जो ही पूरा India answer निकाल कर रख देगा. है ना, आपको ऐसा लगता ही कि आपको exam में ऐसा सवाल मिलेगा, आपको answer मिल रहे हैं, अगर बायचांस ऐसा मिलता है, तो आपकी किस्मत बहुत अच्छी है, आप value डालो, answer निकालो, आगे बड़ो. ठीक है? लेकिन most of the time that will not work. In competitive exam like J, it will not work. ठीक है? And then you will regret. अब यहाँ पर जैसे बच्चा बोल रहे हैं कि सर यहाँ पर theta is equal to zero काम करता है, हाँ बिल्कुल ऐसा लग रहा है कि theta is equal to zero काम करता है, लेकिन कहां गड़वड हो रही है? कुछ तो गड़वड हो रही है नहीं है, यहाँ पर जो है, अगर मैं zero value इसके दर substitute करता हूँ, तो sine zero यहाँ पर zero हो जाएगा, और यहाँ पर यह equation satisfy कर जाएगी, ठीक है? तो अब उसका कहना है कि यहाँ पर भी zero डालतो, अगर आप यहाँ पर zero डालते हो, तो आपके इसमें कितना आता है? यह तो cancel हो जाएगा, और minus 3 आपका answer create हो जाएगा, तो minus 3 बिल्कुल सही answer है, लेकिन plus 3 भी तो सही answer है, plus 3 भी तो सही answer है, वो कहां से आया? point पकड़ में है, ठीक है? clear हो रहा है? negative marking, ऐसे हाथसों से होती है, ऐसे हाथसे अपनी साथ ना होने दे, ठीक है? और वो आपके ओपर ही निरुपर करता है, क्या आप यहाँ पर ऐसे हाथसे खुद के साथ में होने देंगे या नहीं? so let us do one more question, फिर से यहाँ पर ध्यान से करना, ध्यान से करना, हाथसा यहाँ पर भी हो सकता है, ठीक है? और यह सवाल किस-किस को याद है, जल्दी बताएं सारे बच्चे, किस-किस को यह सवाल याद है, कि कौन सी exercise में, कौन से number का question यह था, या फिर कौन से salt example यह कहाँ पर था, है न? अगर आपको याद है पर जल्दी बताओ, do you all know this question? बहुत ही famous सवाल है, in fact, मुझे याद है कि यह सवाल मुझे याद था, जम में student था, तो, yes, हाँ, जी, थीटा को 90 put करेंगे तो 3 आ जाएगा, बहुत बड़ी आराम, थीटा को 90 put करेंगे, क्यों करोगे बेटा, वो उस वाली equation को satisfy नहीं कर रहा है, थीटा अगर आप 90 डालते हो, तो याली equation satisfy नहीं होती है, याली equation satisfy नहीं हो रही तो आप वहाँ पर कैसे डाल सकते हो, ओके, हाँ, जी, ओल्राइट, तो वगर आपको याद आगे है कि यहाँ पर, यह सवाल आपका देखा हुगा है, तो जल्दी से answer निकाल के बताओ, फिर क्या answer आएगा इसका, तीन step का सवाल है क्योंकि यह, यह literally तीन step का सवाल है, लेकिन अगर आपको नहीं पता कि यह कैसे solve होता है, तो आप यहाँ पर page पर page भड़ सकते हैं, और तब भी आपका answer निकलेगा, युगन लिटरली solve it in two pages and still not getting your answer, अगर आपको नहीं पता कि यहाँ पर क्या करने से answer, जल्दी निकल कर आता है, यस और नो, example 15, तो यहाँ पर फिर से, जैसे कि मैंने बोला था कि आपको धोका हो सकता है, बच्छों, तो आपको धोका हुआ है, यह question आपका single correct नहीं है, यह multi correct question है, ठीक है, तो जो बच्छे यहाँ पर D answer बता रहे हैं, all of you guys are partially right, congratulations, आपने at least एक सही answer यहाँ पर identify किया है, but it is not the only correct options in these available choices, आपको और भी एक option यहाँ पर correct है, ठीक है, तो यह सब चीज़े आपको अब सीखनी है, आपको यह सब सीखना है कि भई हमारे पास में यहाँ पर more than one के भी questions होते हैं, अगर more than one के questions है, तो हमें यहाँ पर बाकी options भी एक बार चेक करने पड़ते हैं, ठीक है, in fact, आप अगर अपना, जो है, आडी शर्मा का यह example है, या फिर जो भी NCRT में जहाँ पर भी है, आप यहाँ पर इसको prove that वाले question में realize करो, तो आपको याद आएगा कि यहाँ पर दो चीज़े एकल टू में होते हैं, एकल टू सम्धिंग एकल टू सम्धिंग एकल टू सम्धिंग जहाँ तो मुझे आ रहे हैं, इस तरह से बिसिकली वह आपको 10th क्लास में प्रूव करने के लिए दिया जाता है, और यहाँ पर अगर मैं बताना चाहूँ तो यहाँ पर इसका दूसरा जो correct answer है, that is A, यहाँ पर आप basically D को convert कर सकते हैं into A in 2-3 small steps, लेकिन जादा important है इस सवाल को solve कैसे करते हैं, 2-3 step के अंदर वो बता करना, ठीक है, तो यहाँ पर जो main catch है, वो यह है कि हमें reverse direction में जाना होता है, हम कभी भी यहाँ पर जो ही चीजों को compress करने में तो काफी comfortable feel करते हैं, क्योंकि हमें यहाँ पर कच्रा दिखाई दे रहा होता है, तो कच्रे को summate ना अच्छा लगता है, ठीक है, लेकिन साब सुथ्रे expression को खराब करना हमारी आदत में नहीं है, ठीक है, वो भले हम अपने घर के अंदर कर सकते हैं, कच्रा फैलाना हमें घर के अंदर जादा आसान लगता है, लेकिन जब भी हम mathematics की बात करें, या पर जब भी हम proof की बात करें, तो हमें usually summate ना ज़ाद अच्छा लगता है, कि अर बड़े-बड़े expression से उनको हम simplify करते जा रहे हैं, ठीक है, reverse order में सोचने थोड़ा सा मुश्री होता है, and that is why this question is good, यहाँ पर आपको अगर इसको जल्दी solve करना है, तो आप एक छोटा सा task perform करो, आपके उसमें हाँ पे numerator में tan a plus secant a लिखा हुआ है, यह जो आपके पास में 1 है, आप इसको इस्तिमाल करो, इस 1 को आप बेसिकल लिख सकते हो, secant square a minus tan square a, क्यों ने लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं, इसको 1 को पहले हैं 1 square imagine करो, और आप यहाँ पर इसको लिख सकते हैं, फिर कितना, secant square a minus tan square a, square भी imagine करने ज़रोत नहीं, यह 1 से ही काम चल जाएगा हमारा, ठीक हैं, और नीचे हमारे पास में जो लिखा गए, उसको बिल्कुल भी हाथ लागने के ज़रोत नहीं, वो cancel हो जाएगा पूरा का पूरा, इतना आसान है यह सवार, ठीक हैं, कब cancel होगा, अगले step में, अगले step में आपका denominator पूरी तरह से, यहाँ से जाने वाला है, क्योंकि यह क्या है आपका, यह basically आपका factorize हो जाएगा, secant a minus tan a, into secant a plus tan a, तो secant a plus tan a basically यहाँ पर भी है, तो दोन ब्रैकेट्स में से हो, यहाँ पर चीज़े common निकाल सकते हैं, let me just write one more extra step here, tan a plus secant a, आपके पास में यहाँ पर अलग से है, आपका जो square वाले expression है, आप उसको क्या लिखोगे, secant a plus tan a, secant a plus tan a, into secant a minus tan a, और नीचे आजाएगा कितना, नीचे आजाएगा आपका cutने के लिए ready है, expression tan a minus secant a plus one, ठीक है, और रेट, तो अगर मैं यहाँ पर common निकाल हूँ अब, जैसे कि हमारा plan है, अगर मैं यहाँ पर tan a plus secant a, common निकालता हूँ तो अंदर क्या के बचेगा, क्योंकि यह पूरा का पूरा bracket मैंने common निकाल लिए है, तो इसके जाएगे बचेगा one, और अगर मैं यहाँ से देखूँ तो tan a plus secant a, अगर मैंने common निकाल लिए, तो मेरे पास में यहाँ पर बचेगा, minus के साथ में, secant a minus tan a, and can you now see कि यह जो आपका square bracket है, यह exactly नीचे भी लिखा हुआ है, tan a minus secant a plus one, ठीक है, एक बार minus के साथ में open करके देखू, अगर यह minus आप अंदर भेज जोगे तो यह minus secant a हो जाएगा, और plus tan a हो जाएगा, exactly what is written in the denominator, तो यह हो जाएगा आपका cancel, और आपके उसमें अब यह जो बचा है, इसको आप यहाँ पर sin a upon cos है, और यहाँ पर लिखो आप इसको one upon cos है, तो क्या बनेगा, one plus sin a upon cos है, कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल बढ़िया answer है हमारा, यह तो answer है ही है, one plus sin a upon cos है, इस दिकरेक्ट आंसर जो यहाँ पर d answer है, yes, one plus sin a upon cos है, लेकिन आप इसको further manipulate कर सकते हो, into a expression, आप a expression में भी इसको change कर सकते हो, ठीक है, कैसे करोगे, one minus sin a आप उपर नीचे multiply करो इसके अंदर, इसके अंदर आप क्या करो, one minus sin a उपर और one minus sin a नीचे आप multiply करो, ठीक है, तो यह उपर क्या हो जाएगा, उपर आएगा आपके असमें a plus b into a minus b, मतलब a square minus b square, तो one minus sin square बनेगा आपका cos square, cos square बनेगा, नीचे आपके असमें a cos है, तो cos हो जाएगा, cancel, और one minus sin तो अलग से बचा ही हुआ है, ठीक है, तो यह further आपका change होगा कितने में, यह हो जाएगा, cos upon one minus sin में change, ठीक है, which is your a option, cos upon one minus sin, बात clear, ठीक है, तो पुरानी आदे ताज़ा होगई सारे बच्चों की, है ना, all right, चलो, अड़ यार यह क्या बोल रहा है बच्चा, सर के पीछे कोई खडा है, कोई ही, शितिज, शितिज क्या दिख रहा है आपको यहाँ पे, let me concentrate on mathematics, all right, यहाँ यहाँ लग प्यूश सही में काफी अच्छा सवाल, आगे बढ़ते हैं हाँ पे, let us do some different kind of questions, यह सवाल आपका आया था, यह में 2014 के अंदर, ठीक है, now this is the kind of question, where even I will suggest कि आपने shortcut इस्तेमाल कना चीँ, ठीक है, because there is a very peculiar reason, why I am saying कि यहाँ पर आपने shortcut इस्तेमाल कना चीँ, सारे बच्चे हाँ पर बताओ कि ABCD में से cancer आएगा, ठीक है, ट्राइ करने सारे बच्चे, यह J-Main 2014 का question है, J-Main का सवाल है, दो step के अंदर इसका answer हम निकाल सकते हैं, just because it is not framed in a way, options are not framed in a way, जो हमें हाँ पर पूरा solve करने के लिए मजबूर करें, ठीक है, तो देहाँ पर मैं आपको समझात हूँ कि shortcut किस तरह के सवालों में, पर क्यों लगानी चाहिए, ठीक है, आपके बास में हाँ पर एक बड़ा से expression दिया हूँ है, f of k, है ना, f नीचे अगर k लिखा है subscribe में, तो उसका मतलब होता है कि आप basically k को कहा कहा इस्तिमाल करोगे, एक तो इस fraction को create करने में इस्तिमाल करोगे, ठीक है, तो यह इसने दिया हुआ है, f of x, यहाँ पर जो है subscribe में k का क्या मतलब है, तो अगर पर मुझे बोलता है, f x base में 4, है न, या फिर f 6, f x base में 6, ठीक है, base तो क्या है, बोलने यादा थे lock की तरह, ठीक है, वैसे capital ही होना चाहिए, यहाँ पर जो है, थोड़ा सा typing error है, ठीक है, तो, आप यहाँ पर shortcut से solve कर सकते हो, for sure, यहाँ पर आप x की particular value लेके, अपना answer निकाल सकते हो, because there are lot of things, जो यहाँ पर अच्छी तरीके से, है न, लिखी हुई है, जैसे की एक बहुत अच्छी तरीके से लिखावा है, कि यार, यह जो है आपका expression, किसी भी x के लिए चल जाता है, दूसरी बात जो हम यहाँ पर notice कर सकते हैं, वो यह है कि options में, सारे के सारे values, constant values हैं, सारे के सारे values, constant values हैं, लेकिन जो पूछा गया है, वो तो x वाला expression है, सोच के देखो यहाँ पर, shortcut कब लगाना यहाँ पर जो है beneficial होता है, वो हम यहाँ पर सीखना चाहिए, हमें जो यहाँ पर पूछा गया है, वो क्या है, इस expression का value, ठीक है, अगर मैं यह expression create करनी की कोशिश करूँ ता, आप देखो यहाँ पर क्या बनेगा, f4x माइनस f6x, ठीक है, मतलब अगर मैं उपर ओले definition की मदद से, f4x create करनी की कोशिश करूँ ते हो जाएगा, 1 by 4, into sin की power 4x, plus cos की power 4x, ठीक है, and minus, अगर आप यहाँ पर करोगे, तो क्या हो जाएगा, minus 1 by 6, sin की power 6x, plus cos की power 6x, so हमें यह simplify करना है, यह उसने बोला है simplify करने के लिए, लेकिन option देखो नो, कितने खराब दियें इसने, option में इसने subject के constant values दे दी, which in a way is indicating, कि आपको जो यहाँ पर final answer आएगा, it will not depend on x, अगर आपका final answer यहाँ पर x पर depend नहीं कर रहा है, मतलब x की चाहे जो value आप इस्तिमाल करो, आपको हर बार same answer मिलेगा, आपको constant answer मिलेगा, तो अगर हर बार same answer मिल रहा है, तो आप x की value डाल दो नहीं इसके अंदर 0, आप यहाँ पर क्या calculate कर लो, आप यहाँ पर calculate कर लो, f 4, 0, minus f 6, 0, and it will give you the correct answer, 1 by 4 minus 1 by 6, for sure, इस बार आपका answer पक्के से यहाँ पर सही होगा, which will be how much 1 by 12, b answer यहाँ पर आपका correct होगा, क्योंकि यार इसने सवाल अच्छे से नहीं बनाया था, अगर यहाँ पर 2 option constant होते, और 2 option आपके पास यहाँ पर x वाले होते, तो यहाँ पर तब भी एक बार, जो हैं हम encourage होते ही, कि हमने यहाँ पर सही तरीके से चीज़ें एक बार check करनी चीए, these options are further giving us confidence की हाँ पर, अगर x की, हम यहाँ पर expression को solve करेंगे, x के expression को solve करेंगे, और solve करके, तो आपका x cancel होने वाला है, तो x अगर cancel होने वाला है, तो उसकी कोई भी भेली हो, तो हम यहाँ पर सबसे simple वाली भेली जिरो इस्तिमाल कर ली हमारा answer आगे, ठीक है, so such questions are definitely where we can apply this idea of shortcut, है न, और यह work करेगा, पक्के से work करेगा, है न, यहाँ पर x के सारे के सारे terms cancel होंगे, यह हम actually देख सकते हैं, by solving these expressions, क्योंकि ऐसे expressions हम दें पहले solve किये होंए, ठीक है, sin की power 4 and cos की power 4, अगर आप इसको simplify करना चाते होगा कैसे, actual step क्या होगा इसकी, हम यहाँ पर simplify करते समय बोलेंगे, कि sin की power 4, cos की power 4, is basically sin square x plus cos square x का whole square, लेकिन फिर हमें याद आएगा नहीं है, अगर मैं बोलता हूँ कि sin square x plus cos square x का whole square, तो इसके अंदर sin की power 4 और cos की power 4 तो आएगा, आएगा, लेकिन 2ab वाला term भी आएगा, जो यहाँ पर नहीं है, तो हम क्या कर सकते हैं, इस तरीके से लिखने के बाद में, minus 2ab कर सकते हैं, minus 2 sin square cos square, ठीक है, यह हमने basically simplify करने का तरीका बनाया, क्यों बनाया, क्योंकि अगले step में, यह bracket मेरा क्या हो जाएगा, अगले step में, यह bracket मेरा हो जाएगा, 1 के बराबर, ठीक है, next, हमारे पास में, जो 1 by 6 वाला expression है, उसको भी इसी तरीके से हम handle कर सकता है, हमारे पास में, यह जो लिखा हुआ है, sin की पाद 6, प्लस cos की पाद 6, यह बन सकता है, अगर मैं sin square प्लस cos square का whole cube लिखूँ दो, ठीक है, so that is where, our cube वाले entity will play a role, sin square x plus cos square x, का whole cube जो होता है, उसके नेरे क्या क्या terms आती ही, a plus b का whole cube में, जब करता हूँ, तो मेरे पास में यहाँ पर a cube आता है, b cube आता है, a cube करूँगा तो sin की पाद 6 बनेगा, b cube करूँगा तो cos की पाद 6 बनेगा, जो हमारी requirement थी, लेकिन इसके साथ में और भी बहुत सारी चीज़े आती है, इसके साथ में हमारे पास में 3ab into a plus b भी आता है, 3ab into a plus b भी आता है, तो वो यहाँ पर नहीं है ना, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, जैसे उपर minus क्या था, यहाँ पर वाकई जो x वाली चीज़े हो, सारे सारी यहाँ पर गायब हो जाने वाली है, ultimately हमारा simplification 1 by 4 minus 1 by 6 ही बचने वाला है, that's why this shortcut will always help you, ठीक है, sin square plus cos square तो आपने हाँ पर 1 कर दिया, 1 minus 2 sin square x cos square x, ठीक है, then for 1 by 6, what do we have, हमारे पास में sin square x plus cos square x तो 1 हो जाएगा, 1 का cube तो 1 ही होने वाला है, and यह फिर से हमारे पास में 1 हो जाएगा, so we have 1 minus 3 sin square x cos square x, and now if you open the brackets, आपके आपके यहाँ पर 1 by 4 आएगा, आपके यहाँ पर minus 1 by 6 आएगा, and other two things will cancel out, ठीक है, and that's why this is the correct method, but almost unnecessary in this case, क्योंकि यहाँ पर आपको, basically options उतने जो है अच्छे नहीं दिये गए थे, ठीक है, अगर और थोड़े बेटर option होती है, शायद हमें यही exam में भी करना पड़ता, but obviously जो यहाँ पर 2040 में जिन्होंने इस question को attempt किया होगा, उन्होंने इसी तरीके से इसको answer करके आगे बढ़ गए होंगे, और सब को यहाँ पर पूरे number भी मिले होंगे, ठीक है, clear, yes, okay, बढ़ सकते हैं आगे, J-Main का level इतना कैसे गिर गया, ऐसा नहीं होता है, आप अगर किसी भी अच्छे paper को अगर देखते हैं तो वो well balanced होता है, ठीक है, तो यह जब अब यहाँ पर सवाल देख रहे हो, J-Main 2014 का, ठीक है, just because यह सवाल simple है, does not make that paper simple, क्योंकि आपको थोड़ी पता है कि इस paper के अंदर calculus का कौन सा सवाल आया था, या coordinate geometer का कौन सा सवाल आया था, ठीक है, जब पूरा paper देखो के तो आपको लएगा, यार ये तो सवाल simple था, बागी तो यहाँ पर difficult question थे, या फिर बागी तो यहाँ पर lengthy सवाल थे, है ना, तो यहाँ पर किसी भी एक question को देखकर, आपने किसी भी एक exam को, या फिर किसी भी एक year के paper को, judge बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, ठीक है, just because यह सवाल, हमारे theory से match कर रहा है, जो हमने अभी यहाँ पर पढ़ी है, इसलिए हमने आज के lecture में इसको discuss किया, ठीक है, बट good thing is, यहाँ पर कुछ questions जो है, जो है, जो actually आचुके हैं, उनको discuss कर पाने है, ठीक है, that is good thing, चलो, और एक सवाल करते हैं, यहाँ पर सवालों कि कोई कमी नहीं है, tan theta plus secant theta, अगर 1.5 के बराबर है, तो sin theta का value कितना होना चाहिए, बताओ सारे बच्चे, जल्दी से solve करें सार बच्चे, आज़ी, हाँ, क्या सोचेंगे इस case में, काफी अच्छा यहाँ पर हम नया idea सीखने वाले हैं, फिर से हम यहाँ पर सीखने वाले कि आपका जो यहाँ पर tan और secant वाला formula है, जो आपकी identity है, उसको हम factorize कर सकते हैं, जैसकि हमने इसके पहले उस question में भी use किया था, factorization का idea, जहाँ पर हमने 1 को secant square है, minus tan square है लिखा था, ठीक है, आप यहाँ पर सोचो, कि आपके पास में यह information available है, ठीक है, और मेरे पास में एक universal information जो available है, वो कौन सी है, universally I know कि आपका secant square theta, secant square theta, minus tan square theta, जो है, यह 1 तो होता ही है, तो में यहाँ पर अगर इसको factorize कर लूँगा, तो मुझे कितना जादा फायदा मिलेगा, सोचो नहीं हाँ पर, यह हो जाएगा, secant theta plus tan theta, into secant theta, minus tan theta, और यह हो जाएगा 1 के बराबर, नो plus वाला value तो मुझे यहाँ पर 3 by 2 अलड़ी पता है न, तो plus वाला value अगर मैं यहाँ पर इस्तमाल करनू, तो मुझे क्या मिलेगा, मुझे यहाँ पर minus वाले value का answer मिलेगा, implies कि secant theta minus tan theta कितना होना चीए, 2 upon 3 के बराबर होना चीए, reciprocal हो जाएगा, यहाँ पर हम 3 by 2 डालेंगे, तो जब उस side cross multiply करूँगा, तो 2 by 3 हो जाएगा, इससे benefit क्या होगा, इससे benefit यह होगा कि मिरे पास में, एक plus वाले expression है, एक minus वाले expression है, अगर मैं इन दोनों को add कर लूँ, हमारी यह जो अपने पास में, equation number 1 है, और यह जो हमारे पास में equation number 2 है, अगर हम यहाँ पर equation 1, plus equation 2 करें, तो हमारा काम आसान हो जाएगा कि नहीं, यहाँ पर दोनों equations को add करके होगा क्या, यहाँ पर tan plus sign के साथ में, यहाँ पर tan minus sign के साथ में, tan cancel हो जाएगा, और secant यहाँ पर 2 times हो जाएगा, so 2 times of secant theta is equal to, कितना हो रहा है, 3 by 2 वहाँ से, और 2 by 3 यहाँ से, so what is that giving us, यहाँ पर आजागा numerator में 30, नीचे आ जाएगा 6, तो 2 second theta का लेकिन यह value है, कितना है, 13 upon 6 के बराबर, 2 अगर नीचे ले जाओगे, तो हो जाएगा 13 upon 12 के बराबर, और secant theta का value, अगर आपका यहाँ पर 13 upon 12 है, तो cos theta का value कितना है, 12 upon 13 है, now if you already know cos theta, तो sin theta निकालना कोई बड़ी बात है, क्या, sin square theta plus cos square theta, क्योंकि आपका यहाँ पर 1 होना चाहिए, इसलिए sin theta आपका कितना हो जाएगा, 5 by 13 हो जाएगा, yes, clear है सारे बच्चों को, कितना हो जाएगा, 5 by 13, B answer आगया है, clear, B4 boards are cancelled, yes, B यहाँ पर बिल्कुल साही answer बटा आपका, 5 by 13, बहुत बढ़िया, आपको यहाँ पर और एक चीज जो दिमाग में रखनी है, आगे से हो क्या है, कि हम यहाँ पर यह factorization वाला idea, incorporate कर सकते हैं, and now let us come to a question, which is very interesting, यहाँ पर एकदम से देख के आपको पहले डर लाएगा, लेकिन उसके आप में आपको लाएगा क्यार, यह तो आसान था, ठीक है, एक बार पढ़के देगें सारवच्चे, if, if it is given in the question, that sin square x plus sin x is equal to 1, then we need to find the value of this big expression, which is, cos की पावर 12x, यह बस दिखने का यह बड़ा, यह में बता रहूं, cos की पावर 12x, plus 3 cos की पावर 10x, plus 3 cos की पावर 8x, plus cos की पावर 6x, कैसे करेंगे, we have some information with us, it is given that sin square x plus sin x is equal to 1, and based on that information, we have to find the value of this expression, all right, try it out everyone, क्या आंसर आना चाहिए, दो आनसर आएगा, एक बड़ वैभाव और चेक करो बटाए हाँ आपे, ध्यान से, चेक करें सारे बच्चे एक बड़ फिर से, आराम से करो, सवाल में अगर समय लग रहा तो कोई दिक्कत नहीं, अच्छा सवाल है, GP में है, क्या GP में, अगला सवाल आप यहां पर कर पाऊगे, यहां पर आपको जो दी हुई इन्फॉर्मेशन है, उसको कैसे आप इस्तिमाल करोगे, आपको यह पता होना चाहिए, अगर यह इन्फॉर्मेशन गीवन है, तो कोई तो एक X है, जो यह बेसिकली, कंडिशन सैटस्फाय करेगा, हर बार ऐसा होगा निए, कोई तो X होगा, जिसके लिए यह true बात होगी, लेकिन प्रॉल्म क्या है, कि हम उसके लिए solve नहीं कर सकते हैं, बड़ा अजीव answer आएगा, अगर यह अच्छी equation होती, तो हम यहां पर ढून लेते हैं, अच्छा 30 डिग्री साटिस्फाय करते हैं, अच्छा 60 डिग्री साटिस्फाय करते हैं, अच्छा 45 डिग्री से, कुछ लोग यहां पर अगर अच्छी value आ रही है, तो हम यहां पर इस equation से जो value आ रही है, वो यहां पर डाल देते हैं, हमरा answer आ जाता है, but we cannot do that here, क्योंकि हम यहां पर अच्छा sin x का expression मिल ही नहीं रहा है, तो we will have to now use it in a way, जो यहां पर simplification करवा दे, ठीक है, सबसे पहला thought आपका आना चाहिए, कि क्यों रहा मैं यहां पर sin x को right hand side में ले जाओ, sin x को right hand side में ले जाओ, हम यहां पर उपल रहा है, sin x is equal to cos square x, इससे फाइदा क्या हो रहा है, in this particular question, the x which is used is such that, sin x और cos square x का value equal आता है, in this question, तो इस question का ही तो हम यहां पर simplification करना है, इस question का discussion चल रहा है, मतलब इस question में जहां पर भी आपको cos square दिख रहा है, उसके place में आप sin x replace कर रहे हो, तो कोई गलत बात नहीं कर रहे हो, ठीक है, तो हम यह काम कर सकते हैं, हम यहां पर क्या बोलेंगे, कि आरे cos की power 12 है न, यह basically cos square x की power 6 है, और यह जो है न, यह आपकी cos square x की power 5 है, और यह जो है न, कोई गलत बात नहीं इसके अंदर, ठीक है, तो मैंकर उसको sin x बोलूँगा, तो मेरा यहां पर at least, थोड़ा थो simplify होगा ना यार, cos की power 12, दिमाग ही नहीं चलता था, क्या करेंगे इसका, अभी यहां पर at least sin की power 6 बनेगा, समझ रो, cos की जगे में sin डाल सकता हूँ, question के इसाब से, तो एक तरह हो जाएगा, sin की power 6 x, plus 3 sin की power 5 x, plus 3 sin की power 4 x, and plus sin की power 3 x, अब क्या करेंगे, अभी यहां पर थोड़ा दिमाग तो लगाना पड़ेगा, ठीक है, सो अगर आप यहां पर दिमाग लगना चाहरे हूँ, यहां पर आप ध्यान से सोचो, कि आपको कुछ इस तरह का formula पता है गया, जहां पर 2, 3 आते हैं, coefficient भी यहां पर आपकी काफी help कर रहे हैं, अगर आपको formula दिख जाएगा, तो फिर तो यह सवाल आपका अब एक step का यह बचाएं, अगर नहीं दिखता है तो आपको यहां पर एक और method बता दूँगा, जहां पर आपको step by step simplify करने की कोशिश करनी पड़ेगी, ठीक है, but I still encourage कि आपको चीज़े दिखें, जो दिखना चाहिए, मैं यहां पर आपको एक तरीकी से लिखके दिखाता हूँ, ताकि आप यहां पर एक फॉर्मला बन रहा है, ठीक है, यहां पर यह जो पहला वाला sin की power 6 है, मैं इसको बोलना चाहता हूँ क्या, इसको मैं बोलना चाहता हूँ sin square x की power 3, चलेगा न, sin की power 6 को, वैसे ही next वाला जो है, वो power 4 वाला expression है, तो 3 times of sin square x की power 1 हो गए, और अलग से sin x का power 2 हो गए, और last वाज आपका expression है, वो sin cube x है, यहां पर आप देख सकते हो, sin cube x है, तो इसको मैं sin x की power 3 लिख सकते हूँ, तो क्या है यहां पर आपको एक identity जैसी create होते होए नजर आ रही है, एक बार मैं further आपको help कर देता हूँ, something का cube, a का cube, plus 3, that something का square into another value b, plus 3 times of, that something की power 1, बट दूसरे something का square, और फिर सब कुछ गया आप होके, जो दूसरा वाला है उसका cube, यह जो आपको समें बना है, यह तो standard identity न, यह a plus b का whole cube लिखा हुआ है, ठीक है, so what we have is, a plus b का whole cube, and what is a, a is this, and what is b, b is this, ठीक है, तेहां पर जब आप इसको, अब आइजिल्टिटी के नजर यह से compress करने के कोश्श करोगे, आपके सुख जो expression बनेगा, ultimately that would be, sine square x plus sine x का whole cube, but now this expression is anyways given in question, sine square x plus sine x, sine square x plus sine x, यही तो आपको 1 दिया हुआ था, तो आप यहां से क्या बोलोगे, किया रिए तो 1 cube हो गया, मतलब यह 1 हो गया, clear, तो यहां पर observation थोड़ा तो role play कर रही है, लेकिन अगर किसको नहीं चमक रहा है, तो उसको यहां पर step by step अपना simplification करना पड़ेगा, आपको यहां पर क्या सोचना पड़ेगा, यहां पर मेरे पास में न 3 sine की power 5 है, let us take 1 sine and give it to sine की power 6, अगर आप यहां पर 1 sine की power 5 निकाल के sine की power 6 को देते हूँ, तो आपके इसमें आप क्या होगा, sine की power 6 होगा और sine की power 5 होगा, वहां से अगर आप यहां पर sine की power 4 को में निकाल होगे, काफी lengthy हो जाएगा, इस हवाल आपका solve करते करते, लेकिन तब भी there is a way out में यह बताना चाहरा हूँ, ठीक है, यहां पर बिल्कुल हताश होने की जरूद नहीं है, अगर आपको यहां पर identity नहीं दिखी हो तो, है ना, but with practice दिख जाएगी, tension लनी की बात नहीं है, यहां पर मैं कह रहा हूँ कि आपको क्या करना पड़ेगा, sine की power 6 के साथ में, 1 sine की power 5 जो है, join करना पड़ेगा, एक sine की power 5 आपने वहाँ पर जो है दान कर दिया, तो आपके बास में यहां पर sine की power 4 common निकान लेके आप में क्या बचेगा, sine square x plus sine x, बास मैं आ रही है, sine square x plus sine x आपके हाँ पर बचने माला है, जिसकी value 1 के बराबर है, तो ultimately आपके यहां पर sine की power 4 बचेगा, इस तरह से आपको यहां पर multiple combinations create करने पड़ेगे, जहां पर आप बार-बार sine square x plus sine x को 1 लिखते जाओगे, and then your powers will further reduce down, है ना, हमने पहली step में देखो, यहां पर काफी successfully power reduce down कर ली, 12 से हम यहां पर directly 6 पर आ गया है, अभी 6 वाली power आप यहां पर already 4 पर reduce कर चुके हो, अगली step में और कम करोगे, उसके अगली step में और कम करोगे, ऐसे step by step आपको आगे बढ़ना पड़ेगा, if you are not able to identify कि यहां पर directly एक identity दी हुई है, चो रो कोई बात नहीं, but let us take this question as a learning, and try to do the next one, आपको यहां पर फिर से जो गीवन डेटा है, वो सेम है, यहां गीवन डेटा जो हमारे पास में क्या है, कि sin square theta plus sin theta यह बन के बराबर है, और आपको जो find करना है, वो क्या है, आपको जो find करना है, इट इस की tan की power 4 theta minus tan square theta किसके बराबर होगा, try करने सारे बचे, अच्छा सवाल है, try it out, हाँ जी, अगर आपकी practice अच्छी है, तो आपको चीज़े tough नहीं लगती है, मैंने आपको यहाँ पर कुछ classes पहले एक example दिया था, mountain climbing का, मुझे यहाँ पर पहाड चड़ने की बिल्कुल आदत नहीं है, मैं अगर जाके एक दिन try करूँगा tracking करने का, ठीक है, ट्रेकिंग तो तब भी यहाँ पर मस्ती में बोलते हैं न, अगर मैं यहाँ पर mountaineering try करूँगा, तो मुझे लाएगर रहे तो बहुत tough job है, है न, यह जो पहाड चड़ने का exam है यह तो बहुत मुश्किल है, लेकिन उसी के place में अगर यहाँ पर आप imagine करते हो किसी guide को, जो mountains में बेसिकली tourist को guide करता है, उपर ले जाता है, ठीक है, उन लोगों को लगता है कि यह तो बहुत ही आसान काम है, पहाड़ी तो चड़ना है कि बत, क्यों ऐसा लगता है क्योंकि उनकी रोज की आदत है, वैसे आप यहाँ पर रोज अच्छे लेवल के questions अगर practice करते रहोगे, तो advance के दिन भी आपको जो है चीज़े simple लगेंगी, अगर आप रोज महनत नहीं करोगे, आप यहाँ पर आराम करोगे, तो exam वाले दिन आपके हालत खराब हो जाएगी, ठीक है, तो यह नहीं होने दना है, इसलिए यहाँ पर दो साल हैं हमारे पास में तैयारी करने के, ठीक है, दो साल तो पैयारी करते हैं, अपने आपको यहाँ पर used to करते हैं, उस लेवल के question solve करने के लिए, and then when the day will come, हमें वहाँ पर चीज़े आसान लगेंगी, अगर हमने practice की हैं तो, बट अगर आप absolute terms में पुछोगे कि paper difficult होता हैं कि तो हाँ, advance का paper difficult होता है, ठीक है, और उसके लिए हमें इसलिए तो महनत करने होती हैं, और इसलिए तो हर कोई उसको target करता नहीं है, ठीक है, हर कोई नहीं करता, उसको target ओर सलिए हर केसी का selection भी नहीं होता है, ठीक है, हम लेकिन करवाना चाते हैं हमारा selection, ठीक है, तो महनत करेंगी, क्या दिक्कात है, और रेट, चलो, तो यहाँ पर अगर आपको इस सावल को सौल करना है, आपको जो है काफी, जो है फेर बदल करने पड़ेंगे, आपको काफी फेर बदल करने पड़ेंगे, इसके अंदर सही answer है, कुछ बच्छे D answer बता रहे हैं इसका, ने D answer नहीं है बच्छों, इसका answer B correct है, ठीक है, साइन स्कूर थीटा मैनस कॉस स्कूर थीटा, यह क्यों हुआ, यह धोका क्यों हुआ आपके साथ में यहाँ पर ध्यान से देखें, we have the same equation with us, बट इसका use बहुत अलग तरीके से हो रहा है, ठीक है, आप अपनी reference book अगर solve करेंगे, उसके अंदर भी आपको इस्टाइक के बहुत सारा सवाल मिलेंगे, so make sure that you attempt those questions, है न, and see कि आपको यहाँ पर जो है thoughts जो generate करने की कोशिश हम कर रहे हैं हाँ यहाँ पर, lectures के थुरू, वो actually आपको help out कैसे कर रहे हैं, आपको यहाला तो idea इस्तिमाल करते आ गया, कि हम यहाँ पर साइन स्कूर को right hand side में भेज़ते तो हमारे पास में हाँ पर क्या होता है, साइन थीटा is equal to cos square थीटा आ जाता है, बट अब यह equation हमने last वाले question में इस्तिमाल तो की थी, लेकिन इस सवाल में आप देख पा रहे हो कि हमारे लिए, जो है sine और cos में asset जो है, कुछ पूछा है नहीं, हमें देहाँ पर tan वाला expression पूछा है, हमें tan की power 4 minus tan square theta पूछा गया है, तो इस case में आपको एक काम और करना पड़ेगा, आपको दोनों साइट कॉछ से डिवाइड करना है, इस ही equation, यह given equation है, आप यहाँ दोनों साइट कॉछ से डिवाइड करो, अगर आप दोनों साइट कॉछ से डिवाइड करते हैं तो आपको मिलता है यहाँ यहाँ पर tan, which is equal to cos, नाओ दिस इंट्रेस्टिंग, tan theta directly cos theta के परावर है, in this particular question, tan theta जो है, cos theta के परावर है, so let us replace tan theta with cos theta, so cos की पावर 4 theta, minus cos की पावर 2 theta, tan की ज़िए के cos लिख सकते हों इस question में, ऐसा बता रहा है यह equation आपको, tan की ज़िए के cos लिख सकते हो, and further, अब यहाँ पर यूज करो, क्योंकि आप cos आ गया है, पिछले आले सवाल में cos पहले से था, पिछले आले सवाल में हाँ पहले से था, तो हमने यहाला equation यूज कर लिया था, cos square की जगे हमने sign डाल दिया था, ठीक है, यहाले सवाल में अब आ गया है, cos, तो अब यूज कर लो नो, आप यहाँ पर क्या यूज कर सकते हो, cos square की place में sign डाल सकते हो, cos square की place में अगर आप sign डाल सकते हो, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यह हो जाएगा, sin square theta minus sin theta, यह सुल, आसाने सवाल, लेकिन आपको यहाँ पे यह दिमाग चलाना पड़ेगा, और फर्दर आप क्या कर सकते हो, आप फिर से यहाँ पर, sin theta के place में cos square theta डाल सकते हो, ठीक है, इनफेक्ट यहाँ पर इसका मतलब क्या करना था, इसको change करने की ज़रूत ही नहीं थी, आगर आप इसको change ही ना करो, ठीक है, आप एक ही जगे change करो, आप यहाँ पर बोलो, कियार यहाँ पर तो मैंने cos square के place में sign कर दिया, तो यह sin square theta हो गया, यहाँ पर जो है, वो है, मैंने change ही नहीं किया, तो sin square theta minus cos square theta ही यहाँ पर मैंने इसको लिख दिया, ठीक है, क्यों लिख दिया, because cos square, since, cos square theta is equal to sin theta, ठीक है, चमक कही बाद, यहाँ पर आपको दुना expressions को change करना ही नहीं, किसी एक ही expression को change करना है, and we have sin square theta is equal to cos square theta as the correct answer, ओर राइट, तो ऐसे कई सारे सवाल आपको यहाँ पर solve करने के लिए मिलेंगे, लेकिन अभी यहाँ पर सोचो, कि हम दे बिल्कुल basic level पर अपनी केवल identities ही पड़ी है, तब भी हम इतने अच्छे सवाल यहाँ पर discuss कर पाए हैं, तो आगे जाके तो मजा ही आ जाएगा, आगे जाके तो मजा ही आ जाएगा ना, क्योंकि हम यहाँ पर बहुत सारे पॉर्मोर्स पढ़ने वाले, यह जो हमारे टेबल हुआ करता था बच्पन में, कि आपको वो टेबल याद है, तो वो जो आपका टेबल है, अब बस यहाँ पर थोड़ा समय आपको आइडिया देना चाहता हूँ कि उसके values आए कहां से है, ठीक है, बहुत सारे बच्पन देहाँ पर टेबल बनाने का तरीका सीख लिया होगा, 0, 30, 45, 60, 90 एक साथ लिखो, फिर 1, 2, 3, 4 लिखो, फिर 4 से डिवाइड करो, फिर अंडूरूट ले लो, तो value आ जाती है, टेबल बन गया, अब वो जो sign की value आईए, उसे को ultra direction लिख दो, तो cost की value आजाती है, है न, इस type की discussion आपने है किया होगा, let me show you the table, table यह है, आप लोगों ने ऐसे ही किया होगा ना, याद ऐसे ही किया होगा इसको, है न, बड़ा अच्छा लगता है यहाँ पर, जब इस तरह की चीज़े बता दी जाती है तो, ठीक है, कि हाँ, आपको sign दी रहा है, यहाँ पर लिखना है, यह आपके सारे values है, क्या गरों, 1, 2, 3, 4, ऐसा लिख दो, 0, 1, 2, 3, 4, sorry, हाँ, 0, 1, 2, 3, 4, फिर यह जो लिख है, उसको 4 से divide कर दो, फिर unroot ले लो, तो यह table आपका ready हो जाता है, फिर यह जो ready हुआ है, उसको ultra direction लिख दो, तो cos का ready हो जाता है, दोनों को divide कर दो, तो 10 ready हो जाता है, आप सभी के reciprocal करके लिख तो नीचे का भी हो जाता है, तो अगर आपने इसी तरीके से किया है, अपने values को याद, तो आपने बहुती बड़ी learning फिर से miss out कर दी, ठीक है, which is, कि actually यह कहां से आया, कहां से आया, कहां से, ऐसे मतलब table create करते आ गया है, यह तो क्या है, याद करने का तरीका है, बढ़ 30 is good, 1 by 2, क्यों, तो क्या आप बता सकते हो, आगर आपको यह बताना है, तो आपको यहाँ पर जो है, इस तरह के, जो special triangles है, उनका इस्तमाल करते आना ची, जैसे कि मैं यहाँ पर 45 degree की, यहाँ पर answers, 45 degree वाला अगर मैं column fill करना चाता हूँ, then in that case मुझे यहाँ पर क्या इस्त 45 degree, 45 degree fix है, मुझे 45 degree वाले ही values find करके बताने थे, ठीक है, further मैंने यहाँ पर बुला कि यहाँ पर बुला कि यहाँ तो अगर मैंने एक side को A बुला है, तो दूसरी side automatically A हो जाती है, और क्योंकि यहाँ पर पायतगर सेर्म applicable है, तो आपको जो hypotenuse है, वो root 2 A हो जाएगा, and as soon as you have all these three sides, तो आप यहाँ पर जो आपके trigonometry के values है, वो क्या है, trigonometric ratios ही तो है, जो actually sides के ratios है, तो जैसे मैं यहाँ पर बुलूँगा आपको, कि आप मुझे sign 45 degree लिखके बताओ, तो आप यहाँ से क्या करोगे, 45 के सामने और hypotenuse का ratio मुझे report करोगे, तो आप यहाँ पर इस्तमा है कि आपका कॉस 45 का value क्या होना चीए, तो कॉस 45 के लिए आप क्या इस्तमाल करते हो, कॉस 45 degree के लिए आप यहाँ पर इस्तमाल करते हो, एक्जसेंट साइड, तो पास वाली साइड यहाँ पर फिर से a के बराबर है, और नीचे आपका आता है hypertonus, तो कितना हो जाएगा, व बाकी तीनों values तो obvious है न फिर, बाकी तीनों values जो है, कोजेक की, सीकेंट की और कॉट की, वो तो इन ही के reciprocals है, ठीक है, तो हमने यहाँ पर किया गया है, हमने यहाँ पर actually देखा, कि यह जो 45 degree वाला आपका पूरा को पूरा column है, यह कैसे हम find कर सकते हैं, तो we can use a right angle isocellus triangle to get to these values, ठीक है, now यह discussion end में important क्यों है, आज की लेक्षर में यहाँ पर end क्यों करना चाहता हूं, because आज की लेक्षर में हमें यह समझ में आने वाला है, कि यार अगर कोई मुझ से 45 degree पूछता है तब तक ठीक है, कोई मुझ से 30 degree और 60 degree पूछता है तब तक भी ठीक है, लेकिन अ 0 और 90 degree का discussion करना चाहता हूं, and that too, I want to do that in a right angle triangle, हम करें नहीं बाएंगे, देखो यहाँ पर, यहाँ से देखना, ठीक है, लेकिन पहले जो कर सकते हों, 30 degree और 60 degree हम कर सकते हैं, आगर आपको 30 degree और 60 degree वाले values, जो है find करने है, then you have to use an equilateral triangle, आगर आपका इसमें एक equilateral triangle है, ठीक ह ही होता है, obviously angle bascetor भी होता है, जो perpendicular bascetor होता है, और आपका यह जो है, further median भी होता है, ठीक है, so altitude, median and angle bascetor all are same in equilateral triangle, ठीक है, so यहाँ पर अगर आप अपने BD length को X लेते हों, तो आपका DC length भी कितना हो गया, X हो गया, तो आपका overall side length कितना हो गया, 2X, 2X के बराबर आपका overall side length हो गया, right, and if, and if you further try to use Pythagoras theorem in this case, तो आपका यहाँ पर X है, आपका यहाँ पर अपर 2X है, पाइथगर से आप लिटरवी अपने altitude का भी length find out कर सकते हो, altitude का length, यहाँ पर root 3X निकल कर आएगा, क्यों, because, इसका square, 4X square, minus इसका square, मतलब X square, मतलब 3X square, और unroot करेंगे, Pythagoras theorem की मतलब से, तो कितना आएगा root 3X, So, in this left hand side वाला triangle, जो हमारा right angle triangle है, we have all the 3 sides, अगर मेरे पास में 3 होई sides है, और X के terms में है, तो जब में हाँ पर ratios लूँगा, तो X तो cancel हो जाएगा, मेरे पास में हाँ यहाँ पर particular values निकल कराएगी, अगर में हाँ 30 degree वाली values find करना चाता हूँ, तो यहाँ पर देख लूँग my answer, मतलब X upon 2X, which is equal to 1 by 2, लेकिन अगर में sin 60 degree find करना चाता हूँ, तो मैं 60 के सामने वाले को देखूंगा, perpendicular जो इहाँ पर आपको नाम देना होता है, triangle के अदर जो आपको perpendicular नाम देना होता है, वो basically decide कोन करता है, कि आपने theta कहाँ पर आपना लिखा हुआ है, ठीक है, तो आपका X, X cancel हो जाएगा, root 3 by 2 आपका answer आजाएगा, and in this way, you can use this triangle to find any of the trigonometric ratios you want for 30 degrees and 60 degrees, तो आपका इहाँ पर इसका मलब और कौन सा column ready हो गया, आपका 30 degrees वाला column कैसे ready होगा, उस triangle की मदद से होगा, जिसका discussion अभी हम कर रहे थे, और 60 degrees का अभी उसी की मदद से होगा, तो ये कोशिश करू, 40 degree और 90 degree, तो the problem is, what we are discussing today is, trigonometry in right angle triangle, क्योंकि मैं right angle triangle का discussion कर रहा हूँ, तो एक angle तो मेरा 90 degree अलड़ी है, न, एक angle मेरा 90 degree है, क्या मैं और एक 90 degree angle बना सकता हूँ, उसी triangle में, क्योंकि आप यहाँ पे sin theta अगर find करोगे, तो आप यहाँ पे theta किसको बोलते हूँ, apart from this right angle, आपको एक और angle चाहिए, which is 90 degree, कहां से आएगा यह answer, यह answer हमने approximately करके पड़ लिया था, अगर वाकई किसी ने आपको पढ़ाने की कोशिश की होगी, तो शायद उसने थोड़ी महनत की होगी, इस तरह का figure से आपको explain करने की Otherwise, आधे teachers यहाँ पर क्या करते हैं, दसवी क्लास में, वो इटेबल बनाना सिखा देते हैं, है न, कि यहाँ पर जो है, हम, है न, 0, 1, 2, 3, 4 लिखेंगे, 4 सी डिवाइट करेंगे, अंडूट लेंगे, sign का हो गया, ultra लिखो, divide करो, आपको यहाँ पर तीन values आगे, उनके reciprocal करो पुरा table बेटा आपको बनाते आ गया, एंड हम भी खुश जाते हैं, दसवी क्लास में कि हाँ, है यहाँ यह तो सही बात है, हम पुरा table बनाते आ गया है, अब हम यहाँ पर बोर्स में सो में से सोल आ सकते हैं, ठीक है, बट, अगर हम real explanation की उपर जाएं, तो यहाँ पर real explanation द साइन 90 के लिए कौन से triangle सोचूं, साइन 90 के लिए मुझे यह triangle सोचना पड़ेगा, जहाँ पर right angle triangle में एक angle 90 degree है, और साइन 0 के लिए मुझे एक triangle सोचना पड़ेगा, जिसके अंदर, apart from this 90 degree मेरे पास में 0 degree का भी angle है, अब 0 degree तो हो नहीं सकता ना आपका angle, 0 degree आपका angle practically नहीं हो सकता, but if we try, if we try, then we can realize कि higher, जो values इस table में हैं, वो गलत नहीं है, values तो सही है, यहाँ पर ऐसा नहीं होता है कि आपका mathematics गलत हो गया, यहाँ दसवी class में जो आपने पढ़ा है, वो सही है, लेकिन उनके explanations अभी हम अच्छे से दे नहीं पा रहे हैं, उनके explanations हम यहाँ पर right angle triangle क कि अंदर अगर discussion कर रहे हैं, तो नहीं दे पा रहे हैं, लगबग हम यहाँ पर answer बता सकते हैं, क्योंकि आप यहाँ पर सोचों कि अगर मुझे आपर zero degree का discussion करना है, so this figure looks लगबग okay, बहुत छोटा है नहीं, यह बहुत छोटा है, यह कितना छोटा है यह, बहुत छोटा है, तो मैं इसको लगबग zero मान रहा हूँ, तो मैं अगर यहाँ पर sine zero बोलना चाहता हूँ कि कितना होगा, तो मैं यहाँ पर क्या देखूंगा, कि यह zero के सामने वाला जो side है, वो कितना बड़ा है, तो यह तो काफी छोटा है, यह तो काफी छोटा है, ठीक है, तो आपका almost zero length का यह perpendicular है, लेकिन आपका जो hypertonus है, वो तो बहुत बड़ा है, ठीक है, तो यह बहुत बड़ा hypertonus है, तो इसका answer का आजाता है, फिर zero आ जाता है, दिल को तसलिदेने के लिए अच्छा है, यहाँ sine zero देखो zero आ रहा है, लेकिन तब यहाँ पर उतना मजा नहीं आ रहा है, जहाँ पर हम actually एक right angle triangle के अंदर zero देख पाए, obviously कहां से देखोगे, आपका triangle का angle zero होता ही नहीं, अगर आपका triangle का angle zero होता ही नहीं, और आपने यहाँ पर दसवी क्लास में, अगर right angle triangle में ही अपनी trigonometry पड़ी थी, तो क्या आपने यह सवाल नहीं पूछना चाहिए था अपन 90 degree बनाने जाओगे, तो आपके पास में यहाँ पर दो parallel line सा जाएंगी, एक तो right angle triangle के वैसे 90, और आपके यहाँ पर sin theta, sin 90 degree find करना है, इसलिए यह theta, 90 degree, तो triangle काँ बन रहा है, triangle बनी नहीं रहा है, ठीक है, सो हम यहाँ पर attack गए, हम यहाँ पर attack गए हैं, हम यहाँ पर attack गए वो बहुत ही limited है, हमें इस right angle triangle के, है न, एक restriction से बाहर आने की जुरूत है, अगर हम इस restriction से बाहर आ जाएंगे, तो शायद हम यह चीज़े और अच्छी तरी की से explain कर पाएंगे, और अगर हम restrictions के बाहर आ ही गए हैं, तो शायद हम अपने दिमाग को और जाद अगर open कर हैंगे, जैसे की, अभी तो मुझे दिक्कत आ रही है कि यहाँ पर, मैं 0 degree के लिए triangle नहीं मना पा रहा हूं, 90 degree के लिए triangle नहीं मना पा रहा हूं, लेकिन आप अगर बात करो 120 degree की, तो क्या आप नहीं चाहते हैं कि हमने यहाँ पे साइन of 120 degree का भी value find करने की कोशिश करना चा होगे, वो theta हमेशा acute रहेगा, एक right angle triangle में obtuse angle बना ही नहीं सकते हैं, तो क्या हम यहाँ पर कभी भी sine 120 degree explore करना ही नहीं चाहते हैं, बिल्कुल करना चाहते हैं, क्या हम इसका real explanation 0 degree 90 degree का नहीं लाना चाहते हैं, बिल्कुल लाना चाहते हैं, ठीक हैं, so that is where we will step out in our upcoming lectures, we will step out of right angle triangle and we will go into circular system, यहाँ पर हमें जो 11th class में main trigonometry पढ़नी हैं, उसका essence हमारे आगे वाले lectures में आपको मिलने वाला है, ठीक हैं, जहाँ आप हम circular system आपको introduce करेंगे, ठीक हैं, हम फिर से 0 से अपना discussion स्टार्ट करेंगे, ठीक हैं, but the good thing is, कि आपकी जो identities हैं, sin square theta plus cos square theta is equal to 1, जो आपके यह कुछ भी गलत नहीं है, लेकिन इनको एक बहतर तरीके से समझने का हमारे पास में अब theory आने वाला है, जिसको हम बोलते हैं, trigonometry in circular system, बास में आरी, that is the reason कि हमने यहाँ पर इन चीजों को भी बड़े weightage देके lecture 1 में पढ़ा, क्योंकि गलत तो नहीं हैं, यह सही है, chemistry में क्या होता है, chemistry में होता है कि आपने यहाँ पर atomic structure में एक model पढ़ा, लेकिन फिर वो गलत हो गया, है न, पहले तो यहाँ पर ऐसा लगता है, तर्बूज है, फिर बोलते हैं, तर्बूज नहीं है, ऐसा लगता है कि वह orbitals हैं, फिर लगता है, फिर लगता है, और लगता है, य यह जो idea है हमारे पास में, यह सही है, इसी चीज़ को explain करने का एक बहतर तरीका है हमारे पास में, which is called trigonometry in circular system, ठीक है, so that is where we will start our discussion, ठीक है, and that is the need to understand trigonometry, है न, हमें इहां भी जो understanding है, उसको extend करने की जरूद इसी लिए, ठीक है, All right, so let us begin, let us first of all discuss किया है, यहां पर angle होता क्या है, कितने बच्चे यहां पर already जानते हैं कि angle क्या होता है, angle basically measure of rotation होता है, है न, हम यहां पर कभी भी कोई एक, जैसे की quantity को अगर measure करना चाह रहे होते हैं, तो पहले पता तो होना चाहिए ही कि वो quantity क्या है, आगर मैं length measure करना च चाहिए कि यार यह basically एक distance जैसे कोई quantity है, जो मुझे measure करनी होती है, फिर हम decide करते हैं कि उसकी unit क्या होना चाहिए, कि हम distance होते हैं, मीटर में measure करना चाहिए, माइल्स में measure करना चाहिए, वो सब हम बाद में decide करते हैं, लेकिन पहले तो quantity establish करते हैं तो सबसे पहले angle के बारे मे में जो पता होना चीव हो क्या है एंगल का हम यहाँ पर measurement करना चाह रहे हैं तो भी एंगल होगा क्या ठीक है तो basically आपको अगर यहाँ पर कोई एक ray दी जा रही है और आप उसको rotate कर रहे हो तो आपने उस ray को कितना rotate किया अगर आपको यह report करना है तो यहाँ पर जो value आपको पता चलती है वही हम यहाँ पर angle से denote करते हैं या फिर उसको हम angle बोलते हैं ठीक है अब यहाँ पर जो rotation हो सकता है आपका वो basically दो direction में हो सकता है आप initial position से या तो anti-clockwise direction है आप सहीव को पता है यहाँ पर clockwise measurement of angle ठीक है यह positive measurement of angle का हमारे direction है लेकिन आप अगर clockwise direction में जाओगे अगर आप अपने जो initial position है उसके comparison में रेको अगर rotate कर रहे हो in clockwise direction इस angle measurement को हमने basically negative बोल के रखा है ठीक है लेकिन यहाँ पर positive negative के साथ आपको और भी क्या बताते है ना चाहिए magnitude बताते है आना चाहिए किया आपने कितना rotate किया है ना आपने अगर इस direction में rotate किया तो हम उसको negative value के साथ में denote करेंगे इस direction में अगर rotate किया है तो positive के साथ में rotate करेंगे लेकिन कितना अगर आपको वो बताना है तो आपके पास में क्या होना चाहिए आपके पास में कोई एक unit होना चीए अपने angle को बताने के लिए जैसे कि अगर मुझे बताना है कि यह pen जो है कितना बड़ा है अगर मुझे बताना है कि यह pen कितना बड़ा है तो उसके लिए मेरे पास में कोई एक centimeter वाली unit या फिर मेरे पास में inch वाली unit कुछ नो कुछ होना चाहिए, जिसके terms में बताबाऊँगा कि यह इतने centimeter long है वैसे ही अगर मुझे बताना है कि यह angle exactly कितना है, तो मेरे पास में कुछ नो कुछ units होना चाहिए अब जिसे length measure करने के लिए, weight measure करने के लिए हमारे पास में different units होती है वैसे ही angle measure करने के लिए भी हमारे पास में different units होती है लेकिन सबसे famous वाली जो है उसे से start करते है हमारा सबसे famous angle measurement unit जो होता है वो होता है degree है ना हम बच्चपन से angle measurement इसी particular unit में करते आए है मतलब मुझे नहीं लगता है कि हापर कोई बच्चा कभी ये सोचता होगा है ना जिसको हम protractor बोलते है ठीक है इसके बतर से आपने बहुत अलगलग type के angles अलड़ी बनाए हुए होगे यहाँ पर अच्छी बात क्या है कि आप यहाँ पर जो है 30 degree बना सकते हो आपको बस search करना होता है है आगर आपको यहाँ पर 30 degree का angle बनाना है ठीक है तो आप क्या करते हो एक horizontal line पहले draw कर लेता है यहाद है बच्छपन की चीज़ है हम यहाँ पर horizontal line draw कर लेंगे फिर एक point mark करेंगे उस point को यहाँ पर center में लेकर आप basically 30 degree बाला जो आपका direction जा रहा है वहाँ पर एक additional point plot करते हो यहाँ जो devices को हटा लेते हो और फिर connect कर देते हो अपने initial point और end point को ताकि आपको क्या मिल जाए आपको यहाँ पर अपना जो है पूरा का पूरा 30 degree वाला angle में जाए यह process हम बच्छपन से करते आए हैं ठीक है तो इसमें तो किसे को doubt नहीं होना चीज़ यहाँ पर अच्छी बात क्या है कि इस device के अंद करके 30.5 mark कर सकते हो गया 30.5 degrees क्या आप इस device का इस्तिमाल करके mark कर सकते हो नहीं कर सकते हैं क्योंकि इसका जो least count है वो 1 degree है 1 degree से छोटा आप angle इस device के मदद से actually plot नहीं कर सकते हो ठीक है लेकिन क्या इस से कम angle हम कभी plot नहीं करना चाहेंगे बिलकुल करना चाहेंगे आगर यहां पर decimal वाले angles भी plot करना चाहेंगे ठीक है और जैसे हमारी यहां पर requirement जो है वो decimal वाले angle के आती है हम यहां पर उसी का एक sub unit create करने की कोशिश करते हैं ठीक है जैसे कि meters तो हमारा length का unit ही है लेकिन जैसे कि अगर मुझे इस pen का length निकालना है तो meters में बताऊंगा तो मेरे बस में बड़ा 0.00 करके कुछ तो answer आएगा ठीक है तो हमारे पास में जो answer आ रहा है वो अगर 0.something इस तरह से अगर बोलने की ज़रूत पड़ रही है तो instead of calculating the length of this pen in meters हम क्या बोलता है कि हमने इसका length जो है centimeters में बताने की कोशिश करना चाहिए अगर इस से भी छोटा है अग जो value है जो magnitude है उसको decimal में ना बोलके एक ठीक ठाक से integer के format में या फिर at least कुछ sensible format में अपना यहाँ पर answer बता पाए ठीक है तो जैसे आप यहाँ पर smaller angles की बात करते हो ठीक है तो यहाँ आपको पता होगा कि यह 1 degree तब तो जाई रहा है ठीक है 1 degree तब हम imagine तब भी कर लेते है ठीक है 1 degree अगर आपको plot करना है तो आप कैसे plot करोगे आप यहाँ पर जो आपको zero के बाद में पहला marking दिखाई दे रहा है अब पहले marking को यहाँ पर dot की मदब से connect करोगे और आपको यहाँ पर 1 degree का angle plot करते आ जाएगा ठीक है लेकिन क्या इस से छोटा angle हम plot करना चाहेंगे क for understanding हम यहाँ पर करना चाह रहे होंगे क्यों करना चाह रहे होंगे वो अभी हमारी समझ में नहीं आएगा लेकिन हम अगर करना चाहेंगे तो हम वहाँ पर अपनी जो है इससे degree से छोटी वाली भी एक unit चाह रहे होंगे जैसे कि meter से छोटी unit centimeter centimeter से छोटी unit हमें millimeter की भी requirement तो instead of measuring the angle in degrees हम इससे छोटे units भी create करके बैठे हैं, जिनको हम minutes और seconds कहते हैं, जिनको minutes और seconds कहते हैं, लेकिन उसके लिए आपको यह समझना पढ़ेगा कि हम कैसे पहुचे हैं वहां तक, ठीक हैं, अगर मुझे हापे centimeter बोलना होता है, तो मुझे पता है कि meter से centimeter तक कैसे आया 100 portions में divide कर दिया, one meter को, हमने एक centimeter को 10 portions में divide कर दिया, millimeter आ गया है, तो यह सारी चीज़े हमें जैसे पता होती है, वैसे हम यहाँ पर पता होना चीए, कि हम अगर एक degree को भी break कर रहे हैं, तो कितने parts में break कर रहे हैं, और उस एक part को हम क्या बोलते हैं, ठीक हैं, तो यहाँ पर सबसे जो बढ़िया angle, initially, मौझूद होता है, वो कौन सा होता है, right angle सबसे ज़ादा, हमें एक basic angle पता होता है, दो perpendicular lines की बीच में जो angle होता है, उसको हम 90 degree angle बोलते हैं, ठीक हैं, मतलब उसको right angle बोलते हैं, और degrees के term में अगर हम बोलना चाहरे होते हैं, तो उसको हम 90 degrees बोलते ह हैं, इसको हमने 100 degrees क्यों नहीं बोला, क्योंकि अगर इसको हमने 100 degrees बोला होता, तो शायद हमरी यहाँ पर कुछ-कुछ calculations जादा आसान हो गई होती, लेकिन उसका हम कुछ कर नहीं सकते, अब यहाँ पर यह जो degree का, जो हमारे पास में measurement का unit है, यह इतना famous हो चुका है, कि हमार इसको आपने 90 degrees बोला, इसका मतलब आपने किया क्या, आपने यह जो आपके बास में दो पर निकलो लाइन के बीच में angle create हुआ था, यह जो आपके बास में एक right angle create हुआ था, आपने इस एक angle के 90 टुकडे किये, और उसमें से जो एक टुकड़ा है, उसको आपने एक दिगरी नाम दिये, इसलिए 90 टुकडे मिलके क्या हो गया, 90 टुकडे मिलके आपके यहाँ पर one right angle complete हो गया, इसलिए हमारे पस में जो equation आ रही हो कैसी है, 90 टुकडे, मतलब 90 degrees मिलके हमारे पस में एक right angle create हो गया है, बढ़िया हो जाता आगर यह 100 टुकडे कर देता तो, अगर create करते हैं हमें यह सब socially होता तो जाधा अच्छा होता चाहिए, ठीक है, लेकिन अब ऐसा नहीं हुआ है, तो हमारा भी यहाँ पर एक दिमाग में angle को लेके एक particular number के साथ में angle associate हो चुका है, अगर मैं 60 degree बोलता हूँ तो हमारी दिवा में एक angle बन चुका होता है, ठीक तो यहाँ पर जैसे हमने जो step किया ना, हमने एक बहुत बड़ा angle लिया और उस बहुत बड़े angle के हमने बहुत सारे टुकडे किये, ठीक है, बहुत सारे टुकडे मतलब एक angle, दूसरा angle, तीसरा angle, चोधा angle, पांचवा angle, छटा angle, ऐसे करते-करते हमने 90 portions में अपने angle को break किय और उसमें से जो एक सबसे छोटा portion मना, उसको हमने 1 degree बोला, अब उसमें से भी हमने क्या किया, एक बहुत छोटे portion को उठा लिया, उसमें से एक 1 degree को उठा लिया, और उसके बाद में हमने क्या किया, उसके 60 divisions किये, जो already इतना छोटा है, उसके हमने 60 divisions किये, और उसमें से ज 60 टुकड़े मिलके क्या बनाएंगे, 60 टुकड़े मिलके आपका 1 डिगरी बनाएंगे, ठीक है, क्योंकि हमने 1 डिगरी को ही 60 portions में break किया है, और उसमें से जो एक टुकड़ा आया है, उसको हमने 1 minute बोला है, ठीक है, तो यह तो बहुत ही छोटा हो गया angle, लेकिन फिर किसको ज एसे 60 seconds मिलके फिर क्या हो गया, एसे 60 seconds, 60 टुकड़े मिलके आपका 1 minute create हुआ, ठीक है, तो अगर आप यहाँ पे नीचे से पढ़ना चाहते हो, नीचे से पढ़ना चाहते हो, उपर से पढ़ना चाहते हो, आपके उसमें सबसे छोटा अभी यहाँ पर जो है angle measurement का, जो sub unit create क्या है, seconds, ठीक है, एक second मतलब बहुत ही छोटा है, जो आप ऐसे 60 seconds इखट्या करते हो, तो आपके उसमें 1 minute वाला angle create होता है, वो एक minute जितना create हुआ है, वैसे अगर आप 60 साथ में लगा देते हो, तो आपके उसमें 1 degree create होता है, जो यहाँ पर आपको नजर आ रहे, बहुत ह चोटा सा, ठीक है, और ऐसे जो एक degree आपको मिला है, ऐसे 90 आप मिला देते हो, तो आपके उसमें पूरा right angle create होता है, ठीक है, this is how we are now going to discuss our angles, हम अपने angles को degrees, minutes and radians, sorry, degrees, minutes and seconds, मैं यहाँ पर बोल सकते हैं, जैसे कि हम अपने distance को kilometers, meters and centimeters में बोल सकते हैं, kilometers, meters and centimeters में हम जैसे अपने distance को बोल सकते हैं, वैसे angle को हम यहाँ पर बोलना चाहते हैं, so degrees, minutes and seconds में हम अपने angle को बोलेंगे, याला points हम आपने हैं सार बचो को, थोड़ा सा लेकिन अच्छा नहीं लगाए, मतलब यह समझ में आती है कि यार, इन्होंने, जो 60, जो सोचा, शा कि यहाँ पर 60 लेने का reason क्या है, वो यहाँ से पता चलता है, इन्होंने सोचा कि एक घंटे को जैसे हम divide करते हैं, 60 minutes, और फिर एक minute को divide करते हैं, 60 seconds, वैसे ही angle को भी कर देते हैं, ठीक है, इन्होंने यहाँ पर इस तरह से इस चीज को सोचा है, ठीक है, तो फिर यहाँ पर ह कुछ कुछ जो है, अब चीजे जो है, बताते आनी चाहिए, है न, यहाँ तक जो हमने घ्यान ले लिया है, इसको एक बार इस्तमाल भी करके देखते हैं, ठीक है, अगर आपको कोई देता है 90 minutes, तो क्या आप 90 minutes को degrees में change करके बता सकते हो, 90 minutes मतलब time वाला नहीं, 90 minutes मतलब अ आपको relate करते नहीं आए, एकदम से आपको relate करते नहीं आएगा, क्योंकि अभी अभी आपने सीखा है, ठीक है, तो हम चाह रहे हैं, कि यहाँ जो 90 minutes है, इसको degrees में बताओ कितना है, तो कैसे करेंगे, हमारे पास यहाँ पर जो conversion का relation है, वो अलड़ी दिमाग में आ चुका है ठीक है, क्या आचुका है, कि 60 minutes जो होते हैं, आचाहिए, यहाँ पर एक notation भी समझ लें सारे बच्चे, हमारे पास में, जो minute का notation है, वो एक ऐसा dash है, minutes का notation है, वो एक single dash है, तो 60 को पर dash लगा है, मतलब हम उसको पढ़ेंगे कैसे, 60 minutes, ठीक है, अगर आप seconds का notation देख रहे हो, तो आपके इसमें 2 dash है, आपके इसमें, ऐसा मतलब, 60 के उपर 2 dash अगर लगे होगे, तो आप उसको क्या पढ़ोगे, 60 seconds, ठीक है, इसको पढ़ेंगे 60 minutes, जैसे कि यहाँ पर गोला लगा देते हैं, तो हम इसको अपने आप पढ़ ले थे है, 90 degrees, ठीक है, और तो यह notations हमारे पास में already है, degrees का notation तो already बच्चे को पता है, यहाँ पर हम ऐसा power में ऐसा गोला बनाते हैं, ठीक है, तो अगर आप यहाँ पर अभी जानते हो, कि 60 minutes जो है, वो आपका 1 degree के बराबर है, तो आप अगले हाँ पर निकालना चाहते हैं, कि 90 minutes कितना होना चीए, तो हम यहाँ आप इसमें 60, ठीक है, तो यह बनेगा कितना आपका 1.5 degree के बराबर, एक बार चेक कर लें सार बचे, कितना बनेगा यह, 1.5 degrees के बराबर, यह बोल के तब भी हमें थोड़ा सा ज्यादा बेटर आइडिया लग रहा है, अच्छा, 1.5 degree की बात चल रहे है, 90 minutes थोड़ा सा अजीब लग रहा था, 90 minutes पर ले थोड़ा सा अजीब लग रहा था, लेकिन 1.5 degree we can relate, we can relate कि हाँ यह value कितनी होनी चीए, बहुत ही छोटा अंगल होना चीए, है ना, some angle between 1 degree and 2 degree, all right, but यहाँ पर अगर कोई ऐसा सवाल पूछेगा, तो हम इसको कैसे answer करेंगी, अगर हम यहाँ पर 30.540 30.540, ठीक है, अगर आपको इतने degree दे दिये जाए, है न, यहाँ पर degree होना चीए, यहाँ पर 0 की जगे मेरी चाल से ऐसा कर लेता है, यह 0 तो वैसे भी मतलब का नहीं है न, calculation point of view से, यह power में होना चीए था, ठीक है, अगर आपको कोई देता है, 30.54 degrees, तो क्या आप इसको change क करके बता सकते हो, in degrees, minutes and seconds, यह में कैसी बात कर रहा हूँ, मैं आपको अगर यहाँ पर पूछता हूँ कि आप यहाँ पे 1.5 km, 1.5 km का distance travel करो, तो instead of that, I can also say, कि आप 1 km and 500 m travel करो, दोनों में सेम बात है, लेकिन एक को हमने only km में बोला, which is 1.5 km, ठीक है, और दूसरे की case में हम आपके km और m, दोनों का इस्तमाल करके अपने distance को represent किये, वैसे ही, आपके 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 अजमें already angle degrees में मौझूद है, लेकिन decimal में मौझूद है, हम चाह रहे हैं कि हम इस decimal के representation को ना adopt करके, अपने answer को smaller units को involve करके, represent करे, अपने degrees की जगे, degrees का भी इस्तमाल कर ले, minutes का भी इस्तमाल कर ले, और seconds का भी इस्तमाल कर ले, तो हम इसको reduce down कैसे करेंगे, हम यह सोचना चाहरे है, तो यहाँ पर आप बताओ, कि आपके आपके समें already 30.54 अगर degrees available है, मतलब complete degrees तो आपके समें वैसे भी है, 30 degrees तो आपके समें वैसे भी complete है, incomplete क्या है, उसको अलग कर ल चाहेंगे कि हम इसको minute में represent करें, तो degrees से minute में जाने का हमारा conversion क्या है, ठीक है, अगर एक degree होता है, तो 60 minutes के बराबर होता है, तो अगर आपके बास में इतने degrees हैं, तो आप इसको minutes में कैसे change करोगे, minutes में change करने के लिए, आप यहाँ पर केवल उसके अदर 60 multiply कर लो, so instead of degrees, now you can say कि इतने आपके उसमें minutes हैं, ठीक है, and if you do this, आपके उसमें क्या create होता है, आपके इसमें यहाँ पर 30 के साथ में, अलग से, 0 मतलब 5.4 हो जाएगा, यहाँ पर 4 होगा, 32 होगा, ठीक है, so 32.4 है मेरे ख्याल से, एक बार चेक करनें सारे बच्चे, हमारे पास में 32.4 minutes आए ठीक है, हमारे पास में 30 degrees है, and 32 minutes है, ठीक है, लेकिन इससे छोटा, आपके पास में जो minute बजा है, that is, 0.4 minutes, आप क्योंकि यह minute एक, जो है, 0.something वाली आपकी quantity है, हम इसको भी change करना चाहेंगे in seconds, ठीक है, तो फिर से आपका conversion factor एक बार देख लें सारे बच्चे, एक minute जो है, फिर वो 60 seconds के बराबर है, तो फिर इतने minutes, कितने seconds के बराबर होंगे, अगर आप कोई निकालना है, तो आप इसके अंदर 60 multiply कर सकते हो, ठीक है, तो कितना हो जाएगा, 30 degrees, 32 minutes, and 0.4 into 60, इतने seconds, तो यहां बेर दो dash ने लगा दी, यहां दे पास हम आई, तो कितना हो जाएगा यह हो जाएगा आपका overall 30 degrees, क्या इस बार हमारे पास में pure integer आएगा क्या, एक बार चेक करना सरे बच्चे, यह हो जाएगा आपका उसमें 08 आथो 24 आएगा, 24 seconds, successfully हमारे पास में यहां पर क्या हो गया है, degrees, minutes, and seconds में complete answer represent हमें करते आगया है, so instead of saying this, we can also say this, instead of saying that, we can also say this, लेक लेकिन फिर से सोचो, क्योंकि आप लोगो को जादा करके degree में ही अभी तक काम करने की ज़रोत पड़ी है, इसलिए you will feel much more comfortable in saying this rather than this answer, ठीक है, यहां पर minutes और seconds में बोलने के जगे, आप यहां पर 30.54 बोलना जादा prefer करोगे, ठीक है, तो यह यहां पर दिक्कत हो गई है, हमार जो हमारे पास में figure होता है न, यह वाला, यह हम सबसे पहले शाहिए छटी class में देखते हैं, कि हाँ यह यह दो line की बीच में जो है, इसको angle बोलते हैं, ठीक है, ओर रेट, सो हमें पता है कि यहां पर degrees में हम कैसे अपने angles बनाते हैं, कितना angle यहां पर बोला जाता है, तो अ अगर आपके पास में एक standard angle था, एक standard angle था आपके पास में, which was angle between two perpendicular lines, और आपको ही अगर यहां पर unit create करनी थी, तो आपने 90 divisions क्यों किये, 100 divisions कर लेते हैं, 100 divisions अगर करते हैं, हमारे पास में यहां पर conversion factor थोड़े आसान आते हैं, उसके बाद में आपके अगर यहां पर 1 degree create होत जो भी आपके एक degree थी, उसको आपने 60 में क्यों divide किया, अगर आपको divide करना ही था होता है, अब फिर से 100 parts में divide कर लेते हैं, तो फिर से हमारे यहां पर calculation कितना आसान हो गया होता, सोचों, अगर 1 degree is equal to 100 minutes अगर होता, और 1 minute अगर 100 seconds होता, तो यह conversion देखो, कितना जल्दी हो ज बोलता में, और वैसे ही यहां पर फिर से 60 multiply करने की जगे 100 multiply करने के लिए बोलता, तो यहां पर 100 multiplication करना ज्यादा आसान है, 100 से multiply divide करना आसान है, तो इसलिए हमारे पास में एक और thought आया है, ठीक है, let us first understand this idea, जहां पर हम बोड़ना ही किया रही है, degrees वाला measure जो है, इतना अच grade नाम दे रहे हैं, ठीक है, काफी अच्छा thought है इसके अंदर, काफी अच्छा thought है, यह क्या बोलना चाह रहा है, यह बोलना चाह रहा है कि हमारे पास में, जो एक right angle था न, आपने उसको degrees create करने के लिए आपने उसके 90 equal portions किये थे, 90 equal portions किये थे, क्योंकि हम उसके 100 equal parts कर दे, 100 इसके अंदर यही actually बात ध्यान रखी गई है, starting point था आपने यहाँ पर right angle ही लिया है, right angle क्योंकि बहुत अच्छा angle है, बहुत जगे हमें दिखाई भी देता है, in fact trigonometry भी जो हम यहाँ पर पढ़ना start करे है, वो right angle triangle की मदद से हमने पढ़ना start किये है, ठीक है, तो right angle is a very good angle, उसको base मान के, यहाँ पर grade measure में हम क्या करता है, कि उस एक angle को, जिसका नाम अभी तक 90 degrees था, उसको भी हम बोल रहे हैं कि हमने 100 parts कर दिये हैं, grade measure के अंदर हमने 100 parts कर दिये, तो basically अब 100 parts मिलके कितना होगा, one right angle create होगा, क्योंकि हमने यही ultra काम किया है, हमने इस standard angle को 100 मिलके आपको क्या देंगे, 100 grade मिलके आपको अभी हम पर one right angle देगा, so that is why this equation, that is why this equation, फिर इसके बाद में हमारे पास में यह जो एक grade आया है, यह जो हमारे पास में एक grade आया है, इस एक grade के भी हमने यहाँ पर 100 parts ही किये, इसली बार हमने 60 parts किये थे, इस बार हमने 100 parts किये, ल कि उसने यहाँ पर नाम चेंज नहीं किये, नहीं उसने यहाँ पर base right angle को change किया, नहीं उसने यहाँ पर नाम चेंज किये, ठीक है, उसने क्या बोला, कि मैंने जो यहाँ पर grade define किया है, कैसे define किया है, एक right angle को 100 टुकड़ों में break करके उसने grade define किया, ठीक है, तो मैंने जो य नहीं होता थोड़ा लेकिन अब उसने बोल दिया था हम कुछ कर नहीं सकते हैं ठीक है और यहां पर उसने क्या बोला कि एक ग्रेट जो मैंने create किया है by dividing right angle into 100 bars मैंने उसको भी एक ग्रेट को 100 portions में divide के और उसमें से जो एक portion आया है उसको मैंने one minute बोला है इसलिए 100 minutes मिलके अब one grade बने हैं और फिर जो एक minute आया था न 100 टुकड़े करने के बाद में जो एक minute आया था उसके भी 100 टुकड़े किये उसमें से जो एक टुकड़ा आया उसको हमने क्या बोला है one second और इसलिए 100 seconds मिलके क्या create करेगा आपका one minute create करेगा लेकिन ये जो minutes और seconds है और इसके पेले जो हमने minutes और seconds पढ़े हैं वो दोनों अलग-अलग है measure wise grade system के अंदर जो one second का मतलब है और degree measure के अंदर जो आपका one second का मतलब भी दोनों अलग-अलग है इसलिए confusion लेने की ज़रूत नहीं है यह basically एक नया system में जिसमें आपको काम करना है अगर आपको इस system में काम करना है तो बताओ कि क्या आप comfortable feel करोगे यह जो हम यहाँ पर problem बता रहे थे degree measure के अंदर वो यहाँ पर rectify कर दी गई है एक right angle को 90 में break करने की जगे 100 में break किया फिर एक आपको जो degree था उसको आपने 60 में break किया था उसके एक grade को यहाँ पर 100 में break किया और फिर यहाँ पर जो आपको minute आया था उसको भी आपने 60 की क्या मुझे बता सकते हो कि 90 grades मतलब कितना हो जाएगा 90 grades मतलब कितना हो जाएगा अब 90 grade सुनके हमें से लगता है कि right angle तो नहीं होगा 90 degrees होता है right angle 90 grade actually जो होगा वो right angle से कम होगा 90 grade जो होगा वो right angle से कम होगा क्योंकि 100 grade मिलके एक right angle create करता है ठीक है तो हमें यहाँ पर जो है अभी angle वाली जो feel already degree के अंदर है वही आप grade के अंदर भी लाने पड़ेगी by actually studying the interconversion हम कभी भी अगर uncomfortable feel करेंगे, हम convert कर लेंगे अपने value को वापस grade से degree में बास अनमे आ रही है क्योंकि हमें बच्पन से degree देखने की यादत है ठीक है, alright, so यहाँ पर interconversion होगा कैसे, interconversion आपका बड़ा आसान है इस case में क्योंकि degree और grade दोनों के ही जो यहाँ पर base है, वो right angle है ठीक है, तो आपने क्या बोल के रखा है कि एक right angle जो है एक right angle जो है वो 90 degrees होता है और वो 100 grade भी होता है अच्छा, grade के लिए हमने यहाँ पर क्या decide किया है कि हम यहाँ पर power में g लिखेंगे ठीक है, 100 grade हो जाएगा हो लेकिन minute और यहाँ पर seconds का हमने यहाँ पर change नहीं किया है एक dash मतलब minute और दो dash मतलब seconds इसमें हमने changes नहीं किया तो यह जो हमारा relation है कि एक right angle 90 degrees भी है और एक right angle आपका 100 grade भी है यह actually manage करेगा है न यह actually हमें inter conversion के लिए एक नया factor निकाल के देने वाला है जैसे कि अगर मैं आप सो बोलूं कि आपके पास में अगर convert करना है degrees और grade को तो क्या आप बता सकते हो इस relation का इस्तेमाल करके कि 1 degree मतलब कितना grade होना चाहिए अगर 90 degree अलड़ी 100 grade के बरावर है तो equation के दोनों side अगर मैं 90 से divide कर दूँ तो left hand side में 1 degree बनेगा लेकिन right hand side में क्या बनेगा 90 से divide करके 10 upon 9 ठीक है तो इसका मतलब क्या है कि आपका 1 degree 10 upon 9 grade के बरावर है अगर 1 degree 10 upon 9 grade के बरावर है तो अगर कोई आप से बुछता ही कि x degrees कितने grade के बरावर है तो आप क्या करोगे यह जो conversion factor है यह multiply कर दिना x के अंदर ठीक है हमारे पास में 1 degree का value जो है using this equation क्या कि हमने हमने हमें 90 से divide के तोनों side और कुछ नहीं किया हमारे पास में 1 degree का value अगर 10 upon 9 grade आया है तो x degree का value कितना हो जाएगा x into 10 upon 9 grade ठीक है और अगर आपको reverse में conversion जरूत पड़ती है आपको अगर grade को change करने की जरूत पड़ती है इन degrees तो क्या करेंगे उस case में हम 1 grade की value पहले निकालने कोईश करेंगे in which case मैं equation को दोनों side 100 से divide करने की कोशिश करूँगा अगर मैं equation को इस side 100 से divide करूँगा तो मेरे पास में 1 grade आएगा लेकिन इस side अगर मैं divide करूँगा तो मेरे पास में 9 upon 10 degrees आएगा मतलब का 1 grade जो है वो 9 upon 10 degrees के बराबर है तो इसका मतलब आपको अगर ज़रूद पड़ती है x grades को convert करने की तो अब यहाँ पर इसकी मतलब से क्या बोलोगे x grade कितने degrees के बराबर हो जाएगा x into 9 upon 10 grade के बराबर हो जाएगा sorry degrees के बराबर हो जाएगा हमें अगर grade से degree में change करने ज़रूद पड़ती है तो हम basically इस तरीके से work out कर सकते है all right let us try to apply this यहाँ पर मेरा जो main idea है वो यह है कि हम grade को भी थोड़ा सा थोड़ा सा ही सही accept तो करें यहाँ पर एक नया measure है नया measure को हम यहाँ पर basically थोड़ा सा accept करना चाहरें बहुत जादा नहीं तो भी है न तो acceptance कब आएगा जह हमें यह पता होगा कि यह जो पुराना वाला थोड़े नो उसमें convert हो सकता है ठीक है so let us try to do this first express 81 degrees in grade measure क्या आप 81 degrees को grade में change करके बता सकते हो कितना होगा ठीक है तो उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा 81 को multiply करना पड़ेगा किस से अगर आपको x degrees को change करना है grade में तो आप इसको 10 upon 9 से multiply करोगे 10 upon 9 से multiply करोगे तो यह इतना grade बन जाएगा ठीक है तो अगर आप यहाँ से cancel करते होगे तो 9 आता है और यह हो जाएगा आपका 90 grades के बराबर ठीक है this is where we feel a bit uncomfortable 90 क्योंकि हमारे दिमाग में जैसे आता तो एक right angle हमारे दिमाग में आता है लेकिन 90 grade मतलब right angle नहीं है 90 grade actually आपका 81 degrees के बराबर है it is a bit less than a right angle ठीक है तो यहाँ पर हर बार यह दिक्कत आएगी हमारे दिमाग में already 30 degree का एक idea है हमारे दिमाग में 45 degree का एक idea है कि x axis y axis के बिल्कुल beach में से जाने वाली जो line है वो 45 degrees create करती है लेकिन यही बात अगर मैं बोलना चाहूंगा in terms of grade तो वो magnitude wise 45 नहीं आने वाला है कुछ और आने वाला है ठीक है वो कितना आएगा 45 जो आपका degree है वो कितना आएगा 45 degree अगर यहाँ पर लिखा हो होता तो आप यहाँ पर cancel करके उसको 50 grade बोलते है so यह आपको basically जो है थोड़ा सा accept करना पड़ेगा कि यहाँ पर आप values अलव होंगे अगर आप grade वाले question solve करोगे तो but good thing is जादा question आपको grade वाले solve करना ही जरूद पड़ेगी नी because जैसे कि हम यहाँ पर थोड़ा सा uncomfortable feel कर रहे है इन numbers को देखकर वैसे ही बाकी सबने भी इसको almost discard करी दिया है इस measurement वाले unit को हमने almost discard कर दिया है लेकिन तब भी यहाँ पर पता होना चीए इसलिए हमने इसका discussion यहाँ पर किया है लेकिन एक interesting सवाल और करते है before we actually discard it all together from our discussion एक simple सा question और मुझे करके बताओ कि in a right angle triangle ABC right angled at B angle A in degrees and angle C in grades are numerically equal तो आपका angle A का value कितना होना चाहिए यहाँ question को answer करते है उसके बाद में हमने जो यहाँ पर discussion किया है हमने जो यहाँ पर एक नया unit discuss किया है जिसका हमने grade measure नाम दिया है उसको हम जो थोड़ा सा sideway करेंगे और जो बहुत ज़ादा important questions है जो बहुत ज़ादा यहाँ पर important unit है उसका discussion स्टार्ट करेंगे ठीक है sorry to take up the time that we discussed grade measure है ना grade measure यहाँ पर जो है discuss तो हर साल करना पड़ता है लेकिन उसका use as such बहुत ज़ादा नहीं है this is just to help us understand कि लोगों ने basically वो जो problem थी grade degree के अंदर जो problem थी किया 90 क्यों है 60 क्यों है 60 क्यों है उसको rectify करने की कोशिश की है ऐसा नहीं कि कोशिश नहीं की लेकिन जैसे हमारी दिवांग में degree चड़ चुका है वैसे बाकि सब की दिवांग में degree चड़ चुका है इसलिए grade measure को उतना importance नहीं मिल पाए otherwise calculation point of view से grade is very good calculation point of view से grade is really very good ठीक है बहुत ही बढ़िया कोशन है काफी अच्छा कोशन है इन्हे right angle triangle ABC इन्हे right angle triangle ABC angle A right angle and B ठीक है तो यहाँ पर ABC ऐसा बच फिगर बनना चीए हमारा angle A in degrees है ना कितना degrees है मान लेते हैं x degrees है and angle C in grades are numerically equal तो यहाँ पर आपका angle तो शायद अलग है लेकिन आप grade में जब बोलते हो इस angle को तो वो x grade हो जाता है समझे इस बात को जैसे कि इसके पिछले वाले question में अगर मैं बोलना चाहूं ठीक है तो आपका 90 grade और 90 degrees actually अलग अलग है लेकिन 90 grade और 90 degrees में जो numeric value है 90 वो same है ठीक है तो ऐसे कुछ आपका सवाल है कि अगर आप यहाँ पर एक angle को अगर degrees में बोलते हो और दूसरे angle को अगर आप grade में बोलते हो तो आपको लगता है कि यह दोनों same magnitude वाले आपके values है magnitude मतलब numerically यहाँ पर जो लिखा हुआ है वो x ही लिखा हुआ है तो in that case आपको यहाँ पर angle A अभी हाँ पर find करके बताना है obviously degrees में find करके बताएंगे तो यहाँ पर start करने का हमारा idea क्या होना चाहिए कि क्योंकि हम already यहाँ पर right angle triangle के अंदर है तो हम यहाँ पर triangle की property पता है कि यहाँ पर तीनो angles का सम 180 हो जाता है एक angle already आपका 90 बन चुका है तो बाकी दोनों का sum भी कितना हो जाएगा बाकी दोनों का sum भी आपका 90 degrees हो जाना चाहिए तो पहला वाला angle A तो already degrees में है लेकिन दूसरा वाला grade में है और यह add करके 90 degrees आना चाहिए तो इस equation में थोड़ी सी खराबी है इस equation में खराबी क्या है कि यह grade कहां से आगे है इसको भी change करो इसको हम change करेंगे तो हमें यहाँ पर grade को change करना है किसके अंदर grade को change करना है degrees में तो grade को degrees में change करने के लिए हम करते क्या है grade को अगर आपको degrees में change करना है तो आप 9 by 10 multiply करते हो ठीक है 9 by 10 multiply इसके अंदर मुझे करना पड़े और अब यह पूरा का पूरा equation हमारा क्योंकि degrees में change हो चुका है so हम यहाँ पर इस सवाल को actually solve कर सकते हैं and if we try to do this हम यहाँ पर LCM भी ले पाएंगे LCM लेकि अगर आप यहाँ पर add करते हो तो यहाँ से 9x आएगा यहाँ से 10x आएगा we'll have 19x upon 10 is equal to 90 and that will give us how much यह obviously आपका x degrees में निकल कराने वाला है ठीक है so आपका यहाँ पर answer क्या हो जाएगा x degrees is equal to how much यह हो जाएगा 900 upon 19 बड़ा अजीब सा यहाँ पर fraction बन रहा है but this is the correct answer for this question कि यहाँ पर आपका angle A जो है वो इस value के बराबर है कि अगर यह condition यहाँ पर हम satisfy करवाते हैं कि आपका angle A in degrees and angle C in grades have the same numeric value तो मतलब अगर मैं यहाँ पर angle C आपसे पूछ रहा होता था आपका answer क्या था magnitude तो same ही है न, magnitude in the sense आपका जो है पर numeric value वो तो same ही है न तो अगर इतना value मैंने degree में बोला तो यह angle A का measure हो जाएगा और इतना ही मैंने अगर grade में बोला तो यह angle C का measure हो जाएगा ठीक है तो यह angle C का measure हो जाएगा तो हमने यहाँ पर थोड़ा सा relation निकालने की कोशिश करी है between grade and degrees लेकिन degree हमारे लिए बहुत प्यारा है हम उसको छोड़ना चाहते ही नहीं है ठीक है हमने बोला कि हम यह दिक्कत ले लेंगे हमें चल जाएगी यह दिक्कत 60 से multiply करना है कोई दिक्कत नहीं हम कर लेंगे लेकिन नया unit मत बता हो ठीक है तो हम grade को यहाँ पर जो सीखने की कोशिश करते है हमने सीख लिया लेकिन हमने उसको अभी डिसकार्ड भी कर दिया है ठीक है वियर एक्चुली हपी विद दिस कनवर्शन वन राइट अंगल मतलब 90 डिग्रीज वन डिग्री मतलब 60 मिनिट एंड वन मिनिट मतलब 60 सेकंड हम इसके साथ में काफी comfortable ओर रैट तीसरा measurement का unit है वो है radiance ठीक है वो पढ़ने के पहले जल्दी से मुझे इस सवाल का answer निकाल के बता दो क्या answer आना चीज़ का find the angle between the minute and the minute and hour hand at 7.20 pm शाम के अगर 7 बच के 20 minute हो रहे है तो minute और hour hand के बीच में कितना angle होगा try करने सारे बच्चे बड़ाई आसान सवाल लग रहे है बड़ाई आसान सवाल लग रहे है answer लेकिन बच्चों भी बहुत सारे गलत देंगे इसके अंदर बहुत सारे बच्चे आंसर गलत देंगे हाँ जैसे कि हाँ पर बच्चे आंसर गलत देंगे रहें. कुछ कुछ कोशन अच्छे होते हैं. लेकिन जो बचे गलत आन्सर दे रहे हुं उनको भी बहुत जल्दी बहुत दुख होने वाले हैं. अरो हमने ऐसी गलती क्यासे कर दी? हमने यह इतने बच्चो वाले कोशन में इतनी बच्च वाली mistake करके गलत answer दिया ये सुनके आपको काफी दुख होने वाला है, ठीक है So, इसका answer 90 degrees नहीं है इसका answer 90 degrees नहीं है, जो भी बच्ची यहाँ पर ए answer दे रहे हैं वो यहाँ पर basically काफी दुखी होने वाले है आपको सबसे पहले यहाँ पर पता होना चाहिए कि यार आपकी जो यह पूरी की पूरी clock है यहाँ पर बहुत सारे numbers लिखे होए और हर number symmetrically placed है given that हमारे clock अच्छी वाली है कई बार जो यह numbers अजीब तरीके से लिखे होते हैं कभी आपकी rectangular आपने design वाली clock देखी होगी तो उसके अंदर number बड़े अजीब location पर होते हैं लेकिन वो location भी इस तरीके से होती है location इस तरीके से होती है कि आपका time सही आता है मतलब आप उसको एक circle के अंदर imagine करोगे तो फिर से वो symmetrically placed ही numbers आपको feel होंगे ठीक है इस बात को एक बार आप कोशिश करना सोच के देखना अगर आपने घर में especially अगर एक rectangular clock है तो आप इस चीज को notice करना कि numbers actually circular pattern में सही तरीके से placed हैं लेकिन क्योंकि आपके clock के design rectangle है इसलिए वो बड़ा अजीब तरीके का placement feel होता है ठीक है अगर मैं angle निकालना चाहूँ कि दो numbers के बीच में कितना angle create होता है तो क्या आप बता सकते होगी value कितनी आएगी हमारे पास total ऐसे कितने divisions है वन और टू के बीच में एक division है फर्स division, second division, third division ठीक है तो हमारे पास में total 12 division है और पूरा का पूरा angle कितना है आपके बास में पूरा पूरा angle आपके ऐसमें 360 degrees है ठीक है तो एक division मतलब दो consecutive numbers के बीच में अगर आपको angle चाहिए तो आप कितना angle बताओगे 360 आपका overall angle है आपके ऐसे 12 divisions है तो 12 से अगर आप इसको divide करते हो आपको कितना मिलता है 30 degrees मिलता है 12 और 1 के बीच में 30 degrees है 1 और 2 के बीच में 30 degrees है ठीक है तो आपके हाँ पर 30-30 degrees basically होने वाले है और इसी logic से बच्चों ने यहाँ पर answer 90 degrees बता दिया है क्योंकि उनको लग रहा है कि आप 4 और 5 के बीच में 30 degrees 4 और 5 के बीच में 30 degrees हो गया 5 और 6 के बीच में 30 degrees हो गया और 6 और 7 के बीच में 30 degrees हो गया so 30-30-30 add कर दिया हमारा answer यहाँ पर सही होना ची which is 90 degrees लेकिन problem क्या होता है problem यह है कि आपको पूछा गया है कि our hand और minute hand के बीच में इस particular time पे angle कितना होगा तो problem is होगा है कि 20 minute होगे लेकिन our hand अभी भी आपका exactly 7 पे यह और जैसे ही यहाँ पर जो है 8 o clock होगा नो तो एकदम से आपका our hand जो है 7 से 8 पे आजाएगा ऐसा नहीं होता आपका our hand भी धिरे-धिरे आगे चल रहा है minute hand थोड़ी तेजी से चल रहा है लेकिन our hand भी चल रहा है धिरे-धिरे आगे बढ़ रहा है ठीक है तो आपको यह देखना पड़ेगा कि 20 minutes जब आपके complete हुए है तो our hand 7 से actually कितना degree आगे निकल चुका है यह लिवा सुन्यारी तो यह कैसे निकालेंगे यह कैसे निकालेंगे फिर से एक घंटा हो गया है तो एक से दो प्या आजाएगा मतलब our hand को एक घंटा लगता है 30 degrees travel करने में मतलब अगर मैं यहाँ पर अपने minutes में discussion करना चाहूं तो मैं यह बोल सकता हूं कि जो हमारा our hand है वो 60 minutes में कितना travel करता है 30 degrees travel करता है तो क्या आप मुझे बता सकते हो कि 20 minutes में हो कितना travel कर चुका होगा क्योंकि हम 20 minutes यहाँ पर आगे बढ़ चुके हैं ठीक है 20 minutes में हम यहाँ पर कितना expert करना है our hand का moment वो यहाँ पर फिर से unitary method से आ जाएगा 30 into 20 and divided by 60 कितना होता ही है यह 10 degrees के बराबर होता है आपका जो our hand है वो 10 degree आगे बढ़ चुका है इसलिए आप जो यहाँ पर देख रहे हो अगर 7.20 pm हो रहे है तो आपका minute hand तो exactly 4 पर है तो यहाँ से आपने जो counting स्टार्ट करें इसमें कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पर 30 degrees यहाँ पर 30 degrees यहाँ पर 30 degrees अगर आप यह सोच रहे हो तो यहाँ तो दिक्कत नहीं है लेकिन क्योंकि आप यहाँ पर 20 minutes आगे निकल चुके हो तो आपका our hand भी यहाँ पर 10 degrees आगे निकल चुका है और इसलिए आपका overall angle जो होगा वो 100 degrees होगा और हैंड और minute हैंड के बीच में 720 पर जो angle होता है वो कितना होता है 100 degrees होता है 95 नहीं 100 होता है फिक है एक बार फिर से यहाँ पर सारे बच्चे एक बार calculation चेक करें यस C is the correct answer और अगे तो इस एक हलके फुल के question के साथ में हम अभी आगे बढ़ते हैं और अपना important serious discussion आज का start करते हैं ठीक है आज का serious discussion which is very very important is angle measurement in the system which is called circular system यह serious discussion क्यों है यह serious discussion इसलिए है क्योंकि हम आगे चलके circular system में यह trigonometry पढ़ने वाले है तो कुछ तो है यहाँ पर है ना इनका कुछ तो यहाँ पर जो है relation है तो हम आगे चलके जो भी हमारे angles अब trigonometry हो गया या फिर आगे कोई भी आप higher studies अगर करते हो तो instead of degrees we have now decided कि हम radians में बात करना start करेंगे ठीक है हमारा जो यहाँ पर angle measurement का unit है वो हमने radian decide किया हुआ है ठीक है और यह बहुत important है हमें यहाँ पर जो है इसके साथ में comfortable हो जाना पड़ेगा हमने grade के साथ में comfortable होनी की कोशिश की लेकिन उसके फायदे कुछ जादा नहीं थे except from the simpler calculations grade के और कोई जादा important फायदे नहीं थे इसलिए हमने उसको discard कर दिया है है ना उसमें हम जादा जो है नहीं जाएंगे लेकिन radian is very important for us आगे चलके हम जितने भी angles का discussion करेंगे radians में जादा करके करेंगे so we will do a lot of questions ताकि आपको एक comfort feeling आजाए है ना with this measure as well तो यहाँ पर समझने की कोईश करते हैं कि radian measure में हम starting point क्या ले रहे हैं जिसके आपने यहाँ पर degree में देखा था और grade में देखा था हमारा जो starting point था वो एक right angle था हमने right angle के टुकडे करने के बारे में सोचा था लेकिन radian measure या फिर circular system जो है इसके अंदर हम circle को यहाँ पर जो है base लेके चलते हैं क्योंकि circle में एक बहुत ही important property हमारे नजर में आई circle में हम एक बात notice कर सकते हैं कि यार यह radius चाहे जितना हो अगर आप circle के उपर चलना start करते हो और आप अगर exactly radius के बराबर distance travel कर लेते हो जितना भी इसका radius है doesn't matter आप अगर radius के बराबर distance travel कर लेते हो तो यह जो आपका arc AB बनता है इसका जो angle subtended at the center है this always remains constant फासर में आ रहे हैं आपका circle चोटा है चाहे आपका circle बड़ा है इससे फरक नहीं पढ़ रहा अगर आप अगर आप जितना radius है उतना travel करो अगर छोटे वाले का radius R1 है तो आप R1 travel करो अगर बड़े वाले का radius R2 है तो आप R2 travel करो अगर आप exactly radius जितना ही अपना arc create करते हो तो उस arc का angle subtended at the center हमेशा ही same आता है और वो जो हमारा इहाँ पर एक standard और constant angle create हो रहा है बार-बार किसी भी circle के अंदर है चाहे छोटे circle की बात करें चाहे बड़े circle की बात करें उस एक fixed angle को हमने बोल दिया है one radian के बराबर ठीक है तो यह आपके radian का definition है circle के उपर radius के बराबर length अगर आप trace करते हो then that arc always subtends a constant angle at the center that constant angle is called one radian और उसको represent कैसे करेंगे हम radian के लिए यह power में c लिखते है जैसे degrees के लिए गोला बनाते है degrees में जैसे o लिखने के आदत है हमें power में वैसे ही यहाँ पर अगर radian में आपको represent करना है तो आप इस चीज़ को power में c जैसा represent करते है जैसे मैंने हाँ पर किया हुआ है one की power में c लिखा हुआ है ठीक है मतलब यह one radian का notation ठीक है तो यहाँ पर सबसे पहरी बात आप जो notice करोगे हो क्या है कि हमने यहाँ पर base जो है और right angle लिया ही नहीं right angle is not our base our base is the idea of this circle and the length of arc that we are taking ठीक है लेकिन problem क्या है कि हमारे दिमाग में तो degree बैठा हुआ है है और great measure जब में discuss कर रहा था तो at least हमारे जो starting point था वो scene था तो हमें समझ पा रहे थे कि यार आपने अगर right angle के 90 टुकड़े किये हैं ओके तो हमारे पास में एक टुकड़ा जो आया है वो one degree है अगर हमने 100 टुकड़े किये हैं तो एक टुकड़ा हमारा छोटा आएगा अगर आपने same right angle के 90 टुकड़े किये 90 equal parts किये या अगर हमने 100 equal parts किये तो जो एक grade आएगा वो छोटा होगा एक degree के comparison में हमें कुछ तो relation create करते आ रहा था क्योंकि वहाँ पर जो starting point था वो एक right angle था लेकिन हाँ पर हमारा starting point ही change होगे तो अब यह में relate कैसे करूँ one radiant मतलब क्या है यह definition तो चलो समय में आ गई problem समय में आ रहा है क्या होता है यहाँ पर बच्चों के साथ में सबसे आदा problem बड़ा क्या होता है कि यह feel नहीं आती एकदम से एकदम से feel नहीं आती है कि यह यह one radiant मतलब कितना है यह तो उसके लिए हम यहाँ पर फिर से इसको degree के साथ में relate करना पड़ेगा point समझ में आ रहा है हमें degree के साथ में इसको relate करना पड़ेगा है ना तो वो हम यहाँ पर करना चाह रहे उसके पहले और एक चीज़ यहाँ पर थोड़ा सा feel और दिलाने की कोशिश करता हूँ अगर आप यहाँ पर ध्यान से अगर इस बात को सुने हो जिसका center कहाँ पर है minus 1 पर है यह क्या है आपका 0 अगर आप यहाँ पर इसको as an x axis y axis दिखना चाह रहे हो तो माल लेते हैं कि यह जो horizontal line है यह आपकी x axis है और यह जो vertical आपकी line है यह आपकी y axis है ठीक है यह basically vertical line जो है यह आपका rope है यह आपका एक rope है rope का यहाँ पर significance किया है बताता हूं मैं आपको बहुत ही चलती लेकिन हमारा यह x axis y axis जो है इसका intersection point यहाँ पर 0 आ रहा है ठीक है यह हो जाएगा हमारा क्या origin this is where origin lies ऐसा मान के चलते है ठीक है अगर मैं यहाँ पर minus 1 unit पीछे जाता हूं तो yellow point क्यों हो जाएगा आपका minus 1,0 this is the center of the circle that I have drawn मतलब इस circle का radius कितना हो गया इस circle का radius कितना हो गया आपका one unit के बराबर हो गया ठीक है obviously अगर यह one unit का circle है one unit radius का अगर circle है तो yellow point का आपका 0 आएगा लेकिन इस तरफ आके आप अगर one unit और पीछे जाओगे तो आपका yellow point कितना आजाएगा minus 2 ठीक है तो अगर आप यहाँ पर center को C और अगर yellow point को B नाम देना चाहरे हो तो आपके इसमें ऐसा कुछ figure बनना चाहिए हमने हाँ पर एक बहुती बढ़ी आसा specific सा circle लिया है जो origin से pass करा है जिसका center minus 1,0 पर है और जिसका radius 1 के बराबर है अगर y axis पे actually आपकी rope है मतलब y axis जो है वो कैसा है flexible एकदम y axis एकदम आपका flexible है ठीक है y axis अगर आपका एकदम से flexible है ठीक है तो आप यहाँ पर क्या कर सकते हो इस rope को इस circle के उपर गिरा सकते हो आप इस rope को इस circle के उपर गिरा सकते हो ऐसे इसको जो है overlap करवा सकते हो इस surface के उपर आपने अगर यह rope गिरा दी तो आपका यह जो particular point है which is currently at the position 1 अगर मैं y axis की बात करूँ तो यह position 1 वाला आपको point है यह point P1 कहीं कहीं जाके तो लाय करेगा नो यह आपके circle की उपर कहीं कहीं जाके fit बैठेगा वो जिस point पे fit बैठेगा उस point का angle basically कितना बनने वाला है 1 radian बनने वाला है तो y axis वाला point यहाँ पर जाके गिरता है वो point x axis अपर जितना angle बना रहा है वो one radian के बराबर है क्यों हो रहा है इसा क्योंकि यहाँ पर आपका जो radius है वो भी one unit के बराबर है और आपने इसके उपर गिराया है मतलब आपने length of arc basically one unit के बराबर कर दी ठीक है तो आपका length of radius and length of arc अगर equal हो जाता है तो उस angle का ही measure basically by definition one radian के बराबर है ठीक है so what we are trying to do is we are trying to get more comfortable with the idea of radians यहाँ पर हमें सोच रहे है कि यार क्या में real numbers की मदद से radians को समझ सकता हूं किया अलग लग तरीक से समझने की कोशिश कर रहे हम यहाँ पर है नग डेफिनेशन तो समझ में आगे अपने जो है rope को अगर गिराता हूं ठीक है तो यहाँ पर जो one unit वाला point है वो जहां आके गिरेगा उतना basically angle आपका one radian कहलाएगा जो two unit वाला point आके गिरेगा जो two unit वाला point आके गिरेगा वो वाला point कौन सा है आपका फिर वाला point आपका दो radian subtend करने वाला point होना चाहिए so p1 is this point जो यहाँ पर आके गिरा है जिसकी मदद से one radian create होता है है ना आपका जो p2 point है उसकी मदद से आपका क्या radian create होगा आपके हैं पर दो radian create हो जाएगा ठीक है यह two radian वाला आपका p2 point होना चाहिए थोड़ी और feel आई थोड़ी और feel आई यहाँ पर radian थोड़ा समय और आया हमें लेकिन अभी भी पूरी तरह से feel नहीं आपाई है है कि ने अभी भी पूरी तरह से feel नहीं आपाई है यहाँ पर चल क्या रहा है yes feel तो हमें तभी आएगी जब हम degrees में उसको convert करके देख लेंगे कि one radian मतलब कितना क्योंकि हमें तो degrees on में आता है ठीक है हमें तो degrees on में आता है अगर मैं इसको one radian को degree में convert करके बता दूँगा तो आप बोलोगे अच्छा one radian मतलब इतना होता है क्या then you will find कि हाँ चलो अब यह चीज़े comfortable लग रही ठीक है तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा इस सवाल का वाकिए एक solution ढूणना पड़ेगा how much is one radian actually एक radian मतलब ultimately है क्या degrees में बताओ यहाँ पर बाते मत बनाओ यहाँ पर क्या लग रहा है बाते बन रही है जितना आपने यहाँ पर radius रखा है उतना ही चलो और फिर जो angle subten होगा वो one radian है फिर यहाँ पर आप one का circle बनाओ फिर यहाँ पर rope है rope को गिराओ one वाला point जो यहाँ पर angle create करेगा वो one radian है फिर चल क्या रहा है समझ में नहीं आया मतलब हम ठीक है तो यहाँ पर हम convert करना चाहरे है basically one radian को in terms of degrees ठीक है तो यहाँ पर बहुत ही simple एक idea जो है आपको already पता है ठीक है circle में हमें circle के arc को लेके बहुत ही simple सी बात पता है angle subtended by arc at the center is directly proportional to the length of the arc अगर आपका arc का length जादा है तो बड़ा angle subtended करेगा यह सोनो अगर आपका arc का length छोटा है तो angle subtended भी छोटा रहेगा आपका length of arc अगर छोटा है तो angle subtended छोटा अगर आपका length of arc बड़ा है तो angle subtended जादा यह सोनो यह idea भी हमें clear है तो इस आइडिया का में इस्तेमाल कर रहा हूँ, इस proportionality का में इस्तेमाल कर रहा हूँ, to actually relate radiance and degrees, ठीक है, तो मुझे यहाँ पर बताओ, कि आपका अगर direct proportionality है, अगर आपका direct proportionality है, length of arc is directly proportional to the length of angle, subtended at the center, ठीक है, तो हम यहाँ पर ऐसे कुछ लिख सकता है, कि दो अलग-लग arc का जो यहाँ पर length है, दो अलग-लग arcs का जो यहाँ पर length है, है न, जिसे कि एक arc मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है, which is AB arc, और दूसरी arc का जो length है, जो यहाँ पर मुझे दूसरा arc नजर आ रहा है, वो में कौन सा लेना चाहता हूँ, AC लेना चाहता हूँ, ठीक है, यह इसके ratio के बराबर हो जाएंगे, जो angle subtended हो रहा है, उसी ratio के बराबर हो जाएंगे, मतलब यह angle AOB, angle AOB upon angle AOC के बराबर हो जाना चाहिए, क्यों ऐसा हो रहा है, clear हो रहा है आपको, क्यों ऐसा हो रहा है, clear हो रहा है, क्योंकि हम यहाँ पर इस statement को देखकर क्या बोल पा रहे है इस statement को हम देख के बोल पा रहे हैं कि आपका जो length of arc होता है it is proportional to the angle subtended at the center let us say the angle subtended is theta if this is true then I can create some constant of proportionality and I can create an equation which is L is equal to k theta L is equal to k theta आगे चलके हम यह भी देखेंगे कि यह constant of proportionality कितना है लेकिन अभी के लिए हमें केवल proportionality से मतलब है तो अगर आपका यहाँ पर L is equal to k theta है तो हम यहाँ पर बोल सकते हैं L1 is equal to k theta 1 and L2 is equal to k theta 2 तो मैं अगर दुमों साइट divide कर दूँगा तो ही आएगा L1 upon L2 is equal to theta 1 upon theta 2 L1 upon L2 is equal to theta 1 upon theta 2 यह इस proportionality से ही basically आया है हमारे पास हम ठीक है? तो यहाँ पर हमें बताता हूँ कि हमने यहाँ पर AC बहुत सोच समझ के लिए है AC हमने यहाँ पर basically right angle subtend करने वाला एक आपका arc लिए है AC arc actually subtends 90 degree at the center तो अगर यह 90 degree subtend कर रहा है center के उपर तो क्या मैं यहाँ पर length of arc भी बता सकता हूँ? क्या यह circumference का one-fourth हो जाता है? circle का जो circumference है two pi r उसका यह कितना हो जाएगा? उसका one-fourth हो जाएगा agreed? obviously 90 degree subtend करने वाला जो आपका quarter बोलते हैं इसको quarter ठीक है? one-fourth होता है और आपका जो AB है वो तो अल्लड़ी special है AB हमने हाँ पर कितना लिया है arc? आपका जितना भी radius है इस circle का हमने arc length भी उतना ही लिया हुआ है इसमें यहाँ पर हम r लिख सकते हैं बड़ी आसा नहीं से AOB जो आपका यहाँ पर angle है AOB जो आपका angle है obviously कितना subtend करेगा? one radius, one radius subtend करेगा क्योंकि यही हमारा definition है अगर arc length आपका radius के बराबर है तो फिर जो angle subtender होता है उसे को हम one radius बोलते हैं ठीक है? लेकिन क्योंकि AOC right angle है इसलिए right angle को हम यहाँ पर degrees में 90 degrees बोल सकता हूँ तो हमने यहाँ बर किया क्या है? हमने एक ही equation में दो अलग-अलग units substitute कर दिया है नए एक जगे हमने ही हाँ पर substitution किया है radians में और एक जगे substitute किया है degrees में this will help us create a relation between the two units ठीक है? इसलिए हमने यह काम किया तो यहाँ पर होगा क्या? सबसे बिले आपका r cancel हो जाएगा तो यह क्या बता रहा है आपको? कि यह हम basically derivation किसी भी circle के लिए start कर सकते थे उसका radius 1 होना ज़रूरी नहीं है कई सेरी books में 1 radius के radius के साथ में circle का discussion start करते है कि एक unit circle मानो और फिर यहाँ पर यहाँ ऐसा ऐसा बोलो ठीक है? लिकिन unit circle लेनी के ज़रूत नहीं है आप यहाँ पर अगर r radius का भी circle ले रहे हो तो ultimately तो cancel चीज़े हो ही रही है ठीक है? फर्दर यहाँ पर cancellation क्या हो जाएगा? यह 2 से आपका 2 cancel हो जाएगा तो यह जो नीचे 2 बचा है यह पलट के उपर आने वाले और अगर मैं यहाँ पर 1 radian को लिखना चाहता हूँ तो finally I have 1 relation 1 radian मतलब कितना होना चीए? 90 को cross multiply करो so 90 के अंदर यह नीचे वाला 2 multiply होगा तो 180 हो जाएगा और नीचे आपका πाई बचा होगा है finally अब शायद हमें चीज़े समझ में आने वाली कि 1 radian मतलब कितना? 1 radian मतलब 180 अपॉन 5 degrees 1 radian मतलब कितना? 180 अपॉन 5 degrees यह हमारा final answer अभी भी feel नहीं आई अभी भी feel नहीं आई? अभी नहीं पता चला है कि कितना होता है? तो फिर calculate करो अगर आपको अभी भी feel नहीं आई है तो calculate करना पड़ेगा 1 radian is equal to कितना होता है? 180 upon pi pi को में लगभग कितना ले सकता हूँ? 22 upon 7 ठीक है? तो यहाँ पर इतना आप calculate करके बताओ कितना value आयागा 180 upon 22 इंटो 7 आप करो और देखो जल्दी से कितना answer आपका बनने वाला है ठीक है? ओल्राइट 57.2727272727 और यहाँ पर हरियों हमारे साथ में है जो यह value create करके बता रहा है उसने हाँ पर बड़ी मेहनत करी मैं लेकिन उसको approximate कर रहा हूँ 1 radian को मैं approximately 57.3 लिख रहा हूँ जाहाँ दिल पर मत लेना 57.27 कुछ होता है ठीक है? लेकिन हम इसको लगभग approximately 57.3 जैसा at least बोल देता है calculation करते समय या फिर question में explain करते समय तो मैं यहाँ पर जो है इसको 60 degree के आसपास वाला angle बोलता हूँ है न अगर हम यहाँ पर एक अच्छे angle के साथ में इसको compare करना है तो 57 के आसपास वाला सबसे अच्छा angle जो हमें पता है वो कौन सा है 60 degrees मतलब one radian लगभग आपने अपने दिमाग में photo कौन सा बनाना चाहिए लगभग आपके दिमाग में अगर one radian का photo बन रहा है तो 60 degree वाला photo बनना चाहिए थोड़ा सर कम है 60 degrees है अब थोड़ी और feel आई yes अब थोड़ी और feel आई कि आपका one radian मतलब होता कितना है जैसे हम degree में बात करना start करते हैं हमें थोड़ा अच्छा लगता है कि अच्छा ये इतना है ठीक है तो अब यहाँ पर यह सोचो कि यह तो भई unit को अगर हम लेके चल रहे हैं अगर हम one radian को लेके चल रहे हैं तो दो radian तो एकदम से बहुत बड़ा अंगल हो जाएगा तीन radian बहुत बड़ा अंगल हो जाएगा ठीक है मतलब बहुत छुटपुट radian में हम बड़े बड़े अंगल से में बात कर रहे होंगे जैसे कि किलोमेटर से में होता है आप दो बोला 5 किलोमेटर है लेकम बहुत जाद है पांच किलोमेटर हुच notifications वैसे ही हम पर तीन radian मतलब बहुत ज़्यादा है भाई यहाँ बहुत जाता हो जाएगा आपका लगभग आपकर 180 डिगरी तक पहुशना के नौकशने के रोपत आ जाएगी लग वग लग ठीक है ऑल्राइट् सो पहली बात यह समझना चाहिए आपने की यह यूनिट बहुत बढ़ा है यह यूनिट बहुत बढ़ा है इसका इसका नेगेटिव पॉइंट क्या है कि अगर वन रेडियन ही आपने यहाँ पर आल्मोस 60 डिगरी के बराबर को बोल के रखा है तो 45 डिगरी तो फ्रैक्शन हो थिक है बट देटिंग इस हम यहाँ पर जो ही उनको पाय के फॉर्माट में बोलेंगे कभी यहां से डिग्रीज को डिग्रीज में बैसे अपने करने वाले नहीं है ठीक है कि डेसिमल में अपने कर दी 22 by 7 बेसिकली हम बोलना के अचा थो हम 22 by 7 ऐसे substitute नहीं करने वाले हैं आगर पाय में answer आ रहे तो हम पाय में ही report करेंगे और उसी के साथ में comfortable होने की कोशिश करेंगे ठीक है तो अगर आपको कभी भी change करना है values को from degrees to radian या फिर radians to degrees तो हम यहाँ पर उनके 20 का relation अगर पता है तो we have the best relation possible which is pi radians is equal to 180 degrees हमरे पास में जो रिलेशन है जिसको हमें बार बार इस्तेमाल करना है it is pi radians is equal to 180 degrees 180 degrees दिमाग में फील आ गई 180 degrees दिमाग फिलागी straight angle straight line के ओपर जो angle है वो 180 degree है ठीक है लेकिन आप उसको radian में अगर कहना चाहते हो तो यह pi radian है कितना है यह pi radian ठीक है all right but pi is not 180 pi is not 180 pi radian is 180 degrees pi radian is 180 degrees ठीक है unity के साथ में चीज़े बोलते हैं तो यहां पर सही होती है अदर्वाइस numerically आपका pi कितना है 3.14 and आगे भी बहुत कुछ है है ना irrational quantity तो पूरा था बोल नहीं सकते है लेकिन हाँ लगभग अगर बोलना चाहते हैं तो 3.14 4 radian is actually 180 degrees काफी weird काफी weird है ठीक है लेकिन कभी भी अगर मुझे change करने की जरूद पढ़ती है तो मैं यहां पर फिर से अपना जैसे greater degree में हमने relation generate किया था वैसे relation यहां पर भी हम generate करके रख सकते हैं अगर मैं दोनों साइट 180 से divide कर दूँगा तो मुझे 1 degree का value मिलेगा 1 degree हो ज radians के बराबर है तो x degrees मतलब कितना हो जाएगा यह x into pi upon 180 radians के बराबर हो जाएगा ठीक है instead of dividing this equation with 180 we could have divided this equation with pi तो अगर मैं pi से divide करूँगा तो मेरा 1 radian का value निकल कर आएगा 1 radian का value होता है आपका 180 upon pi के बराबर इतना degrees होता है तो आपको कभी भी अगर x radians को change करना है अगर आ degrees में आंसर आपको मिल जाता है ठीक है x into 180 upon pi करको आपको अभी degrees में answer मिलेगा conversion factors आपको पहले भी पता है जैसे कि अगर आपको लीटर को मीटर क्यूब में change करना है दोनों volume के unit है meter cube भी volume है और liters भी volume का unit है लेकिन हमें conversion factor पता होना चीए था कि हम realize कर पाएं कि 1 meter cube मतलब कितना बड़ा होता है 1 meter cube कितना बड़ा होता है पता है न आपको ठीक है 1 meter cube बहुत बड़ा होता है ठीक है so वैसे ही कुछ यहाँ पर आपको realize करना चीए कि यार आपका x radian या फिर 1 radian मतलब काफी बड़ा है 1 radian मतलब आपको 57 के लगभग degrees हो जाते है complete ठीक है so these are the conversion factors that we'll use to actually get to our answers and there are some very very important angles जिसका हम यहाँ पर radian में expression याद रखना चाहेंगे ठीक है जैसे कि हाँ पर 90 degrees की अगर बात की जाये तो 90 degrees को अगर को convert करना है तो क्या करना है degrees को अगर आपको radians में convert करना थो pi by 180 multiply करना होता है ठीक है तो pi by 180 multiply करते हैं इसके अंदर पर भी अगर पाइब टूलिका हो दिखाई देता है मतलब नाइनिटी डिग्री का डिसकेशन चल रहा है कि पॉर्टीवाइगा दिग्री के समी क्या हो जाएगा 90 का भी आधा नाइंटी का आधा हो जाएगा तो डायक्लीच इसको मैं क्या पाइब फोर लिख दून है न pi by 4 radians जो है वो क्या है 45 degree के बराबर है आपको जो 60 degrees है वो कितना हो जाएगा 60 degrees के लिएक पर फिर से करके देख लो 60 into pi by 180 तो इस बर आपका 60 और 180 जो है 3 times cancel हो जाएगा और आपके समय जो angle निकल रहा है that is pi by 3 radians ये सारी चीजें आपको याद होनी चाहिए ये सब आपको याद होना चाहिए आपके जो है question में अगर कोई बोलता है sin pi by 4 तो बिना conversion किये आपको 1 by root 2 answer देते आना चाहिए क्या आप बोलना चाहिए आपको इन सब units के साथ में इतना जादा comfortable हो जाना है वैल्यू बता देते हो एकदम से वैसे ही sin pi by 3 के साथ में आपको values बताते आना चाहिए ठीक है ये कैसे convert कर रहे हो समझ में आ रहा है pi by 180 multiply करके convert करें because we have already understood कि ये convert करने के लिए हमें क्या relation इस्तमाल करना है ठीक है और भी कुछ important values है है ना 90 डिग्री तो हमने कर लिया वैसा है 90 डिग्री हमने कर लिया है 180 कर लेते हैं चलो 180 डिग्रीस के case में हमारा answer क्या आएगा 180 इंडू pi by 180 तो ये तो बहुत ही आसान है ये तो हमने actually करी लिया था ये कितना है हमारा pi radians के बराबर है और 360 मतलब कितना हो जाएगा 180 का डबल मतलब कि हो जाएगा हमारा 2 pi radians के बराबर ये एग्री करें सारे बच्चे ये conversions हम कर सकते हैं आसानी से आल राइट येश आज हम यहाँ पर क्या क्या करने वाले हैं प्रनाव हम यहाँ पर आज जो है लेकिन एक बार convert करके बताओ अगर कोई standard angle नहीं है 36 degrees अगर किसी नहीं पूछ लिया कि 36 degrees को change करो into radians तो भी हमें जाधा परिशान नहीं होना चीए क्योंकि जो अभी हम standard angles के लिए कर रहे थे वही actually 36 के लिए भी करेंगे pi by 180 मतलब हम यहां पर कितने degrees की बात कर रहे है pi by 5 मतलब हम यहां पर 36 degrees की बात कर रहे है और वैसे ही अगर कोई आपको बोल ते कि 40 grade का value बताओ कितना आएगा 40 grade का value कितना होगा तो grade से directly हमने degrees में convert करना सीख लिया है और degrees को radial में convert करना सीख लिया है ठीक है तो यहावे दो step में basically हम अपने answer को निकाल सकते है पहले तो हम यहाँ पर क्या करेंगे 40 grade को degrees में change करेंगे degrees में change करने के लिए क्या multiply करना पड़ता है 9 by 10 multiply करना पड़ता है और जैसे आपने 9 by 10 multiply किया अब यह degrees हो गया और degrees को radial में change करने के लिए क्या multiply करना पड़ता है पाई बाई 180 multiply करना पड़ता है ठीक है तो यह overall आपका radial में answer create होना चाहिए ठीक है clear हो रहा है ये ये भी हमारा कितना हो जाएगा ये भी हमारा यहाँ पर calculation करके देखो ये 4 से 0 से 0 cancel होगा 4 9 से 36 ये 36 ही है ऐसे लगता है कि अलग-लग question है लेकिन अलग-लग question है ही नहीं because 36 degrees and 45 grade are equal और क्योंकि ये दोनों angles आपस में equal है इसलिए radian में इनका measure भी अगर आप निकालने जाओगे तो आपके उसमें same ही answer आएगगी दोनों का answer यहाँ पर जो है πाई वाई फाई radian ही है ठीक है एक और interesting बात में आपको बता जातो radian को हम इतनी priority देते हैं कि अगर by chance आपको किसी question में ये उपर कोई भी notation अगर नहीं दिख रहा तो हम उस angle को radian में है ऐसा मान के चलते है आगर किसी ने यहाँ पर directly sin pi बोल दिया तो आप ये मत पूछना कि sir ये sin pi radians की बात कर रहा है या sin pi degrees की बात कर रहा है आगर उसने sin pi लिख दिया है without any unit तो हम उसको radian में ही मानेंगे यह लिबासमन में आ रही हमारे लिए radian इतना important है जैसे कि log में हमने discuss किया था log में अगर base नहीं लिखा है तो हम 10 मान लेते हैं base वैसे ही अगर यहाँ पर angle में किसी ने यहाँ पर आपका unit अगर नहीं लिखा है तो हम उसको radian मानते हैं इतना हमारे लिए radian important है ठीक है 10 degrees 48 minutes radians में कितना बनेगा इस तरह के छोटे बूटे सवाल आपके NCRT में आपको बहुत मिलेंगे ठीक है आपके regular जो 11th class की कोई से भी textbook होगी उसके दिर आपको ये conversion वाले बहुत सारे question मिलेंगे वहाँ से आप practice कर सकते हो ठीक है कॉंसेट्स आपको क्या करना पड़ेगा हमें तो डिग्री से चेंज करने के आदा था है तो ये जो मिनिट में लिखा हुआ है मैं इसको भी डिग्री में चेंज करना चाहता हूं तो मैं क्या पूर्टी एट मिनिट्स मतलब अगर आप केवल डिग्री में बात करोगें इस ऊप्तिफ़िवर अपॉन फाइट इडिग्री इनटू राटी एज़िवरी एज़ि तो यहां पर जो है कैंसलेशन किया हो जाएगा आप यहां पर शायद यह 18 से पूरी तरह से चांसल हो जाएगा 3 times cancel होगा 18 से I guess ठीक है होना चीए तो 18 यहाँ पर 10 times आएगा यहाँ पर 3 times आएगा शहर and that will give you a better value दिखने में यहाँ पर pi के terms में तो आपके values अच्छी दिखते हैं ठीक है जिसके यहाँ पर हमारे पास में answer आए 3 pi by 5 3 pi by 50 sorry 3 pi by 50 ओके clear होगे तो हम यहाँ पर ऐसे गंदे गंदे से जो हमारे angle से उनको भी radiance में report कर सकते है और reverse काम भी हम कर सकते है reverse काम करने में कोई दिक्कत नहीं है अगर आपको radiance में कुछ दिया है तो बढ़ी आसानी इसका degree measure भी बता सकते हो ठीक है बताओ यहां पर क्या हो चाहेगा 2 pi by 15 radiance मतलब कितना degree है जल्दी से बताओ ABCD option में से क्या होना चाहिए conversion factor इस बार उल्टा वाला इस्तमाल करने का करना पड़ेगा यह सो नो आभी तक हम यहां पर degrees से radiance कर रहे तो हम pi by 180 मुल्टिप्ला कर रहे थे आप क्या मुल्टिप्लाइ करना पड़ेगा 180 upon pi 180 upon pi multiply करो और जल्दी से आंसर बताओ क्या आना चाहिए yes everyone all right chemistry के लेक्षर में अल्री पाई का इस्तमाल radiance का इस्तमाल करना start कर दिया आप लोगों ने all right chemistry और physics और बहुत तेज चलते हैं इसलिए वहाँ बेसिक mathematics करके जो है initial discussions किये जाते हैं कि यार maths में तो actually पढ़ने में बहुत आंग लएगा आप पहले हम जो हमको जो चाहिए physics में हमको जो चाहिए chemistry में उतना उतना आपको बता देते हैं इस always happens and that is a good thing mathematics पढ़ाना में हमें काफी आसानी हो जाती इस वज़े से और आपको यहां पर multiply करना है 180 upon pi so pi से pi तो गया है ना यहां पर अगर देखो गे तो यह 15 times कितना जाएगा है ना 15 यहां पर अगर 12 times जाएगा तो आएकस आपका answer फिर यहां पर अच्छा मतलब d answer हमारे correct हो जाना जाए तो आप यहां पर इधर से उधर convert करो या इधर से इधर convert करो आपको यहां पर दोन ही conversions आते हैं करते राइट and apart from just converting the values हमारे पास में कुछ सवाल ऐसे भी हो सकते हैं जिसके अंदर आपको length of arc calculate करने के लिए बोला जाए या फिर आपको area of sector calculate करने के लिए बोला जाए ठीक है let us do these two formulas also before going on with more questions ठीक है इसके आपने और भी सावाल हमें करने है लेकिन पहले इन दोनों का भी discussion कर लेते हैं बहुत ही आसान discussion है बहुत ही simple discussion है क्योंकि हमें सिंपल सी बात पता है क्या पता है में कि अगरा art का length जाधा है तो angle subtended जाधा होगा अगरिए कलास में क्लास में прекрас craft करें डोके लेंको clock आउंट我說 is equal to r into theta लेकिन यहाँ पर जो theta होता है formula के अंदर वो कौन सा होता है radiance में होता है यहाँ पर जो theta होता है वो radiance में होता है तो इसका इपर formula generate करके देखते हैं using this statement again कि अगर आपके पास में length of arc जादा है तो angle subtended भी जादा है मतलब आगर मैं दो अलग-लग length लेता हूँ यहाँ पर length of arc AB और length of arc AC तो इनका जो ratio है यह इनके angle subtended के बराबर ही होगा मतलब AB कितना angle subtended कर रहा है तो AB यहाँ पर angle subtended कर रहा है theta के बराबर और AC कितना angle subtended कर रहा है AC हाँ पर angle subtended कर रहा है AOC के बराबर ठीक है थीटा एंगल यहां पर और ली बनावा था तो मैंने थीटा लिखे है हम यहां पर obviously जो एंगल अब लेना चाहते हैं वो रेडियंस में ही लेना चाहते हैं इसके पहले आपने notice कि होगा कि हमने जो derivation किया था जिसमें हमें पाय रेडियंस इस इकोल रेडियंस का रिलेशन मिला था वहाँ पर हमने दोनों एंगल्स को अलग लग यूनिट में सब्स्ट्यूट किया था लेकिन question solve करते हैं समय हम ऐसा नहीं करते हैं हमने अलग लग यूनिट वहाँ पर इसलिए substitute किते हैं because we wanted to relate those two units लेकिन आपको कोई भी अगर सवाल solve करना है ठीक है जैसे कि यहाँ पर एक equation लिखी हुई है तो हम यहाँ पर अगर ratios लिख रहे हैं नीचे में मैं theta radian में ही लेना चाहता हूँ लेकिन अगर मुझे यहाँ पर relation develop करना है तो better होगा कि मैं यहाँ पर जो AC arc ले रहा हूँ वो एक non arc ले लूँ तो non arc में कौन सा ले सकता हूँ यहाँ पर अभी तो मैंने यह एक random सा एक arc लिया हूँ जिसका length L है तो length of AB कितना है basically L के ही बराबर है length of AB L के बराबर है मैं यहाँ पर जो AC ले रहा हूँ वो बहुती standard एक length ले रहा हूँ which is R क्यों? क्योंकि अगर मैं length of arc R के बराबर कर देता हूँ तो मेरा जो angle subtended होता है वो 1 radian के बराबर हो जाता है तो यह मेरा relation generate करने में help करेगा ठीक है? So we are doing that हम यहाँ पर क्या कर रहे है? अपना जो length of AC है वो यहाँ पर R select कर रहे है ताकि यहाँ पर भी मुझे क्या लिखते आ जाए? यहाँ पर मुझे 1 radian लिखते आ जाए AOC का value यहाँ पर एकदम से 1 radian हो जाएगा and now if we just cross multiply हमारे बास में relation आज़ते है which is L is equal to L is equal to theta into R but always remember कि हाँ पर theta कैसा है? आपका radiance में है theta कैसा है? radiance में formula इस्तिमाल करते समय अगर आप गलती से भी degree में इस्तिमाल करोगी तो आपका answer गलत हो जाएगा ठीके तो यह गलती नहीं करनी है आपको यहाँ पर radiance में formula इस्तिमाल करना है length of arc निकालने का कितना छोटा सा और सुन्दर सा formula है L is equal to theta into R यह formula अगर आपने अच्छे से लगाया है नहीं है तो एक बार लगा के देखो आगर आपको यहाँ पर entire circumference का जो है length निकालना है circle का जो circumference है पूरा perimeter जो है circle का आगर आपको find करना है तो आपका arc धिरे-धिरे बड़ा होते जा रहा है ठीक है जो आपका arc पूरा का पूरा circle cover कर लेगा तो आपका angle subtended कितना हो जाएगा 360 degrees हो जाएगा आपका angle subtended कितना हो जाएगा 360 degrees हो जाएगा लेकिन degrees में नहीं लिखना है यहाँ पर आपको यहाँ पर जो theta डालना है वो क्या डालना है आपको यहाँ पर theta डालना है in radiance तो 360 degrees मतलब कितना radiance होता है 360 degrees मतलब कितना radian होता है 360 degrees मतलब आपका 2 pi radians होता है तो वहाँ पे 2 pi डाल देखे तो आपका actually formula बन जाएगा दिख रहा है आपको आप अगर theta के जाएगे 2 pi डाल देखे तो यहाँ पर हो जाएगा 2 pi r ठीक है so यह अच्छी बात है यहाले formula के अंदर theta radians में होता है उसका एक तरीके सी realization है यह यहाँ पे आपका जो entire length of circumference है circle का वो 360 r नहीं होता है वो 2 pi r होता है ठीक है तो हमें एक formula पता चला है length of arc का कभी बेकर जरूत परडिकता है हम इसके इसके इस्तिमाल कर सकते हैं और वैसे ही एक और formula यहाँ पर बता करता है for the area of the sector area of the sector अगर आपको यहाँ पर निकालना है area of the sector लेट से आपको यहाँ पर area निकालना है इस particular जो है sector का जो theta angle subtend कर रहा है उस sector का आपको यहाँ पर area find करके बताना है तो ये भी फिर से कोई बहुत बड़ी बात नहीं है आप यहाँ पे फिर से उसी आइडिया के इस्तिमाल करो कि length of arc अगर आप बढ़ाते जाओगे तो आपका sector का area भी बढ़ा होते जाएगा अगर आप length of arc बढ़ाते जाओगे उतना आपका जो है area बढ़ते जाएगा ये भी बात बोलूगा तो बिल्कुल सही जितना जादा आपका sector का angle subtended है उतना ही जादा आपका area of the sector है ठीक है यहाँ अगर मैं D के साथ में एक नया sector बनाता हूँ तो यहाँ पर AOD एक जादा area वाला आपका sector होगा तो आप मतलब यहाँ पर जो sector create कर रहे हो तो अपने पूरा circle ही ले लिया तो आप अगर यहाँ पर angle subtended देखोगे in that case in that case आपका जो angle subtended आएगा जहाँ पर आपने पूरा circle ही ले लिया है वो limiting case कौन सा है 2 pi angle subtended वाला अगर आपने यहाँ पर 2 pi angle subtended किया है तो उस sector का area कितना होता है ठीक है limiting case है जहाँ दिल पे मतले ना तो sector का area हमारे पास में pi r square होता है ठीक है this is the easiest way to actually understand this form इसके लिए अलग से derivation मगरा भी discuss कर सकते हैं लेकिन यहाँ पर अगर हमें realize हो रहा है तो इससे बड़ी बात क्या है इसे बड़ी आवाद हाँ है नहीं कुछ मैं अगर यहाँ पर देख रहा हूं कि मेरा angle अगर बढ़ाता हूं तो area बढ़ता है तो मैंने देख लिए कि limiting case है अगर मैं यहाँ पर angle बढ़े से बढ़ा लेना चाहता है तो कितना angle ले लिए मैंने पूरा को पूरा ही लिया है तो उसी के corresponding मेरा यहाँ पर अब answer generate होना चीए तहाँ भी फिर से unitary method हम लगाते है थीटा ओपर जाएगा multiplication में 2 पाज से divide होगा so pi r square के अंदर थीटा जाएगा multiplication में और 2 पाज से divide होगा pi pi cancel करो आपके उसमें answer जो निकल कर आ रहा है fourth theta angle area वो कितना आता है area of sector होजाएगा आपका half of theta r square again आपको पता होना चाहिए कि हाँ पर theta जो डल रहा है वो किसमें है वो radians में है अगर आप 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 radians में angle नहीं डालोगे तो आपका गलत answer आएगा ठीक है तो apart from the relation between the different units जैसे कि हमने हमने degree और grade में relation देखा हमने degree और radians में relation देखा हमने radians को समझने की कोशिश करी है ठीक है apart from that आपको ये जो दो four minutes बता है ये भी आज के lecture में पता कर लेने चाहिए अपने short notes में लिख लेने चाहिए ठीक है जल्द से इन से related कुछ questions करते हैं ताकि आपको इनको इस्तेमाल करके और conference आजाए इस question का answer बताएं सारे बच्चे yes कि दिनी देर की class बची है बस यहाँ पर कुछ सवाल करते हैं और फिर class को end करेंगे अल्री हमारा slot है वो तो यहाँ पर end होगा है क्योंकि center then find the ratio of the radius ठीक है तो यह पर try करते हैं आपके इसमें दो अलगलग circle है एक छोटा circle है एक बड़ा circle है ठीक है जब आप यहाँ पर same length के arc cut करते हो अगर आपने यहाँ पर let's say ab arc cut किया है है जिसका length आपके पास में यहाँ पर L के बराबर है और इतना ही आपने अगर यहाँ पर cut किया है ठीक है लेकिन मुझे जो Осब और बड़ा बनाना चीहां पता नी चलो और एक उतना ही length का shirt कि out-hit truth style इंपல्र ही बराबर है लेकिन इसका से CD रखते हैं तो जो आप बड़े सर्कल में आर्क करोगे तो उसका एंगल सब्टेंटिट रिलेटिवली छोटा आएगा और अगर आप छोटे सर्कल में L Length का R कट करोगे तो यह जादा कवर कर लेगा इस बार आप वोई रसी वाला थौट लेके चलो अगर आपकी रसी constant length की है तो यहाँ पर छोटे सर्कल के उपर वो जादा circumference का percentage कवर कर लेगा और यहाँ पर बड़े सर्कल के अंदर percentage of circumference covered will be less तो हम यहाँ पर सीधे सीधे बोच सकते हैं कि आपका जो पहले वाले सर्कल के अंदर angle subtended होगा वो छोटा होगा थीटा 1 आपका छोटा होगा अगर आपका R1 थीटा 1 आपका बड़ा होगा अगर R1 आपका छोटा है तो अगर R1 आपका छोटा है R2 से तो angle subtended थीटा 1 बड़ा होगा as compared to थीटा 2 ठीक है अगर यहाँ पर थीटा 2 है और यह R2 है तो बास वन में आ रही बट वैसे यहाँ पर यह अलग से सोचने की जरूत नहीं थी क्योंकि यहाँ पर जो condition दी हो काफी अच्छी है यहाँ पर condition दी है कि हमारे पास में जो length of arc से वो equal है तो हम यहाँ पर छोटे वाले circle के लिए length of arc का formula अपलाए करेंगे तो formula क्या है? length of arc का R into theta length of arc का formula कितना है? R into theta तो यहाँ पर R into theta का combination क्या बनने वाला है? R1 theta 1 और वैसे ही length of arc का अगर मैं formula अपलाए करता हूं बड़े circle के अंदर तो यह कितना बनता है? R2 theta 2 दोनों यहाँ पर equal है ऐसा दिया हुआ है मलतलब यहाँ पर हमारे इस relation बनेगा वो कैसा बनेगा? हमारा relation बनेगा R1 theta 1 is equal to R2 theta 2 अब यहाँ पर angles हमें दिये हुए है लेकिन angles हमें दिये हैं यहाँ पर degrees में जबकि इस formula के अंदर मैंने आपको ओला था कि हम angles लगाते किसमें है radians में हम अपने angles को substitute करते हैं so let us use that idea हाला कि यहाँ पर आप अगले step में उसको cancel कर दोगे it will not be that important लेकिन यहाँ पर कुछ भी गलत नहीं लिखना चीए हमने हमेशा सही लिखो फिर भले उसके जरूत नहीं तब भी लिखो ठीक है? तो यहाँ पर आपका पहला angle है पहला angle आपका कितना है? जो बड़ा वाला angle है छोटा आपका radius है तो angle बड़ा है मतलब आपका जो theta 1 है वो कितना बनेगा? theta 1 आपका 110 degree बनेगा लेकिन degree में क्योंकि डालना नहीं है तो pi by 180 multiply करके इसको radians कर दो और r2 के साफ में आएगा theta 2 r2 क्योंकि आपका बड़ा है तो angle subtended actually छोटा हो जाएगा छोटा वाला value कितना दिया है है? 65 दिया है ठीक है? लेकिन ये भी हम किसमें convert करेंगे पहले? radian में convert करेंगे और फिर अपनी equation create करेंगे जैसे कि मैंने हापर बोला था कि इस question में आपको जो है जरूत नहीं पड़ रही है conversion की लेकिन तब भी हमने करना चाहिए because सही चीज तो सही होती है हो क्या राए कि आपका conversion factor पूरी तरस यहाँ पर cancel हो रहे है and आपको इहाँ पर निकालना क्या है? आपको इहाँ पर ratio of radian निकालना है तो आपका R1 upon R2 basically कितना हो जाना चाहिए? ठीक है? लेकिन यहाँ पर R1, R2 जो हमने नाम दिये है चलो यहाँ पर समझ जाते हैं कि R1, R2 क्या है? ठीक है? R1, R2 का जो ratio यहाँ पर निकल कर आना चाहिए और उपर 5 से cancel करके आपका उसमें 13 आयेगा कुछ बच्चों के यहाँ पर 22 upon 13 आया होगा क्योंकि मैंने यहाँ पर जो है ठीटा 1, ठीटा 2 चेंज कर दिया है ठीक है? मैंने ठीटा 1 एक्चली बड़े वाले को बोल दिया ठीटा 1 मैंने किसको बोलते है? 110 डिगरी को और इसी के corresponding मैंने फिर radius 1 ले लिया है और आपका जो ठीटा 2 मैंने मान लिया है वो छोटा वाला मान लिया है जिसके corresponding मैंने यहाँ पर र 2 ले लिया है ठीक है? आपका answer अगर रेसिव रोगल आ रहा है तो कोई दिकत नी I hope सारे बच्चों के यहाँ पर clear है कि हमारा जो ratio है अब यहाँ पर theta 5, theta 2 basically जो है वैसे दो हम किसी को भी बोल सकते थे लेकिन usually क्या होता है? पहले जो angle बोला है उसको theta 5 बोल दी पहले जो angle बोला है वो theta 5 जो बोला है उसको theta 2 है ना अगर हम उस चीज़ को मानते है तो मैंने उल्टा माना है मैंने पहले वाले को theta 2 बोल दिया है और दूसरा जो यहाँ पर statement में में उसको मैंने theta 1 बोल दिया है ठीक है? कोई problem नहीं है अगर आप यहाँ पर सही तरीके से मानते है तो आपको यहाँ बस 22 upon 13 यहाँ रहा होता ओर एक सवाल यह भी हो जाए दे सर्कुलर वायर ओप रेडियस 7 cm is cut and bent again into an arc of a circle of radius 12 cm देन find the angle subtended by arc at the center of the circle यह हमें हाँ पर फाइंड करके दिखाना है ठीक है? दे सर्कुलर वायर ओफ रेडियस 7 शर्कुलर वायर ओफ रेडियस 7 मतलब पूरा को पूरा एक सर्कल है जिसका रेडियस 7 के बरावर है तो फिर अगर मैं length of wire की बात कर रहा हूँ तो length of wire तो कितना हो जाएगा इस case में? 2 pi r हो जाएगा मतलब 14 pi आपके यहाँ पर wire का length है फिर आपने क्या किया है? आपने इस wire को bend किया है आपने basically इस wire को cut कर दिया एक जगे से लेडियसे आपने यहाँ से इस wire को cut कर दिया और ऐसा open कर दिया तो cut करके अगर आप open करोगे तो आपका length of wire थोड़ी नगा change हो जाएगा length of wire तो आपका 14 pi ही रहने वाला है ठीक है? लेकिन आपने इसको bend किया एक ऐसे circle के arc में जिसका radius जिसका radius basically आपका 12 units के बराबर है तो radius अगर आपका 12 है आपने अगर बड़े radius का arc यहाँ पर create कर नहीं कुछ किये तो आप यहाँ पर पूरा को पूरा obviously circle complete नहीं कर पाओगे आपको यहाँ पर length छोटी पड़ेगे arc create होगे यहाँ पर बस तो आपको बताना है कि यह arc जो आप अब यहाँ पर create कर रहे हो AB यह इस नए circle के center पर कितना angle subtend कर रहा होगा यह angle आपको यहाँ पर find कर कर के बताना है तो फिर से आपका सवाल काफी आसान है हम यहाँ पर देख पा रहे है कि length of r जो है वो तो मेरा change होने वाला नहीं है length of r तो यहाँ पर 14 pi ही रहने वाले और अगर मैं यहाँ पर r के respect में अपना formula study करता हूँ तो मेरा formula क्या है मेरा formula ऐसा कुछ है कि l is equal to theta into r l is equal to theta into r l की value कितनी है मेरे पास में 14 pi और आपका जो r है वो कितना है नया वाला 12 के बराबर as given in the question तो आपके बास में यहाँ पर आ जाता है कि theta का value कितना होना चाहिए obviously किसमें आया है यह radians में आपका निकल कर आया है ठीक है आप यहाँ भी 2 से cancel कर सकते हो 7 pi by 6 आपके यहाँ पर angle बना है तो बस अब आपको यहाँ पर जल्दी से सोच के बताना है धून के बताना है कि यह कितना हो गया है यह angle कितना हो गया है तो आपको यहाँ पर जो है options degrees में दिये हो है तो आप इस radian को degree में change कर लो तो theta अगर मैं degrees में represent करना चाहता हूँ तो मुझी क्या करना पड़ेगा मुझी यहाँ पर 180 upon pi से multiply करना पड़ेगा ठीक है तो pi pi तो आपको cancel हो जाएगा 6 से आप यहाँ पर cancel करोगे तो यह 30 हो जाएगा और आपका overall degrees में answer आजाएगा 210 degrees ठीक है तो यहाँ से हमें फिर से अपना formula इस्तिमाल करने का मौका मिला और conversion भी करने का मौका मिला ठीक है हमें radians से degrees में degrees से radians में convert करते हैं हमें इस तरह के जो l is equal to theta r area is equal to half of theta r square यहाँ फॉर्मेस भी इस्तिमाल करते हैं आना चाहिए let us do one more question find the area swept by the minute hand of a clock of length 6 cm in 20 minutes 20 minutes के अंदर आप कितना area swipe होते हैं यहाँ पर पाऊगे जल्दी बताएं सारे बच्चे yes छुट्टी दे दे और छुट्टी दे जल्दी से एक question और कर लो चलो एक question और कर लो फिर छुट्टी दे देंगे फिर सो हो जाना सारे बच्चे लेकिन सोएंगे नहीं बच्चे हैं उसके राद में टाइम पास करेंगे कि Facebook पर क्या चल रहा है Instagram पर क्या चल रहा है है ना अगर बहुत जादा टाइम है तो निउस में क्या चल रहा है है ना कोरणा की क्या ख़बर है सारी खबरे लेंगे उसके बाद आराम से एक बज़े दो वज़े सुएंगे लेकिन क्लास यहां पर जल्दी खतम कर देते हैं no doubt in that class तो खतम करी देते हैं find the area swept by the minute hand of a clock of length 6 cm in 20 minutes ठीक है तो इनिशली आपका अगर minute hand 12 पर था तो 20 minutes में वो कहां चला जाएगा 20 minutes में वो 4 पर आ जाएगा तो आपके पास में यहां पर basically एक area swipe हो रहा है ऐसा feel आएगा यह जो area आपका swipe हो रहा है यह एक sector की तरह create कर रहा है अपना figure और इस figure का basically आपको area find करके बताना है ठीक है तो area कितना होता है area होता है आपका half of theta r square tell me कि यहां पर आपका theta कितना है और r कितना है आपका answer आ जाएगा radius तो यहां पर दिया हो है आपको 6 यहां पर आपका length of minute clock जो है वही तो यहां पर आपका radius जैसा feel होगा अगर आप इस sector को trace कर रहे हो तो आपका radius हैं पर कितना माना पड़ेगा 6 माना square हो जाएगा और theta कितना angle हमने decide किया था हमने बोला था कि 2 digits के बीच में 12 और 1 की बीच में 1 और 2 के बीच में 2 और 3 के बीच में 30 30 degrees होते हैं तो अगर मैं यहां पर देखता हूं तो मेरे पास में कितने degrees complete हो गया है मेरे पास में total 120 degrees complete हो गया है yes or no 120 degrees 12 से लेके 4 तक आपके 4 division से हर division 30 degrees का है मतलब total आपका यहां पर जो sector हो कितनी का हो गया है 120 degrees का हो गया है लेकिन यहां पर में degrees में value substitute नहीं कर सकता मुझे यह जो 120 degree मिल रहा है इसको convert करना पड़ेगा into radians by multiplying it with pi by 180 तो pi by 180 से अगर आप यहां पर multiply करते हो तो आपको पहले यहां पर cancellation के बाद में क्या म by 3 satisfy करवाना है तो 2 से 2 cancel हो जाएगा और आपको यहां पर कितना मिल रहा है 36 मिल रहा है so pi into 36 upon 3 मतलब 12 pi आपके यहां पर answer आए ठीक है 12 pi is the final answer yes और बहुत ही बढ़ी है बात ही तो इसी के साथ में ऐसा करते है अगला वला जो question है यह आप homework में कर लें सारे बच्चे and we will discuss this in tomorrow's lecture बट कल का lecture बच्चो आपका कुछ अलगी level पर important होने वाला है आज का lecture तो बहुत basic था यहाँ पर हमने angle measurements को जो है अच्छे तरीके से समझने की कोशिश की है आप यहाँ पर अपना जो boards वाला book है या फिर जो आपकी पास में यहाँ पर exemplar होगा आपने अगर net से download नहीं किय ठीक है लेकिन क्या यह पढ़ना important नहीं था पढ़ना तो जरूरी है क्योंकि आपके पास में यहाँ पर जो भी angles आगे चलके आने वाले है वो ऐसे ही आने वाले है ठीक है पाई बाई 3, 2 पाई बाई 3, 11 पाई बाई 18 इस तरह से दिखने वाले angles आने वाले है ठीक है तो इस पाई बाई 3 देखते से हमें पता होना चाहिए कि हम यहाँ पर क्या value बोलना चाह रहे है ठीक है तो यहाँ पर हम जो सीखने वाले हैं फंडा एक बर फिर से आपको idea दे देता हूँ हम next lecture में हमारी trigonometry को अब एक circular system में visualize करने वाले lecture 1 ने हमने देखा था कि हमारे पास में कुछ trigonometric ratios निकल कर आए हैं जहाँ पर हमने right angle triangle के sides के ratio की मदद से 6 अलग-लग trigonometric ratios define किये हुए हैं sign, cos, tan and cosec, secant and cot वो change नहीं होने वाले हैं अभी भी हम यहाँ पर कल की lecture में यही ratio स्फिर से पढ़ने वाले हैं लेकिन एक नए नजरिये के साथ में पढ़ने वाले हैं ठीक हैं एंड वो आगे चलके आपको बड़े ही amazing तरीके से allied angle की तरफ ले जाएगा allied angle is the fourth lecture that we will be discussing and वहाँ से आपकी कहानी फिर अब बहुत तेज़ी से आगे बढ़ेगी ठीक हैं उसके बाद में आपके पास यहाँ पर बहुत सारे formulas आने वाले हैं तो make sure कि आप यहाँ पर अपनी short notes की अगर आपने अभी भी notebook ready नहीं करी हैं तो उसको ready करना start कर दें ठीक हैं end of the course जो हमारे यहाँ पर trigonometry का चल रहा है end of the playlist जब यहाँ पर पूरी playlist create हो जाएगी आपके पास में एक short note होना चाहिए अगर नहीं है तो आपको trigonometry difficult लगेगा इसमें कोई दोराय है है ही नहीं ठीक है trigonometry बच्चों को difficult लगता है क्योंकि वो उतने सारे formulas को समेट नहीं पाते हैं उनको लगता है कि trigonometry में तो सर बताई जा रहा है सर खतम ही नहीं कर रहे है सर lecture 1 हो गया 2 हो गया 10 हो गया 12 हो गया 15 lecture कितने lecture हो गया सर समस्रे इतने सारे आपने जेपीपीस भी दे दिये solve करने के लिए इतने सारे आपने फॉर्लोंस बता दिये यह तो बहुत बड आपको बहुत ही एक अमेजिंग तरीके से trigonometry को नए तरीके से कैसे देखना है वो यहाँ पर आपको समझ में आने वाला है ठीक है लेकिन last class में एक question बच्चों हमने आपको दिया था homework के लिए उसका solution जली से discuss करते हैं और बहुत ही आसान सवाल था यहाँ पर मुझे लगत हमारा answer यहाँ पर A निकलता है सारे बच्चे यहाँ पर एक बार फिर से इस question को पढ़ लें जो यहाँ पर नए है जिन्होंने अभी तक यह question solve नहीं किया है अगर आपके यहाँ पर बाकी angles लिखना चाहता हूँ तो मैं मान लेता हूँ कि यहाँ पर मेरा जो AP का common difference है वो D के बराबर है तो अब यह क्योंकि 120 आपका greatest है तो इससे छोटा वाला value क्या निकल कर आएगा आपका 120-D निकल कर आएगा अगर D मेरा common difference है तो इससे छोटा angle क्या निकल कर आएगा मुझे पता होता है कि इन सब का sum करने पर मेरे पास में क्या आएगा मेरे पास में 360 degrees create होना चाहिए ठीक है तो अगर मैं इन सब का sum करूंगा तो मेरे पास में दखो चार बार तो 120 degree लिखा हूँ आ ही रहा है मतलब 4 into 120 इतना तो यहाँ पर add करने पर आने वाला है और उसके स 60 degrees के बराबर होना चाहिए क्योंकि यह कोडिलेटरल के आपके चार एंगल्स है ठीक है तो अगर आप यहाँ पर जल्दी से 6 से cancellation करोगे तो आएकिस आपको यहाँ पर answer ढूनने में दिक्कत नहीं होनी चाहिए यह हो जाएगा आपका 60 degrees 6 से cancel करके यहां से 6 cancel हो जाएगा और क्या यहाँ पर इसका मतलब सारे के सारे अंगल्स जान चुके हो एक आंगल आपको ओल्री 120 degrees था 20 degrees कम करोगे तो 100 degrees उसके बाद में 80 degrees उसके जाद में 60 degrees आपके यह चार एंगल्स है यह आपके चार एंगल्स है कोडिलेटरल के लेकिन आप यहाँ पर बस इतना सा आपको जो इन फैल्स के अंदर मल्टिप्लाई कर देंगे पाई बाई वन एटी इस दे कंवर्शन फैक्टर तो गेट अवर एंसर इंटरम्स ओफ रेडियंस ठीक है तो पाई बाई वन एटी करो और यहाँ पर आपको अपना ए ओप्शन क्रियेट होते में दिख जाना चाहिए जिसक है तो यहाँ पर हमारा जो बैक्लॉग आ गया था हूंबग का जो बैक्लॉग था वो इस लेक्टर का हमने फिनिश कर दिया जल्दी से क्योंकि हम यहाँ पर स्टार्ट करना चाहरे हमारा आज का नया डिसकेशन विच इस पॉर ट्रिग्नोमेट्री इन सर्कुलर सिस्टम य नहीं दस्वी में जो आपने पढ़ा था वो बिल्कुल सही है लेकिन वो थोड़ा सा थोट रिस्ट्रिक्टेड है हम यहाँ पर और ज्यादा ओपन आईडिया के साथ में अपने ट्रिग्नोमेट्री को पढ़ना चाहते हैं ठीक है that is the reason कि हाँ पर हम अपने समझ के लिए अ अगर कोई मुझसे 60 डिगरी पूछा था कोई 45 डिगरी पूछा था 30 डिगरी पूछा था तो उसके लिए मेरे पास actually एक right angle triangle बन रहा था और वहां से में अपने ratios जो है ढून पा रहा था answer निकाल पा रहा था लेकिन अब 0 डिगरी अगर मुझे answer करना है तो triangle के अंदर 0 डिगरी आप बढ़ा नहीं पाओगे तो हम यहाँ पर approximately answer कर पा रहे थे no doubt कि हमने यहाँ पर देख लिया था क sin 0 degrees जो है वो लगभग 0 आना चाहिए हमने एक बहुत अजीब सा triangle बना के उसका answer निकालने की कोशिश की थी जहाँ पर हमने बला था कि एक right angle triangle के अंदर अगर अपना hypertenus और base बहुत बढ़ा कर दो और perpendicular बहुत छोटा कर दो तो फिर यह जो आपका angle बन रहा है यह लगभग 0 degree है आप ऐसा मान सकते हो ठीक है यह अगर आपको 0 गी लग़ा तो आप इसको और चोटा कर सकते हो ठीक है something like this ठीक है तो अगर आपको यह 0 degree लग रहा है तो आप यहाँ पर जो है इसकी मदद से यह idea ले सकते हो कि sin 0 degree आपका लगभग 0 आना चाहिए लेकिन हम कभी भी sin 0 को explain नहीं कर सकते क्योंकि आप right angle triangle के अंदर theta 90 degree कर दोगे तो दिक्कत हो जाएगी ना आपके समें already एक 90 degree है एक right angle triangle आपको create करना है इसलिए हाप एक 90 degree पहले से है अब आप boulder के आपको sin 90 fine करना है तो आप यहाँ पे एक और 90 degree बना दोगे तो triangle बने गई नहीं यह तो आपके lines कसी हो जाएंगी यह आपके parallel lines हो जाएंगी ठीक है तो दिक्कत तो है explanation में दिक्कत है explanation में दिक्कत है और दूसरी बहुत बड़ी problem यह तो तभी छोड़ी problem है कि यार जो हमारे पास में known values हम उसको अच्छे दरी किसे explain नहीं कर पा रहे है जादा बड़ी problem यह है कि अगर हम right acute होगा yes हमारे पास में जो theta होगा हमेशा acute होगा क्योंकि 90 degree अगर एक हो चुका है तो बाकी दोनों मिलके 90 degree होना चीद एक single angle यहाँ पर आपका acute होना जरूरी हो जाता है तो हम यहाँ पर इस तरह के values को कभी क्या निकालना चाहेंगे ही नहीं हम निकालना चाहेंगे ठीक है and that is the reason कि यह इतना amazing जो है आज का lecture आपका होने वाला है ठीक है तो ready है सारे बच्चे यहाँ पर explanation सुनने के लिए ready है सारे बच्चे all right so let us get into it let us get into it यहाँ पर जल्दी से समझते हैं कि हमारे पास में circular system में अब trigonometric ratios की नई definition क्या बननी छी ठीक है तो यहाँ पर circular system जब मैं दिमाग में पहले से 10 वी class से feed किया हुआ है तो right angle triangle की हम मदद लेंगे लेकिन starting point कभी भी हमारा right angle triangle नहीं होगा ठीक है हमारा starting point एक circle होगा ठीक है और इस circle के अंदर हम अपने radius की position को इस तरीके से align करेंगे कि वो theta angle बनाए with positive direction of x axis ठीक है तो आप यहाँ पर सोचो कि आपके पास में already x axis है आपके उसमें एक circle है जिसका radius r के बराबर है ठीक है अगर मैं यहाँ पर एक particular radius लेता हूँ जो theta angle बना रहा है जो x axis के साथ में theta angle बना रहा है ठीक है तो इस particular radius की मदद से अब मैं जो यहाँ पे sine की value निकालूँगा अब मैं जो cos की value निकालूँगा अब मैं sin theta, cos theta and tan theta की values होंगी क्यों क्यों क्योंकि यह है वो radius जो theta angle बना रहा है with x axis तो आपको अगर यहाँ पे sine 60 degrees find करना है इस particular circular system में आपको अगर sine 60 degree find करना है तो आप सबसे पहला step क्या करोगे आप अपने radius को 60 degree पे ले जाके रोकोगे अगर आपको sine 30 degree find करना है तो क्या करोगे आप अपने radius को 30 degrees पे ले जाके रोकोगे उसके बाद में सोचना क्या करना है लेकिन पहला step आपको circular system में जो करना होता है और क्या करना होता है कि आप अपने radius को रोक कहा रहे हो आगर आपको theta का discussion करना है तो आप अपने radius को theta angle तक म अच्छा जी, अब यहाँ पर मुझे बताओ, कि यह जो आपके पास में radius op है, इसका length तो r हमारे पास में already है, ठीक है, अब यहाँ पर, हम यहाँ पर थोड़ा सा, जो है, help लेना चाहा रहे है, help लेना चाहा रहे है, किसका, जो दस्वी class का knowledge है, उसका हम help लेना चाहा रहे है, ठीक है, क्योंकि, जैसे कि मैंने बोला, कि जो circular system है, वो एक तरीकी से क्या है, एक तरीकी से level improvement है, एक तरीकी से level improvement है, ठीक है, हम उस चीज़ को discard थोड़ी कर रहे हैं, वो तो सही है, sin square theta plus cos square theta, 1, 10 वी में भी था, 11 वी में भी होने वाले, ठीक है, तो यहाँ पर डरने वाली जो है, सही है, तो डरने वाली कोई बात नहीं है, ठीक है, तो मैं यहाँ पर क्या बोल रहा हूँ, कि यहाँ आपके पास में यह जो radius है, इस point से आप ऐसा करो, एक perpendicular drop डालो, इस point से अगर आप एक perpendicular drop डालो कि तो आपके उसमें क्या बन जाएगा, एक right angle triangle बन जाएगा, कौन अगर मैं अभी यहाँ पर जो है, नया कुछ ना सोचूं, अगर मैं यहाँ पर आपसे simple बात पूछूं कि यह, इस right angle triangle के अंदर आप बताओ कि sin theta का value कितना होना चाहिए, तो सारे बच्चें आपे बड़े comfortably मुझे बता सकते हैं, कि सर, sin theta का value है, इस particular triangle के अंदर PM, नाम PM upon OP, ठीक है, let me change the color as well, थोड़ा सा, और bold color ले ले लेते हैं, यहाँ पर red color से लिखते हैं, ठीक है, हमारे यहाँ पर answer आ रहा है, PM upon OP, है ना, क्योंकि यह सामने वाला side है और है, हाई-बड़े सामरा OP के बराबर है, अगर मैं cost तिरा पूछता हूँ, तो कोई भी यहाँ पर OAM होना चीए, clear है, यह हम क्यों लिख पा रहे हैं, यह हम इसलिए लिख पा रहे हैं, क्योंकि यह तो होता ही है, right angle triangle के अंदर, sin theta, cos theta, यह होता है न, ठीक है, अब यहाँ पर हमने जो ही जुगार के बहुत अच्छी तरीक से लगाए, ठीक है, यहाँ पर हमने अच्छी तर circular system से करी, लेकिन ultimately चलेगा right angle triangle के अंदर, जहाँ पर हमें चीज़े वैसे भी बहुत comfortable लगती है, ठीक है, तो कोई यह नहीं बहुत सकता है आपको कि आप circular system में बात नहीं कर रहे हो, बात आप circular system में ही कर रहे हो, लेकिन आप यहाँ पर answer पुराने knowledge से निकाल के बता रहे हो लेकिन अब यहाँ आने के बाद में, अगर आप यहीं तक रुक जाओगे, तो फिर आपको आगे बढ़ने में फिर से दिक्कत आएगी, क्योंकि अभी भी आपने अपना 10 वी class का knowledge इस्तेमाल किया है, अब मुझे यहाँ पर बताओ कि यार मैं थोड़ा सा गर इसके इंदर और मेरे पास में x-axis y-axis थी, ठीक है, तो मैं यहाँ पर बोल रहा हूँ कि आप यह जो है न, pm, pm को न, pm मतलिगो, क्योंकि pm जो length है आपकी, वो no या on length के बराबर है, तो आपने इसका नाम चेंज कर दो बस, आप यहाँ पर यह जो pm length है न, यह pm length क्योंकि आपकी on length के rectangle तो मेरे एकाल से सारे बच्चे को दिखी गया होगा, यहाँ पर मैंने on कैसे plot किया है, वो में आपको फिर से बता देता हूँ, मैंने on के लिए p से perpendicular drop दिया था, ठीक है, तो मैंने पहले m बनाने के लिए p से x-axis के उपर perpendicular drop दिया, और n के लिए y-axis के उपर perpendicular drop दिया, ठीक ह यह rectangle तो opposite side की length मेरे पास में बराबर है, तो कोई मुझे ratio लेने से मना क्यों करेगा, मैं यहाँ पर नाम change कर सकता हूँ, ठीक है, और दूसरा होला जो case ही हाँ पर om upon op, इसमें बहुत जादा खास नाम change करना नहीं चाहरा हूँ, ठीक है, मैं इसको om upon op ही चलने देना चाहरा ह लेकिन एक बार फिर से हम नाम change करना चाहेंगे, pm से हमें दिक्कत है, क्योंकि pm perpendicular drop हमने दिया, ठीक है, तो pm जहाँ पर भी नजर आ रहा है, उसके place में om replace करना चाहता हूँ, है न, not anything difficult, सबकुत simple चलता, यहाँ पर हम om से गर replace करेंगे, ति हो जाएगा om upon om के बराबर, ठीक ह तो अब यहाँ पर इस बात को सोचो, अब इस बात को सोचो, कि आपके पास में, है न, आपके पास में basically एक x-axis है, जिसको आप floor, जमीन की तरह सोच सकते हो, ठीक है, और आपके पास में यह जो y-axis है, इसको आप एक wall, दीवार की तरह सोचो, और यह जो आपके पास में radius है यह जो आपके पास में radius है, इसको आप एक rod की तरह मानो, है नहीं, यहापर visualize अगर कर लोगे, तो आपको यहापर अपना answer जट से मिल जाएगा, हमें यहापर अपनी जो new definitions है, trigonometric ratios की, वो एकदम से समझ में आ जाएगी, ठीक है, तो उसके लिए visualize क्या करना है, x-axis को आप यह तरीके से आपको बोलने की कोशिश कर रहा हूँ, कि यह जो on है न, यह on basically shadow का length है, of the rod, op, on the wall, क्या कहते हो, अगर मैं right hand side से light throw करूँगा, तो आपका यह जो rod एक object है, physical object है, उसकी shadow दीवार पर बनेगी, और दीवार पर कितने length की shadow बनेगी, proper on length की shadow बननी चाहिए, yes or no, भई यह experiment आपने किया नहीं, तो आप अभी के अभी घर में कर सकते हो, आपको यहाँ पर बस कमरे की light बन करनी पड़ेगी, ठीक है, क्योंकि mobile में आपका यहाँ पर torch होता ही है, तो torch सबके पास में है, आपक आप निकाल रहे हो, इस ratio को create करने के लिए फिर से radius ही जिम्मेदार है, यहाँ पर यह जो perpendicular draw बग रहा है, यह सब तो हम जो है देफना ही नहीं चाह रहे है, क्योंकि हम right angle triangle actually तो create ही नहीं करना चाह रहे है, क्योंकि हम तो circular system में हैं अब, यह तो right angle triangle की मदद ले लिए हमने, क तुम बताओ कि यहाँ पर sign theta का value कितना होना चाहिए, ठीक है, तो वो क्या बोलेगा, अच्छा ठीक है, मेरे पास में एक radius है, और मुझे on की जरूत है, तो मैं on कैसे create कर सकता हूँ, मैं यहाँ पर बोल सकता हूँ कि यह जो radius है, उसी का shadow है on y-axis, ठीक है, तो यहाँ पर मैं साइन थीटा का नया understanding लेते हो तो, projection of op, which is our radius on y-axis, और नीचे क्या आता है, op, अब op को कोई tension नहीं है, क्योंकि circular system में op था होता है, देखो circular system में क्या-क्या होता है, x-axis, y-axis होता है, circle होता है, और उसका radius होता है, ठीक है, और यह radius specifically बहुत एक proper location पे जाकर रुका हुआ है, जहाँ पर वो radius theta angle create कर रहा है, इसलिए sin theta का answer निकल कर आने वाला है, अगर मुझे यहाँ पे sin 60 degree का answer चाहिए होता, तो मैं 60 degree पे ले जाकर उसको रोक रहा होता, ठीक है, अच्छा, नीचे मेरे पास में क्या रहा है, op, और op का मतलब क्या है, length of radius, नीचे क्या है, length of radius, याला चेंज किया, और फिर उसको एक language में convert करने की कोशिश करी, ताकि हमें यहाँ पर dependency अब triangle की उपर बनाने की ज़रोत ना पड़े, ठीक है, क्योंकि answer तो वही निकल रहा है, ultimately यह जो ratio निकल कर आने वाला था, magnitude जो निकल कर आने वाला था, उससे भी वही निकल कर आने वाला है ठीक है, now if I try to continue that language for cost theta also, तो आप यहाँ पर सोच सकते हैं सारे बच्चे, कि यहाँ पर मैं क्या change करने वाला हूँ, अगर मुझे cost theta represent करना है, जिसका value यहाँ पर om upon op के बराबर है, तो क्या आप यहाँ पर सोच पा रहे हो कि om जो है, वो फिर से projection है, मतलब shadow है, किसका, radius का, अगर आप उपर से light डालते हो, तो किसके ओपर shadow है, x-axis के ओपर shadow है, ठीक है, तो यहाँ पर light आप subject ytão सकते हो, light की कमी नहीं है, let there be light, light की कमी नहीं है, हम light जो है, इदर से उदर से, है न, इदर से भी डालने की की जरूद पढ़ती, तो इदर से डाल सकते हो light, उदर से भ इसी radius का shadow on x-axis हो जाएगा और op जो है वो क्या है op हमारा फिर से length of radius है op हमारा length of radius है ठीक है तो cos theta का भी यहाँ पर हम जो value है वो circular system वाली language में बोल पा रहे है यह circular system की language है projection on here, projection on there, length of radius यह साथी चीज़ों जो है यह circular system में ratio निकालने की language है और tan theta tan theta तो बड़ा आसान है देखो यहाँ पर हमने PM का discussion अलड़ी कर लिया है PM जो है वो basically on के बराबर है और on क्या है projection on y-axis और नीचे om है, om क्या है projection on x-axis तो हमें यहाँ पर अब नए definitions जो use करने होंगे हमारी पूरी जो problem है हमारी पूरी problem क्या है यह यह दो हमारी major problems है अगर हमें इन दोरो major problems से बाहर निकलना है तो हमें यहाँ पर अब trigonometric ratios जो यहाँ पर हमारी पता है sin theta, cos theta, time theta उनको अब बोलने का तरीका यह करना पड़ेगा ठीक है, sin theta क्या बोलेंगे हम projection of radius on y-axis divided by length of radius यह आपका नया sin theta का definition है this is new definition of trigonometric ratios under circular system ठीक है और वैसी cos theta की नहीं definition क्या है लिख लो सारे बच्चे projection of radius on x-axis cos theta के लिए देखो यहाँ पर क्या आया था om responsible था मतलब x-axis के ओपर shadow responsible थी ठीक है, तो projection of radius on x-axis upon length of radius और यहाँ पर हमारे पास में on और om दोनों आ रहे थे, ठीक है तो उपर आया हमारे पास में projection on y-axis, नीच आया हमारे प्रोजिशन on x-axis ठीक है, इस बात को हम कैसे realize कर सकते है sign theta upon cos theta के मदद से भी realize कर सकते है यहनों क्या होगा यहाँ पर length of radius, length of radius cancel हो जाएगा उपर आएगा y-axis, नीच आएगा x-axis ठीक है problems all हो गई आपके अगर आप इतना सुन लेते हो, इतना समझ लेते हो तो आपकी problems all हो गई है let us try to solve the first problem जो हमारी यहाँ पर first problem है उसको एक बार rectify करके देखते हैं no good explanation for the values of 0 degrees and 90 degrees if we were discussing our trigonometry in right angle triangle ठीक है तो हमारी यहाँ पर problems all हो जाएगा इन definitions का इस्तेमाल करके मैं यहाँ पर sin 0 degree, cos 0 degree, tan 0 degree का exact value बता पाऊंगा आपको ठीक है तो यहाँ पर देखो उसके लिए मुझे करना क्या होगा अगर मैं यहाँ पर आपको sin theta साइण theta लिखने के लिए बोल रहा होताfirum तो आपको अपने radius को कितना rotate करने की जरूरत पड़ती आपको theta angle तक rotate करने की जरूरत पड़ती आगर आप sin theta discuss करना चाहते हो तो लेगिन अभी तो मैं sin theta discuss नहीं करना चाहता हम मैं तो sign 0 discuss करना चाहता हूँ मतलब मुझे अब अपने radius को कितना rotate करना है 0 से rotate करना है अगर मैं अपने radius को 0 से rotate करूँगा और फिर उस radius की मदद से sign की नई definition इस्तिवाल करूँगा तो मेरे पास में जो ratio निकल कर आएगा वो मेरा correct answer होना चाहिए मेरा यहाँ पर जो O है और जो मेरे पास यहाँ पर P है मैंने अगर radius को rotate ही नहीं किया तभी तो मेरा radius उस position में होगा जहाँ पर मैं 0 degree का answer निकाल पाऊँगा इस बात को पहले अच्छे तरीके से समझ लो circular system में हमें जिस भी angle का value find करना होता है आगर आपको lattice से sine of 120 degree find करना है जो हम आगे चलके करने वाले हैं तो हम क्या करेंगे हम अपने radius को 120 degree वाले location पर ले जाके पहले रोकेंगे और फिर इस position पर अपना sine theta का नया definition इस्तिमाल करेंगे ठीक है तो क्योंकि इस बार मुझे यहाँ पर 120 की figure नहीं करना है साइन theta की definition होती है projection on y axis upon length of radius तो आपको यहाँ पर projection on y axis कितना आएगा अगर आप y axis के उपर shadow निकालना चाहते हो तो आप right hand side से light डालोगे अब भई आपने जो है इसको पूरा पर horizontally कर दिया तो shadow आए ही नहीं क्योंकि यह तो आपका कैसा है यह आपका एक छोटा साल radius मतलब क्या है line segment है line segment का width थोड़िया होता है line segment का कोई width नहीं होता है अब यह pen अगर मैं बताओंगा example में तो it is not a good example क्योंकि इसका भी एक बहुत जादा circumference वाला है ना यहाँ पर जो है width है तो वो चीज हम यहाँ पर जो है सोच रहे हैं तो गलत सोच रहे हैं हमारे पास में basically जो radius है उसका कोई width नहीं है क्योंकि वो line segment है तो जब आप यहाँ से light डालोगे जब आप यहाँ से light डालोगे y axis के उपर shadow इनी बनने वाली तो projection कितना हो जाएगा y axis को फिर projection अगर आप निकालना जाते हो तो 0 के बरावर हो जाएगा 0 length के बरावर हो जाएगा लेकिन radius की value कितनी है r के बरावर है तो इसमें से आपका यहाँ पर answer क्या बनता है exactly 0 बनता है this time around we don't have any confusion हम अगर नई definition यहाँ पर इस्तमाल करते हैं sign 0 का हमारे पास मैं answer exactly 0 create होता है और अगर मैं cos 0 की बात करूँ तो अगर मैं cos 0 की बात करूँ तो क्या ये भी हम perfectly बता पा रहे है cos 0 अगर मुझे cos 0 की value निकालना है तो मैं यहाँ पर फिर से अपनी नई definition नहीं पर देख लेता हूँ क्या है projection of radius on x-axis देखना है और नीचे उसको length of radius से divide करना है तो length of radius तो यहाँ भी बहुत ही clear है r के बराबर है length of radius obviously r के बराबर है और यहाँ पर सोचो कि अगर आप x-axis के उपर shadow निकालना चाहरे हो तो भी पूरा का पूरा radius का ही shadow बन जाएगा इस बार क्या हो रहा है इस बार पूरे radius का ही shadow बन रहा है तो मतलब आपका shadow का length भी कितना है shadow का length भी आपका r के ही बराबर है और यहाँ पर exactly आपका answer इसलिए कितना आता है 0 पे 1 के बराबर आता है problem कितनी elegantly solve हो गई है है ना हमें यहाँ पर केवल जो है अपना नजरिया change करना था है ना right angle triangle से हमें circular system में आना था और यह फटफट हमें answer आप यहाँ पर सही तरीके से निकाल के दे रहा है tan 0 degree का value भी बता देंगे सारे बच्चे tan 0 तो क्या ही यार इन दोनों का division है है ना यह वाली बात जो हमने lecture number 1 में और आप लोगों ने दसवी क्लास में सीखी है कि tan theta is equal to sin theta upon cos theta वो गलत नहीं है वो सही है वो यहाँ भी लगा सकते हो ठीक है ओर रएट तो यह केवल एक improved version of visualization है ऐसा आप मान सकते हो ठीक है आपके जो पुराने fundamental identities हैं है ना वो सारी चीज़ें अभी भी सही है उनमें कुछ गलत नहीं है आप उनको उसी तरह से इस्तिमाल कर सकते हैं जैसे आप 10 वी तक इस्तिमाल करते थे ठीक है ओर रहे तो 0 वाला problem solve हो गया नो अब मुझे बताओ कि क्या आपका यहाँ पर जो 90 degree वाला problem में वो भी solve हो गया आएगा आदे बच्चों ने सोच भी लिया होगा उसके बारे में visualize तो करना है बस visualize ही करना है आपको अगर मैं बोलता हूँ कि sin 90 का value क्या आपको exactly 1 दिखाई दे रहा है तो मैं देख लेता हूँ मैं इस बार अपने radius को कहां ले जाके रोकूंगा मैं इस बार radius को rotate करते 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 वहां ले जाके रोकूंगा जहां पर वो actually 90 degree create कर रहा है ठीक है so let this be the point P1 O P1 is the location of the radius which is responsible for creating these values sign 90 degree कौन create करेगा वो radius create करेगा जो 90 degree angle बना रहा है तो अब यहाँ पर हम इस particular radius की shadow लेना start करते हैं ठीक है अगर मुझे sign का answer बताना है तो मुझे shadow y axis को लेना है तो भी पूरा का पूरा ही यहाँ पर shadow का length create हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा आपने vertically रख दिया तो shadow का length पूरा पूरा create हो रहा है अगर आपने टेड़ा करते हो ना तो shadow को length कम होते आता है तेड़ा करते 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 पूरा horizontal करते हो गए shadow का length 0 हो जाएगा ठीक है तो इस case में तो पूरा ही shadow आपका y axis को पर आ रहा है इसलिए आप उपर भी r लिखोगे length of radius जो है वो ही पूरा पूरा shadow है और length of radius तो इहाँ पर divide जो करना है वो तो आपका r है ही तो इहाँ पर आपका value कितना बनेगा ratio लेके 1 बनेगा ठीक है और cos 0 देखो यहाँ पर cos 90 degree मतलो आपको इहाँ पर जो shadow हो कहा लेना है x axis के ओपर किसका यह black वाला arrow का ब्लैक वाल arrow का shadow x axis के ओपर इस बार कुछ नहीं आने वाला ठीक है इसका width नहीं है यहाँ पर इसको width भी तो होगा तो width का आजए नहीं यह क्या है रेडियस क्या है आपका line segment है कोई width नहीं होता है ठीक है तो हमारे पास में जो answer निकल कर आएगा कितना हो जाएगा 0 upon r which is equal to 0 और यहाँ पर 10 90 degree obviously आपका क्या हो जाएगा 10 90 degree not defined हो जाएगा ठीक है जैसे कि पहले भी हुआ करता था ठीक है 10 90 degree अभी भी हमारा not defined है तो कचरा साफ हो गया येस दिमाम के जो बात आनी थी वो आ गई है ठीक है 45 degree का value निकाल सकते हैं क्या इससे भी better चीज़ करते है इससे भी better चीज़ करते है ठीक है हम यहाँ पर जो ठीक है लेकिन उसके लिए एक छोटा सा idea आपको पहले projection के बारे में ले लेना चाहिए 120 degree वाले problem solve करते हैं कि तो मज़ा आ जाएगा न कि अब हमने अपने circular system में सारे restrictions ही हटा दिये हैं क्योंकि आप यहाँ पर फिर से सोच के देखो यार कितना amazing figure रही है आपको यहाँ पे क कोई सा भी angle बोलो मुझे अगर मुझे उस angle का sign निकालना है तो मैं क्या करूंगा पहले तो मैं यहाँ पे उस angle पे radius को ले जाके रोकूंगा ठीक है आपको आपको लगता है कि नहीं सर आप 150 degree के लिए find करके बताओं तो मैं 150 degree पे अपने radius को ले जाके रोकूंगा और फिर म यहाँ पे यह restriction खता हो गया ना कि मैं 90 degree से बड़े angle ले सकता हो ने ले सकता यह सब तो बात ही नहीं हो रहे है सर्कल में तो आप कुछ भी बना सकते हो आप यहाँ पे 400 degree भी बना सकते हो सर्कल के अंदर आप 400 degree कैसे बनाओंगे बताओं जारा आप अपने radius को अगर एक पूरा चक्कर घुमा देते हो तो 360 complete हो जाता है उसके उपर से 40 और घुमा दो तो जब आप यहाँ पे एक चक्कर घुमान के बाद में समझ़रे हो इस बात को आप आपके पास में जो भी restriction हुआ करती थी वो restriction अब existing नहीं करती है आप यहाँ पे इसको पूरा चक्कर हुआ के 40 degree और आगे ले जाओ तो कितना हो जाएगा 360 plus 40 मतलब यह हो जाएगा आपका 400 degree तो 400 degree वाली location कौन सी है वो यह वाली location है तो उस location की मदद से आप यहाँ पे अपने projections का जो है analysis करो वहाँ से आपके उसमें 400 degree का भी answer आ जाएगा ठीक है और ऐसे ही आपके उसमें negative भी angles के अब ratios निकाले जा सकते हैं इसके पहले आपने कभी सोचा था कि आप sin of minus 30 degree कभी निकाल पाओगे sin of minus 30 degree नहीं क्योंकि negative angle triangle के अंदर बनता ही नहीं था लेगिन अब सोचो मैंने यहाँ पर आपको lecture number 1 में नहीं कल के lecture में क्या बताया था angle measurement में क्या बताया था हमने ठीक है कि आपका अगर movement clockwise direction में कर तो आपका जो angle होता है वो negative में count होता है ठीक है तो अगर आपको यहाँ पर minus 30 degree का answer चाहिए तो आप अपने radius को 30 degree से clockwise direction में rotate कर दो आई बस हमने अगर आप 30 degree से clockwise direction में rotate कर दोगे तो यह जो आपका location radius का भी create हुआ है यह minus 30 degree वाला location है and now I can again use the new definitions to find the answer आपको बस यह धिया रखना है angle जो पूछा गया है अपने radius को उस location पर ले जाकर रोकना है ठीक है अब अभी अभी जो है थोड़ा सा और समय देते हैं इस चीज को थोड़ा सा जो है उतरना पड़े यह थोड़ा सा भी जहन में उतरा नहीं है अभी मुझे ऐसा लग रहा है ठीक है इसके उपर और तो डिसकेशन करते हैं जिसमें से सबसे पहला discussion हमारा जो होना चीज हो क्या है कि अर projection यहाँ पर क्यों बोला गया शैड़ो इतना अच्छा word था है ना एक radius है radius की shadow जा रही है लेकि शैड़ो नहीं बोलना चाह रहे हैं उसको हम उसको projection बोलना चाह र हमारी दिमाग में एक फोटो है एक तरीके से ठीक है तो वह negative imagine हम नहीं कर पाएंगे ठीक है तो हमने यहाँ पर नया word जो है यूज किया हो क्या है projection ठीक है और projection आपका जो आ रहा है अगर वह positive x-axis और positive y-axis पर आ रहा है तो आप यहाँ पर projection की value positive sign के साथ में मानोगे लेकिन आपका projection अगर negative x-axis या फिर negative y-axis के उपर आएगा तो आप अपने projection को negative sign के साथ में लिखोगे magnitude तो जो है वो shadow की lens से ही पता चलेगा लेकिन आप अगर projection देख पा रहे हो on negative x-axis जैसे कि आप यहाँ पर let us say second quadrant में हो सोचों यहाँ पर हमारा आप यहाँ पर quadrant का discussion स्टार्ट होने वाला है अगर आपके पास में एक ऐसा angle है जो 90 degree से बड़ा है कोई problem नहीं है definition apply करने में लेकिन आप यहाँ पर देखो कि होगा क्या कि जब आप उपर से light डालोगे आपको cost theta की value के लिए shadow किस पे लेना है आपको x-axis पे लेना तो x-axis पर जब आप shadow लेको उपर से light डाल के तो यह आपका point p मान लेते हैं यह o मान लेते हैं इसको m मान लेते हैं ठीक है projection by definition हमें कैसे लेनी पड़ेगी negative sign के साथ में लेनी पड़ेगी so in this case when I will apply my definition में क्या बोलूँगा projection का value कितना है om तो magnitude है उसका om तो लेना ही पड़ेगा om में कोई गलती नहीं है shadow का length तो आपको om के बराबर है लेकिन क्योंकि negative x axis पे आया है इसलिए हम यहाँ पर minus sign के साथ में अपना projection लिखेंगे समझे लिए इस बात को यहाँ statement लेगार फिर से पड़ेगे देखो projection on negative x axis and negative y axis is considered with a negative sign मतलब आपको जो projection में वहाँ पर जो magnitude नजर आ रहे हो तो ले नहीं है लेकिन with negative sign लेने ठीक है यह यह चीज आपको आगे एक बहुत ही interesting जो है proof कहना चीए देने वाली है ठीक है projection का idea ही है जो यहाँ पर आपको बताता है कि कौन से quadrant में कौन सा trigonometric ratio plus sign के साथ में होगा कौन सा minus sign के साथ में होगा ठीक है आप अपना photo देखके आप अपना जो है नाम लिख सकते हो जैसे हाँ पर मैंने om लिख दिया है लेकिन मैं इस बात का ध्यान अख रहा हूँ कि negative x-axis के उपर आया है position तो मैं खुद से एक negative sign लगाऊँगा ठीक है बात clear होगे यह projection का main idea है ठीक है अब इससे होगा क्या इससे सबसे पहले जो हम यहाँ पर बात सवंच पाएंगे वो यह है कि अलग-अलग coordinates में कौन सा trigonometric ratio positive sign के साथ में answer create करता है कौन सा negative sign के साथ में answer create करता है live chat में जितने भी बच्चे मौझूद है क्या आपको यह बात पहले से पता है जल्दी बताएं सारे बच्चे कौन से quadrant में कौन सा angle कौन सा quadrant में कौन सा आपका trigonometric ratio positive होता है क्या यह बात आपको पहले से पता है और अगर पता है तो यह भी बताओ साथ में कि आपने कौन सी क्लास में इस बात को पढ़ा है कि आपने 11th क्लास की टीचर से ये बात सुनी है या आपने 10th क्लास की टीचर से ये बात सुनी है हम उसी का discussion यहाँ पर करने वाले है जल्दी बताएं सारे बचे Yes, I can see a lot of yeses here in the live chat Literally I can see a lot of yeses All right, कहां सुना है आपने बहुत बढ़िया ASTC rule ASTC rule All Silver Tea Cups बहुत बढ़िया है ना, आपको तो यहाँ पर जाएं यह कुछ-कुछ पता भी CAST, CAST, CAST यह भी एक तरीका होता है याद रखने का ठीक है 9th, 10th कुछ बच्चे को 9th से पता है यह बात तो पहली बात तो मुझे बताओ कि If this is the first lecture where you're getting the idea of circular system And this is the first lecture where you're going to understand कि हम यहाँ पर sign of 120 degree मतब एक optus angle का भी sign बता सकते हैं तो इसके पहले आपको यह knowledge क्यों है I'm pretty amazed कि यह जो आपको knowledge है All, sign, tan, cos यह क्यों है यह क्यों है आपके पास यह knowledge जब आपने 10th तक trigonometry केवल right angle triangle में ही पड़ी थी तो आपका theta कभी भी second quarter का तो होई नहीं सकता था क्योंकि second quarter का theta का मतलब क्या है second quarter का theta का मतलब ही कि आपका angle जो है 90 degree और 180 degree के बीच का है तो तो आप्टिवस angle हो गया right angle triangle में तो आप्टिवस angle आता ही नहीं था तो फिर यह याद कराने की भी क्या ज़रूरत थी कौन है जिसने याद करा है आपको यह कि all sign है ना और साथ में यह भी सिखा दिया वो कुस्तो all silver tea cups वगरा भी यहां पर आपको पता है ठीक है तो अब यहां पर basically हमें पता चलने वाला है कि यह actually ऐसा होता क्यों है है ना यह जो आपके quadrant के angles है अगर आप इनके trigonometric ratios find करते हो तो सारे के सारे ही trigonometric ratios आपके positive sign के साथ में निकलते है अगर आपका angle second quadrant में लाय करने वाला angle है मतलब 90 degree और आपका 180 degree के बीच वाला कोई अगर एक angle है जैसकि 120 degree, 150 degree, 135 degree तो यह सारे जो आपके ratios निकलेंगे उसमें से जो sign वाला ratio है वो positive होता है 180 और 270, 180 और 270 है ना इन range में लाय करने वाले जो आपके angles होंगे उसमें जो tan वाला ratio आएगा वो positive आएगा लेकिन sign और cos दोनो negative आएगे और जो आपका 270 से 360 के बीच वाला angle होगा उसमें cos का आपका answer positive आएगा बाकी दोनों यहाँ पर कैसे होंगे negative होंगे, यह बात basically समझने वाली है और वो भी अब समझने वाली है इसके पहले समझ की भी क्या कर लेते है जब आपको यहाँ पर right angle triangle में ही काम करना था तो आप इस range के बाहर ही नहीं आएगा न अभी आप यहाँ पर first column के बाहर कभी जाई नहीं रहे हो तो आपके लिए तो इसलिए 10th तक सारे trigonometric ratios positive sign वाले ही थे आपने कभी भी यह सोचा ही नहीं कि आपके पास में sign of something negative भी हो सकता है क्योंकि वहाँ पर हम sides का ratio इस्तमाल करते हैं triangle की sides negative हो नहीं सकती लेकिन projections हमारे negative हो सकते है हमारे projections negative हो सकते है अगर negative x axis या फिर negative y axis के उपर projection आ रहे था हम negative उनको मानेंगे ठीक है तो काफी सारा कच्रा है आप लोगों की दिमाग में ठीक है लेकिन अच्छी बात है पहले से information होने में कोई गलत बात नहीं है but I just keep on wondering कि आपको क्यों पता होना चीए there was no reason to know कि यहाँ पर जो है S आता है यहाँ पर T आता है यहाँ पर C आता है 1st, 2nd, 3rd and 4th ठीक है अगर आपको यहाँ पर 1st quadrant में trigonometric ratios का sign क्या होगा sign values की तो अभी बात starting ही नहीं की हमने केवल sign की बात कर रहे sign की बात कर रहे sign मतलब plus किया minus ठीक है तो हम यहाँ पर बड़ी आसानी से जो है इसका answer कर सकते है क्योंकि अगर मैं यहाँ पर अपना नया circular वाला definition इस्तिमाल करने की कोशिश करूँगा सो मैं यहाँ पर एक ऐसे theta की तलाश में हूँ मैं एक ऐसे theta की तलाश में हूँ जो basically 0 और 90 degree के बीच वाला है 0 और 90 degree के बीच वाला जो आपका theta होगा वो कहलाएगा कि वो first quadrant का angle है वो कहलाएगा कि वो first quadrant का angle मतलब acute angle है ठीक है? Alright So in that case मैं जब find करने की कोशिश करूँगा तो मैं इसी तरह से अपना radius pick करूँगा Radius मेरा कहीं न कहीं first quadrant में ही lie करने माला होगा ठीक है? तो अब अगर मैं यहाँ पर देखता हूँ कि मेरा projection on y axis कहां जा रहा है कितना जा रहा है अभी हम discussing नहीं कर रहे हम पूछ रहे कहां जा रहा है तो आपका y axis के उपर जो projection आएगा वो positive y axis के उपर जा रहा है और आपको यहाँ पर इस sign का value कैसे सिखाया है मैंने अब नया sign का जो हमारा sign theta का value होता है वो होता है projection on y axis upon length of radius projection on y axis upon length of radius तो length तो वैसे भी positive ही है जो sign theta का definition है उसके अंदर denominator तो वैसे भी positive ही है because length of radius is anyways positive but projection on y axis यह plus minus हो सकता है इसको हमें study करना पड़ेगा तो first quarter में जब में हूँ तो first quarter मेरा जो shadow आया है वो positive y axis के उपर आया है इसलिए sign मेरा कैसा बनता है मेरा sign यहाँ पर positive बनता है क्योंकि denominator तो इसका positive आने वाला है नए definition से लेकिन अब numerator भी इसका positive है और अगर मैं cost की बात करूँ कि cost कैसा बनेगा तो cost के case में आप यहाँ बे shadow लोगे on x axis तो यह भी आपका जो shadow आया हो positive x axis के उपर आया positive x axis के उपर shadow आया मतलब आपका यह भी कैसा हो जाएगा cost positive हो जाएगा क्यों क्योंकि इसका भी denominator क्या है length of radius तो numerator आपने positive कर दिया denominator तो always positive है तो ratio cost का कैसा हो जाएगा positive हो जाएगा और tan तो सोचना बहुत ही आसन है tan इन दोनों का ratio है तो positive आपन positive करेंगे तो positive भी आएगा और बाकी तीन में discuss कर नहीं रहा हूँ में के लिए हापर sign cost और tan ही discuss कर रहा हूँ क्योंकि बाकी तीन जो ही वो इनहीं के reciprocal है so it is of not much use to say कि हाँ पर cosec, secant and caught भी positive होंगे क्योंकि reciprocal करने से sign change थोड़ी होता है तो हम basically इस particular topic में जो discussion कर रहे है वो इनहीं तीन का discussion करेंगे बाकी तीन आप खुद से समझ जाना कि हाँ यह वो ही same sign रखेगा जो उसका original function है reciprocal करने पे भी उसका sign वही रहेगा तो इसमें तो कोई बड़ी बात नहीं है हमने हाँ पर दसवी क्लास में जितना भी trigonometry पढ़ा है हमें अपने जो angles मिले हैं हमेशा 0 से 90 degree के बीच वाला ही theta मिले है और हमें हमेशा ही positive trigonometry ratios के ही values मिले तो यहाला thought जो है यह तो कोई नया thought नहीं है let us come to second quadrant let us come to second quadrant तो अगर मैं second quadrant का जो है किसी एक angle का sign निकालना चाहा रहा हूँ जैसकि 120 degree, 150 degree, 135 degree तो मेरा जो radius होगा वो पक्के से ऐसा कुछ नजर आ रहा होगा ऐसा कुछ नजर आ रहा होगा कि आपका theta जो है वो 90 से भी बड़ा हो गया point पकड़ में आ रहा है then in this case अगर मैं sign निकालना चाहता हूँ मैं sign थीटा का value निकालना चाहा रहा हूँ तो sign थीटा का value कैसा हो जाएगा इस बार भी positive होगा क्यों क्योंकि आप projection लेते हो on y-axis और यह जो आपका radius है इसका shadow अभी भी कहा जा रहा है y-axis के उपर positive y-axis के उपर जा रहा है इसलिए second quadrant वाला जो भी radius का position होगा वो sign का value तो positive ही create करेगा लेकिन cost में दिक्कत हो गई जैसे कि हम इसके पहले ओले page भी भी जो है discuss कर रहे थे cost अगर आप यहाँ पर निकालना चाहते हो for some angle which is between 90 degree and 180 degree second quadrant का angle का मतलब क्या है second quadrant का angle का मतलब है कि वो 90 degree और 180 degree के बीच वाले किसी angle का discussion करना चाह रहा है तो मैं जैसे यहाँ पर बोलूगा कि आपको cost की फेली बतानी है आपका यहाँ पर shadow कहा गया आप यह realize करो आपका shadow क्या यहाँ पर negative xx के उपर तो आपको यहाँ पर अब projection negative sign के साथ मिलेना है लेकिन denominator तो cost का positive है क्योंकि denominator में क्या आते है length of radius length of radius तो negative थोड़ी length of radius तो length है वो तो positive quantity है तो यहाँ पर cost क्या हो गया negative हो गया और क्योंकि अब आपका सारे positive थे आपका जो first quarter था इसके अंदर सारे के सारे आपके values positive थे जब आप second quarter में गए तो आपको केवल sign positive मिला बागी दोनों कैसे हो गए negative हो गए ठीक है अब चलते हैं third quarter में अगर मैं अपने discussions को ले जा रहा हूं मतलब में basically कौन से angles का discussion करना चाहरा हूं जो angles 180 degrees से बड़े हैं लेकिन 270 degrees से छोटे हैं यहाँ पर यह 90, 90, 90 add करके समय में आगे ना सरे बचोको 90 add करूं तो यह 0 वाला location है यह 90 वाला location है, 180 वाला है, 270 वाला है और और आप यहाँ पर 90 add कर दो को 360 वाला भी यह location है तो यह जो आपको location है 0 degree भी है और यह 360 degree भी है तो अगर मैं यहाँ पर third quadrant में अपने discussion को ले जा रहा हूं, मतलब मेरा radius अभी यहाँ इस तरह से गुस्तो जो है project होना चीए ठीक है, और अब मैं अगर इनके उपर sin, cos और tan की नई वाले definition supply करूँ, तो मुझे बताओ कि sin के साथ में क्या होने वाला है अगर आपका radius third quadrant में जाके रुका हुआ है तो आप जब shadow होगे y axis के उपर तो negative y axis के उपर shadow बनी, right तो आपका यहाँ पर जो है numerator negative हो गया, sin का जो definition है उसके अंदर denoter में length of radius आता है negative हो जाएगा और अगर आप cost की बात करते हो तो cost के लिए आपको shadow x axis के उपर लेंगे, तो नीचे से light डालो मैंने बुलता कहीं से light डाल सकते हो, tension नीए ठीक है, तो इस बार shadow लेंगे, नीचे से light डालोगे तो आपको x axis के उपर shadow मिलेगी और इस बार आपके जो shadow आ रही हो, नेगेटिव x axis के उपर आ रही है इसलिए cost भी आपके कैसा हो जाएगा negative हो जाएगा आपके third quadrant third quadrant में sine और cost की जो value है जैसे की sine of 210 degree cost of 210 degree ये जो आपके values हैं, ये negative negative निकलेंगे, कितने निकलेंगे वह बात में discuss करेंगे, आज के lecture में करेंगे लेकिन अभी हम केवल sign कियाकर बात करें तो 210 degree पे आपका sine of cost दोनों कैसे होने चीए दोनों आपके हाँ पे negative होना चीए तो भई, ये ही तो बात है, है ना केवल याद रखने से भी देखो, answer तो आप निकाली रहे था इतने टाइम से, बाइचांस अगर याद करके कुछ निकाला होगा आपने value तो, लेकिन देखो, एक बार समझ में आ जातीने बात तो अच्छा लगता है, कि ओ, इसलिए हो रह अगर आपके पास की जो angle है, वो इतना बड़ा है कि वो 270 से भी बड़ा हो गया, है ना, जैसे कि 310 degree, थीक है, वो कैसा है, वो यहाँ पर 270 से भी बड़ा है, और 360 से छोटा है, कुछ इस तरह से, ठीक है, और तो अगर आप, अब ऐसे किसी बहुत बड़े angle का, sine, cos, time निकाल हुआ है, आपका radius इस तरह की किसी position में जाके रुका हुआ है, we actually don't know, क्योंकि theta भी हाँ डिसकेशन में आया नहीं, ठीक है, अभी धंकिवल sign का discussion करोंगे, तो हम कहीं पर भी एक radius plot करेंगे, जो इस range में lie कर रहा है, to understand कि क्या होने वाला है, तो इस बार जब मैं sign का discussion करूँ तो shadow बनेगी, ठीक है, तो आपका sign कैसा हो जाएगा, negative हो जाएगा, क्योंकि आपका projection negative है, और denominator तो length of radius है, तो तो positive होता है, ठीक है, आगर मैं cause की बात करूँगा, तो देखो इहाँ पर क्या हो गया, cause की case में नीचे से light डालूँगा, अपने radius का shadow बनाने के लिए x-axis के जो बन रहा है, वो actually positive x-axis के उपर बना, इसलिए आपका यहाँ पर जो है, cause का value positive हो जाएगा, ठीक है, और इन दोनों का ratio क्या हो जाएगा, इन दोनों का ratio obviously negative हो जाएगा, क्योंकि एक positive है, तो यहाँ पर हम कहता है कि भाई, आपका cause positive है, ठीक है, आपका cause positive, सो circular system में जब आ जो आपने रट के रखी है, तो finally we understand कि उसके बीचे की mystery क्या है, तो हमरे पस में, जो पहला quadrant है, इसके अंदर all positive, second वाले में sign positive, third वाले में 10 positive, ठीक है, और last वाले में cause positive, ठीक है, तो आप यहाँ पर cast वगरा कुछ इस तरीके से, इसको याद कर सकते हैं, लेकिन याद करने क पढ़ने की जरुदनी पढ़ना ची एतने जो है, चार values है, यह हमको याद वैसे भी हो जाता है, ठीक है, बास में आगे सर बच्चो को, all right, तो अब मेरे ख्याल से, जो है, हम एक कदम आगे बढ़ा सकते हैं, और circular system का इस्तमाल करके, ठीक है, circular system का इस्तमाल करके, हम, अब यह problem solve कर सकते हैं, sine of 120 degree, अगर कोई निकालने के लिए बोल दे, तो कितना answer देंगे हम उसको, sine of 120 degree का, अगर मैं हाँ पर value actually निकालना चाहरा हो, तो मैं कितना value बताऊंगा, ठीक है, that is the problem that we want to solve, तो चलो, try करते हैं इसके अंदर, मैं अगर यहाँ पर sine of 120 degree निकालना चाहरा ह अगर मैं sine of 120 degree निकालना चाहरा हो, तो एक बात तो तय है, कि मैं अपने radius को कहां ले जाके रोकूंगा, मैं अपने radius को एक ऐसे position पर ले जाके रोकूंगा, जहां पर वो 120 degree create actually कर रहा है, इस position पर जब मैं projections study करूंगा, तो मेरे पास में sine 120, cos 120, tan 120, किसी का भी projection लेने के लिए बोल दो, answer आजाएगा, अगर सही definition इस्तिमाल करेंगे तो, तो now I know कि मुझे अगर sine of 120 degree का answer निकाल के बताना है, then in that case, sine of 120 degree कितना होना चीए, फोटो देखके, है न, यहां पर आपका projection on y axis कितना बन रहा है, op का projection on y axis, on के बराबर बन रहा है, यहां से लेगी यहां तक, on, is our position on y axis, ठीक है, और नीचे कितना आजाएगा, नीचे आजाएगा आपका समें length of radius, which is equal to r, ठीक है, which is equal to op, ठीक है, तो यह तो हमें पता चल गिया कि हां यार, यह होना चीए, sign of 120 degree का जो यहां पर अभी understanding हमने लिया है, वो यह होना चीए, अब लेकिन इसको आगे कैसे proceed करेंगी, तो आगे proceed करने के लिए हम यहां पर लगाते हैं अपना दिमाग, कि हमें यहां पर जो अभी तक values पता है, और यह दिमाग हम कल के lecture में भी लगाने वाले हैं, जिसको हम बोल रहे हैं कि यार अगर यह total 120 degree है, तो यहां से लेकिए यहां तक तो 90 degree मुझे पता ही था, मतलब यह जो छोटा सा angle यहां पर बचा हुआ है, क्या यह angle 30 degrees है, ऐसा में बोल सकता हूं कि है, यह angle 30 degrees है, जब 90 के ओपर 30 degrees बना होगा, तभी total आपका कितना बना है, तभी total important for me, 30 मेरे लिए यहां पर import होगे, तो मैं यहां पर क्या कर रहा हूं, मैं एक नया radius plot कर रहा हूं, जो 30 degrees ही बस create कर रहा है, x-axis के साथ, यह जुगार सीख लो, क्योंकि कल के lecture में भी यही हम करने वाले हैं, हम कल के lecture में अपने allied angles मतलब यहां पर इस तरह के values का answer निकालने का shortcut सीखने वाले हैं, उसको बोलते concept of allied angles, ठीक है, लेकिन आज हम उस concept को build कर रहे हैं, ठीक है, तो मैं क्या कह रहा हूं, आपने यहां पर notice किया, कि आर 90 plus 30 करके 120 create होता है, so मैं यहां पर 30 degree को weightage देना चाहता हूं, और weightage कैसे दूँगा, कि मैं 30 degree वाला radius यहां पर basically plot करना चाह ठीक है, तो यह आपका p point है, let us say आपका p1 हो गया, op1 भी आपका radius है, और op भी आपका radius है, op लेकिन 120 degree बना रहा है, और op1 आपका 30 degrees बना रहा है, ठीक है, so in this case, if I drop a perpendicular on x-axis, ठीक है, and if I call it m1, and if I drop a perpendicular on y-axis, and call it n1, तो किसे को दिक्कत नी होनी ची, है न, y-axis के ओपर perpendicular drop में हमेशा n के साथ में ले रहा हूँ, और x-axis के ओपर perpendicular drop में m के साथ में ले रहा हूँ, फिर उसमें subscribe हम अपने हिसाब से add कर ले तो, ठीक है, all right, we are almost there, we are almost there, अब मुझे हैं बताओ कि यार, यह जो दो triangles आपको नजर onp, जिसके अंदर 30 degree बन रहा है, और वैसे आपको और एक triangle नजर आ रहा है, जिसका नाम है om1p1, om1p1, नजर आ रहा है, क्या यह दोनो triangles congruent हैं, यह आप जल्दी से check कर एक बता सकते होगे हैं, क्या यह दोनो triangles congruent हैं, yes, these two triangles are congruent, यह दोनो triangles आपके congruent क्यों हैं, क्योंकि आप पहली बात यह notice करों कि आपके बास में similar तो पक्के से, यह दोनो triangles similar तो पक्के से ही, क्योंकि यहाँ पर 30 degree, यहाँ पर 90 degree, यहाँ पर 90 degree, है ना, यह on वाला भी 90 degree, ठीक है, तो बचा हुआ यहाँ पर 60 degree होई जाएग हैं, और OP, जो इसका hypertonus है, वो दोनों equal हैं, क्योंकि दोनों radius ही हैं, so this guarantees कि हमारे दोनो triangles basically congruent है, बात चमगरी सारे बचों को, CPCT से, CPCT का इस्तेमाल करके हम यहाँ पर क्या बोल सकते हैं, CPCT का इस्तेमाल करके हम यहाँ पर बोल सकते हैं, कि since these triangles are congruent, हम यहाँ पर बोल सकते हैं, कि आपका जो ON है, इस triangle में जो आपका ON है, ठीक है, वो उस triangle में OM1 है, क्या जल्दी से चेक करके बता दो, 30 डिगरी के पास वाला, 30 डिगरी के पास वाला ON है, यहाँ पर 30 डिगरी के पास वाला OM1 है, तो यह दोनों आपस में बराबर होंगे, ठीक है, और वैसे ही, OP, which is the hypertenus of this triangle, is same as OP1, obviously the radius ही, यह तुम्हें वैसे भी लिख सकता था, लेकिन चलो, CPCT की मतद से हम यहाँ पर OP को, OP1 गोल सकते हैं, yes or no, तो अगर यह basically आपस में values बराबर हैं, तो इतनके ratios भी बराबर होना चाहिए, so I can very conveniently now, change ON upon OP as OM1 upon OP1, समझे उस बात को, क्यों, क्यों नहीं कर सकता, यहाँ पर मुझे अगर ratio से ही मतलब है, तो वो ratio किस triangle के side से निकला है, मुझे उससे मतलब नहीं है, म Now, using this, this equation, let us call it equation number 1, and this equation, which is our equation number 2, मैं अगर इन दोनों को मिला देता हूँ, तो मैं यहाँ पर बोल सकता हूँ कि आपका इसका मतलब sin of 120 degree जो निकल रहा था, sin of 120 degree जो आपका निकल रहा था, वो किसके बराबर है, वो actually na, OM1 upon OP1 के बराबर है, लेकिन अब इस triangle के अंदर OM1 upon OP1 क्या है, इस triangle के अंदर OM1 तो base है, और OP1 आपका hypotenuse है, तो यह तो cos होता है, और यह हमारा दसवी class का right angle triangle है, जिसमें 30 degree बना हुआ है, तो दसवी class में, अगर मैं आपसा सवाल पूछता है, तो आप इस right angle triangle को देखके, OM1 upon OP1 को cos 30 नहीं बोल रहे होते हैं, बिलकुल बोल रह जो हमें नहीं पता कितना था, उसका एक equivalent defined कर लिया, जिसका value हमें पता है, तो cos of 30 degrees का value कितना है, cos of 30 degrees का value आपका root 3 by 2 है, and that is actually the correct answer for sin of 120 degree, बात पकड़ में आई, yes, root 3 by 2 is the correct answer for sin of 120 degree, अब हो यह राय है कि यहाँ पर यहाँ पर calculate करने में थोड़ा सा समय लग रहा है, थोड़ा ऐसा लग रहा है, दिमाग पर बहुत जोर देना पड़ रहा है, यहाँ पर 120 degree की value find करने के लिए, ठीक है, कोई बात नहीं लेकिन, एक concept develop हो रहा है हमारा, इस बात को सोचो आप य sin of 120 degree का value बताया, sin of 120 degree का value निकालते हैं, आ गया हमें, किसकी मदद से आया, आया acute angle की मदद से, लेकिन आ गया न, जुगार कुछ भी लगाया हो, उससे क्या फरक पड़ता है, right angle triangle में तो बनी नहीं सकता था, अब बन तो रहा है, अब बन रहा है, ठीक है, तो एक बार फिर स restriction आ चुका है, और sin 120 degree भी हम यहाँ पर जो है, अब define कर पा रहे है, और उसकी value भी find कर पा रहे है, और जैसकि मैंने आपको बोला, कि अब यहाँ पर angle की उपर तो restriction आप भूली जाओ, आप जो angle बोलोगे न, वो angle valid है, जो angle बोलोगे, आप यहाँ पर 720 degree बोलो, वो भी valid है, आप 1440 बोलो, कुछ भी बोलो यहाँ पर, कितना ही बड़ा angle बोल दो, कितना ही negative angle बोल दो, सारे ही angles का यहाँ पर आप अपना sin cos tan का value आता है यह बोल सकते हो, कितना आता है अगर बताते नहीं आ रहा तो वो एक अलग limitation है, जैसकि मैं अगर यहाँ बोलना चाह रहा हूँ कि आप मुझे बताओ कि sin of 55 degree का value कितना होगा, ठीक है मैं बता नहीं सकता, लेकिन होता है, यह मैं पर कैसे बोल सकता हूँ, sin of 55 degree कुछ तो होता है, ठीक है, क्यों, क्योंकि मैं 55 degree पर radius को ले जाके रोक सकता हूँ, और अगर मैं radius को ले जाके रोकूंगा तो उसकी shadow y axis पे निक होना चाहिए, how much is 10 of 150 degrees, फिर यहाँ पर हमार जो answer आ रहा है, उससे हमें काफी कुछ नया सीखने के लिए मिलने वाला है, यहाँ पर projection हमें अच्छे तरीक से लगाते आने वाला है, basically, हमें यहाँ पर projection को अच्छे थे, use करते आने वाला है, 10 of 150 degree अगर आपको यहाँ पर find कर सबसे पहले, ठीक है, 150 भी ले जाके आपने रोका, तो भई, अब आप यहाँ से कहानी स्टार्ट कर सकते हो, ठीक है, तो यह हो गया O, यह हो गया P, और यह हो गया आपका angle 150 degree के बराबर, क्योंकि मुझे हाँ पर tan find करना है, तो मैं यहाँ पर क्या सोचूंगा, कि मैं अपन the projection on y-axis, projection on y-axis, let us call it n, and projection on x-axis, let us call this point m, इनका ratio report करना चाहूंगा, as per the definition of tan, ठीक है, और क्योंकि यह प्रॉपर आपका 150 degree ही बनाने वाला आपका यह radius है, इसलिए हमारे पास में tan, 150 का ही answer निकल रहा है, I am pretty sure about this, tan of 150 degree का हमारा answer कितना निकलेगा, इस photo के हिजाब से tan of 150 degree का answer निकलना चाहिए, on upon, on upon om, लेकिन थोड़ा सा कड़ बड़ है इसके अंदर, projection on y-axis upon projection on x-axis, यह हमारा definition है tan का, ठीक है, तो tan का गरे definition है, तो आपने हापे y-axis के उपर जब shadow लिये, तो वो तो आपने plus y-axis के उपर लिये हैं, लेकिन आपने जब x-axis के उपर shadow लिये, तो आपने यह माइनस x-axis के उपर लिये है, तो आप यहाँ पर om को minus sign के साथ में लिखोगे, यह समझना थोड़ा सबस important है, यहाँ पर हमें negative sign incorporate करते आ जाने चाहिए, ठीक है, so what we are looking for is negative of on upon om, now when I am separating out on upon om, मतलब मैं जो हमने पिछली बार किया था, let us try to analyze कि यहाँ पर हमारे पास में कौन सा छोटा angle इस्तिमाल किया जा सकता है, ठीक है, तो we already have 90 degrees, और अगर यह आपका black वाला जो radius है, यह गर 150 degree create कर रहा है, तो 90 के ऊपर कितना चले गए, आप 60 degrees चले गए, मतलब यह बचा हुआ angle आपका 60 degrees इसके बराबर है, so, जैसे मुझे यहाँ पर 60 degree दिखाई दिया, मैं यहाँ पर अब एक नया triangle create करूँगा, एक नया triangle create करूँगा, जहाँ पर 60 degree बन रहा है, ठीक है, तो अगर मैं वो करता हूँ, तो मेरा कहां जाना चाहिए, basically radius, वो ऐसा कुछ जाना चाहिए, ठीक है, यह आपको जो P1 point है, यह actually 60 degree create कर रहा है, ठीक है, तो यहाँ पर एक काम करते हैं कि perpendicular drop on X axis देते हैं, ठीक है, और इसको नाम देते हैं M1, और यहाँ पर perpendicular drop on Y axis देते हैं, इसको नाम देते हैं N1, तो फिर से आपके पास में यहाँ पर दो triangles अभी congruent बन गए हैं, मैंने खुछ से लिया है, मैंने खुछ से angle ऐसा लिया है कि मुझे दो congruent triangles बोलते आए, logic में, ठीक है, वो क्या है, triangle एक तो आपके समें जो originally वैसे भी बन रहा था, ठीक है, triangle कौन सा बन रहा था हमारा, triangle O N P, triangle O N P, यह किस के साथ में congruent है, triangle O M1 P के साथ, T1 के साथ में है क्या, O M1 P1 के साथ नहीं है, congruent है, है कि नहीं, अगर आपको यह दोनों triangles congruent दिख गए है, तो फिर से CPCT यहाँ पर लगाते हैं, और यहाँ पर अपने values को change करने की कोशिश करते हैं, ठीक है, एक छोड़ सा step और कर लेना चाहिए था हमेने इसके पहले, अभी कर लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं आप यहाँ पर notice करो, कि आपके पास में, जो O M है, जो O M है, वो अभी जो है triangle का part नहीं है, कौन से triangle का, O N P triangle का part नहीं है, ठीक है, O N P triangle में लेकिन N P है मेरे पास में, N P जिसका value exactly O M के बराबर है, तो अगर मैं अब रेशो पे ही focus कर रहा हूँ, तो इसका मतलब में यहाँ अगर अपने O N के साथ में N P लिख दूँगा, तो किसे को problem नहीं होना चाहिए, because O M के सामने वाली side rectangle में, आपकी N P है, तो आपको O N के साथ में N P लिखने से कोई भी रोक नहीं सकता, ठीक है, इससे फाइदा क्या हुआ, कि अब यह ratio अगर मैं देखने के कोश्च तो मुझे उस triangle में literally यह ratio दिखाई देगा, कौन से अले triangle में, O N P के अंदर मुझे यह ratio दिखाई देगा, क्या ratio दिखाई देगा हो, कि आपका जो O N upon N P है, यह किस के बराबर है, concurrency का logic से, O N क्या है, 60 degree के पास वाला, तो 60 degree के पास वाला यहां पर कितना है, आपका, O M1, तो क्योंकि अब यह दुनों आपस में बराबर है, तो मैं इस ratio से replace कर सकता हूँ, to get my final answer, अगर मैं इस ratio से replace करूँगी, यह हमारा logic है, है न, कि भाई, आपका यह ratio, इस ratio के बराबर होना चाहिए, वो अगर मैं वहाँ पर इस्तिमाल कर लेता हूँ, तो मुझे हाँ पर मिलत upon pm1 के बराबर होगे, now let us get back to our 10th class का idea, और मुझे बताओ कि आपके अगर एक acute angle 60 degree वाला, एक right angle triangle है, ठीक है, और मैं यहाँ पर आपसे om1 upon op1 पूछ रहा हूँ, om1 upon op1 पूछ रहा हूँ, तो फिर यह basically आपके बास में कौन सा रेशो है, om1 upon op1, पहले आप यहाँ पर base बता रहे हूँ, फिर आप यहाँ पर perpendicular सी बता रहे हूँ, कितना बता रहे हूँ, caught बता रहे हो लेकिन कितने degrees की मदद से बता रहे हो 60 degrees की मदद से आप यहाँ पे caught वाला ratio बता रहे हो और minus of caught of 60 degree अब आप यहाँ पे generate करके बिल्कुल बता होगे, क्यों नहीं बता होगे आपके हाँ पर value कितना हो जाएगा caught 60, 1 by root 3 minus sign आगे लगा हुआ है तो हमारा answer आएगा minus 1 upon root 3 बासवच में आ रहे हैं कितना answer आएगा हमारा minus 1 upon root 3 के बराबर आएगा yes, clear हो गया okay, तो minus caught 60 degree से हमारा यहाँ पर final answer create हुआ है तो हम यहाँ पे इसका मतलब जुगार लगा-ला के हमेशा जो है इस तरह के angles का value बता सकता है ठीक है, हाँ लेकि यहाँ फे ध्यान दो कि मैंने आपसे 10 of 145 नहीं पूछा था क्योंकि यहाँ में 10 of 145 पूछ रहा होता तो आपका conversion किसमें होता फिर वो caught of 55 में conversion होता ठीक है, तो caught 55 हमें फिर यहीं छोड़ना वड़ता है इसके अगली step में नहीं कर पता, क्योंकि caught 55 है मुझे नहीं पता, so usually आपके pass में जो questions आएंगे उसमें हमेशा जो बड़े वाले angles होंगे नो उनमें भी कुछ अच्छा होगा मतलब यह बड़ा है लेकिन अच्छा है क्योंकि 90 में 60 जादा है, इसके पहले 90 में 30 जादा था, तो 120 डिग्री भी अच्छा था, है नो क्योंकि यह जिस acute angle की मदद से बना है, और मदद मतलब क्या होता है, ally, ally मतलब क्या होता है दोस्त, ठीक है, तो हम यहाँ पर किसकी मदद से क्या create कर रहे है, तो हम यहाँ पर 30 डिग्रीज और 90 डिग्रीज की मदद से 120 डिग्रीज create कर रहे थे हैं, है नो, यही हमें basically अगले lecture में समझना है कि allied angles का idea क्या होता है, allied angles से हम यहाँ पर अपने values को जल्दी-जल्दी जैसे कि यह आपका रोज का काम है, ठीक है तो आपको बिल्कुल घबराने की जरूद नहीं है, लेकिन आज का lecture जो है, हमारे concept building के लिए बहुँ जाता important है और इसलिए आपने इसको जो है, एक बार फिर से दिखना चाहिए, अगर आपको कहीं पर भी doubt आ रहा है तो एक और करके बताओ जल्दी से मुझे आप यहाँ पर बताओ कि cost of 225 डिगरी का value कितना होना चाहिए, जल्दी से सारे बच्चे माइनस क्यों आया, ये तो दिक्कत है बेटा, माइनस ही तो आने main idea था माइनस क्यों आया, last question में क्योंकि बेटा, आपने यहाँ पर जो projection x-axis के उपर लिया वो negative x-axis के उपर लिया तो आपको जो magnitude है shadow का उसके साथ में negative sign भी लगाना है, ये तो projection का हमने definition आपको slide दिखाई थी ठीक है, आपको om लिखना तो है लेकिन क्योंकि negative x-axis x-axis को पर shadow आया है, इसलिए minus om लिखना है, यहाँ से आपका negative sign आया था, ठीक है, और वो negative sign चल रहा है चल रहा है, चल रहा है, यहाँ पर भी आगया यहाँ पर भी आगया, final answer में भी आगया, ठीक है और आना भी चीए था, क्योंकि अभी अभी हमने देखा है, तो आभी हम पर देखो कि आपका जो sign 120 का answer आया, वो positive आया है लेकिन यहाँ पर tan negative होता है, तो इसी cotton का जो एक दूसरा angle है 150 degree उसका answer minus में आया है, ठीक है, और रैट तो वो चीज़ें जो हमने अभी सीखी है, कौन से cotton में कौन सा angle, कौन सा ratio पॉस्टिव होगा, वो इस तरीके से workout automatically कर जाता है, ठीक है अरे, प्लस वाले भी कुछ बच्चे हैं, प्लस वाले कौन है यह बच्चे, प्लस मतलब प्लस मतलब आनक यहाँ प्लस वाले नहीं ठीक है, प्लस वाले मतलब जो बच्चे हाँ प्लस में answer दे रहे हैं, ठीक है अरे, तो माइनस में answer आएगा न, पहली बात तो यह की माइनस में answer आएगा क्योंकि यह आपका 225 कौन से cotton में चला गया, 225 जो है आपका 180 से जादा है और 270 से कम है, मतलब 3rd cotton में है, 3rd cotton में कॉस नेगेटिव होना चीए, ठीक है, तो हमारे पास में माइनस वाल रूट तो जो बता रहे हैं, बिल्कुल सही answer बता रहे हैं, जल्दी से हम भी इसको एक बार solve कर लेते हैं, खतम करते हैं मतलब, तो हमारे पास में 225 जो है, वो ऐसे कुछ plot होना चीए, 225, ठीक है, वोट इस 225, 225 आप जल्दी से करके देख लो, 225 is basically 180 के अंदर 45 add कर दिये, तो 180 मतलब आपका यहां से यहां तक तो 180 होई गा था, आपने उसके उपर 45 plot कर दिये, तो इस बार आपको important angle कौन सा है, 45 degree, तो 45 degree के मतलब से यहां पर आपके answer निकलने वाले है, ठीक है, और एक और आप, आपको क्या निकलने, पॉस निकलने है, तो आप यहां पर क्या करोगे, अब 45 degree का आप एक radius, 45 degree का आप एक radius, 45 degree का जो आपका Radius होगे, उसका end point letters से P1 है, यहां से भी आप Het और इसका भी नाम पर M1 दे देते हैं तो अभी हाँ पर सोच के देखें सार बच्चे आपका फिर से यह जो अपोजिट ट्राइंगल्स बने हैं यह तो कॉन्गुरेंट दिखे रहे होंगे सार बच्चो को ठीक है 45 डिगरी 45 डिगरी 90 90 बचाओ अभी 45 हो जाएगा और आपका है प्रोजिशन सेम लेंज का है तो similarity के साथ साथ यहाँ पर कॉन्गुरेंट सी भी आ जाएगे ठीक है तो आप यहाँ पर बताना चाहते हो क्या cost of 225 डिगरी इसका मैं पहले ratio create कर लेता हूँ by using the logic of projection जो हमने इस class में बढ़ा तो हम यहाँ पर cost की value अगर बताना चाहते है तो position on x-axis upon length of radius ठीक है position on x-axis प्रोजिशन on x-axis कितना आएगा om के बरावर आएगा लेकिन negative sign के साथ में आएगा ने क्योंकि आप negative x-axis के उपर प्रोजिशन ले रहे हो यही तो सीखा बच्चो हमने आज के lecture में है जो बच्चे positive answer बता रहा है हो क्या कर रहा है यही तो आपको देखना है ठीक है तो minus om basically आपने वहाँ पर लिखना चाहिए और नीचे कितना आएगा length of radius तो op के परावर है तो आपको अगर यहाँ पर दिख गया है कि आपके triangles जो है वो congruent है तो मैं क्या-क्या replace कर सकता हूँ मैं यहाँ पर replace कर सकता हूँ कुछ इस तरीके से triangle की congruences से कि om जो है उसका correspondence om1 के साथ में है और op जो है उसका correspondence op1 के साथ में है ठीक है and if I just ask you कि यार यह जो acute angle 45 degree वाला आपका जो ratio निकल कर आ रहा है om1 upon op1 om1 upon op1 यह क्या है यह cost of 45 degrees है ठीक है क्या है यह cost of 45 degrees है और इसलिए आपका आंसल क्या हैगा minus 1 upon root 2 के बराबर आपका answer आएगा ठीक है clear हो गया तो आप तो यहाँ पर angle के उपर आपकी restriction गई लेकिन अब यहाँ पर लग रहा है थोड़ा सा हमें समय अब यहाँ पर आप देख सकते हैं थोड़ा सा मैंने steps कम कर दी वो triangles congruent यह साब मैंने लिखा नहीं क्योंकि मैंने बोल दिया वो सारी चीज़ें ठीक है तो आप भी यहाँ पर जोगे skip करने लग जाओ के steps तो वैसे तो आपको यह जारा difficult लगने वाला नहीं है लेकिन तब भी आपको यह plot करना पड़ेगा समझने के लिए कि भाई कौन सा किसके साथ में correspondence जा रहा है यह plot करना पड़ेगा कल के lecture में हम यहाँ पर पढ़ने वाले allied angles के concept जो basically यह सारी चीज़े theory में हमें सिखा देगा तो कल हम बहुत सारे गोले बनाएंगे लेकिन कल के lecture के बाद में गोले नहीं बनाएंगे कल का lecture जो है वो circular system का आपको पूरी तरह से समझा देगा है ना और उसका हम यहाँ पर एक short statements के format में उस idea को याद रख लेंगे ताकि हम आगे उसको जल्दी जल्दी इस्तमाल कर पाएं it will be kind of a formula जिसे हम formula जल्दी जल्दी इस्तमाल कर लेतें questions में वैसे ही कल के lecture में जो हम concept पढ़ने वाले अलाइड एंगल का उसका भी एक तरीके से हम निचोड summary याद कर लेंगे ताकि उसके बाद वाले lecture से हमें यहाँ पर कभी भी दिक्कत फेस करने की ज़रूत ना पढ़ें तो पहले तो हमें समझना पढ़ेगा बच्चो की allied angles का basic idea मतलब क्या होता क्या है allied angle थीक है तो allied angle में यहाँ पर पहली बात हमारे पास में दो अलग-अलग angles available होंगे हमारे पास में दो अलग-अलग angles available होंगे थीक है जिनका sum या फिर difference बहुती special quantity create कर रहा होगा हमारे पास दो angles होना चाहिए जैसे कि अगर मैं आपको example देने की कोशिश करूँ let us get to the actual statement later पहले यहाँ आपर सोच के देखो कि हमारे पास में क्या ऐसे दो special angles हो सकते हैं जैसे कि अगर मैं आपको example दे के बता हूँ कि हमारे पास में 60 degree होता है और 30 degree होता है ठीक है तो 90 degrees अगर आपका sum हो रहा है या फिर आपका sum 0 degrees हो रहा है या फिर आपका sum 90 का कोई दूसरा multiple हो रहा है उस case में ये सभी angles क्या कहलाते हैं allied angles कहलाते हैं ठीक है अगर मैं यहाँ पर बात करूँ तो आप basically इन दोनों को भी allied angles कह सकते हो जैसे कि यहाँ पर 120 degree and 60 degree ये भी आपके allied angles के under count होंगे क्यों क्यों क्योंकि इन दोनों का sum भी कैसा हो रहा है इन दोनों का sum यहाँ पर 180 हो रहा है जिसका हम interpretation कैसे लेते हैं 180 मतलब क्या है 90 का multiple है तो अगर आपके पास में ऐसे angles हैं जिनका sum 90 या 90 का multiple create कर रहा है देन वो angles कैसे हैं हमार पास में allied angles है ये हम आपस में जो है convert कर सकते हैं अगर मैं यहाँ पर 120 की value नहीं जानता तो मैं 60 degrees के value की मदद से 120 degree का answer निकाल सकता हूँ इसका मतलब ये है ठीक है तो इसलिए यहाँ पर allied angles को हम जो है काफी weightage देते हैं और इस तरह से उनको जो है समझते हैं पहले बात तो दूसरी बात अगर मैं यहाँ पर लिखना चाहूं तो आपका 120 degree और 30 degree भी क्या हो जाएगा allied angle हो जाएगा 120 degree and 30 degree का combination भी हमारा allied angle के अंदर आएगा क्यों क्योंकि इस बार इनका जो difference है इस बार इनका जो difference है वो कितना बन रहा है 90 degree बन रहा है ठीक है तो अब यहाँ पर एक बार statement को go through करता है if two angles are such that their sum or difference is either 0 or multiple of 90 degrees then they are called allied angles ठीक है तो यहाँ पर सारे examples के थुरू मेरे क्याल साब को clear हो गया होगा कि हम allied angle किस किस को कह रहे हैं जैसे कि आपको 120 degree का value अगर calculate करना है तो 30 degrees भी आपकी मदद कर सकता है और 60 degrees भी हमारी help कर सकता है ठीक है और तो यहाँ पर अगर मैं अपने variable के format में आपको allied angles लिखके दिखाना चाहूं तो allied angle कुछ आपके इस तरीक से लिखे जाएंगे जैसे कि हमारे पास में अगर एक angle theta है तो दूसरा angle हमारे यहाँ पर 90 plus theta हो सकता है या फिर एक angle अगर मेरा theta है तो दूसरा angle 90 minus theta हो सकता है ठीक है तो यह दोनों कैसे हैं हमारे allied angles है इस case में जो difference है वो 90 के बराबर आ रहा है इस case में जो sum है वो 90 के बराबर आ रहा है तो अग दूसरा वला एंगल 90 माइनस थीटा के बराबर है, ठीक है, तो काफी यहाँ पर हमें मदद मिल जाती है, इस concept को पढ़ने के बाद, बड़े-बड़े एंगल के values find करने के लिए, ठीक है, हालक यहाँ पर हम हर एक एंगल का value नहीं बता पाएंगे, हम यहाँ पर value किन का बता प सकता हूँ, ठीक है, मैं 30 degree की मदद से 150 भी बता सकता हूँ, लेकिन अगर आपको 145 चाहिए, तो I will face issue, क्योंकि मेरे पास में 145 का यहाँ पर एक सुंदर सा angle अवेलिबल नहीं है, ठीक है, I guess आज के lecture को end करने के बाद में अगर आप इस statement को फिर से आके reverse में सुनोगे, तो अभी यहाँ पर मेरे ख्याल से थोड़ा सा और in-depth understanding लेने की ज़रू थे, इस तरह के values बेसिकली बच्चों हमें आज calculate करके बताने है, ठीक है, आपको याद होगा last class में हमने already 120 degree का value find किया हुआ है, तो आज का जो initial discussion है, आपको ऐसा लएगा कि sir, आप actually वही काम कर रहे हमने सीखा है, लेकिन इस बार आप variables के साथ में कर रहे हूँ, exactly, आज की class में हम यहाँ पर variables के साथ में वही काम करेंगे, जो last class में हमने 120 degree एक specific angle के लिए किया था, और variable के साथ में करने का फायदा क्या होगा, कि हम उस expression को समझ कर as a formula create कर पाएंगे, एक shortcut create कर पाएंगे, ता लेकिन initial जो इहाँ भी discussion होगा, वो आपको ध्यान से उसके लिए सुनना पड़ेगा, तो पहले मुझे बताओ कि क्या आप already इस तरह का काम अपने 10 वी class में कर चुके हो गया, क्या आप इहाँ पर sin of 90 minus theta, cos theta होता है, यह पता कर चुके हो, yes, तो actually आपने क्या किया था, right angles का ही basically एक sub category वहाँ पर आपको बताया गया है, और इसके बाद में जो है next categories आपको obviously नहीं बताया गई थी, क्योंकि हम 10 वी class तक के वल right angle triangle के अंदर ही discussion कर पा रहे थे, ठीक है, और वहाँ पर इसलिए हमारे पास में काफी एक simple idea से इन दोनों का relation निकल कर आ जाता है, क्यो angle 90 minus theta हो जाएगा, तो इसलिए एक ही triangle के अंदर हमें दोनों angles दिख रहे होते हैं, 90 minus theta भी दिख रहा होता है, तो हम इसकी मदद से अपने conversion बड़ी आसनी से समझ पाते हैं, कैसे, अगर कोई मुझ से पूछता है, कि आप मुझे बताओ, कि sign of 90 minus theta का value कितना होगा, यहाँ पर कर पाओ, तब भी चलेगा, जैसे कि यहाँ पर Steve Jobs बोलता है, कि हम dots को connect कर पाते हैं, जो हम पूरी story देख चुके होते हैं, और पीछे पलट के देखते हैं, कि यार अच्छा, यह सब discussions हुए थे, that is when we are able to connect the dots, ठीक है, तो यहाँ पर अभी तो आप क्या सोचों, कि आपको ए आप यहाँ पर समझ पा रहे हो कि नहीं समझ पा रहे हो, ठीक है, very important, sin of 90 minus theta, आगर कोई आप से बूच रहे है, sin of 90 minus theta, then this question is not at all difficult for me, क्योंकि यहाँ पर triangle के अंदर मुझे actually 90 minus theta दिख रहा है, तो मैं हाँ पर sin का value समझता कैसा हूँ, opposite upon hypotenuse, triangle की मदद से अगर मैं sin की value बतान अब अगर मैं अपना नजरिया change करूँ, अगर मैं theta के नजरिया से देखना start करूँ, तो मुझे लगता है कि BC तो adjacent side है, BC तो मेरी adjacent side है for theta, और AC मेरा अभी भी hypotenuse है, तो अगर मैं theta की language में बोलना चाहता हूँ, then this ratio is actually cos theta, then this ratio is actually cos theta, and that is what we want to learn here, कि sin of 90 minus theta की value exactly cos theta के बराबर आ आती है, और यहाँ पर theta अब आप इस्तिमाल कर लो, है ना तो जैसे हमने यहाँ पर आपको पहले examples बता है, लेकिन बाद में हमने बुला कि यह यह ना, यह पढ़ लेता है, तो this will work as a formula for such examples, ठीक है, तो आपको कर यहाँ पर sin of 60 degree पता करना है, तो आप यहाँ पर 30 degree का इस्त पड़े angles में काम आएगा, तो आपको जादा करके पता चलेगा, हम यह सारी चीज़े भी कर पा रहे हैं, इतने simple idea के साथ में, ठीक है, तो next करते हैं यहाँ पर, हम यहाँ पर और क्या-क्या पता कर सकते हैं, हम इस particular figure में cos of 90 minus theta भी तो लिख सकते थे थे ना, अगर मैं आप स पूछता हूँ, cos of 90 minus theta भचों कितना होना चाहिए, तो आप फिर से यहाँ पर 90 minus theta का weightage लेके, अपना visualization कम्रीट करोगे, कि अच्छा, cos पूछा है, मतलब adjacent side चाहिए, cos पूछा है, इस angle का, तो इस angle का adjacent side कितना है, इस angle का adjacent side AB के बराबर है, और AB upon hypertonus, मतलब AC करने से मेरे पा opposite, जैसे कि मैंने opposite upon hypertonus लिखा हुआ है, so this becomes equal to how much, this becomes equal to sin theta, and we all know this, यह हमें पता है, हम बहुत confidently यह सारी बाते हैं, जो है, बोलते हैं हैं, दस्वी क्लास में इस्तमाल भी हमने किया हुआ है, तो यहाँ पर ज़्यादा दिक्कत किसी को नहीं हो रही हो कि समझने में, आगर मै इन दोनों को divide कर दूँगा, तो मेरे पास में tan का answer आजाएगा, so tan of this angle, 90 minus theta, should be same as division of these two angles, तो cos theta upon sin theta के तरह हो जाता है, cot theta के बरावर हो जाता है, तो यह values तो हमें तीनों, अर्री दस्वी क्लास से पता है, yes or no, agree करते हैं सारे बच्चे, तो फिर नया क्या है, नया क्या है, अब आएगा, अब यहाँ पर discussion नया आएगा, हमने यहाँ पर अभी एक particular type का allied angle पढ़ लिया है, यह दोनों angles allied angles हैं, क्योंकि इनका sum कितना हो रहा है, 90 के बरावर हो रहा है, कभी भी आपका sum या difference, 90 या 90 के multiples create करता है, तो वो दोनों angles आपके allied angles कहलाता है, ठीक है, now the problem is, कि जैसे ही मैं अगले allied angle का discussion स्टार्ट करूँगा आपके साथ में, I cannot continue the discussion inside a right angle triangle, और इसी लिए आपको केवल एक है allied angle, 10 वी क्लास में सिखाया गया था, जिसका discussion right angle triangle के अंदर किया जा सकता है, ठीक है, ओर्रैट, तो हमारे हाँ पर next जो है, 90 प्लस थीटा एंड थीटा, क्या यह दोनों आपके angles, allied angles हैं, बिल्कुल है, क्योंकि इस बार आप जब difference लेते हों इनका, तो 90 आता है, आपके दो angles का difference है, फिर सम जब भी 90 आ 90 का multiple आएगा, आप उनको allied angles वाली category में डाल सकते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर फिर से आपका सवाल क्या पूछा जाएगा, आप से सवाल ये बच्चों पूछा जाएगा, कि sign of this बताओ, sign of 90 प्लस थीटा का value बताओ कितना होना चाहिए, ठीक है, now, since we are in circular system, तो हमें नई definitions इस्तेमाल करनी पड़ीगे, वो opposite और hyperdemus वाला idea अब काम नहीं करेगा, अब projection वाला idea यहाँ पर काम करना चाहिए, जो हमारा last class में discussion हो गया है, ठीक है, तो किसी ने अगर last class मिस किये, please जाके देख लो, बहुत important है, ठीक है, आचा, देखो अभी हाँ ध्यान से, मेरे पास में, अगर 90 प्लस थीटा चाहिए, मुझे 90 प्लस थीटा चाहिए, मतलब में यहाँ पर अपने radius को कहा ले जाके रोक रहा हूँ, मैं अपने radius को इस position पे, पी वन पोजिशन पे लिजाके रोक रहा हूँ, जो basically y-axis के साथ में थीटा additional angle create कर रहे है, ठीक है, तो अब इस केस में मेरा जो projection होगा, वो कितना आएगा, यहाँ पर मेरा जो y-axis के उपर projection आएगा, वो on1 के बराबर आना चाहिए, on1, नजर आ रहा है 90 प्लस थीटा, मतलब थीटा यहाँ पर आपके लिए अगर एक important angle create हुआ है, तो हम थीटा वाला ही एक नया triangle construct करते हैं in first quadrant, तो थीटा वाले triangle अगर में यहाँ पर letter से लाल कलर से construct कर रहा हूँ, तो यह नीला और लाल triangle जो आपके पास में अभी आया है, यह हम बोच सकते है की congruent है, आपको ऐसा लग रहा होगा, सरी, यह तो हमने last class में discuss किया है, 120 डिगरी के लिए यही तो किया था, हमने 120 डिगरी के लिए 90 प्लस 30 किया था, और यहाँ पर 30 डिगरी extra बन रहा था, इसलिए यहाँ पर भी हमने 30 डिगरी वाला triangle construct किया था, लेकिन हम यहाँ पर, अपर जो है, अपना समय spend करें, ठीक है, तो हमें shortcut निकालना है अब, allied angle is the idea of shortcut, ठीक है, तो यहाँ पर हमारे पास में, on1 upon op1 आ चुका है, on1 upon op1, क्या यह congruent triangles में आप बता सकते हूं कि on1 का correspondence om है या नहीं, om है, ध्यान से देख्या बता न, on1 का correspondence om है, theta के pass वाला, और यहाँ अपर भी theta के pass वाला, तो theta के pass वाला, यहाँ पर अगर में replace करता हूं, तो मेरे पास में आता है, om, om upon op, hypertonus, hypertonus ना आपस में, यहाँ पर जो है linked ही है, तो अब मुझे बताओ, कि इस लाल triangle के अंदर, om upon op क्या है, om upon op, cos theta है कि नहीं, om upon op, cos theta है, this is what we conclude, कि sin of 90 plus theta is also cos theta, sin of 90 minus theta, तो cos theta था ही, but sin of 90 plus theta, अगर कोई पूछता है, तो भी आपको cos theta ही answer देना है, अब आप बोले के sir, अगर यह कल ही पढ़ा दिया होता, तो sin 120 तो हम जट से निकाल लेते हैं, यही तो सीखना है हमें, ठीके, तो हाँ पर concept ऐसे बिल्ड होगा, है ना, अभी हम यहाँ प all right, तो यह relation हमें पता सल रहा है, तो ऐसे ही अब बाकी भी अगर पता कर लेंगे, तो अच्छा हो जाएगा न, और यह सब सोचो किया, यह सब तो पता करी रहें, और अगर कोई एक, जो है, मुझे direct method मिल जाए, जिसमें यह photo बनाने की जरूद ना पड़े मुझे, गोले- m1 के बराबर बनेगा, ठीक है, आपका shadow बनेगा om1 के बराबर, लेकिन projection negative x-axis के उपर आ रहा है, इसलिए आप minus sign के साथ हमें अपना value लिखोगे yes or no, यहाँ पर आएगा minus of om1, और नीचे आएगा यहाँ पर length of radius, हमारी नई definition किसकी लगा रहे हैं हम, cos theta की नई definition लगा रहे ह cos की नई definition क्या है, radius का projection आप यहाँ पर x-axis के उपर ले सकते हो, तो यहाँ पर minus sign आगे है, देखो कुछ तो change हो रहा है, ठीक है, तो minus of om1 upon op1 हमारे बास में भी अगर create हुआ है, तो मुझे आप यहाँ पर सोच के बताओ कि अब आपका जो नीले वाले triangle के अंदर sides है, क्या सारी की सारी match हो रही है, नहीं, सारी की सारी match नहीं हो रही है, क्योंकि om1 तो triangle में ही नहीं, मैं तो उपर वाले triangle की बात कर रहा हूँ, नीला वाले triangle यह है, तो नीरे वाले triangle में मैंने क्या करना चाहिए, om1 के जगे, p1,n1 लिख देना चाहिए, क्या attention है, ठीक है, तो मैं य नीरे वाले ट्राइंगल और लाल वाले ट्राइंगल में, क्योंकि यहां पर CPCT लग सकता है, दोनों ट्राइंगल कॉन्गूरेंट हैं, तो हम उसकी मदद से अपने नाम चेंज कर लेंगे, तो आप जल्दी से बताओ कि थीटा के सामने वाला साइड P1N1 अगर यहां पर लिय तो अब यह रेशो क्या है, लाल वाले ट्राइंगल के अंदर PM अपन OP क्या है, PM मतलब सामने वाला और OP मतलब हैंपनलस मतलब यह साइन है न, यह साइन है, लेकिन प्रॉल्म क्या है, आगे एक माइनस साइन भी अब एक्स्ट्रा आया है, यहां पर हमारा जो एंसर हुआ है, माइनस ओफ साइन थीटा, साइन को भूलना नहीं, अलग से और वेटेज दे के यहां पर साइन में अलग से दिखा देता हूं आपको, ठीक है, यह सारी छोटी-छोटी बाते हमें यहां पर अगर पकड़ में आ जाएंगी, तो हमारा अंडरस्टैंडिंग और अगर मैं यहां पर अब 10 की बात करूं, तो 10 is not that difficult anyways, क्योंकि हम साइन और कॉस्स दोनों का discussion कर चुके हैं, तो मुझे बताओ कि 10 of 90 प्लस थीटा, कितना हो जाएगा, this upon that, तो कॉट तो बन रहा है, लेकिन फिर से माइनस साइन आएगा, yes or no, कितना हो जाएगा, माइनस क थीटा के बराबर यह बनेगा, हम यहां पर जो discussion कर रहे है, it can be considered as, it can be considered as a derivation of the shortcut, which is called the concept of allied angles, ठीक है, all right, this is the understanding, this is the basic understanding, तो यहां पर हमें यहां यहां पर हमें माइनस साइन का भी ध्यानक ना बढ़ा है, और यह भी नहीं है कि भई सब जेक माइनस आ रहा है, दो में माइनस हारा है, एक में प्लस हारा है, करेंगे कुछ इसका, हम जो यहां पर statement याद करेंगे, shortcut याद करेंगे, इसके नदर यही सारी चीज़ें एक साथ incorporate हो जाएंगे, बट आपको funda clear हो गया, हमारे पास में angles लेकिन अच्छे वाले होना चीज, जिनका sum या फिर difference 90 या 90 का multiple बने, थोड़ी और मेहनत करके देखते हैं, ठीक है, हम दो-तीन बार यह मेहनत करेंगे, तो आपको यहाँ पर clarity आजएगी कि सोचना कैसे होता है, ठीक है, so let us do another मेहनत for 180-theta and theta, क्या ये भी allied angle कहलाएंगे by definition, yes, क्योंकि इन दोनों को अगर मैं add करूंगा तो 180 आएगा, 180 क्या है, 90 का multiple है, मतलब ये allied angle कहला सकते हैं, तो अगर मैं यहाँ पर 180-theta draw करना चाहता हूँ, तो मेरा radius कहां जाके रुखेगा, एक पर देखना सारे बच्चे, 180-theta में मेरा radius कहां जाके रुखेगा, अगर आप पूरा का पूरा positive x-axis से negative x-axis पे चले जाते हो, तो कितना हो जाएग आपका complete 180 degree हो जाएगा, लेकिन minus theta, मतलब theta वापस उस side चले गा, ठीक है, तो आपको ऐसा लएगा जैसे कि आपने यहाँ पे theta angle कहां पे plot किया है, theta angle आपने negative x-axis से साथ में plot किया है, ऐसा आपको feel आएगा, ताकि बचा हुआ एगल आपका क्या हो जाए, 180-theta हो जाए, जब आपका 180-theta वाली position में radius गया है, तो अब इसके projections देखने से हमें हमारे answers मिलेंगे, clear, अब यहाँ पर फिर से आप जो देखते हो अपना triangle इसके अंदर जो theta आया है, वो इस बार यहाँ आया, तो हमारे लिए important नीला वाला triangle कौन सा हो जाएगा, यह वाला triangle हमारे लिए important हो ज ultimately यहाँ पर theta आया न, तो first quadrant में मेरा triangle बनेगा, वो theta angle वाले ही बनेगा, because I know कि CPCT यहाँ पर लगा कि मुझे फायदा होता है, तो मैं अपना right angle triangle first quadrant में additionally create करता हूँ, वो theta angle वाला ही फिर से में create कर रहा हूँ, ठीक है, तो इस बार आपका नीला वाला triangle और लाल वाला triangle दिख है दोनों बच्चों को, यह दोनों कैसे हैं, यह दोनों हमारे congruent triangles है, तो अब यहाँ पर हम इनको CPCT के through ratios को change करते जाएंगे, ठीक है, alright, तो पहला वाला पकड़ते हैं यहाँ पर, पहला वाला हम यहाँ पर देखना चारे कि अगर कोई हम से पूछता है कि sin of 180 minus theta कितना होना आजी, for example, तो sin of 150 अगर आप calculate करना चाहते हो, तो आप यहाँ पर 30 degrees imagine कर सकते हो, यहाँ पर आप 30 degrees imagine करो, तो आपको 150 ही तो मिलेगा न, तो कोई अगर आप से sin of 150 का value पूछेगा, तो आप यह जो formula create कर रहे हैं हम, अब खुद से वो इस्तमाल कर सकते हो to get your answer, ठीक है, और य हाँ पर अपनी नई definition के उपर focus करते हैं, मुझे बताओ कि sin of 180 minus theta, sin of 180 minus theta, ठीक है, sin निकालना है मतलब आपके radius को progression कहा आना चाहिए, y-axis, y-axis को progression कितना आ रहा है, on1 के बराबर आ रहा है, ठीक है, और आपका radius का length कितना है, op1 के बराबर है, क्या यह चीजे में directly convert होते वे द आपका projection आया है, वो इस निले वाले triangle में किसके corresponding सही है, तो यहाँ पर आपका p1, m1 जो है, एक सही length है, जो बिलकुल उसी के बराबर है, ठीक है, और op1 तो triangle में actually exist करता भी है, तो निले वाले triangle में मुझे अब यहाँ पे 2 sides मिल रही है, p1, m1 and op1, तो मैं लाल वाले triangle में अ इसी का equivalent लिख सकता हूँ, कितना हो जाएगा भई, p1, m1 किसके correspondence है, pm के corresponding है, और आपका op1 किसके corresponding है, op के corresponding है, तो अब यहाँ पर बताओ, यह लाल वाले triangle के 2 आपको यहाँ पर answer के मिल रहा है, लाल वाले triangle में अगर मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि pm upon op कितना होना चीए, त अलग हुआ कुछ, कुछ अलग हुआ, इसके पहले जब हम sign of something निकाल रहे थे, तो cause of something हमारा answer आ रहा था, जब sign of something निकाल रहे थे, तो cause of something answer आ रहा था, लेकिन इस बार जब हमने sign of something निकाला, तो sign धिना में answer आ है, इस बार हमारा ratio change नहीं हुआ, पिछली बार लेकिन ratio change वा था, साइन की जगे, एंसर निकालते समय, कॉस की help लेनी पड़ रही थी, इस बर साइन का एंसर निकालने में, साइन की ही help लेनी की ज़रोत पड़ रही, अभी हो रहा है, आपने आप हो रहा ही, है ना हमने जो यहाँ पर funda पड़ा हुआ है, है नो उसको फंडे को अपलाए कर रहा है अपने आप हो रहा है यह सब कुछ ठीक है और एट तो अगला होला करके देखते ही हाँ पर नेक्स्ट विच इस ओविएसली कॉस कोई आप से अगर पूछ रहा है कि कॉस ऑफ बनेटी माइनस थीटा कितना होना चाहिए अगर आप इसी रेडियस का जो बना रहा है एक्स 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 के उपर अगर आप प्रोजेक्शन लेते हो तो आपको यहाँ पर O M1 तो मिल रहा है लेकिन नेगेटीव साइन लेनी पड़ेगी न यह प्रोजेक्शन का फंडा पकड़ लो आप सरबचे नेगेटीव एक सेक्स के उपर अगर आपका प्रोजेक्शन आता है तो आपको लेन्थ के साथ साथ साइन नेगेटीव भी लगाना है और नीचे क्या आएगा ओविसली लेन्थ ओफ रेडियस विच इस O P1 अगर मैं यहाँ पर देखता हूँ तो यह नीले ट्रेंगल की एक्चुली साइड हैं O M1 एंड O P1 तो मैं डिरेक्ली रेड वाले ट्रेंगल पर जम कर सकता हूँ तो O M1 के कर्स्पोंडिंग आपकी साइड कों सी है खीटा के पास वाली आपकी यहाँ पर O M है और आपका जो रेडियस है वो तो ओविसली O P के बराबर कर्रस्पोंडेंस में जाए गई लिखाएगा अब मुझे बताओ कि O M upon O P 10 वी क्लास के नॉलेच से कौस होना चाहिए तो यह कौस ठीटा लिखाएगा लेकिन माइनस साइन थड़ी ने चली जाएगी कहीं माइनस साइन भी रहेगी तो यह माइनस ओफ कौस ठीटा बन रहा है कितना बन रहा है माइनस ओफ क प्लस साइन था नीचे माइनस साइन आगया उपर प्लस साइन था नीचे माइनस साइन आगया इतनी सारी चीज़े कैसे याद रखेंगे इतनी सारी चीज़े पैटर्न अगर पता कर लेंगे तो हमें यह सारी चीज़े याद रखने की जरौद भी नहीं पड़ेगी ठीक है माइनस टैन थीटा तो इस बार टैन का एंसर निकालने के लिए टैन की ही हेल्प लेना है कॉस का एंसर निकालने के लिए कॉस की ही हेल्प लेना है और साइन का एंसर निकालने के लिए साइन की ही हेल्प लेना है लेकिन ये positive sign के साथ में आया और ये दुनों negative के साथ में आया कुछ सोचते है क्या हमने last class में एक और चीज discuss करी थी जहाँ पर हमने बोला था कि आपके पास में अलग-अलग quadrant में अलग-अलग trigonometric ratios positive होते हैं अलग-अलग trigonometric ratios obviously true है अगर यहाँ पर sign positive है तो kozeg भी positive है अगर यहाँ पर tan positive है तो cot भी positive है और अगर यहाँ पर cos positive है तो secant भी positive है reciprocal करने से sign change थोड़ी नहों हो जाता है ठीक है तो याद हम इस तरीक किसे करते हैं लेकिन reciprocals भी almost यहाँ पर known होते हैं फिर हमें ठीक है तो मुझे बताओ कि यार ये second quadrant के अंदर sign positive sign के साथ में आ रहा है second quadrant में हमारा जो answer आ रहा है वो plus sign के साथ में आ रहा है और वही चीज़ क्या यहां पर reflect होने की कोशिश कर रही है क्योंकि जब मैं बोल रहा हूँ 90 plus theta तो 90 plus theta में किसका discussion कर रहा हूँ 90 plus theta मतलब basically second quadrant आपने imagine करना चाहिए to understand the variation of sign plus लेना है कि minus लेना है आपको यहां पर अपने angle को कहां imagine करना है 90 plus theta मतलब आपको यहां पर second quadrant में imagine करना है second quadrant में क्योंकि sign का answer positive होता है sign का answer positive होता है इसलिए यहाँ पर plus sign आया है और cos और tan के answers negative होते हैं इसलिए यहाँ पर देखो अपने आप ही negative sign आ चुका है for black and under and again let us look at the next format जो हमारे पास में यहाँ पर है तो 180 minus theta भी आपने कहां imagine करना चाहिए 180 minus theta 180 minus theta तो आप पहले vanity तक गए और फिर वापस पीछे आ गए तो आप अभी भी कहां हो अभी भी आप second quadrant में ही हो अभी भी आप अगर second quadrant में ही हो तो sign का answer positive आना चाहिए ना और cos और tan के answers negative आना चाहिए वही तो यह reflect कर रहा है ठीक है अभी और एक एक और करके देखते हैं ठीक है थोड़ी सी महनत और कर लेते हैं है ना मतलब यहाँ पर full and final जो finishing touch हमें चाहिए before we actually create a statement उसके लिए हमार पास में एक और data point होगा we need one more data point जो यहाँ से हम create करने की कोशिश कर रहे है ठीक है फिर से करेंगे यहाँ पर कोई आप करना यह मस्ती ठीक है बागे हमारा यह आखरी discussion है before we actually generate the shortcut तो यहाँ पर मुझे बताओ कि 180 प्लस थीटा इन थीटा हमारा allied angles है के नहीं यह सी बिल्कुल हमारा allied angles है क्योंकि इनको जो में सब्ट्राइट करता हूं तो यहाँ पर 180 create होता है तो मैं यहाँ पर देखता हूं कि 180 प्लस थीटा वाले position पर मैं अपमें radius को ले जाके रोक सकता हूं क्या बिल्कुल रोक सकता हूं ठीक है तो यहाँ से यहाँ तक आते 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 आपका already 180 complete हो गया है आप थीटा degrees और आगे चलेगे तो 180 प्लस थीटा पर अभी हो आपका जो op1 है वो अभी 180 प्लस थीटा वाले location पर है ठीक है तो इस location पर अगर मैं sign निकालना चाह रहा हूं तो मैं projection on y-axis लूँगा कितना आ जाएगा? on1 आ जाएगा लेकिन negative y-axis पर आया कहाँ पर आया? negative y-axis पर आया इसलिए आप यहाँ पर minus sign के साथ में कितना लिखोगे? आप minus sign के साथ में यहाँ पर अपना जो है length लिखोगे which is on1 तो minus on1 ठीक है? और नीचे कितना आ जाएगा? length of radius which is op1 अब मुझे बताओ कि हमारा corresponding triangle जो first quarter में बन रहा है वो कौन सा वाला है? उसको blue color से बना लेते हैं यहाँ ठीक है? तो red and blue हमारे yellow triangle जो है congruency show करेगा ठीक है? and again यहाँ पर ध्यान से देखो कि आपका red वाला कौन साथ triangle बन रहा है? नीचे वाला on1 connect करना चीए या om1 sorry P1 N1 connect करना चीए P1 M1 connect करना चीए तो यह connect करना चीए हमें basically importance किस triangle को देना है? हमें importance उस triangle को देना है जिसके अंदर theta angle बन रहा है ठीक है? all right so theta angle इस बार यहाँ बन रहा है all right great पिछले वाले question में एक बार फिर से देखलो तो इस case में ऊपर वाले को importance दिया इस case में नीचे वाले को importance दिया इस case में depend करेगा कि कहा theta बना उसको importance देंगे और उसके corresponding हम एक triangle फिर्स्ट कॉर्ण में imagine करेंगे तो यह दोलों तो पक्के से concurrent है इसके अंदर बार बार बताने की जुरूत नहीं है लेकिन o n1 जो है o n1 यह हमारे required triangle के अंदर तो हाई नहीं तहाँ पर नाम change कर लेता पहले o n1 basically किसके बरावर है p1 m1 के बरावर है ठीक है तो p1 m1 यह हो जाएगा हमारा minus of p1 m1 m4 mango ठीक है p1 m1 p1 m1 upon op1 तो यह correspondence कहा जाएगा फिर आपका आपका p1 m1 basically theta के सामने आला side है तो यहाँ पी theta के सामने आला side कुन सा हो जाएगा यह हो जाएगा आपका pm minus sign को लगा कर रखना पड़ेगा यह हो जाएगा pm और साथ में opi का correspondence तो यह क्या होता है हमारा जो नीला ओला triangle है उसके अंदर अगर आप देखते हो pm upon op तो उसको आप क्या बोलते साइन थीटा बोलते न तो आपके इसको तो final answer क्या आया minus sign theta minus sign theta आपका final answer निकल कर आया है ठीक है वैसे ही एक बार फिर से मेहनत कर लेते हैं है लास्ट टाइम मेहनत कर रहें सामान के एक बार फिर से कर लो ठीक है cos of 180 plus theta कितना बनेगा cos of 180 plus theta इस बार आप projection लेते हो x-axis के उपर तो आपको यहाँ पर minus sign के साथ में om1 length मिल रही है minus of om1 divide करते हैं यहाँ पर corresponding radius से तो हो जाएगा op1 और आपका यहाँ पर जब triangle के sides बिल्कुल सेम सेम हैं तो om1 replace होगा om से और आपका op1 replace होगा op से ठीक है तो यह हो गया किसके बराबर minus of om upon op के बराबर और अब अगर मैं आप सो पूछता हूँ कि इस triangle में om upon op क्या होता है तो आप बोलोगे sir cos theta होता है लेकिन minus sign क्योंकि आपको additional नजर आ रहा है तो हो जाएगा minus of cos theta के बराबर और अगर अब आपके पास में sin और cos के equivalence है तो tan create करना तो आप यहाँ पर जानते ही हो दोनों को divide कर दो तो आपको यहाँ पर जो third वाला है वो तो तीनों ही cases में काफी आसानी से निकला हमारा कि tan of 180 plus theta कितना हो जाएगा so this upon that करोगे तो minus minus cancel होगा और आपको यहाँ पर इस बार plus tan theta मिलेगा बढ़िया सही हो गया एकदम सब कुछ ठीक है हम जो यहाँ पर थोड़ा थोड़ा शॉटकट दिमाग में create करने की कोशिश कर रहे थे इसके बेहने वो work कर रहा है है ना दिखाई दिया आपको work कर रहा है इस बार हम हमारा radius कहाँ पर है इस बार हमारा angle कौन से quadrant का है अगर 180 plus something है मतलब आप इस लिए 3rd quadrant के अंदर हो तो 3rd quadrant के अंदर 10 ही तो positive होता है ना 3rd quadrant के अंदर 10 positive होता है तो यहाँ पर देखो correctly यहाँ पर जो यह formula भी हमें बोल रहा है कि आप plus 10 theta वाला answer बताओगे लेकिन cos negative होता है इसलिए यहाँ पर minus आया यहाँ पर भी sign negative होता है इसलिए यहाँ पर minus आया तो हम यहाँ पर क्या समझ रहे हैं हम एके करके अब जो ही review कर लेते हैं सारी चीज़ें ताकि अगले बार हमें यह सब कुछ फिर से करने की ज़रूत ना पढ़े ठीक है हम अगर यहाँ पर एक बहुत ही अच्छा pattern notice करते हैं तो हमें आगे की चीज़ें लिखने की ज़रूत नहीं पड़ती जिसे आपने यहाँ पर arithmetic progression सीख लिया है ठीक है तो arithmetic progression लिखते समय अगर मैं आपको बोलता हूँ कि यह 2, 4, 6, 8 है ठीक है आपने चार बार अगर अपने numbers का analysis कर लिया है तो अगला number बताने की ज़रूत नहीं वो समझ में आ गया सबको ठीक है कि अगला वलत यहाँ पर 10 ही होना चाहिए ठीक है वैसा ही कुछ यहाँ पर actually हमने किया है यहाँ पर हमने चार अलग-लग cases बच्छों discuss औरी कर लिये हैं बहुत detail में बिल्कुल basic तरीके है यहाँ पर हमने जो है sign पहले notice कर लेते हैं ठीक है क्योंकि मैं 90-theta का discussion कर रहा था तो 90-theta अगर आप quadrant वाई सोचो कि तो first quadrant का angle है है ना 90-theta first quadrant का angle है तो first quadrant में सारे के सारे answers positive आते हैं सारे के सारे answers positive आते हैं तो sign of something has to be positive, cause of something has to be positive and 10 of something has to be positive तो यहाँ पर तीनों की तीनों आपके plus sign के साप में आये हैं ठीक है क्योंकि आप जो angle demand कर रहे हो वो कौन से quadrant का है जो demand कर रहे हो angle वो आपका first quadrant का है ठीक है next is हम यहाँ पर notice करते हैं कि हमारा जो final answer आता है वो थीटा के terms में आ रहे है, allied angle create करते समय हम हमेशा थीटा के terms में answer बता रहे है, ठीक है तो थीटा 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 यहाँ पर आगे है, and then अब notice करो दूसरी बात यहाँ पर, है ना, कि हमारा जो ratio है वो change हो रहा है, sign जो है वो आगे हैं, वो second cotton में कैसा होता है, 90 प्लस थीटा मतलब हम imagine करें, second cotton, second cotton में sign क्योंकि positive होता है, इसलिए इसके form में plus आया, cost negative होता है तो इसके form में minus आया, और यहाँ पर tan भी negative होता है तो इसके form में में negative आया, लेकिन इस बार फिर से हमारा ratios change हो रहे है, sign का answer cost की मतद से निक odd multiple की मतद से create हुआ है, तो हम ratios change करेंगे, समझे इस बात को, shortcut जो है, finally हमारा create हो रहा है, अगर आपका allied angle create करते समय, है ना, आपको या तो add करने की जरूत पड़ेगी, या फिर subtract करने की जरूत पड़ेगी, तो आपके पास में जो final answer आएगा, वो 90 या फिर 90 का multiple आएगा, अ हमें ratio change करना है, है ना, sine की जगे, cost में answer बताना है, cost की जगे, sine में answer बताना है, और tan की जगे, cot में answer बताना है, अगर आप 90 का इस्तमाल कर रहे हो, तो, जैसे कि पिछली बार भी आप 90 का इस्तमाल कर रहे थे, ठीक है, तो 90 क्या है, 90 इंटू 1, तो मैं 90 को odd multiple of 90 बोल सकता answer sign में देंगे और tan answer cot में देंगे ठिक बात क्लियर होगे और अगर आप यहाँ पे अब देखते हो next जो हमने दो examples किये हैं इसके अंदर आप 180 involve हो गया 180 क्या है even multiple of 90 है 90 into 2 है यह तो इस बार आप notice करोगे कि आपको अपना ratio answer देते समय पे change नहीं करना है अगर आप sign का answer calculate कर रहे हो तो आपको final answer निकालने भी sign का इस्तमाल करना है cos का answer निकाल रहे हो तो आपको final answer भी 10 ही निकाल के दे रहा है 180 या 360 या 720 यह सब जो सारे values है यह 90 के even multiples है तो जब भी उस तरह के values आपको दिखेंगे तो आपको यहाँ पर final answer निकालने के लिए same ratio का इस्तिमाल करना है ratio change नहीं करना है लेकिन अगर आप यहाँ पर sign की बात करोगी तो sign फिर से हमारा जो है वो जो एक shortcut था वो यहाँ पर follow कर रहा है ठीक है कि second quadrant में sign positive होता है इसलिए यहाँ पर plus sign 4 में आगे यहाँ पर formula में negative होगे यहाँ पर formula में negative होगे क्योंकि second quadrant का discussion है ठीक है अगर मैं अपने अगले point को देखता हूँ 180 प्लस वाले को देखता हूँ तो फिर से यहाँ पर aligned angle create करते समय आप यहाँ पर 180 का इस्तिमाल कर रहे हो आप यहाँ पर 180 का इस्तिमाल कर रहे हो 180 क्या है 180 यहाँ पर even multiple of 90 है ठीक है तो इस बार आपने notice किया कि आपका ratio change नहीं होना चाहिए sign का answer sign में आया cos का answer cos में आया tan का answer tan में आया simple और जो plus minus की बात है वो क्या है 180 प्लस आपका कौन से quarter में चला गया so this is how we will actually apply the concept of allied angles in questions so how to use in questions this is actually the shortcut ठीक है तो यहाँ पर दो points important हमारे लिए first point is this second point is this ठीक है first point is कि हमें ratio change करना है या same रखना है तो हमें पता चलता है कि allied angle create करते समय आपने odd multiple of 90 plus minus theta किया है या even multiple of 90 plus minus theta किया है अगर आपने odd multiple of 90 plus minus theta किया है तो आपको ratio change करने पढ़े है और आपने even multiple of 90 plus minus theta किया है तो आपको ratio same रखना है even multiple of 90 plus minus theta अगर आपने किया है plus theta minus theta उसे फर्मी बढ़ रहा है आपने even multiple का अगर इस्तमाल किया है तो आपको ratio change नहीं करना है जो है वही इस्तमाल करना है जो question है उसी के ratio में आपका answer भी निकलता है और जब आपको change करना है तो इनका pairing important है आपका sign जो है वो cause create करेगा cause जो है वो sign create करेगा यहाँ पर double arrows लगे मतलब यह इधर से इधर भी work करता है इधर से इधर भी work करता है आगर आपको tan का answer निकलना है तो answer cot में आएगा और cot का answer निकलना है तो answer 10 में आएगा secant का answer निकलना है तो cosec help करेगा और cosec का answer निकलना है तो secant help करेगा ठीक है जब आपने odd multiple of 90 का इस्तमाल किया है तो even multiple का इस्तमाल किया तो फिर जो है वो ही है यहां पर आपको change ही नहीं करना है, ठीक है, तो ratio वाली एक बात आपको ध्यान रखनी होती ही, दूसरी बात जो आपको ध्यान रखनी होती ही, question solve करता है, that is, कि आपको plus sign का इस्तिमाल करना है, कि minus sign का इस्तिमाल करना है, और वहाँ पर तो मेरे ख्याद से बात बहुत ही clear है, ह फाकी सारे जारे नेगेटिव हैं उसके साफ से अब प्लस मैनस लगा ले ना यहां पे टैन होता है पॉजिटिव और यहां पर कोश होता है पॉजटिव ठीक है बात आगे सब्सक्रायर उसके साफ से अब कुछ फॉर्मस डिराइव करते हैं विदाओट बॉला और रेडियस वगर आप नहीं करेंगे हम ठीक है हम यहाँ पे अब डिरेक्टली क्या करेंगे हमारे answers लिखने की कोशिश करेंगे ready everyone answers लिखने के लिए ready है सारे बच्चे all right देखो यहाँ पे ध्यान से मेरे पास मैं अब जो सवाल है यह बिलकुल वैसा ही है जैसे अभी तक मैंने वो गोले बना बना के आपको जो है एक एक करके पूरा solve करके दिखाए था लेकिन इस बार में statements का इस्तिमाल करूँगा और हम directly अपने answer लिख रहे होंगे क्या यह allied angles है हाँ क्योंकि इनका सम करने पर 270 आता है 270 क्या है 3 into 90 यह odd multiple of 90 है तो क्योंकि यह odd multiple of 90 है तो हमारा answer निकालने के लिए हम क्या करेंगे ratio को change करेंगे क्योंकि यहाँ पर 270 इस्तिमाल किया गया है ratio तो आपको change करना ही है लेकिन अब यहाँ पर आती है बात sign की तो आप मुझे बताओ कि plus sign minus sign कैसे हाँ पर लगेंगे तो आप मुझे बताओ सबसे बहले कि 270 minus theta आप कहाँ पर imagine कर रहे हो यह 0 है यह 90 है यह 180 है यह 270 है और यह भी 360 है ठीक है तो 0 और 360 same position है तो 270 यहाँ पर है आपने 270 minus कर दिया मतलब 270 से थोड़ा सा छोटा imagine कर रहे हो तो आप थर्ड कॉर्टन में अपने angle को imagine कर रहे हो तो क्या आएगा यहाँ पर आपके third quarter में तो 10 वाला answer positive होता है नो so 10 का answer आप positive sign के साथ में expect करोगे और बागी दुनों आप negative sign के साथ में expect करोगे तो हाँ पर आपने sign इस तरीके से लगाना है ठीक है हमें यहाँ पर कोई भी triangle की congruency corresponding sides देखने कि अब जरूरत नहीं पड़ रही है क pattern हमें क्या मिला था वो यह दो चीज़े मिले थी कि कब change करना है कब same रखना है और sign किस तरीके से इस्तेमाल करना है ठीक है तो उसके मतल से हम यहाँ पर बड़े मतलब ठीक है तो वह बुक में जो टेवल दिया होता है वह फाल तो एकलम ठीक है कुछ भी याद करना है हमें all right 270 प्लस थीटा की बात करते है 270 प्लस थीटा 270 मतलब odd multiple तो रेशो तो चेंज करना ही है कुछ भी मतलब सोचना है रेशो चेंज करना है आपको sign का answer किसमें आता ह साइन में आता है रेशो तो चेंज करना ही है 270 दिख रहा है लेकिन आम मुझे बता है 270 प्लस थीटा आप कहां पर imagine कर रहे हो आपके दिमाग में क्या है 270 प्लस थीटा तो यह 0 है यह 90 है यह 180 है यह 270 है तो 270 और आगे चला गया थीटा तो फॉर्थ कॉर्टन में अपने आप यह तो अजी होता है यहां पर पॉप्जटिव लगाना जो आपका कोस्टन है उसका एंसर पॉजटिव आना चीए कि नेगेटिव आना चीए फॉर्वला इस तरीके से देखना है फिक है और तो टैं का एंसर नेगेटिव एक्सक्ट कर रहे हैं हम और साइन का भी आंसर हम नेगेटिव एक्सक्ट कर रहे हैं तो यहाँ पर आपके इस तरह से एंसर्स क्रियेट होंगे माइनस कोस फीता प्लस साइन धीता माइनस कॉट थीता क्लियर से बच्छों को येस प्रफिर से देखना है एक बार फिर से चेकर लें सारे बच्छे एक बार फिर से चेकर लें आपको फंडा पकड में आये की नहीं तो इतने देर से हम जो डिस्कॉस करें पचास मिनिट हो गए लेक्चर को पचास मिनिट हो गए यही तो पढ़ने के लिए पचास मिनिट स्पेंड की हमने है कि हमें जल्ली से लिखते आना चाहिए ठीक है साइन का एंसर कॉस में आयेगा और टूेंटी प्लस फीरड़ा है मतला आप फॉर्थ कॉड़न का एंसर साइन का कैसे एक्सपेट कर रहे हो, साइन का एंसर कैसा आना चीज़, फोर्थ कॉर्टन में साइन का एंसर नेगेटिव आना चीज़, तो यहाँ पर नेगेटिव लगा तो, simple, है ना, आपका जो कॉस का एंसर है, वो साइन help करेगा निकालने में, लेकिन का एंसर आप एक्सपेट कैसे करते हो, फोर्थ कॉर्टन वाला एंसर आप प्लस साइन के साथ में एक्सपेट करते हो, ठीक है, और टैन का एंसर आप कॉर्ट निकाल के देगा, लेकिन टैन का एंसर आप एक्सपेट यहाँ पर माइनस साथ में करते हो, ठीक है, so 360 minus theta you are again imagining in 4th quadrant 4th quadrant में imagine करके आपको यहाँ पर formula create करना है ठीक है all right तो यहाँ पर आप मुझे बताओ कि 360 मदब कितना हो गया यह हो गया आपका 4 times of 90 4 times of 90 मदब even multiple of 90 तो मैं यहाँ पर अपना ratio change नहीं करूँगा तो sine का answer sine में निकलेगा cost का answer cost में निकलेगा और tan का answer tan में निकलेगा लेकिन जो 4th quadrant का आपका answer है वो क्या बोल रहा है कि cost तो मैं positive sign के साथ में आएगा sine का answer negative sign के साथ में आएगा और tan का answer negative sign के साथ में आएगा ठीक है तो आपको दोनों चीज़े करते आगी दो step का जो यहाँ पर हमारा conversion है पहरे हमें यह देखना है कि आपका ratio सेम रहेगा कि change होगा और next आपको देखना है कि sign आपका plus आएगा कि minus आएगा चमक गया सारे बच्चो को yes all right minus sin theta cos theta and minus tan theta बिलकुल बहुत बढ़िया बात है तो हमें यहाँ पर सारी चीज़े जो समझ में आनी चाहिए थी हो समझ में आ चुकी है allied angles को लेके एक दो important results और है जो आपके साथ में जो है important results बोलके discuss करना चाहरा हूं हाला कि यह अपने आपने formless है जैसे इसके पहरे हमने formless पढ़े है वैसे ही है यह formless लेकिन इनका अलग importance है इसलिए हाँ पर title थोड़ा सा change होते है आपको नजर आ रहा है important results हम इसको बोल रहा है अगर कोई आपसे बुछता है कि sin of minus theta का answer क्या होना चाहिए तो इसका answer आता है minus sin theta के बराबर ठीक है अब इसका logic कैसे देंगे हम तो यहाँ पर पहले बताओ कि क्या यहाँ पर minus theta और theta यह दोनों allied angle का pair हो सकता है क्या इसके पहले जैसे कि हमने लिखा था 360 minus theta and theta allied angle का pair है क्योंकि इनका sum करते हैं तो हमें 360 मिलता है 360 is a multiple of 90 ठीक है अच्छा यहाँ पर भी क्या हो रहा है इन दोनों को add करने भी 0 आ रहा है न तो हमने जब allied angle की definition बोली तो हमने बहुत है या तो 0 हो जाए या फिर 90 या 90 का multiple हो जाए ठीक है तो minus theta और theta आपके allied angles तो पक कैसे हैं और तो आप यहाँ पर minus theta का answer plus theta का terms में expect कर सकते हो लेकिन आप मुझे बताओ कि हम negative angle count कैसे करते हैं clock wise direction में count करते हैं कौन सी बड़ी बात है ठीक है अगर आपको theta plot करना है तो आप theta इस side जाओगे लेकिन minus theta count करना है तो आप minus theta नीचे जाओगे ठीक है तो जैसे आपकी दिमाग में आया है कि minus theta तो fourth quadrant का angle है minus theta है ना आप minus theta थीटा आप यहाँ पर नीचे लेगा है तो आपकी दिमाग में आया है कि यह तो fourth quadrant का angle है तो fourth quadrant में आपका cost positive होता है लेकिन आपके sin और tan negative होते हैं क्या sin ऐसे ही आपको लगे हो नजर आ रहे है cost का answer positive आया है, sin का answer negative आया है और tan का answer भी negative आया है तो यहाँ पर sin तो clear होगी, है रहा, plus आना चीए minus आना चीए हो clear होगी है क्योंकि यह fourth quadrant का आपका angle है लेकिन अब यहाँ पर क्या हाना चीए, यहाँ पर sin की help, sin क्यों कर रहा है, cos की help, cos क्यों कर रहा है, tan की help, tan क्यों कर रहा है क्योंकि आप यहाँ पर minus theta को लिख सकते हो, 0 into 90 minus theta, ठीक है, समझरो इस बात को आपके हाँ पर imagine जो करना है, to get the exact idea, to apply the formula जो अभी हमने apply किया है, that is 0 into 90 minus theta तो यह क्या है, even multiple of 90 है न, 0 even quantity है, इसमें तो doubt नहीं है किसी को, 0 even number है, ठीक है तो 0 into 90 क्या हो जाएगा, even multiple of 90 हो जाएगा, तो even multiple of 90 में हमने जो याद किया है, वो क्या है, कि ratio change नहीं करना है तो sin का answer sin में ही निकलेगा, cos का answer cos में ही निकलेगा, और tan का answer tan में ही निकलेगा, ठीक है, पास्वाण में आगे यह important result इसलिए है, क्योंकि आगे चलके हम functions में, अभी हमने trigonometric ratios पढ़े हैं, आगे चलके हम trigonometric functions नाम की एक चीज जो है, पढ़ने वाले है सेम ही होता है, लेकिन हाँ पढ़ने वाले, ठीक है, जिसके अंदर हम basically in functions को odd और even में categorize करें, ठीक है, तिहाँ पर odd और even का discussion आज तो नहीं करते हैं, लेकिन आप यहाँ पर जो है, एक बहुत ही peculiar सी चीज notice कर सकते हूँ, कि cost के अंदर अगर negative आता है, तो आप basically उस negative को ignore कर दो, वो ही आपका answer है, cost के अंदर अगर negative दिख रहा है आपको angle, तो आप उस negative को ignore ही मार दो, वो ही आपका answer है, यह answer आया कैसे, अभी जो हमने method define करी, उस method से आया है, but if I now try to look at what is written, how can I remember this, मैं उसका discussion कर रहा हूँ, ठीक है, कि cost of minus theta is same as cost theta, cost के अंदर negative डालने से फरक नहीं पड़ता, तो अगर कोई आपसे पूछ रहे है, cost of minus 60 degree कोई पूछ रहे है आपसे, आप minus ignore मार दो, और cost 60 degree का answer पता, वो ही आपका correct answer है, लेकिन sin और tan की क्या आदत है, sin और tan के अंदर अगर minus होता है, तो ऐसा लग रहा है कि वो minus बाहर fake देता है, tan ने minus बाहर fake दिया, ऐसा लग रहा है आपको equivalent इसका, और sin ने भी minus बाहर fake दिया, sign ने भी minus बाहर fake दिया, equivalent ऐसा दिखाई दे रहा है न, कैसे create हुआ है, वो formula थो होता हमने discuss कर लिया अलड़ी, लेकिन दिखाई कैसे दे रहा है, जैसे कि sin और tan minus बाहर निकाल देते हैं, और cos minus खा जाता है, cos खा गया minus, minus पता ही नहीं चला कि हमने दिया था कि नहीं दिया था, ठीक है, so that is how we need to remember these two things, ठीक है, कि sin और cos में से, sin और tan में से minus बाहर आता है, लेकिन cos के अंदर minus consume हो जाता है, ठीक है, all right, this is very important result, जो हम multiple times इस्तेमाल करेंगे, और बड़े आसानी से, इसी तरह के से इस्तेमाल करेंगे, और next आता है, यहाँ पर आपका fund for 360, ठीक है, अब यहाँ पर 360 प्लस के लिए सोच के देखो, क्या होगा, पहली बात है, क्योंकि आपको यहाँ पर 360 दिख रहा है कि, जो है 4 into 90 है, तो आपका sin cancer, sin देगा, sin cancer, sin देगा, cos cancer, cos देगा, tan cancer, tan देगा, ठीक है, लेकिन अब 360 प्लस थीटा आप कहां भी imagine कर रहे हो, first quarter में imagine कर रहे हो न, 360 प्लस थीटा, 360 तो आप पुरा घूमी गए, और उपर आप थीटा चले गए, ठीक है, तो आप 360 प्लस थीटा अपने आपको first quarter में imagine कर रहे हो, इसका मतलब आपका यहां पर जो आएगा, सारे के सारे answer plus sign के साथ में यह भी plus sign के साथ में, यह भी plus sign के साथ में, यह भी plus sign के साथ में, तो यह आया कैसे साई में आ गया, ठीक है जैसे पिछले वाले को विजलाइस किया था वैसे ही इसको भी विजलाइस करें और यह बोल रहे हैं कि क्या इसका यह मतलब है कि ट्रिग्नोमेट्रिक रेशो के अंदर अगर 360 आ रहा है तो आप उसको हटा दो ठीक है तो यहाँ पर अब एक important statement हम पढ़ने वाने फिर से जो हमें यहाँ पर help करेगा questions को बहुत ही जल्दी solve करने में ठीक है वो क्या है adding and subtracting multiples of 360 does not change the value of the trigonometric ratio अगर आपको यहाँ पर अंदर angle में 360 हटाने से simplify करने में आसानी हो रही है या 360 add करने से answer निकालने में आसानी हो रही है आप यह काम कर सकते हो 360 के कितने भी multiples आप add कर सकते हो 360 के कितने भी multiples आप subtract कर सकते हो तो ऐसा क्यों ऐसा इसलिए क्योंकि आप यह सोचो कि आपका जो गोला है उसके अंदर आपने कैसे यह angle बनाया होगा आपने अगर let us say 720 plus theta बनाना है अगर कोई आप से पुछ रहे है कि 720 plus theta कितना होना चाहिए sin of 720 plus theta तो 720 पहले बात ही imagine करो कि क्या है 720 बेसिकली आपके पास में 360 into 2 है and plus theta है तो इस बार आप आपने पहले एक बार अपना एंगल बनाया है 360 है न हम नहीं पहुच भाए 720 तक हमने एक बार फिर से गोला complete किया तो हम यहाँ पे 720 तक पहुचे और उसके उपर theta और जाना है तो भई आप यहाँ पे यह दो चकर लगाने के बाद जहाँ पर theta लगा के आप अभी अपना radius बता रहे हो directly theta लगाते तो भी वही radius बता रहे होते तो complete circles यहाँ पर अगर आप पूरे पूरे चल रहे हो तो उसका कोई मतलब नहीं है circle ने फिर से आपको जो है उसी position पहुचा दिया जहाँ पे आप 0 पे थे तो इसलिए यहाँ पर 360 या 360 के multiples कितने भी हो उससे फरक नहीं पढ़ता आप उसको हटा दो it is as good as वह आपने cancel out कर दिए ठीक है या पॉइंट में आके सारे बच्छों को ठीक है so can we can we now quickly find the values of these expressions जल्दी से मुझे answer बताओ sign of 225 कितना होना चाहिए हमारा concept developed हो चुका है हमारा answer developed हो चुका है yes क्या answer आएगा sign of 225 degree क्या answer आएगा क्या सोच रहे हैं आप लो sign of 225 के लिए क्या सोच रहे हो sign of 225 के लिए आपने सोचना चाहिए कि या यह तो 180 प्लस 45 है तो अभी यह 180 प्लस 45 है तो आपको यहाँ पर sign का answer sign ही निकाल के देगा तो sine 45 के terms में answer आना चीए लेकिन आप 180 plus 45 कहां imagine करते हो third quarter में imagine करते हो तो third quarter में आपका sine कैसा होता है negative होता है ना third quarter में तो आपका answer minus के साथ में आएगा बस अब नहीं सोचना है जादा आप तो question करने पे आ गए हैं ठीक है, so minus of sine 45 degree मतलब minus 1 by root 2 आपका answer create होगा यहाँ पे इतना अजीब सा दिखने वाले angle था लेकिन देखो हमने इतना जल्दी उसका answer निकालके बता दिया ठीक है, वैसे ही यहाँ पर 330 थोड़ा सा अजीब लग रहा होगा, लेकिन सोचके देखते ही हमें 360 के आसपस वाला लग रहा है तो हमें यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, जो अच्छे वाले angle से उनकी positions पता करकर रखने पड़ेगी 90 अच्छा है, 180 अच्छा है, 270 अच्छा है 360 अच्छा है इनकी मतलब से हम कुछ नगुछ create कर सकते है तो यहाँ पर 330 मुझे दिख रहे हैं कि यह तो 360 माइनस 30 डिग्रीज है प्लस के साथ में अलाइड अंगल create हो रहे है माइनस के साथ में अलाइड अंगल create हो रहे है उससे हमें मतलब नहीं होता, ठीक है हमें यह देखना है कि भई, अंदर हमारा 360 है मतलब 90 का even multiple है 90 का even multiple है, इसलिए sign का answer sign ही, oh sorry question cause का है cause का answer cause ही निकाल के देगा cause का answer cause ही निकाल कर देगा, ठीक है लेकिन अब plus sign आएगा कि minus sign आएगा तो यह पर plus sign के साथ में ही आपका answer निकल कर आना चाहिए ठीक है, क्यों? क्योंकि हम अभी अपने आपको fourth quarter में imagine कर रहे है ठीक है fourth quarter में आपका यहाँ पर value कितना हो जाएगा यहाँ पर गलती से में अभी क्या लिख दिया था sign लिख दिया था, question तो किसका है question cause का है, तो cause वाला question जो है वो cause में ही answer निकाल के दे रहे है और cause 30 degree मतलब root 3 by 2 आपका answer होना चाहिए plus sign के साथ में होना चाहिए plus sign आएगा, fourth quarter में cause क्योंकि positive होता है yes alright, चलो अगला वाला धिहान से करते है 10 of 150 degree, क्या मैं यहाँ पर बोल सकता हूँ कि यह 10 of 180 minus 30 degrees demand कर रहा है 10 of 150 degree अगर आपको find करके बताने तो आप क्या बोलोगे 180 minus 30 degree demand है तो जैसे आपने देखा 180 तो आप बोलोगे कि tan का answer tan ही निकाल के देगा ratio change करने की जरूरत नहीं है tan का answer tan ही निकाल के देगा ratio change करने की जरूरत नहीं है लेकिन 180 minus 30 आप कहां imagine कर रहे हो अपने आपको second quadrant में second quadrant में tan का answer कैसा expected है आपका negative के साथ में expected है minus sign के साथ में अपना formula complete करो so minus 10 30 degree हमारे यहाँ पर answer निकलना चाहिए which is minus of 1 by root 3 minus 1 by root 3 becomes our final answer clear हो रहा है yes simple है na clear हो गया चलो तो और करते हैं यहाँ पर थोड़े से और weird angles solve करने की कोशिश करते हैं यह तो तब भी काफी अच्छा थे let us try to solve something like 765 sign of 765 कल तक हमें 120 degree में डाउट था answer से निकाल पाएंगे की निकाल पाएंगे और आज हम यहाँ पर बोल पा रहे हैं कि यह 765 का answer निकाल के बता हो ठीक है तो कुछ तो बहुत amazing चीज पढ़ लिए इसका मदा हमने उसकंदर पक्के से 360 कम किया जा सकता है 360 तो पक्के से कम किया जा सकता है यहाँ पर मैं देख पा रहा हूंगे 360 के तो भही हाँ पर हम हटा देते हैं यहाँ पर हम subtract कर देते हैं 360 के दो multiple तो हमारे पास में answer directly sign 45 ही बनना चाहिए and which is actually 1 by root 2 clear अगला वला है हमारे पास में यहाँ पर negative sign के साथ हूं कोजेक ऑफ माइनस 1410 का हम क्या कर सकते हैं कोजेक ऑफ माइनस 1410 के case में मैं 360 के multiples add कर लेता हूं जैसे यहाँ पर मैंने guy up कर दिया था 720 मैं यहाँ से उससे introduce कर सकता हूं 720 कोई यहाँ पर मुझे रोप नहीं रहा है और 720 क्यों करना है दो बर 720 कर लेते हैं क्योंकि दो बर 720 मतलब 14 के आसपास पहुच जाएगा ठीक है तहां पर यह जो बहुत बड़ा सा negative value है मैं इसके अंदर कुछ add करना चाह रहा हूं ताकि यह जो है थोड़ा अच्छा दिखने लगे है ना लेकिन फिर से दो है थोड़ा से ध्यान अखना पड़ेगा पूछा क्या सवाल कोजेक का सो माइनस ओफ 1410 का अगर आपको value निकालना है तो आप इसके अंदर 4 times of 360 भी अगर कर देते हो तो आपका answer चेंज नहीं होने वाला adding और subtracting multiples of 360 does not change the value of trigonometric ratio यह property हम यहाँ पे लगाना सीख रहे है ठीक है तो जब मैं यहाँ पे इसको 360 into 4 करता हूँ मतलब 720 into 2 करता हूँ तो 1440 बनेगा शाय है 1440 और 1440 minus 1410 simplify होके कितना हो जाएगा simplify होके यह 30 degrees बनेगा तो आपको कोजेक 30 degrees answer करना है समझ्याई यह बाद कोजेक 30 degree आपके यहाँ पे answer बनेगा ठीक है और कितना हो जाएगा कोजेक 30 degree साइं 30 degree का reciprocal मतलब दो बनेगा ठीक है और वैसे यहाला गंदा सा एंगल देखो माइनस ओवन सेवन दिरो माइनस ओवन सेवन सेवन दिरो इसको ट्राइक करें सारे बचे यस 1 by root 2 2.0 अरे वा क्या बात बढ़ा कुनाल बहुत बढ़िया ओर रएट सो लास्ट वाले यहाँ पर अगर आप देख सकते हो तो यहाँ पर फिर से यह और बड़ा हो गया तो भी 360 का और बड़ा multiple imagine कर लो ठीक है so 360 अभी हमने into 4 क्या था I guess 360 into 5 यहाँ पर चल जाना ची है न इक बार करके देख लेना सारे बचे 360 into 5 होता कितना है ठीक है तो वो मुझे चाहिए यहाँ पर cos of ठीक है minus 1710 इसके अदर में 5 times of 360 degrees अगर करता हूँ तो एक बार देख लो कितना value उसका बनता है ठीक है okay यह I guess 1800 बनेगा यह 1800 बनेगा और 1800 हमने add कर दिया तो कोई गलत काम नहीं किया हम कर सकते है खुद से हम 360 के कितने भी multiples add कर सकते हैं कितने भी multiples subtract कर सकते हैं ठीक है हमारा answer चेंज नहीं होता तो यह कितना create हो जाएगा यह हो जाएगा आपका 1800-1710 मतलब यह हो जाएगा 90 degrees तो बिसकी लिए हमसे बोल रहा है कि cost of 90 degrees का answer बताँ तो cost of 90 degrees का answer कितना हो जाता है हमारा 0 हो जाता है cost of 90 degree value हमारा 0 है ठीक है चमका समग्या सारे बच्चों न अगर आपको इतना question अगर solve करते आ आगया आपको हम पर aligned angle जो है use करते आ ठीक है और जितने जल्दी अभी हमने यह question solve किये उतने जल्दी हमारे आगे वाले सवाल भी हो जाने चाहिए जो हम अब discuss करने वाले ठीक है तो 330 को आपने बड़े जल्दी imagine कर लिया था कि यह 360-30 है ठीक है नहीं किया होगा तो अब realize होगा कि कैसे सोचना है लेकिन अभी हमें यहाँ पर radiance में भी सोचने के आदर डालनी पड़ेगी क्योंकि हमारे कई सारे सवाल radiance के format में दिये होए होंगे और मैंने यहाँ पर ब बहुत टाइम लग जाता है आप हर एक एंगल को डिग्री में चेंज करते हो फिर डिग्री में आप इमेजन करते हो कि हम पर आपका जो है चेंज कैसा होना चाहिए फिर उसको simplify करते हो ठीक है राधर देन डाट लेट इस पूट सम एफर्ट इन अंडरस्टैंडिंग कि आप करना चाहरे है तो एक बीच में कौन होगा ट्रांस्लेटर होगा एक ट्रांस्लेटर इसा होगा जिसको दोनों लाइंग्वेजज आती है ठीक है तो आप बैसेकल वैसा काम करते हूँ है ना आपको कोशन रेडियन में पूचा गया आपको डिग्री में आता है तो इसके comparison सोचो कि यार अगर दो लोग बात करें जिनको जो है दोनों languages आती ठीक है तो हमें वो बनना है हमें दोनों languages आनी चाहिए ठीक है तो जैसे यहाँ पर आपको बताए कि भाई आपके 090, 180 और 270 and 360 are important values वैसे आपने हाँ पर क्या करना चाहिए radian के format में अब याद कलाना चाहिए कि πाई बाई 2 मतलब 90 degrees होता है ना तो फाई बाई 2 is important for us पाई मतलब 180, पाई मतलब 180 नहीं होता है, पाई मतलब 3.14 होता है, पाई रेडियन मतलब 180 डिग्रीज, ठीक है, पाई रेडियन मतलब 180 डिग्रीज, मतलब जो नेगेटिव एकसेस का पोजिशन है, ये पाई वाला पोजिशन है, ठीक है, नेगेटिव एकसेस वाला पोजिश जो है रेडियन के रेडियन में ही solve कर लेना चाहते हो तो, ठीक है, और राइट चलो, सो, लेट इस, लेट इस, एंसर थी केंड फोश्चेंज, है ना, पहला वला सवाल, बहुत ही आसाने, बहुत ही डिर्क्टे, जल्दी से बताओ, इसके आंसर, ABCD में से क्या निकल कर आना चीए, ठीक है, ट्राइ करने सार बच्चें, ठाइट आउट, हाँ जी, तो हरे को हम चेंज करेंगे पहले, यह कोशन अच्छली सबसे सिंबल सवाल है, ठीक है, क्यों इसके अंदर, और multiple of 90 है, मतलब secant change तो होगा, अब secant किस में change होता है, कोशेक में change होता है, यह याद रखना पड़ेगा आपको, कि changes कैसे होता है, तो secant कोशेक में change होता है, ठीक है, तो आपका answer तो कोशेक एक ही मतलब से निकल कर आएगा, लेकिन मुझे बताओ कि 270 माइनस कौन सा आपका quadrant imagine कर रहे हो, 270 माइनस मतलब आप 3rd quadrant imagine कर रहे हो, 3rd quadrant में secant कैसा होता है, negative होता है, secant मतलब आप दिमाग में लाओ कि cost कैसा होता है, cost negative होता है तो भई secant भी negative ही होगा, क्योंकि secant उसका reciprocal है, reciprocal करने से sign change दो होता है, तो मतलब आप secant of this का answer negative imagine कर रहे हो न, क्योंकि 3rd quadrant में निकाल के देने वाला है, तो आपका answer minus sign के साथ में आएगा, आपका formula minus sign के साथ में create होगा, ठीक है, again and again I am telling you कि आपका formula minus sign के साथ में create होगा, ठीक है, कभी भी आपको यहाँ पर अगर सही तरीके से formula generate करने, जैसे कि आपका formula यह आपने याद नहीं किया है, यह आपने याद नहीं किया है, कि secant of 270 minus a कितना होना चाहिए, यह आपने खुद में लिख लिया formula, कि हाँ यह अपने logic से minus of kozic a बनना चाहिए, ठीक है, आप सोचके तो यहाँ पर यहाँ पर कि बच्चे कैसे confused होते हैं, आगर question में यह दिया है कि theta acute नहीं है, या फिर angle a acute नहीं है, ठीक है, तो अब अगर acute नहीं है, तो मान लेते हैं कि यहाँ पर आपका obtuse angle है, मतलब 90 से बड़ा है, तो अगर 90 से बड़ा angle आप imagine करोगे, तो 270 minus a का क्या होगा, 270 यहाँ पर है, और minus a कर दिया, और a आपका acute नहीं है, a तो आपका 90 degree से जादा है, तो subscribe करोगे, तो भई आप second cotton में आ जाओगे, सब्ट्राइट करोगे तो आप second cotton में आ जाओगे, है ना, और फिर आप सोचोगे, second cotton के अंदर secant कैसा होता है, positive or negative होता है, ऐसा मत करना, ठीक है, formula जब भी आपको generate करना है, जब भी आपको अपने simplify करना है expression को, तो अपने दिमाग में, a हो गया, b हो गया, theta हो गया, जो भी है, उसको आपने acute ही imagine करना है, otherwise आपके sine-vine लगाना में, भूर टेंचन हो जाएगी, ठीक है, all right, so formula derive करने के लिए, हमेशा अपना angle, आपने imagine क्या करना, इसलिए मैं बार बार बोल रहा हूँ, कि आप अपने आपको कहा imagine कर रहे हो, कौन से quadrant में आप imagine कर रहे हो, ठीक है, वो actually है कि नहीं है, उससे मतलब नहीं हमें, हम imagine कहां कर रहे है, 270-A हम कहां imagine कर रहे है, third quadrant में imagine कर रहे है, ठीक है, third quadrant में imagine कर रहे है, इसलिए हाँ पर minus sign के साथ में ही, आपका answer create होगा, secant of 90 minus A, 90 इस्तमाल हो रहा है, इसका मतलब क्या है सीधा-सीधा, 90 इस्तमाल का हो रहा है, मतलब आपको secant का answer, kozak में मिलेगा, तो kozak A की मतलब से ही, आपका answer मिलेगा, क्योंकि आपको ratio change करना है, लेकिन 90 minus है, first quadrant में आगया, first quadrant में जो है, plus sign के साथ में, आप secant का answer expect करते हो, तो यहाँ पर formula के अंदर में plus आएगा, ठीक है, minus, 270 दिख रहा है, मतलब tan का तो kozak होना तय है, ठीक है, लेकिन अब बताओ कि 270 minus, हमारे कौण सा quadrant, imagine कर रहे हैं हम, 270 में से थोड़ा सा subtract करो, acute angle subtract करो, तो आप third quarter में है, third quarter में आपका tan, हम positive के साथ में expect करते हैं, तो यहाँ पर plus sign ही आने वाल है, अगला वोले देखते हैं, आपके 90 plus, odd value है, तो यह change तो होना तय है, तो यह cot A तो बनेगा, लेकिन 90 plus, 90 plus मतलब आपने आपको second quarter में imagine कर रहे हूँ, second quadrant में आपका tan कैसा होना चाहिए negative sign के साथ में होना चाहिए tan का answer negative हम expect करें तो formula हमारा ये create हो रहा है तो ये बनेगा कितना ये बनेगा minus of cosec square a और ये बनेगा minus minus plus होगे plus cot square a तो ये basically क्या होगे ये आपका formula जो 10 वी class का है identity जिसको हम बोलते है वो ही generate होगे लेकिन भी थे minus sign तो minus common निकाल के आपका इसमे correct identity created हो रही है cosec square a minus cot square a यहाँ पर आपका answer क्या जाएगा minus 1 आजाएगा मतलब आपका b answer यहाँ पर correct हो जाएगा ठीक है this was one of the easiest questions जो आपके हापे allied angle के related मिल सकता है b is the correct answer yes alright minus 1 is the answer next question is this find the value of this expression अब इस question में और पिछले सवाल में ज्यादा difference नहीं है लेकिन इस सवाल में आपको अब light angle खुद से create करने पढ़ेंगे 225, 405, 765, 675 ठीक है खुद से create करो और फिर उसके बाद में यहाँ पर उसको simplify करो ठीक है पर और पास में 10 के साथ कितना आ रहेगा 180 plus 45 है क्या है 225 is 180 plus 45 उसके बाद में कॉट जो है वो क्या है 4,05 अब 4,05 लिंक बैठ रहे है क्या कुछ 360 plus 45 360 plus 45 ठीक है हाँ बैठ रहे 360 plus 45 आड प्लस 10 है हमार पास में 765 इसमें भी लिंक बैठ रहा है, 720 याओ दोगे सार बचोगों, तो हो जाएका 10 of 720 plus 45, 765, और 675 भी जो है चमक जाना चाहिए अभी आपको, कि 720 के नस्दीक है, तो 720 minus 45 होना चाहिए, देखना एक बर ज़रा, चेक कर लो, 720 minus 45 is basically 675, ठीक है, और तो हमारे सारे के सारे allied angles के format में, ह हमने अपने expression को change कर लें, तो अगली step है simplify करने की, ठीक है, so 180 plus, 10 of 180 plus third quarter में जाएंगे, 180 अगर है मतलब ratio change नहीं करना है, यहाँ पर भी ratio change नहीं करना है, 360 यहाँ पर भी ratio change नहीं करना है, यहाँ पर भी ratio change नहीं करना है, तो यहाँ आला सावल वैसे इस तरीके से देखा जा तो काफी आसान है, sign को हम importance देते जाएंगे तो 180 प्लस मतलब third quarter है तो इसको आप positive sign के साथ में लिखोगे 10 का answer 10 में ही आएगा, उसके आपने cot 360 plus 360 तो हटा तो यहाँ पर डारेक्ली तो आपको value जो है cot of 45 degree ही बनने वाला है, ठीक है उसके आपने यहाँ पर फिर से देखो, आप यहाँ पर 720 हटा सकते हो, है ना, तो आपका answer यहाँ पर 10 of 45 degree बनेगा, इस बार 720 हटा सकते हो, कोई टेंचन नहीं है, लेकिन थोड़ा सा confusion ना हो जाए, इसलिए इसको आप सही तरीके से कर लो, 720 माइनस भी आप यहाँ पर कहां पर imagine कर रहे हो, 4th coton में imagine कर रहे हो, 720 मतलब 2 पूरे चक्कर, 2 पूरे चक्कर करके आपने फिर से negative कर देए थोड़ा सा, तो 4th coton में आगए, ठीक है, तो 4th coton में आपका cot actually कैसा होता है, negative sign के साथ में होता है, है ना, लेकिन answer तो cot ही निकालगे देखा, so minus cot 45 degree आपको यहाँ पर लिखना चाहिए, ठीक है, यहाँ पर होगा क्या, यहाँ पर 1 into 1 plus 1 into minus 1 बनेगा, इसलिए आपका answer यहाँ पर 0 हो जाएगा, ठीक है, 1 into 1 plus 1 into minus 1 will become equal to 0, so c becomes our correct answer, ठीक है, यह last लग क्लियर होगा है सारे बच्चोंकों, 720 minus 45 में हम कैसे imagine कर रहे हैं, कैसे find किया हम यह कौन से location पर हूँ, आपकी location अगर आपको समझ नहीं है, तो आप यहाँ पर, यह एक चकर 360 का, फिर एक और दूसरा चकर complete किया है, तो हम यहाँ पर 720 तक आगे हैं, ठीक है, और इसके ओपर हम further कितना जा रहे हैं, sorry, sorry, open नहीं जा रहे हैं, इसके बाद में, नीचे जा रहे हैं, क्योंकि minus है न, तो हम यहाँ तक आने के बाद में नीचे जा रहे हैं, 45, तो instead of doing all this चकर बाजी, आप यहाँ पर क्या कर सकते हो, directly minus 45 डिग्री वाला भी यहाँ भी imagine कर सकते हो, ठीक है, तो वो ही बात हो जाएगी, यहाँ पर आप इसको directly हटा दोगे तो, ठीक है, 720 को directly हटा दोगे तो भी, आप यहाँ पर जोए, cot of minus 45 डिग्री का discussion कर सकते हो, ठीक है, तो जैसे tan minus बहार निकाल देता है, tan of minus theta is minus tan theta, वैसे cot भी minus बहार निकाल सकता है, आप यह बात दी actually याद रख सकते हो, ठीक है, अभी हमने sin, cos और tan के लिए तो लिख लिए था, हम यही चीज कोजेक, कोजेक, secant और cot के लिए भी याद कर सकते हैं, ठीक है, कि cos of minus theta, secant of minus theta, और cot of minus theta की case में क्या होगा, तो जैसे cos खा जाता है, minus को, तो उसका reciprocal भी तो वही चीज है, क्योंकि secant अगर मैं आप से पूछ रहा हूं, और जैसे कि अगर कोजेक की बात करों, तो मैं one upon sine की बात करों, तो sine की आदत क्या है, minus बाहर निकालता है, तो minus उसने denominator में बाहर निकाला, ultimately simplify करके और numerator में आजाएगा, तो हो जाएगा minus of cos theta, और हो जाएगा आपका minus of cot theta, ठीक है, तो आप इस relation का भी इस्तिमाल कर सकते हूं, to simplify the last expression जो यहाँ पर लिखा हुआ था, ठीक है, 720 को उड़ा दो, जैसे कि यहाँ पर उड़ाया था, ठीक है, 720 को उड़ाने के और में minus 45 का answer के आगया, बाहर निकल के minus cot 45, ठीक है, यह भी हम कर सकते हैं, अल्रेट, चलो, तो आगे बढ़ते हैं यहाँ पर इस सवाल का answer क्या होना चाहिए, ट्राइ करें सारा बच्छे, numeric pattern का question है, येस, हाँ जी, 10 of 720 minus, 10 of 720 minus कहां पर हैं, एक बच्छा doubt पुछला है, 720 minus, देखो, यहाँ पर cot है, तो cot में ही मैंने पहले था expression create किया, और फिर 720 अगर इस्तिमाल हो रहा है, तो आपका ratio change नहीं होगा, तो यहाँ पर tan नहीं create होगा, cot ही रहेगा हमाँ आपे, और यहाँ ले सवाल को देखें लें सारे बच्छे एक बढ़, अब यहाँ पर आपको जो सवाल है, यह किसमें है, यह जो आपका सवाल है, यह आपका basically radiance में पूछा गया है, तो आपको radiance में ही solve करना है, don't try to convert this into degrees, अधरोई बच्छे pi radian के जोगे 180, इस और 180 डाल दो, पहले यहाँ पर degree बन जाएगा, फिर हम comfortable हो जाएंगे, भाई, ऐसे ऐसे नहीं होना है, मेहनत करके इस expression को अपने आपने comfortable feel करवाना है, तो अब यहाँ पर थोड़ा सा ढूणना पड़ेगा लेकिन आपको, आपको थोड़ा सा stay काना पड़ेगा, इनिशेली questions के उपर, और यहाँ पर आपको usually, कुछ नो-कुछ pairs की मतद से, allied angles ढूणने पड़ेगे, ठीक है, क्योंकि अभी तक हमने जितना भी discussion किया है, वो पूरा-पूरा discussion हमारे degrees में ही चल रहा है, ठीक है, इसलिए हो सकते हैं कि हाँ पर एकदम से comfortable feel ना हो यहाला सवाल देखे, बट तब भी जो है, एक बार में guide करके देखता हूँ, हो सकता है कि guidance की बाद में आपको अच्छा लगे, जैसे क्यों, क्योंकि आप जब इनको add करते हो, तो आपको क्या मिल रहा है देखो यहां पर, आप इनको add करोगे तो आपको यहां पर 10 pi by 5 मिलेगा, 10 pi by 5 मतलब कितना है, basically 2 pi, और 2 pi हमारा positive x axis वाला ही direction, तो अगर आपको दो angles का sum करके, 360 या 360 के multiples, 90 या 90 के multiples मिलते हैं, तो फिर वो क्या हो जाता है, allied angle हो जाता है, और 90 मतलब क्या है, 90 मतलब basically pi by 2 है, तो मैं अगर यहां पर लिखना जाता हूँ, तो यह क्या है, यह 4 times of pi by 2 है, 360 डिग्री भी क्या होता है, 4 times of 90 degrees होता है, वैसे यहां पर 2 pi क्या है, तो यह 4 times of pi by 2 है, तो 4th multiple of pi by 2 का यहां पर हम use कर रहे हैं, मतलब even multiple of pi by 2 का में use कर रहा हूँ, ठीक है, तो हम यहां पर पाई-पाई में बात करेंगे, हम ज़्यादा 360 ना बोले तो ज़्यादा अच्छा, ठीक है, और वैसे यहां पर और एक चीज़ देखो, आपके पास में जो दूसरा यहां पर combination है, बीच वाले values, वो भी allied angles है, 4 pi by 5 and 6 pi by 5, अगर आप इनको add करते हो, तो आपको फिर से 10 pi by 5 मिलता है, जो basically आपका 2 pi है, 2 pi मतलब फिर से आपका क्या हो जाएगा, यहां पर allied angle का एक category हो जाएगा, ठीक है, so we can use this knowledge, to actually get the values of 6 pi by 5 and 7 pi by 5, ऐसा सोचो, कि आप 6 pi by 5 को अब, 6 pi by 5 को 4 pi by 5 की terms में find कर सकते हो, आप 7 pi by 5 को 3 pi by 5 की terms में find कर सकते हो, जिसे इसके पहले भी आपने find किया, आपने 225 को 45 की terms में find किया न, आपने इसको 45 की terms में find किया, तो छोटे वाले की terms में usually find कर रहे होता है, है न, तो बड़े वाले को हटाने के बारे में सोचना है, तो बड़े वाले कैसे हटेंगे, जब आप इसको change करोगे, और जब आप इसको change करोगे, ठीक है, तो इस thought को build up करते हैं थोड़ा सा, और यहाँ पर हम पहले दो को touch नहीं कर रहे है, हमारे पास में sine of 3 pi by 5 लिखा हुआ है, हमारे पास में sine of 4 pi by 5 लिखा हुआ है, ठीक है, और next हमारे पास में, जो expression है, हमारे पास में sine के साथ में 6 pi by 5, now I can see 6 pi by 5 here, I can replace this with 2 pi minus 4 pi by 5, इस equation का में इस्तिमाल कर रहा हूँ, और में यहाँ पर 2 pi minus 4 pi by 5 इसको लिख रहा हूँ, ठीक है, ओर राइट, ऐसे ही, अगला ओला देखे हैं हाँ पर, मेरे पास में sine के साथ में 7 pi by 5, तो 7 pi by 5 को में replace कर रहा हूँ, 7 pi by 5 को में replace कर रहा हूँ, using 2 pi minus 3 pi by 5, छोटे वाली की मदद से में बड़ा ओला expression लिख रहा हूँ, 2 pi minus 3 pi by 5, ठीक है, अब इनको simplify करना होगा हमें, है ना, इसको और इसको simplify करेंगे, तो ये दो तो वैसे वैसे लिखे होगे, तो इनको तो क्या ही simplify करेंगे, ये तो ऐसे repeat हो जाएगा अगला page के उपर, तो sine के साथ में हमारे पास में एक तो 3 pi by 5 है, और यहाँ पर हमारे पास में sine के साथ में 4 pi by 5 है, अब यहाँ पर next problem मुझे बताओ, ये simplify करते समय हम क्या क्या वाते ध्यान अखेंगे, क्योंकि 2 pi का मतलब 4 times of pi by 2 है, मतलब even multiple है, तो मैं ratio change नहीं करूँगा, तो sine का answer sine ही निकाल के देगा, sine का answer sine ही निकाल के देगा, तो क्या हो जाएगा sine 4 pi by 5, 2 pi की terms में ही answer आएगा, लिगन अभी ये plus sign के साथ में आएगा, कि minus sign के साथ में आएगा, ये मुझे एक बार visualize करके देखना पड़ेगा, ठीक है, तो 2 pi मतलब कहां पर है positive x-axis, positive x-axis और आप minus में चलेगे, positive x-axis तक गए और फिर minus चलेगे, तो 4th quarter में अपने आपको भी imagine कर रहे हो, ठीक है, तो 4th quarter का जो आपका यहाँ पर sign होता है, sign का वो काउंसा होता है, negative sign होता है, ठीक है, तो आपका answer यहाँ पर minus के साथ में आने वाला है, ठीक है, और last वाला भी देख लेते हैं यहाँ पर, last वाला भी फिर से same logic है, 2 pi है, इसलिए आपको sign का answer, sign ही निकाल के देगा, ठीक है, तो आपका यहाँ पर जो answer है, वो sign 3 by 5 की मदद से ही निकलेगा, लेकिन आपको फिर से imagine करना है, आपने आपको 4th quarter में, x axis, positive x axis, और आपने यहाँ पर minus कुछ कर दिया, 3 pi by 5, ठीक है, तो उसके मतद से हमें यहाँ पर क्या मिल रहा है, हमें यहाँ पर minus sign के साथ में अपना answer मिल रहा है, और जैसे ही आप ही लिखोगे, आपको यहाँ पर चीज़े cancel होते वे दिख जाएंगे, दिख यहाँ सारे बच्चे को cancel होते हुए, ठीक है, हमारे हाँ पर 3 pi by 5, 3 pi by 5, first or last cancel हो रहा है, क्योंकि opposite sign के आगए, और यह भी opposite sign के आगए, so I need not know the actual value of 4 pi by 5 कितना है, इस question को solve करने के लिए, ठीक है, क्योंकि जिस तरी किसे question frame किया गया है, हमें यहाँ पर cancellation के थुरू अपना answer 0 मिल रहा है, ठीक है, ओर रएट, तो I hope सभी बच्चे को थोड़ा चमक रहा है, कैसे हमें सोचना होता है, yes, all right, we can also use sin of pi minus x is equal to sin x, yes, obviously आप यहाँ पर इस्तमाल कर सकते हो, लेकिन यहाँ पर इस्तमाल होते वे दिखाई दे रहा है कि आपको, दिख रहा है तो ठीक है, है न, pi plus है वैसे यहाँ पर, यहाँ पर अगर 6 pi by 5 देखते हो, तो इसको आप pi plus pi by 5 भी लिख सकते हो, that is another way in which you can convert, लेकिन अब होगा क्या कि, pi by 5 और कहीं है नहीं, pi by 5 और कहीं है नहीं, तो आपको cancellation में उतनी आसानी नहीं मिलेगे, तो question में, कौन सा वाला allied angle का pair create करके फायदा मिल रहा है, वो अगर आप add, subtract करके देख लोगे तो ज़्यादा अच्छा हो, ठीक है, आप अगर इस बड़े angle को change करना चाहते हो, आप इसको 6 pi by 5 को pi plus pi by 5 लिखके भी, minus sign pi by 5 लिख सकते हो, ठीक है, but it is not directly helping us in simplifying the question, हमें एक step और करनी पड़ी कि उस case में, to further get our answer as 0, ठीक है, ओर रैट, so I guess ये जो particular सवाल है, है ना आराम से ध्यान से आप homework में करना, ठीक है, ये आले सवाल में आपको जो है थोड़ा सा confuse करने की कोशिश की गई है, लेकिन मेरी जो बात बोली थी मैंने, एक बार फिर से बोल देता हूँ, आपका जो formula generate होता है, simplify करने के लिए जो आप यहाँ पर formula लिखोगे, उसको लिखते समय ये दिमाग में मत लाना, कि theta आपका acute है या नहीं है, मतलब आपका theta first quarter में है या नहीं है, formula को उससे फरक नहीं पड़ता, आप formula जो यहाँ पर simplify करने के लिए इस्तिमाल करोगे, उस case में तो अपने दिमाग में theta acute ही रखना, ठीक है, theta acute रखना, formula create कर लेना, और फिर उसके अंदर फिर value डालते समय ध्यान रखना, कि आपका acute angle नहीं है, simplify करने के लिए जो है, formula create करने के लिए दिमाग में acute angle, लेकिन actually value substitute करते समय हमें, हमें ये idea इस्तिमाल करना पड़ेगा, कि ये actually acute angle का question नहीं है, ये first quadrant में नहीं लाय करता, बहुत अच्छा सवाल है, आपके जो main यहाँ पे अगर कोई by chance misconception डेलोप होने वाले होंगे, तो वो भी इस question को solve करके clear हो जाएंगे, ठीक है, और आपने अगर पहली बार में अगर सही answer निकाला, मतलब तो आपको यहाँ बहुत अच्छी तरीकी से समझ में आ चुका है, ठीक है, तो I would like everyone to solve this question as soon as possible, ठीक है, and let me know in the comment section की आपका answer कितना आया है, ठीक है, दूसरे बच्चों के answer देखके अपने thought को खराब मत करना, ठीक है, आपका thought जो भी develop हो रहा है उसको होने दो, ठीक है, अगले lecture में हम इसका जब solution देखेंगे, तो वैसे भी सब कुछ clear हो जाएगा, ठीक है, तो comment section में बच्चे answer करेंगे, लेकिन उनके answer देखके, आप बहुत जादा परिशान मत होना, ठीक है, आप अपना answer बताना, comment section में, कि आपने यहाँ पर, जो है answer कितना निकाला है, ठीक है, ओर रैट, तो बच्चे आज, आज का lecture स्टार्ट करते हैं यहाँ पर, आज हम यहाँ पर हलाखी, compound angles का discussion करना है, लेकिन एक बहुत interesting सवाल, मैंने आपके साथ में, अल्री homework में share किया था, और कुछ बच्चे ने इसका answer, बिल्कुल सही बता दिया है, क्योंकि मैंने आपको क्या बताया था, कि आपके पास में यहाँ पर, जो भी थीटा है, उससे आपको confuse नहीं होना है, आपके आज में जो भी यहाँ पर थीटा का value है, उससे आपका confuse नहीं होना है, चाहे वो आपके पास में यहाँ पर, थीटा first quadrant में हो, चाहे ना हो, इस question में बहुती specifically बोला गया है, इस question में बहुत ही specifically बोला गया है कि आपको जो theta है वो first quadrant में नहीं है not in the first quadrant but still the formulas that we learned in allied angles are easy to use अगर हम अपने दिमाग में conversion करते समय theta को acute मान के चलेंगे तो तो पहले था अगर आपको ये expression simplify करना है आप यहाँ पे भूल जाओ कि theta क्या है tan theta की value 3 by 4 है आपका theta first quadrant में नहीं है ये सारे discussion थोड़ी दर के लिए भूल जाओ और ये बताओ कि सीधे सीधे side of 90 plus theta का हमने जो converge ने वो कितना देखा है आप पहले इन चारो expressions को simplify कर लो and then we will think ऐसा नहीं कि उपर वाले statement का importance नहीं है final answer निकालने में उसका importance है लेकिन simplification point of view से यहाँ पर मुझे allied angle के formulas apply करने के लिए theta को हमेशा दिमाग में क्या रखना है acute angle है ऐसा ही दिमाग में रखना है ठीक है तो चलो sin of 90 plus theta sin of 90 plus theta 90 का odd multiple मदब ratio change होगा तो sin change हो जाएगा cost में तो आपका answer यहाँ पर cost की मदद से निकलेगा लेकिन sin of 90 plus theta होता है second quarter में second quarter में sin का answer positive होना चाहिए तो यह plus cost theta basically बनना चाहिए ठीक है next अगला वाला देखते हैं यहाँ पर cot of 180 minus theta 180 मतलब 90 का even multiple मतलब ratio change नहीं होगा तो cot का answer cot में ही आएगा तो cot theta की मदद से ही आपको answer मिलने वाला है लेकिन क्योंकि 180 minus theta second quarter में है second quarter में आपका cot negative होता है इसलिए negative sign के साथ में आपको यहाँ पर answer मिलने वाला है simplified value next 270 minus theta 270 आपका odd multiple है मतलब आपका time जो है cot में change होगा और 270 minus theta third quarter में थर्ड quarter में tan positive होता है तो आपको यहाँ पर plus cot theta equivalent मिलना चाहिए ठीक है make sure कि आप यहाँ पर theta को दिमाग में क्या रखें दिमाग में आप theta को convert करते समय acute angle ही मानके चले otherwise 90 plus theta सोचों यहाँ पर कितना confusing हो जाएगा 90 plus theta 90 plus theta और theta अगर आपका यहाँ पर first quarter में नहीं है तो 90 plus theta आपका second quarter में नहीं होगा कहीं और चले जाएगा ठीक है लेकिन formula अपलाए करते समय मुझे नहीं टेंशन लेनी उस बात की ठीक है value substitute करते समय टेंशन लेनी है formula अपलाए करते समय टेंशन नहीं लेनी है ठीक है और formula क्या है basically वही जो steps हमने हाँ पर conversion के सीखे हो तो cos का यहाँ पर answer plus sign के साथ में create होना चाहिए ठीक है so first things first हमने यहाँ पर अपना simplification complete कर लिए ठीक है so क्या है यह यह basically आपका cos theta plus cot theta cos theta plus cot theta upon cot theta minus sin theta ऐसा एक simplified expression आ रहा है अब मुझे यहाँ पर values को importance देना है यहाँ तक समय में आया अगर आपको यह समय में आया है कि हमें यहाँ पर theta के actual values को नहीं सोचना होता है हमें यहाँ पर conversion करते समय इस तरह से formula wise इसको convert कर देना होता है तो आपने एक misconception मेरे खाल से अपने दिमाग से निकाल दिया होगा नेक्स यहाँ पर हमें आप सोचना है कि अगर tan theta की value इन्हों ने 3 by 4 दी हुई है tan theta की value अगर इन्हों ने 3 by 4 दी हुई है और आपको यह बोला है कि theta is not in the first quarter तो इसका मतलब कौन से quarter में है वो tan theta का value positive है न tan theta का value positive है तो tan theta positive कब-कब हो सकता है या तो first quarter में हो सकता है जहाँ पर सारे के सारे trigonometric ratios आपके positive होता है या फिर third quarter में होगा जहाँ पर tan positive होता है तो यहाँ से हमें clear हो रहा है value देखे कि यह positive value है हमें clear हो रहा है कि अगर first quarter नहीं तो इसका मतलब third quarter तो मतलब theta lies in third quarter यह हमारे deduction हो गया theta lies in third quadrant अब third quadrant में क्या होता है third quadrant में आपका sin और cos दोनो negative होते हैं तो अब यहाँ पर आपका magnitude निकालने के लिए हम जो तरीका इस्तेमाल कर रहे है वो तो तब भी क्या है जो triangle method है वह हम यहाँ पर इस्तेमाल कर रहे है tan theta का value अगर आपका 3 by 4 है तो उसके चलते हैं आपका यहाँ पर hypotenuse 5 बनेगा और इस case में आपका sin theta का value बनता है वो 3 by 5 बनता है और cos theta का जो value बनता है वो 4 by 5 बनता है ठीक है लेकिन क्योंकि अब मुझे पता है न कि theta यहाँ पर जो discussion में चल रहा है यह actually third quadrant वाला है तो हम खुद की समथ से यहाँ पर क्या करेंगे खुद की समथ से यहाँ पर minus के साथ में अपना answer बताएंगे यहाँ पॉइंट पकड़ना है सर बच्छों को this is where you need to be very very careful let me just put the minus sign with red color ठीक है तो यह minus और minus हमने अपनी समथ से लगाया अगर 10 theta का value हमारा 3 by 4 है and theta first coordinate में नहीं है तो बस अगर आपने ये दो values अच्छी तरीके से लिख लिए है तो आपके यहाँ पर final calculation भी correct हो जाना चाहिए हम यहाँ पर use कर लेते है हमारे expression 1 में अभी यह use कर लेते है ठीक है use in expression 1 and I guess this should give us our final answer cos theta का value हमने कितना सोचा है cos theta का value हमने minus 4 by 5 सोचा है ठीक है plus cot theta cot theta का value हमने कितना सोचा है cot theta तो क्या है tan का reciprocal है तो कितना हो जाएगा 4 by 3 हो जाएगा नीचे हमारे पास में क्या क्या है नीचे हमारे पास में फिर से है cot theta cot theta का value कितना डाल लाए इसी का reciprocal मतलब 4 by 3 and उसके साथ में हमारे पास में minus sin theta तो minus of sin theta sin theta कितना सो जाए हमने minus 3 by 5 वो यहाँ पर substitute करो और देखो यहाँ पर finally क्या हो रहा है finally आपके पास में जो create होता है वो हो जाएगे यहाँ पर LC में लेने पर minus 12 and plus 20 और नीचे हो जाएगे यहाँ पर आपके इसमें 20 and plus 9 so 8 upon 29 is the correct answer for this question बात पकड़ में है सरे बच्चों वो किसी का भी अगर misconception होगा यहाँ पर कुछ तो वो इस question के धूर मेरी खाल से दूर हो गया होगा बढ़ सकते हैं आगे yes तो हमारे यहाँ पर नया discussion स्टार्ट करें 8 by 29 बहुत बढ़ियां बच्चों 8 by 29 is in fact the correct answer for this question ठीक है all right great so next हम यहाँ पर अब अपना नया topic आज का स्टार्ट करना चाहा रहे है which is compound angles compound वैसे आपने यहाँ पर word तो इस्तेमाल किया हुआ है chemistry में बहुत ज़ादा chemistry में compound कैसे मनता है multiple चीजों को मिला के बनता है यह सोलो compound जो है जहाँ तक मेरी समझे compound कैसे create होता है multiple चीजों को मिला के हमारे compound ready होता है ठीक है so वैसे कुछ यहाँ पर होने वाला है एंगल्स पता नहीं है जैसे कि हमें हाँ पर अभी 75 डिग्रीज नहीं पता है 15 डिग्रीज नहीं पता है ठीक है ठीक है, ठीक है, so that is the problem जो हमें हाँ पर रेक्टिफाइ करते आ जाएगी, हाना, improvement यहाँ पर जो हमें देखने के लिए मिलेगा, बाइ studying the topic that we are going to discuss today, which is compound angles, ठीक है, how much is sign of 75 degrees, हमने जोब यहाँ पर allied angles का concept पढ़ लिया है, even that is not sufficient to answer this, allied angle ने बहुत गंदे-गंदे answers और निकाल के बता दी हमें, ठीक है, हमें हाँ यहाँ पर sign of 225 बताते आ रहा है, लेकिन 225 क्यों बताते आ रहा है, 225 इसलिए बताते आ रहा ह ठीक है, तो अब यहाँ पर 75 बताने के लिए हमें क्या सोचना पड़ेगा, compound angles में basically हम यहाँ पर सोचते क्या है, कि क्या मैं 75 को known angles की terms में लिख सकता हूं क्या, अगर लिख सकता हूं, तो compound angle हमें help करेगा, उसके answer तक पहुशने में, तो 75 बेसिक लिए आप यहाँ ध्यान से generate कर लूँ, है न, तो formula कैसे दिखाए देगा, obviously, यहाँ पर हम variable के time से formula पढ़ेंगे, तो हम यहाँ पर पता होना चाहिए कि sin of a plus b कितना होता है, अगर आज के lecture में मैंने यह सीख लिया कि sin of a plus b कितना होता है, तो फिर a की जगे 45 degree substitute कर दूँगा, b की जगे 30 degree substitute कर दूँगा और मेरा यहाँ पर sin 75 का answer निकल के आ जाएगा, ठीक है, and I am pretty sure कि आपके पास में यहाँ पर यह idea अलड़ी होगा, अगर trigonometry आपने basic level पे physics में अलड़ी पढ़ दी होगी तो, ठीक है, alright, तो can anybody tell me in the live chat, अच्छो बच्चो थे यहाँ पर जो है, जैसे कि यहाँ पर कौन है, म let me tell you upfront कि sin of a plus b is not equal to sin a plus sin b, it is not, sin of a plus b is not equal to sin a plus sin b, इतना आसान होता तो फिर तो हम बहुत खुश हो गए होता है, ठीक है, लेकिन ऐसा नहीं है, हम यहाँ पर इसके लिए थोड़ा सा मेहनत करना पड़ाएगा to understand कि what is sin of a plus b, ठीक है, and believe me, मैं आपको केवल एक बार परिशान करूँगा, 6 formulas में आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ, आज के lecture में, लेकिन एक ही बार परिशान करने वाला हूँ, through the geometry that I want to discuss, to get to the derivation and the answer of sin of a plus b, ठीक है, तो जादा परिशान बताना हो, बहुत ही जल्दी हम यहाँ पर सारे के सारे formulas देख लेंगे, ठीक है, but I want to at least यह feel कर पाएं, क्या है, sin of a plus b का formula, अगर sin a plus sin b नहीं है, तो क्या है, और वो कहां से आया, अगर वो feel कर लेंगे, तो बाकि सारे formulas हम उसकी मदद से निकाल सकते हैं, ठीक है, so let us understand this figure first of all, ठीक है, यहाँ पर क्या किया है, इसकी मदद से, इस figure की मदद से, मैं आपको बताने वालों कि sin of a plus b कितना होता है, इसलिए figure समझना बहुत ज़रूरी है, सबसे पहले हाँ पर सारे बच्चे इस figure को समझे, obviously हमारे पास में black color के हाँ पर x axis y axis है, हमारे पास में x axis y axis है, ठीक है, अब मैं यहाँ पर दो rays plot करी है, मैंने एक ray plot करी है, जो x axis के साथ में a angle बना रह अगर यह blue वाली जो ray है, यह red वाली ray के साथ में b angle बना रही है, तो overall, overall, blue angle कितना हो जाएगा, overall blue angle a plus b हो जाना चाहिए न, overall blue angle a plus b हो जाना चाहिए, now in my figure, क्या किया है मैंने, मैंने basically वो angle generate करने की कोशिश की है, जिसकी value मुझे find करनी है, I tried to find this value, a plus b, and I was able to do it successfully by doing two rays, जहाँ पर, यहाँ पर angle जो ही छोटा वाला a हो गया, बड़ा वाला b हो गया, तो यहाँ पर दोनों मिला के हमारे पास में a plus b angle बन गया, कुछ नों कुछ किया जा सकता है, ठीक है, alright, अब यहाँ पर और एक बात देखते हैं, आगे आपका जो figure है, वो hypotenuse, ठीक है, तो यह सारी चीज़ें हमें काफी आसानी से लिखते आती है, तो हम यहाँ पर बहुत सारे right angle triangles अभी बना रहा है, ठीक है, तो right angle triangle कैसे बन रहा है, मैंने कोई random point पकड़ा, मैंने एक random point पकड़ा P, which is on the blue ray, blue ray, alright, so इस blue line के उपर, मैंने हाँ पर जो P point पकड़ है, ठीक है, वहाँ से मैंने एक perpendicular drop दिया, perpendicular drop क्यों दिया है, we are very interested in getting right angle triangles, ठीक है, तो perpendicular drop मैंने यहाँ पर दिया, perpendicular drop दिया, और इसका जो foot of perpendicular आया है, उसको मैंने अभी S नाम दिया हुआ है, फिर मेरे पास यहाँ पर एक ray और थी, है ना, X axis तो एक ray है, मेरे पास में, उसके जो उस्चोर perpendicular drop दिया है, मेरे पास में, एक red वाली ray भी थी, मैंने उसके उपर भी एक perpendicular drop दे दिया, रॉम पॉइंट P, ठीक है, ये भी एक perpendicular drop है, अब मेरे पास जो Q point आया है, वहाँ से ही मैंने perpendicular drop दिया है, यहाँ से perpendicular drop में फिर से दो side दे सकता था, एक तो मैंने X axis के उप परपेनिटर डिया हैं जिस पॉंट को मैंने लिए और मैंने इस परपेनिकल डॉब के ऊपर कर बना कुछ मनें बता शाहिवा इज ने क्रियेट हो गया है ठीक है अब इस फोटो का इस्तिमाल करना सीखना है है आप एवरीबडी इस विथ में तिल इस पॉइंट यहां तक सब बच्छे को चमक चुका है ना अगर आप यहां तक आ चुके हो तो आप यहां पर ध्यान से देखो कि हमारा एक एंगल है जो नीचे से चलके ओपर तक जाने वाला है अभी यहां पर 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 सारे क्लियर हो गया ना तो मैं तुम्हें बड़ा सा फिगर को फिर से क्लीन कर रहा हूं ठीक है ओके बाकी मार्किंग्स जो हो यहां पर क्यों ही है तो डॉंट वरी मैं अभी यहां पे आपका ध्यान ले जाना चाहता ह है तो बहुत सारे बच्ची यहां पर भी देख चुके होंगे कि यह अंगल आपका आएगा स्कापिटल एंगल के बराबर कैसे यहां पे जो एंगल बन रहा है ने यह लाल कलर का exactly उतना ही एंगल है यह उपर वाला step by step अगर आप जाओगे तो आपको पता चल जाएगा दे इसके मतल से आपके उसमें नीचे वाले ट्राइंगल आया है इसके अंदर मुझे बताओ कि एक एंगल तो 90 डिगरी है एक एंगल तो ए है तो बचाओ एंगल कितना हो जाएगा 90 माइनस है और अगर यह इंट्रसेक्टिंग लाइन से तो वर्टिकल या अपोसित अंगल भी कितना हो जाएगा वर्टिकल या अपोसित अंगल भी हो जाएगा आपका 90 माइनस है सही बात है तो अब यहाँ पर फिर से आप देखो एक नए ट्राइंगल को आप इस ट्राइंगल को देखो जिहां भी मैंने ग्रीन कलर से शेड के ठीक है इस ट्राइंगल में आपके पास में एक अंगल औरी 90 डिगरी है क्योंकि आपने पर्पेणिकल ड्रॉप दिया था तो यहाला अंगल आपका 90 डिगरी है ठीक है और आप अभी हमें वर्टिकल अपोसित के मतल से बता रहा हो कि यह वाला अंगल जो है आपका यह 90 माइनस ए है तो यह तो ऊपर वाला ए होगा और यह 90 होगा तभी यह 90 माइनस ए हो सकता है ठीक है तो यहाँ पर अभी यह कॉपड़ेंस आगा सारे बच्चो को कि यह जो ऊपर वाला छोटे वाले ट्राइंगल के अंदर एंगल हो एंगल एक के ही बराबर है क्या-क्या स्टेप्स की हमने यहाँ पे पहले नीची आले पकड़ा ले ट्राइंगल में एक 90 एक ए तो बचा हुआ जो है तीसरा वाला इहाँ पर यहाँ पर पता हो नहीं चीए वह आपको यहाँ पर समझहा दिए हैं और फिगर कैसे create किया गया है और figure में यहाँ पर यह उपर वाल angle a के बराबर है यह दो चीज़े बहुत important है जो हमने discuss कर लें ठीक है अब यहाँ पर आपके लिए जो यह discussion बहुत आसान होने वाला है आप बताओ ज़रा मुझी यहाँ पर कि अगर मैं आपसे अब यह सवाल पूछूँ कि इस figure में देखके बताओ कि sin of a plus b कितना होगा आगर मैं आपसे पूछूँ कि sin of a plus b कितना होगा तो आप यहाँ पर triangle कौन सा consider करोगे आप यहाँ पर triangle consider करोगे triangle POS क्या कहते हो triangle POS क्यों consider करोगा मैं क्योंकि triangle POS जो आपका बन रहा है उसके अंदर ये angle वाकई A प्लस B है इस particular triangle के अंदर POS triangle के अंदर ये angle A प्लस B है पूरा को पूरा angle A प्लस B है तो अगर मैं आप से बुच रहा हो कि sign बताओ इस angle का तो आप क्या करोगे इस triangle में इसके opposite side का length कितना है तो opposite side का length यहां पर आपका PS के बराबर है यहां पर opposite side का लेंद्ध होगे आपका PS के बराबर और आपका hypotenuse कितना है इस triangle के इंदर आपका hypotenuse कितना है OP के बराबर है तो PS upon OP से हमारा answer निकलना चाहिए था but what we are doing now is हम यहां पर यह जो PS length है इसको दो समझते जाओ और अपना दिमाग में steps clear करते जाओ मैं अगर यहां पर देख रहा हूं कि P से लेके S तक का length यहां पर मेरे पास में numerator में है क्या मैं इसको दो पार्ट में ब्रेक कर सकता हूं PR plus RS कोई मना क्यों करेगा मेरे को करना यह मेरे को तो कर लोंगा ठीक है क्योंकि actually हो किया जा सकता है PS को में यहां पर दो पार्ट में लिख सकता हूं PR plus RS नीचे तो हमारा OP चली रहा है अब एक और बात में आप से पूछ रहा हूं कि क्या आपका यहां पर जो RS है उसको में QT से replace कर सकता हूं क्या क्या आपके बास में यह RQTS एक rectangle है RQTS आपके बास में एक rectangle है तो rectangle की यहां पर आपके बास में जो opposite sides है वो equal होती है rectangle की हो हर जागे तो perpendicular डॉप गया है यहां से perpendicular है है सारे angle 90 degree मतलब rectangle ठीक है rectangle मतलब opposite sides equal तो मैं अगर RS के place में QT लिख दूँगा तो किसे को बुरा नहीं मान हूं क्लियर हो रहे हैं अब हमारा काम almost बन गया है अब हमारा इहां पर sign of A plus B का answer almost निकलने वाला है ठीक है कैसे निकलने वाला है मैं यहां पर यह जो OP है इसको दो पार्ट से ब्रेक करूंगा ठीक है तो मेरे पास मैं अभी PR upon OP आ रहा है और मेरे पास मैं अलग से जो है QT upon OP आ रहा है यस क्या किया मैंने बस separate out कर लिया है और कुछ यहां पर extra काम नहीं किया मैंने OP denominator को separate out कर लिया है अब मुझे यहां पर बताओ कि यह ratio को signify कर रहा है कि PR upon OP sadly कुछ भी signify नहीं कर रहा PR यह रहा PR यह रहा और OP कहां पर है OP यह है तो यह तो किसी भी एक single triangle के दो sides न सोचो यहां पर अगर PQ होता तो कितना मज़ा आ गया होता ना अगर PR के साथ में फिर से सोचो है ना दिमाग लगाओ PR के साथ में अगर PQ होता तो मज़ा आ गया होता क्योंकि इस triangle के अंदर फिर मेरे पास में 2 sides का ratio पूछा जा रहा है ऐसा में imagine करता तो यहां पर PQ होता आपको कुछ तो लिखते आएगा पी आर अपॉन पी क्यू आपको कुछ तो लिखते आएगा कितना लिखते आएगा वो यहाँ पर बताओ जल्दी से मुझे आपके उसमें एक ट्राइंगल है जिसमें यह उपर वाला अंगल एक के बराबर है ठीक है और आपसे पूछा जा पी आर एक पास वाली साइड पी आर और इसी ट्रैंगल का हाइगा पिक्यू पी क्या रेशो कितना होता है तो एक और यहाँ पर एडिश्यल कॉम्डेशन बना है which is actually good यहाँ पर हमारा जो combination बना है it is this PQ upon OP and good thing is कि PQ और OP भी एक single triangle के sides है PQ ये रहा और OP ये रहा तो इस right angle triangle के अंदर जिसको भी मेरे green color से shade किया है इस right angle triangle के अंदर अगर मैं आप से पूछा हूँ PQ upon OP कितना होना चाहिए तो आप सोचो कि B के सामने वाला use किया जा रहा है और इस triangle का hypotenuse use किया जा रहा है तो B के सामने वाला है इसलिए यहाँ पर इसका conversion क्या होना चाहिए sin B के बराबर होना चाहिए B के सामने वाला है इसलिए sin B के बराबर आपने इस value को लिखना चाहिए वैसे ही आपका यहाँ पर QT upon OP के ओपर ध्यान जाना चाहिए अब तो QT upon OP जो है फिर से आप यहाँ पर देखो कि यह जो है यह कोई बहुत अच्छे sides का combination नहीं है ओर राइट देखते जाओ और समझते जाओ आपके पास में जो QT upon OP है यह तो बिलकुली दूर दूर है QT यहाँ पर है OP यहाँ पर है लेकिन अगर इसके साथ में बीश में OQ आ जाए तो मज़ा आ जाएगा ठीक है तो what we are doing we are now extra multiplying OQ in numerator and denominator इससे क्या होगा फिर से आप यहाँ भी ध्यान से देखो आपके पास में एक तो आएगा QT upon OQ QT upon OQ का combination कुछ बन रहा है क्या देखो यहाँ पर दिहान से QT मतलब यह वाला side OQ मतलब यह वाला side ठीक है तो यहाँ पर angle A के सामने वाला इस्तमाल हुआ है तो इस triangle के अंदर यह सामने वाली मतलब opposite side है यह hypotenuse है तो opposite upon hypotenuse कितना कहलाएगा sign of A कहलाएगा ठीक है तो जो डबबा मैंने अभी mark किया है यह कितना है यह sin A के बराबर है ठीक है और आप यहाँ पे दूसरा combination जो देख पार हो कौन से है OQ upon O P अब यह भी combination काफी अच्छ है OQ upon O P combination B काफी अच्छा है उसके लिए आपको कहा ध्यान ले जाना है अपना उसके लिए आपको ध्यान ऊपर वाले triangle में ले जाना है जहाँ पे angle B बन रहा है देख वह आप ध्यान से OQ OQ यह रहा और O P यह रहा यह जो दोनों आपकी green वाले sides है यह किस triangle के side है यह उपर वाले right angle triangle के sides है ठीक है तो यह क्या हो जाएगा OQ यह B के पास वाला और hypotenuse तो B के पास वाला है इसलिए हमने इसको क्या बोलना चाहिए cos B बोलना चाहिए चमका येस last वाल में हमने इसको cos B बोलना चाहिए तो इसी के साथ हमारा formula generate हो गया है क्या होगे हमारा formula generate हो गया है तो sin of A plus B basically दो terms वाला होता है और दोनो terms के अंदर दो-दो ratios होता है sin of A plus B is not directly sin A plus sin B, sin of A plus B is this sin A cos B plus cos A sin B ठीक है तो इसको अगले page के उपर अच्छे से लिख लो और आपका जो यहाँ पर अब formula notebook है वो बहुत seriously बनना शुरू हो जाना चाहिए वैसे तो अभी तक हो जाना चाहिए लेकिन अभी तक भी नहीं किया तो formula notebook इस formula से कम से कम start करते हैं सारे बच्छे कि sin of A plus B कितना है sin of A plus B है आपका sin A के साथ में cos B और cos A के साथ में sin B उलट पलट के आपको यहाँ पर combination बनाना है sin A के साथ में cos B और cos A के साथ में sin B ऐसा करने से हमारा final answer ready होता है ठीक है यहाँ पर जो भी हमने पिसले 15 minutes spend किये है ठीक है यह इसलिए important है ताकि आपको एकदम से यह न लगे कि आपको बस याद करने के लिए बोल दिया गया है अभी हमने खुद से महनत करी और कुछ steps करके हमने यहाँ पर अपना derivation complete किया ठीक है अब आप यहाँ पर अलग-अलग books देखोगे तो हो सकता है कि आपको अलग-अलग books में जैसे कि NCRT में इस figure के through derive किया हुआ नहीं मिलेगा आपको हाँ पर किसी और figure का इस्तमाल करके जो है सिखाया जाएगा कि sign of A plus B का formula कैसे generate हो सकता है but anyways if we are anyways student of JEE तो हम यहाँ पर derivation जो है समझने के point of use ते अगर clear हो गया है we should be happy with it ठीक है हमें समझ में आगे कि हाँ यार यार यह सही यहाँ पर sign of A plus B मतलब यह ratio था उपर वाले को हमने split के दो parts में फिर हमने यहाँ पर extra terms multiply करके अपना काम चला लिया तो यहाँ पर हमारे पस में यह derivation कैसे जा रहा है कुछ बच्चों को वैसे समझ में आ गया होगा बड़ी आसानी से बट आप इसको एक बार फिर से देख सकते हो अगर आपको यहाँ पर अभी एकदम से पहली बार में पूरी तरह से नहीं चमकाए तो चमक तो जाना चीए देखो है ना क्योंकि हमारे यहाँ पर derivation जो है इसमें केवल right angle triangle से involved है so it is not that difficult of a deep हमने यहाँ पर यह जो important चीज है उसको एक बार फिर से mark करके रख दिया है ठीक है ताकि आप जो notes डाउल करोगे तो आपको जो important है वो दीखेगा बाकी साफसे तरह figure आपके असमें रहेगा all right clear है तो sin of a plus b का formula हमने derive किया और फिर पता किया किया यह तो काफी बड़ा है इसके अंदर 4 values आती है इसके अंदर sin b दोनों आता है और cause a cause भी आता है लेकिन उलट पलट के आपके यहाँ पर combination ready होता है and that is it अब हम यहाँ पर कभी भी इस speaker को फिर से नहीं देखेंगे ठीक है अब हम यहाँ पर क्या करेंगे चतुराई करेंगे हम यहाँ पर हम बोलेंगे कि already मेरे पास में एक formula है और मेरे पास में यहाँ पर पिछली class का इस्तिमाल करके allied angles का भी concept already है so if I'm required to find any new formulas then why not mix these two concepts and get to the answer quickly rather than doing these things again and again ठीक है क्योंकि वैसे भी derivation जो हमारे questions में हमारी help नहीं करेगा लेकिन जिस तरीक से में यहाँ पर अभी आपको conversion दिखाऊंगा एक formula से दूसरे formula के अंदर वो आपका thought develop जरूर करेगा आपको questions में further help कर सकता है ठीक है so आगे आने वाले जो हमारे formulas derive होंगे वो इस एक single form में से derive हो जाने ठीक है all right so यहाला formula note कर ले sin of a plus b कितना होता है sin a cos b plus cos a sin b ठीक है next what we want to do अच्छा यहाला यहाला formula से अब हम कौन सा answer दे सकते हैं बताओ वो सब एक साथ कर लेंगे वैसे लेगिन हम यहाँ इस sign of 75 degrees find करके बता सकते हैं बड़ी आसने से इस form में से क्या करेंगे a की value 45 degree डाल दो b की value 30 डाल दो तो आपके हम जो answer create होगा वो इस RHS की मदद से create हो जाएगा ठीक है so we now know कि यहाँ पे 75 degree का value कैसे निकाला जा सकता है but let us keep it for later discussion अभी यहाँ पर आगे बढ़ते हैं और sign of a minus b करते हैं so आज का lecture में जैसे मैंने आपको पहले बता है हम यहाँ पे 6 formulas majorly सीखने होंगे ठीक है 6 formulas में बताऊंगा आपको और additional अगर करना है तो आप बाद में कर लेना खुद से derive कर लेना ठीक है लेकिन हम यहाँ पे 6 formulas discuss करेंगे sin के साथ में a plus b a minus b cos के साथ में a plus b a minus b और tan के साथ में a plus b a minus b यह 6 formulas हमें बिल्कुल by heart होने चाहिए sin of a minus b अगर मुझे चाहिए तो यहाँ पे इस तरह से कुछ सोच सकता हूँ कि अगर sin of a plus b पूछ रहे ना है और मुझे already sin of sorry a minus b पूछ रहे और मुझे already sin of a plus b का formula याद है तो अगर मैं इस expression को ऐसे लिखूँ ध्यान से देख लो सारे बच्चे क्योंकि जब मैंने आपको यहाँ पर sin of a plus b का formula बताया है तो as such a और b के उपर कोई restriction नहीं है हाला कि इस derivation से आपको ऐसा लग सकता है कि a और b हमारे acute angle से लेकिन ऐसा नहीं है जैसे कि हमने यहाँ पर इसके पहले वाले question में भी discussion किया था हो किया था कि although आपको हमेशा यहाँ पर derivation करते समय है transform करते समय हमेशा ऐसा imagine करना है कि theta acute है लेकिन theta acute नहीं होगा तो भी हम यहीं करेंगे वैसे ही आपके पास में यहाँ पर जो formula बना है sin of a plus b का this is universal formula इसके अंदर a और b कैसे भी हो सकते है से imagine कर सकता हूं कि मेरा जो b है न वो actually minus b के बराबर है तो मेरा sign of a plus b का form में अगर मैं apply करूंगा तो मैं बस apply करते समय क्या बोलूंगा apply करते समय हाँ पर में sin a cos b के place में minus b लिख सकता हूं यह नए angle है लेकिन formula तो a plus b का तब भी लगेगा that is how we will get to the final answer without even actually creating that kind of figure जैसे हमने पहली बार किया था ठीक है और इसलिए हमारे derivation सारे जल्दी जल्दी खत्म होने वाले हो तो sin of a plus b का formula मुझे पता है मैं हाँ पर sin of a plus b का ही formula लगाँगा लेकिन b लिखते समय माइनस b लिख दूँगा ठीक है तो sin a cos b plus cos a sin b sin a cos b plus cos a sin b बस b के जगे क्या होगे है minus b होगे क्योंकि अब मुझे यहाँ पर last class में सिखाएगो concept याद आना चाहिए मुझे last class में क्या सिखाएगा था मतलब मैंने आपको last class में सिखाएथा मैंने आपको last class में क्या सिखाएथा है नग कि आपका जो cos of minus theta होता है वो cos theta के ही बराबर होता है जो cos of minus theta होता है वो cos theta के ही बराबर होता है लेकिन sin of minus theta जो होता है वो minus sin theta के बराबर होता है अगर पिछली class का हमें यह discussion याद है तो हम यहाँ पर दूनों ही expressions को भी simplify कर सकते है आपके बास में यहां क्या बनने वाला है sin A के साथ में directly cos B आ जाएगा because cos of minus theta is same as cos theta तो minus खा गया basically cos लेकिन sin क्या करता है respectfully minus को बाहर फेकता है है ना, अगर मैं यहां पर minus को बाहर फेक हूँगा ठीक है तो आपके बास में यहां पर क्या बनेगा हम यहां पर दो अलग-लग concepts का इस्तिमाल करके basically अपना answer अचीव कर लिया है sin A minus B can be learned directly as sin A cos B minus cos A sin B clear है सारे बच्चों को, बढ़ सकते हैं आगे yes cos खा जाता है, yes, बिल्कुल सही बात है alright, चलो, तो आपको अगर यहाला formula भी ready हो गया है है ना, आपके node loop में लिख लिए है तो अभी आगे बढ़ते हैं हमारे third formula की तरफ और cos of A plus B का form में derive करने की कोशिश करते हैं पर यह कैसे करेंगे how will we derive this formula using the knowledge that we already have हमारे पास में allied angles के through एक knowledge है की sign of, है ना, उसको अलग से लिख लिख लेता है मेरे पास यहां पर जो knowledge होना चीए वो कौन सा है बिल्कुल basic knowledge जो आपको 10 वी class से बता है sign of pi by 2 minus theta कितना होता है तो यह cos theta के बराबर होता है समझे हो, pi by 2 मतलब 90 sign of 90 minus theta कितना होता है cos theta होता है यह आपको 10 वी class से बता है तो अगर cos of theta की बात चल रही है तो मैं उसको sign में अगर convert करना चाहता हूँ तो मैं ऐसा reverse में जा सकता हूँ ठीक है और theta की जगे यहां पर मुझे क्या लेना है a plus b लेना है theta आपका एक angle है a plus b करके भी एक angle बनेगा न तो जो theta के लिए applicable है बिल्कुल वैसा a plus b के लिए applicable होना चीए a plus b is also some angle ठीक है उसको हम दो parts में imagine कर रहे हों बाता लगे लेकिन ultimately है तो angle ठीक है तो angle के लिए जो यहां पर condition हमने सीखी हो यहां पर भी लगनी चाहिए अगर मैं इस thought के साथ में आगे बढ़ूंगा then I will realize कि यार यह जो चीज है यह जो है यह तो आपके पास में basically sine of pi by 2 minus theta मतलब इसके बराबर होना चीए पहली बात ते बताओ यह चमका सारे बच्चोंगो cos of a plus b should be same as sine of pi by 2 minus a plus b यह सो नो चमका बहुत बढ़िया तो आपका इहां पर इसका मतलब अगला step आसान हो जाएगा क्योंकि अब यहां पर क्या करने वाला मैं यहां पर ऐसे कुछ create करूंगा मेरे पास में यह हो जाएगा sine of pi by 2 minus a and minus b ऐसा अलग से हो जाएगा clear है तो यहां पर आपको फिर से imagine क्या करना है जैसे कि आपका sine of a minus b का formula लगने वाला है जिसका हमने value अलड़ी find कर लिया जो जो चीज़े हम अलड़ी find कर चुके है वो तो हम use कर सकते हैं न आगे वाले के derivation में पिछले वाले के derivation या पिछले वाले के form में इस्तिमाल कर रहे हैं तो sine of a minus b मुझे लिखते आता है लिगन अब यहां पर a की जगे a pi by 2 minus a लिखा हुए तो कोई बात नी formula के अंदर सब जगे a की जगे pi by 2 minus a लिख देना तो यहां पर भी pi by 2 minus a लिख देना और b के placement तो b ही आएगा ठीक है ध्यान रखना कि मैं a minus b का formula लगाने के लिए आप से बोल रहा हूँ प्लस वाला लगाने के लिए नहीं बोल रहा हूँ minus वाला लगाने के लिए बोल रहा हूँ directly क्योंकि हमें minus वाला यह formula आता है तो इसका इस्तिमाल करते है न बीचे मैनस का sign है तो something minus something sign of something minus something क्या होता है ठीक है sign of something minus something क्या होता है यहोथ है आपके समें Sine A मतलब Sine मतलब पहला वाला इंगल और Cos of दूसरा वाला इंगल Minus Cos of पहला वाला इंगल In Dus Sign of दूसरा वाला इंगल समझें यह गी तो है आपने यहाँ पर क्या किया है बस आपने यहाँ पर A के Place में Pi by 2 माइनस ए क्योंकि इस्तेमाल करने के लिए बोला गया है तो आपने वो इस्तेमाल कर लिए और जैसे अब यहाँ पर आप कन्वर्शन करोगे आप बताओ देखो आपका फॉर्मला यहाँ पर रेडी हो चुका है यहाँ भी क्या हो जाएगा कॉस व पाइबाईभएल ही कितना होता है यह भी हमें याद है यह दुलादू यह दो में दसवे क्लाश से पता है न जान्ड़ आप का दो फॉर्मला है और इसी तरीके से हम बड़ी आसानी से अब अगला फॉर्ड में निकाल सकता है, which is cos of a minus b, cos of a minus b हम यहाँ पे फिर से find कर सकते हैं, फिक है, all right, so हमारे पास में cos of a minus b निकालने के लिए अब फिर से, already cos of a plus b है न, मैं अब यहाँ पर इतना क्यों सूचूँगा, πाइवाइट वगरा, भई यह जो पाइवाट वगरा, कि महनत थी, हमने अलड़ी यहाँ पर अगर कर ली है, और cos of a plus b का answer मेरे पास में अलड़ी है, तो मैं अब इसकी मदद से a minus b निकालोंगा न, तो वही का हम यहाँ पर हम करने वाले हैं, ठीक है, क्या बोलेंगे, क्या आपका यह ज पूछ रहा होता था आप क्या answer बताते हैं, आप cos of a plus c का answer क्या बताते हैं, जो आपने cos of a plus b का answer बताया है, वही बताते हैं, लेकिन b के जगे c बोल रहे होते हैं, तो वही तो मैं कह रहा हूँ आपको यहाँ पर करने के लिए, आप b के place में c बोल रहे होते हैं, तो directly माइनस भी ही करतो नहीं है ठीक है आपको अगर एक बीच में स्टेप करना है तो कर लो कोई टेंशन वाली बात नहीं है क्या बोड़ा हूँ आप इसको थोड़ी देर के लिए सी मैजन करो ए प्लस प्लस हो जाएंगे ठीक हैं वहाथ को समझ मेंगी बढ़े सकते हैं पर को से कॉस भी प्लस साइन साइन भी तो यहां पर पिकलियर सी चीजें जो है इन चारो फॉर्मेंज में एक बाद देख लेते हैं ठीक है ताकि आपको यहां पर याद रहे हमेशा के लिए अगर आप साइन का एंसर लिखना चाहते हो तो यहां पर अपोजिट वाले कॉमिनेश किसी को पहले लिखो, किसको यह बात में लिखो फर्क नहीं परता ठीक है लेकिन अगर आप साहिन खेंक आपको को से साइन भी यहां और sin ए cause भी बात में लिखा है, ठीक है, तो यहाँ पर इनको terms को आगे बीचे करने से फरकने पढ़ा है, क्योंकि बीचों प्लस का sign है, लेकिन यहाँ पर प्लस का sign नहीं है, बीचों माइनस का sign है, तो यहाँ पर आपको ध्यान से देख लो कि क्या हो रहा है, आपको जो sign of a minus b का formula है, वो sign a से start होगा, और फिर mix and match कर लो, और फिर mix and match कर लो, ठीक है, sign a से start करना है, मतब cause भी इस्तिमाल करना ही पड़ेगा, और cause एके साथ में sign भी इस्तिमाल करना पड़ेगा, और minus वाला formula है, तो minus ही आएगा बीच में, minus वाला अगर आपका formula है, तो final answer में भी minus आएगा, ठीक, और अगर मैं यहाँ पर अपनी cause की बात करूँ, तो यहाँ पर sign को थोड़ा सा बेटेश दे के देख लो एक बार, अगर आपका formula प्लस वाला है न, तो आपका answer minus वाले sign के साथ में आ रहे है, यहाँ इसको दियान से देख लिए सारवच, अगर हमारा formula ए प्लस भी इस्तिमाल करने का मन हो रहा है, तो हम जब उसको open करके लिखेंगे, तो answer minus में आएगा, यहाँ पर पीशो, यह कैसे आए, यह हमने सब देख लिया कैसे आए, ठीक है, अब याद रखने की बाद चल रही है, और cost के formula में यहाँ पर cost साथ में आता है, sign sign साथ में आता है, यहना cost का formula है, तो पहले cost आएगा, sign बाद में आएगा, ठीक है, और अगर plus का formula है, तो minus आएगा, लेकिन अगर minus का formula है, तो क्या आएगा, अगर minus वाला formula है, तो आप यहाँ पर final result जो देख पा रहे हो, कौन सा है, प्लस के अंदर आप अपना final result देख पा रहे हो, लेकिन cost cost साथ में आएगा, और sign sign साथ में आएगा, याद होगे, अगर आपको याद होगे, तो हम यहाँ पर अभी आगे बढ़ सकते हैं, और tan का discussion स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है, clear हो रहे हैं, तो हम यहाँ पर अगर tan का discussion स्टार्ट करना चाहरे हैं, तो यहर tan तो हमें बच्पन से बता हैं ना, कि tan theta क्या होता है, sign theta upon cost theta होता है, तो अगर को मुझसे tan of a plus b पूछेगा, तो मैं अभी भी वही सेम काम कर सकता हूँ, वो गलत नहीं है, tan of anything पूछो, that is always same as, sign of that thing, upon cost of that thing, और हमें अज़री इनके formula's पता है, आरिवसल में, तो इनको expand कर लेते हैं ना, अगर हम इनको expand कर लेंगे तो क्या होगा, आपके असमें ऐसा कुछ बनेगा है, यहाँ पे, sin a cos b, है ना, sin a cos b plus, cos a sin b, mix and match करके हमने यहाँ पे, बीश में plus के साब ने अपना formula open कर लिया, लेकिन cos of a plus b के case में, cos a cos b साथ में आता है, और sin a sin b साथ में आता है, लेकिन plus वाला formula है, तो बीश में minus आता है, plus वाला formula है, तो बीश में minus आता है, यह हम देख formula apply कर दिया, अब वैसे तो formula बन गया है हमारा, लेकिन अगर, देखो tan का question है, tan का formula है, तो कोशिश करना चाहिए कि tan के format में यह answer लिखा हुआ हो, अभी यह जो चीज है, यह tan के format में लिखी हुई नहीं है, ठीक है, so it can be converted into tan very easily, by dividing by cos a cos b, cos a into cos b, consider this as a single number, जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ है, cos a into cos b से, अगर में उपर और नीचे divide कर दूँगा, तो numerically value change नहीं होने वाली, numerator को भी divide कर दूँगा, denominator को भी divide कर दूँगा, इस value से, ठीक है, तो इस value से, इस ही को divide करूँगा, तो यहाँ पर तो 1 आएगा, और इस value से, अगर यहाँ पर division करूँगा, तो क्या हो जाएगा, sine A, sine B के नीचे, cos A, cos B, तो यह क्या बनेगा, tan A, tan B, sine के नीचे, cos A, sine के नीचे, cos A, तो यह tan A, यह tan B, ठीक है, आच्छो तो यहाँ पर नीचे क्या आएगा, 1 minus tan A, tan B, उपर फिर से यह बार सोचो, अगर नीचे, इसको में divide कर रहा हूँ, cos A, cos B से, इस term को अगर मैं, cos A, cos B से divide कर रहा हूँ, तो cos B तो सीधे सीधे cancel हो जाएगा, cos B तो उपर नीचे से cancel हो जाएगा, तो sine A के नीचे, cos A मतलब कितना हो गया, tan A हो गया, वैसे ही यहाँ पर सोचो, बचेगा tan B, और नीचे हमरे बास में आएगा, 1- tan A into tan B, clear, और अगर आपको यह formula आगया है, तो आज का जो आखरी formula हम करने वाले है, वो भी आपको बड़ी आसानी से करते आजाएगा, क्योंकि अभी तक हमने, यही तो किया है, अगर प्लस वाला formula पता है, तो माइनस वाला formula कैसे निकलता है, प्लस वाला अगर formula पता है, तो माइनस वाला formula निकालने के लिए, प्लस कही हमें यहाँ पर इस्तिमाल करना है, प्लस वाले formula का, तो tan A plus minus B में इसको लिख सकता हूँ, और 10 of A plus B का फॉर्म है यहाँ पर अपलाए करूँगा लेकिन B के प्लेस में माइनस भी बोलूँगा ठीक है तो क्या हो जाएंगे यहाँ पर 10 A plus 10 B upon 1 minus 10 A tan B 10 A tan B लेकिन जब भी B बोल रहा हूँ वहाँ पर लिखते समय माइनस भी लिख रहा हूँ यहाली बात ध्यान से देखने सरवच क्योंकि जो मेरी हाँ पर situation है उसके अंदर B के value minus B के परावा है और फिर से हमारे पास दिमांग में क्या आना चाहिए 10 minus theta कितना होगा है 10 of minus theta is actually minus of tan theta मदब यहां से भी basically जो है minus बाहर आएगा और यहां से भी minus आपका बाहर आएगा और ultimately आपको जो याद करना है वो कौन सा formula है ultimately you need to remember 10 of A minus B is tan A minus tan B upon 1 plus tan A tan B तो आपकी हाँ पर formula notebook अब बहुत तेज़ी से भरने वाली है okay make sure that you have one all right नेता आपके हाँ पर revision का जो time है बहुत जादा हो जाएगा हम यहाँ पर mathematics में revision जो है hardly दिन में 10-15 minutes करेंगे तो भी हमारे काम चल जाना चीज़ी और वो तब हो सकता है जब हमारे पास में formula notebook या फिर short notebook short notes हमारे पास में गर ready हो तो because most of the time we want to spend our time on practice है ना तो हम बार बार यह नहीं देखना चारे कि यह formula क्या था है नहीं अफिर यह कैसे आया था यह बार देखो और फिर उसी formula को बार बार देखके practice करो तो हमें याद हो जाता है ठीक है so 10 of a minus b is 10 a minus 10 b upon 1 plus 10 a 10 b तो अब यह बार देख सकते हैं कि 10 of a plus b के formula में उपर plus है और उपर plus है और नीचे उसका opposite मतलब minus है ठीक है और a minus b के formula में उपर minus है और नीचे उसका opposite मतलब plus है यह सारी बात में इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि इस तरह से आप याद रख सकते हो इन चीज़ों को ठीक है आप अगर यह 6 formula याद रख लोगे तो आपको और formula की ज़रूरत नहीं है लेकिन बुक्स में आपको court of a plus b और court of a minus b भी मिलेगा लेकिन मेरे ख्याल से आप questions को तब भी tan की मदद से solve कर पाऊगे ठीक है हम जैसे कि आच के लेक्षर में करने वाले tan वाला court वाले question करेंगे जिसके निदर court के formula की ज़रूत नहीं पड़ेगी है problem statement generate किया था हो किया था कि हमें 75 degree जैसे angles का भी trigonometric ratios का value बताते नहीं आ रहा है तो अगर मैं आप सो पूछू हूँ अब कि क्या मुझे आप बता सकते हो कि what is the value of sign of 75 degrees तो हम अब answer confidently बता सकते हैं ठीक है because I now know कि sign of a plus b कितना होता है ठीक है उसके मदद से में यहाँ पर sign of 75 degree भी बता दूंगा sign of 75 degree क्योंकि मैं visualize कैसे करूंगा मैं visualize करूंगे हाँ यहाँ पर sign of 45 degree plus 30 degree 45 degree plus 30 degree ठीक है और अब मैं अपना फॉर्म अगर याद करके यहाँ पर apply करूं तो मेरा फॉर्मला क्या होता है है ना सारे बच्चे अपने नोडूंग में देखते जाएं sign a cos b sign a cos b plus cos a sin b ठीक है sign a cos b plus cos a sin b sign a cos b plus cos a sin b ठीक है और यह हमारा formula रेडी हो गया अब इसके दर value जी तो substitute करनी है good thing is कि यह angle 75 degree इतना अच्छा है कि वो दो standard angles की मदद से बना हुआ है इसलिए हमें यहां पर final formula apply करके benefit मिल रहा है यहां पर आएगा आपका समें 1 by root 2 उसके साथ में आएगा आपका समें root 3 by 2 उसके साथ में आएगा यहां पर आपका समें 1 by root 2 और यहां पर आएगा 1 by 2 ठीक है तो कितना हो जाएक है total 2 root 2 तो आपका LCM है उपर root 3 और 1 addition में आएगा root 3 plus 1 upon 2 root 2 this is the value this is the value of sine of 75 degrees ठीक है और ऐसे ही अगर मैं आपसे बोलता हूँ कि आप मुझे अब बताओ कि cost of 75 degree का value कितना होगा ठीक है cost of 75 degree कितना होगा तो हम यहाँ पे cost of a plus b का formula apply कर सकते हैं ठीक है तो cost of a plus b apply करने के लिए फिर से आप imagine क्या करोगे 45 degrees plus 30 degrees लेकिन cost of a plus b का formula ध्यान से लगाना सारे बच्चे cost of a plus b का जब हम formula apply करेंगे तो बीचवे minus sign आता है cost के case में plus वाले formula का answer में minus आता है ठीक है तो formula क्या है cost cost साथ में sin sin साथ में ठीक है so cost 45 degree into cost 30 degree minus sin 45 degree and sin of 30 degrees ठीक है clear तो यहाँ पे value सब्सुट करते हैं values अगर मैं सब्सुट करोगा तो मेरे पास में क्या आ जाएगा यहाँ पे 1 by root 2 आएगा यहाँ पे अभी cost 30 मतलब root 3 by 2 आएगा और यहाँ पे 1 by root 2 आएगा और sin 30 मतलब 1 by 2 आएगा तो आपका almost similar सा expression बना लेकिन वे थे minus sin एक बार देखो यहाँ पे root 3 minus 1 upon 2 root 2 is the final answer that we want to remember yes root 3 minus 1 upon 2 root 2 is the answer that we want to remember for cost of 75 degrees yes हाँ जी तो आपके बसमें अगर यह भी point clear हो गया है तो 1075 तो मेरी ख्याल से आप बता ही दोंगो सारे बच्चे 1075 का भेल divide करना है बस 1075 तो बहुत ही जो है आसान है समझना 10 of 75 इसको मैं अलग से calculate नहीं कर रहा हूँ हाला कि कर सकते हो लेकिन अलग से calculate करने की जरूत नहीं में यह कहना चाला हूँ है ना हम यहाँ पर बेसिकली इन दोंगो डिवाइड कर देंगे तो क्या होगा टू रूट टू टू रूट टू कैंसल हो जाएगा और आपका आंसल आएगा रूट थ्री प्लस वन अपोन रूट थ्री माइनस नहीं इसको फर्दर जो है रैशनलाइस कर सकते हूँ अदर्वाइस ऐसे भी अगर याद रखने साथ हो तो ऐसे भी याद कर लो कोई दिकत नहीं रैशनलाइस करो कि तो क्या करना पड़ेगा रूट थ्री प्लस वन उपन नेचे मल्लिप्लाइ करना पड़ेगा और यह एंसर विल भी आएगा इस टू प्लस रूट थ्री रैशनलाइस करके देख लेना एक पर सारे बच्छे आप या तो इसको ऐसे याद कर लो रेशो के टमस में या फिर आप टू प्लस रूट थ्र a any फिथे ईंड इसकिए पलता आ जा सकता है यह सिफ्टिन डिए अब यहां पर बताना चाहत थे कि वा इस साइन ओफ फिफ्टीन दिग्रीज तो आप यहां पर अभी बता सकते हों यूजिंग साइन ओफ 45 डिग्री माइनस 30 डिग्रीज ठीक है ओविएसली दिस वन वे टू गो अहेड माइनस वाला फॉर्म यहां पर इस्तमाल कर सकते हमारा आंसर आ जाएगा लेकिन और भी एक अमे 90 माइनस 75 है क्या एक बार देखना 90 और 75 का सब्ट्राक्शन कितना होता है 15 होता है 90 और 75 का सब्ट्राक्शन 15 होता है ठीक है तो आप इसको इंसेट आफ गोईंग थू दे compound angle का root आप allied angle का root भी पकड़ सकते हो और sin of 90 माइनस थीटा कितना होता है cos theta होता है तो यह तो cos 75 डिगरी के ही बराबर है आपका जो साइन 15 का value है value wise वो cos 75 के ही बराबर है और cos 75 का value हमने अल्री निकाला हो है तो हमारी महनत बजगे root 3 माइनस 1 upon 2 root 2 इसका answer होना चाहिए ठीक ह और उसी logic से आप यहाँ पर next दोनों answer भी बता सकते हों ठीक है next answer आपका क्या होना चाहिए for cos of 15 degrees cos of 15 degrees basically आप बोलोगे कि यह तो cos of 90-75 है which will make it equal to sin of 75 degrees which is equal to root 3 plus 1 upon 2 root 2 और अगर आपको बताना ही यहाँ पर 10 15 degrees तो आप इंदोनों को divide करते हो उन values को divide करते हो तो आपके उसमें finally answer आ जाएगा ठीक है so let us do that as well कि 10 of 15 degrees कितना होना चाहिए यह हो जाएगा आपका sign of 15 degrees upon cos of 15 degrees जिसके हम दें पिछली बार भी किया था तो divide करके आप minus sign उपर आ जागा root 3 minus 1 upon root 3 plus 1 ठीक है clear हो गया सारे बच्चों को values यह सारी values भी आपको याद करनी है ट्रिग्नोमेट्री के अंदर याद करने के लिए हमारे पास में फॉर्मेज है है इंपोर्टन रिजल्ट्स है और वैल्यूज है ठीक है आपको यह सारी चीज़े याद होना चाहिए अदर्वाइस आपको यहाद कोशन करने में कही ने कहीं दिक्कत फेस करनी पड़ सकती ह है ठीक है ठीक है क्लियर हो गया चलो तो विद दैट आइट आइगेस विए दन विद्ध थियूरी ओफ टोड़ी लेक्चर तो विए नाओ स्टार्ट ओफ विद्ध कुश्चन्स है और दो इंपोर्टन एंगल्स अफ फॉर्दर हमारे नोन एंगल्स में काउंट कर लिए ह हमें अभी तर पॉन से नोन एंगल्स के वैल्यू पता है 0 30 45 60 90 और उनकी मदद से बनने वाले जो बाकि अलाइट अइंगल्स है वो सब पता है जैसेकि वन ट्वेंटी डिगरी पता है वन फिफ्टी डिगरी पता है लेकिन अब यह भी हमें पता चल गए 75 डिगरी भी पता मतलब अलाइड एंगल के नॉलिज से आपको और भी बहुत सारे एंगल्स पता चल चुके हैं जैसे की 105 डिग्री कि आगर मैं आपसे बुचूंगा कि साइन ओफ 105 डिग्री का वैल्यू कितना होगा तक आप मुझे पता सकते हो साइन ओफ 105 डिग्री का वैल्यू साइन ओफ 105 का वैल्यू कितना होगा साइन ओफ 105 का वैल्यू होना जीए भी निटी फ्लस बिटी डिग्री cath. और साइन साइन ओफ 90 प्लस थीटा कितना होता है कॉस थीटा के बरावर मतलब कॉस फीटीन निटा के बरावर उसका अंजर आए mm ठीक है, so sin of 105 is this, root 3 plus 1 upon 2 root 2, ठीक है, clear हो रहा है, 60 plus 45, हाँ, ये भी अच्छा थोट है आपका, लेकिन रुत्विक मेरे दिमाग में ये नहीं था, जब मैं आपको ये बताना चाहरा था, बट आपने अच्छा सोचा, रुत्विक है से यहाँ पर 105 आप पूछे हो, मैंने सोचा कि 60 plus 45 कर लेते हैं, that is also good, but I wanted you to think about 90 plus 15, हैना क्योंकि allied angle की बतर से जट से हमारा answer यहाँ पर बनता है, ठीक है, आगर आप compound angles, वह तो कहना हो, देखो इसका answer compound angle से भी निकल सकता था, लेकिन हमने allied angle का root क्यों prefer किया, क्योंकि इसे जट से answer निकलता है, ठीक है, all right चलो, तो यहा आपके questions की लड़ी लगाता है, एक के बाद एक बहुत सारे question करना है हम यहाँ पर, पहला सवाल आपके screen के उपर, आज का आ चुका है, try करने सारे बच्चे, okay make a video on tough questions of trigonometry, हाँ, बिल्कुल बनेगा वीडियो, आपके जो JPP sessions होंगे, उसके दर आपको और भी बहुत सारे questions करने के लिए मिलने वाले है, ठीक है, लेकिन trigonometer में आपको सही बताता हूँ, trigonometer में कोई end नहीं है, ठीक है, you can even solve thousand questions, and still you can feel किया है, जो आपके बास में 1001 एक क्या करना है, ठीक है, trigonometer is that kind of thing, लेकिन इसलिए हमें यहाँ पर जोई जितनी practice करने का मौका मिल रहा है, when the topic is ongoing, हमने उतनी ज्यादा practice करने में चाहिए, ठीक है, all right, B, यहाँ पर बच्चे answer बतारे है, बहुत बढ़ी है, इसका answer B होना चाहिए, क्योंकि यह आपको पहला स आपको compress करना है, ठीक है, that is the reason कि यह सवाल वैसे अच्छा है, ठीक है, आप यहाँ पर सोचो कि आपके पास में यह alpha plus beta, alpha plus beta भी कोई तो एक angle होगा, so let us assume alpha plus beta थोड़ी देर के लिए capital A के बराबर है, ठीक है, और alpha minus beta भी कोई तो एक angle होगा, so मान लेते हैं थोड़ी देर के alpha minus beta आपका B के बराबर है, ठीक है, with that idea, अगर मैं अब अपने required expression को लिखूंगा भर, तो मुझे पता चल जाएगा कि यह क्या पूछ रहा है, अभी ऐसा लग रहा है कि यह तो open करके कि कितने मुश्किल हो जाएंगी चीज़े, open करना ही नहीं यह इस question में, ठीक है, आप यह minus beta मतलब यहाँ पर मुझे लिखना पड़ेगा, sin B, चमका, तो अब यह तो formula यह है, यह sin A cos B plus cos A sin B, तो यह क्या हो जाएगा, यह तो आपका sin A plus B का formula है, लेकिन अगर आप यहाँ से A plus B calculate करोगे तो A plus B कितना है, दोनों equations को add करोगे तो beta beta cancer हो जाएगा और आपका A plus B का value actually 2 alpha के बराबर है, तो आप यहाँ पर अगर alpha beta में replace करना चाहा देगो capital A capital B को, तो वो 2 alpha create हो रहा है, A plus B का value, ठीक है, तो उसको यहाँ पर substitute करो, और आपका answer यहाँ पर B mark करो, sin of 2 alpha, clear हुआ, question आसान था, लेकिन सोचने का तरीका अच्छा है, ठीक है, और एक सवाल करते, next question is this यहाँ पर क्या answer आना चाहिए, और राइट, ट्राइक करने सारे बच्छे, टोटल कितने lectures है, टोटल lectures कम से कम 10 है, कम से कम 10 लेक्षर तो हमें लगना चाहिए, हैं पर ट्रिक्नोमेटरी पूरी तरह से अपर समझने में, और ज्यादा भी लगता है, एक बार में देख लग सकते हैं, यह जो आपका सवाल है, फिर से यहाँ पर आपको जैसे इसके पहले वाले question में, reverse direction में सोचा, वैसे इस question में भी reverse direction में जाना, चाहिए हमने, यह तो बहुत ही clear हो रहा है, क्योंकि हमें जो question दिया है, जो हम यहाँ पर expression दिया है, वो बड़ा है, और यहाँ प something है, caught of something है, tan of something है, तो हम यहाँ पर एक single trigonometric ratio में, अपने expression को compress करके बताना है, ठीक है, तो अगर आपको compression आसान नहीं लग रहा, what you can do is, you can expand each and every option, ठीक है, लेकर I would not suggest that, let us try to look at this expression, जहाँ पर, हमें यह तो समझ में आ रहा है, क्यार यह जो sign or cost में दिया हुआ है, इसके through tan यह caught तक जाना थोड़ा सा मुश्किल होगा, हैना compare करना थोड़ा सा मुश्किल होगा, let us convert this expression in terms of tan, first of all, ठीक है, तो में क्या सुझेस कर रहा हूँ, कि आप numerator और denominator को cos theta से divide कर दो, अगर आप cos theta से divide कर दो, कि numerator और denominator को तो आप यहाँ पे numerically कोई change नहीं कर रहे हूँ, ठीक है, अब इस expression में, क्या आप यह देख पा रहे हूँ, कि आपका जो tan pi by 4 होता है, मतलब tan of 45 degree, वो actually 1 की बरावर होता है, so if I convert this 1 into tan of pi by 4, तो किसी ने बुरा नहीं मानना चाहिए, और आपके साथ में हाँपे theta तो है, और denominator में आपके साथ में 1 minus tan theta है, उसके साथ में अगर मैं 1 multiply क कर दिया tan pi by 4 से, और यहाँ पर मैंने extra tan pi by 4 multiply कर दिया, मतलब मैंने 1 multiply कर दिया, क्या फर्क पड़ रहा है, लेकिन इससे अच्छा क्या हो गया, अच्छा इससे यह हो गया, कि यहाँ पर मुझे फिर से अपना formula जैसा expression नजर आ रहा है, ठीक है, again and again, I cannot emphasize it enough, लेकिन आप समझ क्या आपको कुछ चमके गई नहीं, कि यह क्या हो गया, sin a cos b plus cos a sin b, किसी ने आपको यहाँ पर आपने दोस ने cheating करवा दी, कि इसमें यह कर ले answer आ जाएगा, अब आप यहाँ पर पहुझ गया, तब भी आपको समझ में नहीं आ रहे कि answer क्या, ठीक है, तो 4 में तो पहले आ ठीक है, और यहाँ आप यहाँ पर कुछ step करने के बाद भी final answer में लिख पाऊगे, similarly हम already अपने final step ते पहुझ चुके है, यहाँ पर आपको बसी देखना है कि यह तो tan a plus tan b upon 1 minus tan a tan b का expression, मतले पर tan of a plus b का formula होना चीए, जहाँ पर आपका a है pi by 4 और b है आपका theta, तो यह आप आगे बढ़ते हैं हाँ आपर, next question की तरफ, next is this, again an interesting problem, अगर आपको दिया हुआ है कि a plus b का value pi by 4 के बराबर है, तो आपको 1 plus tan a into 1 plus tan b solve करके बताना है, आपको 1 plus tan a into 1 plus tan b solve करके बताना है, try करें सर बचे, yes, how to know which step we should do, yes, that will come only with practice, that will come only with practice, this is just this beginning, ठीक है, यह हमारा केवल beginning है, तो अगर आपको अभी एकदम से click नहीं भी कर रहा है, परेशान मत होना, है न, सीखने की कोशिश करो कि अच्छा, ऐसे, ऐसे भी basically for me का application हो सकता है, for me का सबसे basic application हमने कहां पर देखा, जह हम sign 75 का value find कर रह कर रहें, ठीक है, वैसे यहाँ पर आप सोचना है हमें कि यहाँ में कैसे इस expression को simplify कर सकता हूँ, one thing that you all can imagine is, कि यहाँ आपका यहाँ पर जो है, ए और बी का कोई specific value लेके भी answer निकाला जा सकता है, अगर कोई बच्चे यहाँ पर shortcut में interested हैं, तो वो यहाँ पर इस question में apply कर सक उसके अंदर a और b unknown values है, हमें जो यहाँ पर value निकालनी है, उसके अंदर a और b unknown values है, ठीक है, जिन में relation है, no doubt, कि a plus b is equal to 5 by 4, यह relation लाक सितिया है, लेकिन exactly कितना है हमें पता नहीं है, लेकिन तब भी हमें यहाँ पर finally जो outcome है, वो दिखाई दे रहा है, हमें इन में से कोई यह cancer select करना है, क्योंकि हमें इन में से कोई यह cancer select करना है, तो it is for sure कि a और b cancel cancel हो जाएंगे साथ, कुछ तो cancel cancel हो जाएगा, तब यह constant answer आएगा, ठीक है, तो अगर cancel हो ही रहे है, तो उनकी कोई specific value भी ले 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 तो कोई क्या फरक पड़ रहा है, ठीक है, so in this question that's why I can also suggest कि यहाँ पर आपने, जो इस shortcut एक बार सोचना चाहिए, यहाँ पर हम shortcut क्या सोच सकते हैं, कि हम a का value 0 ले ले लेते हैं, b का value 45 degree हो जाएगा, अगर a का value 0 कर दोगे तो यह अलब bracket 1 हो जाएगा, और अगर b का value आप 45 degree करते हो तो यह अलब bracket 2 हो जाएगा, और आपका answer orally b निकल जाएगा, ठीक है, तो shortcut through इसका answer तो b निकल रहा है, लेकिन एक बार actual method भी हाँ पर देख लेते हैं, actual method is also not that difficult, मैं यहाँ पर इस relation का इस्तिमाल कर लूगा, ठीक है, यह जो आपका relation है, यह क्या बोल रहा है, कि आपका a plus b pi by 4 के पराबर है, मतलब b जो है, वो आपका pi by 4 minus a स replace किया जा सकता है, बास वन में आरी, b को में replace कर सकता हूँ, now I can actually use the same expression जिसकी मुझे value निकालनी है, ठीक है, मुझे किसकी value निकालनी है, मुझे निकालना है tan, 1 plus tan a into 1 plus tan b, 1 plus tan a into 1 plus tan b, ठीक है, आप यहाँ पर a तो रहने देते हैं, वैसे के वैसे, लेकिन b को replace कर देते है, करते हैं, देखते हैं क्या हो रहा है, ठीक है, तो यह हो जाएगा हमारे पास में 1 plus tan a into 1 plus tan of pi by 4 minus a, ठीक है, अब यहाँ पर में अपना formula लगा सकता हूँ, tan of a minus b का, है ना, हमारे पास में अभी और कोई expression ऐसा अच्छा generate हुआ नहीं, apart from this, where I can expand formula of tan of a minus b, है ना, this minus that का formula में open करना चाह रहा हूँ, ठीक है, तो 1 plus tan a के साथ में क्या आएगा, multiplication में, यहाँ पर आएगा आपका इसमें 1 plus, इसको open करते हैं, tan a minus tan b के फॉर्ड में से, so tan of this, minus tan of this, तो tan of this मतलब 1, tan of pi by 4 मतलब 1, minus tan of this, मतलब tan of a, tan a minus tan b upon 1 plus tan a tan b, तो आपका यह expression ready हो गया, एक बार LCM लोग tan a के साथ में आपको इहाँ पे, LCM में 1 plus tan a, plus 1 minus tan a बनते वी दिखाए, और denominator में तो आपका इसमें 1 plus tan a आए गई, तो यह जो आपका denominator आपने LCM से create किया है, यह इस bracket से cancel हो जाएगा, tan a, tan a आपका इहाँ पे cancel हो रहा है, और यह दोनों मिलके आपका इहाँ पे दो answer generate कर रह है, ठीक है, दोनों जगे 1 को tan a plus b से substitute कर दें तो, दोनों जगे अगर tan a plus b से substitute कर दें तो लेकिन होगा क्या होसने, है न हमें simplify करना है, और जातों complicate नहीं करना है, ठीक है, तो हाँ, तो यहाँ पर इसका मतर और थोड़ी practice लगेगी हमें, right, मुकुंद is suggesting कि यहाँ पर जो ह यह उल्टा मत करो, हाँ, हम यहाँ पर अंशिका की बाद भी मान सकते हैं, अंशिका इस से हैं कि सर यहाँ पर a plus b की value by by 4 के बराबर दोनों साइट tan लेलो, दोनों साइट tan लेकि भी आप यहाँ पर factorization का method use कर सकते हो, ठीक है, लेकिन तब भी मुझे लगता है कि यह तब भ यहाँ पर इसको उपन करके factorize अभी करने के बारे में सोच सकते हो, ठीक है, बट इसके अंदर factorization सोचना, है ना, factorization करके पहली बात तो यह बन जाएगा, और equal to 2 बन जाएगा, यह सोचना पड़ेगा आपको, उससे बेटर ही कि जो DIY उसके अंदर value डालना start करो, ठीक है, जो DIY उसके अंदर डाल दो value, cut pit आके आपके पास में answer आ चुका है, ठीक है, all right, great, बहुत बढ़िया बात है, पर अच्छा थोट है, यह भी अच्छा थोट है, इसमें कोई गलत बात नहीं है, हम 10 के questions में ऐसा कई बार करने वाले आगे चलके, लेकिन इस question में हम इसको let go कर रहे इस method को, let us move on to a question जहां पर आपसे cot of a plus b पूछा गया है, try करें सारे बच्छे, formula अगर मैंने आपको नहीं बताया है, अगर मैंने आपको formula नहीं बताया है, तो अभी क्या आप इसका answer निकाल को बता सकते हो, Yes, Sagar is saying, a is equal to b is equal to pi by 8 ले लो, pi by 8 अभी मैंने सिखाया नहीं, अभी आगे आने वाले lectures में हम जो है पहले, multiple, some multiple angles, formulas पढ़े पढ़ेंगे, तब आपकी method यहां पर लगाई जा सकती है, but why do you think कि वो आसान पढ़ेगा, Why do you think कि pi by 8, pi by 8 लेना उस question में आसान पढ़ेगा, no, 0 और pi by 4 से simple क्या हो सकता है, 0 और pi by 4 से simple नहीं है वो, shortcut अगर use करना है तो values हम ऐसी use करें जो वाकिए आसान है, ठीक है, All right, From where you can get 3.0 whole year lecture planner, यह वो अभी बेटा हमने share किया नहीं, लेकिन आपको दिखा दिया था, अगर आप देखना चाहते हो, तो हमारा जो induction session ने शायद, induction session में share किया था, नी, launch में share किया था, है न, दो session किया थे हमने, किसी एक में हमने, planner आपको पुरा बता दिया था, ठीक है, share करना है, हो थोड़ा सा, ओके, लेकिन जो आपको यहाँ पर प्लान है, है न, वो बहुती need है, बहुती clean है, यहाँ पर आपके जो है, छे के छे दिन educators आएंगे, session लेंगे, आपके यहाँ पर session की duration बढ़ा दिये गए है, ताकि आपको एक दिन के अंदर ही काफी अच्छा, जो है, आइडिया लग जाए अपने topic के बारे में, ठीक है, all these things are taken into consideration, all right, so, tan a plus tan b का value यहाँ पर p के बराबर दिया है, और cot a plus cot b का value यहाँ पर q के बराबर दिया है, और मुझे cot of a plus b find करना है, अगर मुझे cot of a plus b find करना है, तो मुझे बताऊ की cot तो tan का reciprocal होता है, तो अगर मुझे cot of a plus b find करना है, और मुझे अगर fourma नहीं याद करना है, मुझे मुझे तो याद ही नहीं करना है, तो में क्या अपना काम चला सकता हूं क्या तब भी याद करो कि तो बहुत ही बढ़ी हा बात है देखो उस केस में ता आप यहां पर डिरेकल करना स्टार्ट कर सकते हैं लेकिन मुझे याद नहीं करना है मुझे for a plus b जो है पता है कि यह reciprocal होता है तो यह 1 upon tan of a plus b है और tan of a plus b का formula में है पर open कर सकता हूं तो tan of a plus b का cool ने जब बहुत उपन करों प्यकित आएगा tan a plus tan b tan a plus tan b upon one minus tan a tan b तो denominator का जो अपन है, वो उपर चला जाएगा, तो 1- tan a tan b, आप इसको directly ऐसा भी सोचते थे, कि tan of a plus b के form ले का उल्टा करना है, tan of a plus b के form ले का उल्टा करना है, तो आपके ऐसमें as much expression create हो रहा है, तो basically जो मुझे यहापर expression find करना है, जो मुझे यहापर value find करना है, it can be calculated, करके देखनी पड़ेगी, that is also very easy, now what I am suggesting is, कि आपका पूरा question ही, अगर tan में change हो जगा है, तो इसको भी tan में change करो, ठीक है, तो हमारे पास में cot a का मतलब होता है, 1 upon tan, और cot b का मतलब हो जाएगा 1 upon tan b, और उसके साथ में आजाएगा q, ठीक है, अगर आप यहापर LCM लेते हो, तो क्या होगा, आपके असमेहापर बनेगा tan b tan a, मतलब tan a plus tan b numerator में, और मीचे आजाएगा आपका tan a into tan b, जिसकी value basically मुझे find करनी है, और right inside में q लिखा होगा है, अब interestingly tan a plus tan b तो आपको गिवन ही है, तो अगर आप यहापर इसको उपर और इसको नीचे करते हो, तो आपको tan a into tan b अब मिल चुका है, tan a into tan b आपका कितना हो जाएगा, p upon q के बराबर हो जाएगा, p upon q के बराबर आपका multiplication का answer आइंसर आगया है, उसको यहाँ पर डालो, और आपका जो यहाँ पर sum का value ही हो, तो दिया है होगा है, तो उसको भी यहाँ पर इस्तिमाल करो, therefore हमारा answer क्या हो जाएगा, therefore cot of a plus b बनन आइंसर आगया, q minus p upon p q, q minus p upon p q, q minus p upon p q becomes our correct answer, चमक गया, है न, बहुत बढ़ी है, तो हमें हाँ पर अगर कभी doubt होता है, कि cot जरूरी है या नहीं, ठीक है, ओके, पाई बाई एट का वैल्यू आपको root 2 minus 1 directly मानू है, ठीक है, अगर आप एक class आगे चल रहे हो अभी, ठीक है, और एक नहीं, दो class आगे चल रहे हो, ठीक है, और उसके आप में उस तरह की method हम discuss कर पाते हैं, अल्रैट, let us move on to our next question, मुझे English, sir, बच्छा बोल रहा है कि उसको English नहीं आता है, यह आपको, अगर हिंदी मीडियम वाली classes चाहिए, ठीक है, ठीक है, देन, आनक हैड में जहीं पर थोड़ा सा मुश्किल हो, क्योंकि we educators are not that trained enough, है न, we have not learned the concepts in हिंदी, actually है, मतलब यहाँ पर आपके जो language होती है, उसके अंदर बड़े हिंदी वाले word मुश्किल होता है, वैसे हम अगर कर लेंगे तो हो जाएगा, लेकिन उसके लिए अलग से, जो है, कुछ समय हमें अलग से निकालना पड़ेगा, जहाँ पर हम class class नहीं ले रहे हैं, वहाँ प कभी तो करेंगे लेकिन, कभी तो करेंगे ताकि दोनों ही group of students को फायदा हो जाए, अभी तो नहीं कर पाएंगे लेकिन, है न, अभी अभी अगर आपको English में दिक्क्त आ रही है, यह सब समझ में नहीं आएगा फिर आपको शाएध, तो या तो हम हिंदी सीख लें या फिर आप English सीख लो, है न, and I am suggesting कि आप English सीख लो is a better option, क्योंकि आप जब यहाँ पर जैसे अगर exam तो आपका Hindi में हो जाएगा, J.E. का, लेकिन आप जब actually I.T. में जाओगे न, तो actually I.T. में ऐसे दो अलग लग बैचेस थोड़ी मिलेंगे आपको, कि यहाँ पर जो है केवल No things, not that कि हम यहाँ पर हिंदी हमारी राष्ट की भाषा है, राष्ट की भाषा है, लेकिन हम यहाँ पर English को वेटेज दे रहे हैं, ऐसा नहीं है, mostly क्योंकि इस्तमाल होती है, तो हमें पता होना चाहिए, ठीक है, All right, क्या answer आए, B answer आए, आच्छा, तो यहाँ पर B answer आपका correct लग रहा है, बहुत ही बढ़िया, दो step का सवाल है, यहाँ पर मुझे बताओ कि इस सवाल के अंदर आपको कुछ peculiar सी चीज़े दिख रही हैं क्या, इस सवाल के अंदर हमें peculiar से numbers दिखाई दे रहे हैं, otherwise यहाँ पर starting point आपको बहुत मुझे पड़ेगा, ठीक है, मुझे बताओ कि क्या आप यह देख पा रहे हो, कि यहाँ पर 70 degrees, 20 degrees और 50 degrees exist कर रहे हैं, और क्या 70 जो है वो 20 प्लस 50 भी होता है, तो 70 जो है आपका वो 20 प्लस 50 के बराबर होता है, ठीक है, और रहेट तो इसके पहले जैसे सारे बच्चों हूँ, यहाँ पर यह बात पकड़ना जरूरी है, जैसे कई बार बच्चों पूछते कि यह starting point हमें कैसे पता चलेगी, तो हम यहाँ पर classless station में usually सारे अलग-अलग type के questions लेते हैं, ठीक है, आपको यहाँ पर पहली बार में classless station करते समया, अगर यह सारी बात such questions, such questions in your reference book, या फिर practice book, तो आपको यहाँ पर तकलीफ नहीं होगी, and you will feel confident कि हाँ यह रभ मुझे सोचते आ रहा है, ठीक है, पहली बार में सोचते आ नहीं आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, दूसरी बार में सोचते आ जाना जीए, ओर यहाँ तो आभी हमारा main idea क्या है, कि हम यहाँ पर tan of a plus b का expansion का इस्तेमाल करेंगे, tan of a plus b का form मा इस्तेमाल करेंगे, कितना होता है वो, वोता है tan a plus tan b upon one minus tan a into tan b, clear, यह हमारा expansion हो गया, cross multiply अगर मैं कर रहा हो, तो मेरे पास में क्या बनेगा, एक बार देखना सारे बैचे, काफी यहाँ पर जो है, अच्छा result बन tan 50 and tan 70, तीनों चीज़े आ जाएंगे इसके अंदर, दिखां, यहाँ पर already 20 और 50 था, 70 multiply कर दिया, तो यहाँ पर tan 70 भी आ गया है, और right hand side में numerator में क्या बचेगा, right hand side में आपका उसमें tan 20 plus tan 50 बचने वाला है, now एक यहाँ पर आपको जो फिर से ठीकलियर सी चीज नोटिस कर पड़ेगी कि 20 and 70 जो है, वो आपस में complimentary है, 20 and 70 क्योंकि आपस में complimentary है, तो आपका जो tan 70 है, वो actually cot of 20 के बराबर है, और cot of 20 मतलब भी हो जाएगा reciprocal of tan 20 और इसलिए आपस में cancel हो जाएंगे multiply करने पर, जैसे कि आपका यहाँ पर tan of 30 और cot of 60 cancel हो जाएंगे, tan of 30 और cot of 60 जैसे ही हाँ पर cancel हो जाएंगे, वैसे ही tan of 20 and tan of 70 आपके cancel हो जाएंगे, because of complimentary angles या फिर allied angles का concept जो हमने last class में सीखा, tan 70 can be converted into cot 20, cot 20 is reciprocal of tan 20, so these will cancel out, और आपका आपस में आप यहाँ पर बचा है tan 70 minus tan 50, so tan 50 को आप ले जा सकते हो right hand side में, ताकि आपका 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 tan of 20 degrees, plus 2 times of tan of 50 degrees, clear, 2 times of tan of 50 degrees, और मेरे खाल से यह जो multiplier है, यही आपको find करना था, 10 20 plus k times of tan of 50 degrees, clear, all right, चलो, आगे बढ़ते हैं यहाँ पर, let us do one more question, ग्याले सवाल में क्या करने का सोच रहे हैं बच्चे, try it out, Sir, are you from Bangalore, I am not from Bangalore, but I am in Bangalore, आपने 10 20 को left hand side में ले लिया, और फिर आपने एक्सपांड किया, 20 को left hand side में ले लिया, और फिर, हाँ चले लिए, आपको minus ओला formula लगाने की जरूत पड़ी होगी, यहाँ पर मैंने plus ओला formula इस्तमाल किया, ठीक है, यह काफी अच्छा सवाल है, आपका जो सवाल है, यह फिर से, इसके अंदर जो हमने पहले question में किया था आज, वैसा कुछ अगर आप सोचोगे तो आपको बड़ा benefit मिलने वाला है, ठीक है, अगर आपने वाकई जो है, उस question से कुछ सीखा है, तो आपको यह वाला सवाल करते आज आएगा, ठीक है, क्या सीखा था हमने, कि alpha plus beta को आप capital A बोल सकते हो, और alpha minus beta को आप capital B बोल सकते हो, ठीक है, बिल्कुल similar concept पर based यह question है, ठीक है, और इसका बड़ा भाई, इसके बाद में हम फिर से solve करने हो ले हैं, ठीक है, alpha plus beta को थोड़ी देर के लिए अगर मैं capital A बोलता हूँ, और alpha minus beta को अगर मैं थोड़ी देर के लिए capital B बोलता हूँ, then I can literally change my question in terms of capital A and capital B, instead of small alpha, small beta, मैं यहाँ पर क्या कर सकता हूँ, अपने पूरे सवाल को ही change कर सकता हूँ, देखो अभी यहाँ पर एके करके पूरे सवाल को ही change कर लूँगा, मैं, मुझे यहाँ पर दिया हुआ है cos of alpha plus beta कितना है, भई, alpha plus beta पहली बात तो A के बराबर है, मतलब मुझे दिया हुआ है कि cos of A कितना है, cos of A का value मुझे दिया है 4 by 5 के बराबर, ठीक है, और वैसे ही मुझे next information दिये कि sin of alpha minus beta कितना है, मतलब basically मुझे क्या दिया है, तो उसकी value find कर सकते हैं, ठीक है, क्या आपको यहाँ पर छोटा सा triangle दिखाए दे गया है अगर आपके उसमें cos A की value दी हुई है, तो क्या आप एक right angle triangle की मदद से जल्दी से बता सकते हूँ, यह अगर आपका 4 है, यह आपका 5 है, तो फिर right angle triangle में आपकी जो perpendicular है, वो कितनी हो जाएगी, 3 के परापर हो जाएगी, and using this, we can actually find other two values also, हम यहाँ पर sin A और tan A find कर सकते हैं, particularly sin A की value यहाँ पर कितनी हैं आपकी, sin A की value आपकी 3 upon 5 के परापर, ठीक है, और वैसे ही आप यहाँ पर ध्यान से देखू, कि आपका base कितना होना चाहिए, 12 के परापर होना चाहिए, तो आपको अगर यहाँ पर sin B का value पता है, तो cos B का value इस triangle से कितना निकला है आपका, cos B का value आपका यहाँ पर 12 upon 13 निकला है, ठीक है, ओके, तो मतलब यह काफी अच्छा होगा question, मैं यहाँ पर alpha, beta में deal ही नहीं कर रहा हूँ, मैं यहाँ पर A और B में deal कर रहा हूँ, तो A और B में मुझे अगर और भी value साहिए होंगी, तो मैं ऐसे निकाल सकता हूँ, मैं additionally यहाँ पर values निकाल सकता हूँ, लेकिन अब देखते हैं कि आपका actual question क्या था, आपका actual question है कि 10 of 2 alpha कितना होना चाहिए, सो मुझे बताओ कि क्या आपको यहाँ पर कुछ दिख रहा है, अगर आपके समें एक equation है, alpha plus beta is equal to A की, एक equation है, alpha minus beta equal to A की, अगर मैं इन दुरों equations को add कर लेता हूँ, अगर मैं इन equations को add कर लेता हूँ, तो मेरे पास मैं 2 alpha ही तो बचेगा, सो 2 alpha इसका मतलब equivalent किसके है, capital A plus capital B के equivalent है, क्योंकि मैंने पूरा question ही capital A, capital B में change कर लिया है, है नम यहाँ पर मैंने values भी capital A, capital B की निकाली है, अगर मैंने question भी अगर change कर लिया है, तो फिर मुझे यहाँ पर मुड के पीछे देखनी की ज़रौत नहीं है, हम मैं यहाँ पर सीधे-सीधे tan 2 alpha की जगे tan of A plus B का value calculate करके बता दूँगा, और वही मेरा correct answer होना जीए, पंडा पकड में आया सर बचे को, ठीक है, यहाँ पर हमरा जो value है, यहाँ पर मुझे बताओ कि tan A का value कितना है, tan A का value आपका 3 upon 4 के बराबर हो जाएगा, और यहाँ पर बताओ कि tan B का value कितना है, तो tan B का value आपका 5 upon 12 के बराबर हो जाएगा, ठीक है, तो इन values को भी हाँ पर इस्तमाल कर लेते हैं, और हमरा answer को बताते हैं, तो tan A के place में मुझे डालना है 3 by 4, tan B के place में डालना है, मुझे 5 by 12 और नीचे, सेम चीज़ कर लेते हैं, 1 minus 3 by 4 into 5 by 12, ओके, और राइट, तो यहाँ पर आपका क्योंकि डिनाउमेटर के अंदर 12 into 14 आ रहा है, बेटर ही होगा कि LCM 12 लेने की बजाए, LCM हला कि इसका 12 आना चाहिए, हम यहाँ पर 48 ही कर लेते हैं, 48 कर लेते हैं ताकि ऊपर वाला LCM, ऊपर वाले का डिनाउमेटर और नीच आला की डिनाउमेटर कैंसल आउट हो जाए, आपको जैसे solve करना है, solve करो, अभी वैसे भी क्या है, calculation की बात बचीए बस, ठीक है, आप इस expression को simplify करोगे, आपका answer आपके सामने होगा, for sure, ठीक है, clear हो रहा है, question करने में time लग रहा है, हाँ, देखो, initially time लगएगा, for sure, initially आपको पता ही नहीं कि यहाँ पर आपका thought क्या होना चाहिए, कैसे approach करना चाहिए, आपको form में इस भी सोचते है, कि ज़रुत पढ़ रही होगी, कि यहाँ पर form में क्या था exactly, आपको हो सकता है कि पीछे, अपनी note book में देखना पढ़ रहा होगा, कि formula क्या है, ठीक है, तो इन सब वज़े से, आपको initially questions करने में time लगएगा, with time वो problem आपके solve हो जाने चाहिए, ठीक है, नई सौल होती है तो दिक्कत है, यहाँ पर देखो कि अगर मैं 48 यहाँ भी नीचे लाना चाहरा हो, तो यहाँ पर हम सीदे सीदे cross multiply वाला approach उस कर रहे है, तो वह जाएगा 36 plus 20 upon 48, और नीचे आजाएगा हमार पस में 48 minus 15 upon 48, तो 4848 तो कर दिया cancel, और यहाँ पर आपके उसमें उपर बचा है 56, नीचे बचा है आपके पास में 33, 56 upon 33 becomes our correct answer, 56 upon 33, C becomes our correct answer, ठीक है, पंड़ा पकड़ में आगया सरे बच्चे को, येस, बहुत बढ़िया, चलो तो मेरी खाल से अब आपको अगर अपना compound angle के उपर, थोड़ा confidence अगर आया है, इतने सारे सवाल करने के बाद में, ठीक है, then definitely we should have this problem, as homework question, ठीक है, फिर से, जैसे कि हमारे पिछली class का homework question काफी अच्छा था, उसके दिर आपके काफी सारे fundे, और misconception दूर हुए थे, वैसे ही, यह question भी आपका फिर से बहुत अच्छा है, ठीक है, इसको आप homework में solve करें, and I want everyone of you, to solve it, और answer comments में करते समय, बाकियों के answer से, आप manipulate मत होना, आपने जो सोचा, आपने जो किया, उसके basis पे आप यहाँ पर calculation करना, और मुझे यहाँ पर निकाल के बताना, कि sign c का value कितना होना चाहिए, ठीक है, alright, so I want everyone to try this, because अगर आप इसको try नहीं करोगे न, तो इसके अंदर जो एक important बात है न, एक ही important बात है वाज इसके अंदर, वो important बात आपको हो सकते हैं, कि आगे से याद ना रहे, लेकिन आप अगर गलती भी अगर कर दोगे न, दिखो आपने अगर पहली बार में सही कर दिया तो बहुती बड़ी बात है, लेकिन आपने अगर गलती भी करी, आपने अगर गलत आंसर भी रिपोर्ट के तो आपको lifetime याद रहेगा कि और मैंने कमेंड में गलत आंसर दिया था, ठीक है, और आपका, जो आपका कल का homework question था, उसके कई सारे बच्चों ने सही answer comment section में already दे दिये हैं, लेकिन बहुत सारे बच्चों ने गलत आंसर भी दिये हैं, लेकिन बिलकुल यहाँ पर डरने वाली बात नहीं है, आगर आपने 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 गलती करी है, तो आज जो आपको इहाँ पर पता चलेगा किया और जो गलतीया हमने करी है, वो क्यों करी है और उसके अंदर rectification क्या क्या चाहिए होते हैं, तो आपको यह बाते हमेशे के लिए याद हो जाएंगी, ठीक है, इसलिए हाँ पर कभी भी आपको जो homework question मिलता है, उसको weightage देके solve किया करो, ठीक है, और memories के लिए comment section में आप लिखा करो, कि आपने क्या answer actually खुद से calculate किया था, ठीक है, आपको हो सकता है कि 2 मैंने बाद आके लगए कि, और मैंने कैसी गलती करी थी उस समय, जब पहली बार मुझे concept सिखाए गया था, और अब मैं ऐसी गलती तो कभी करता ही नहीं हूँ, आपको एक growth definitely नजर आएगी ठीक है, तो देखते हैं यहाँ पर इस सवाल के अंदर आपका main idea क्या होना चाहिए था, आपके असमे triangle ABC है, अब यह अपने आपने एक information है, इन triangle ABC हमें अगर यहाँ पर discussion करना है, then हमें बच्च्पन से पता है, triangle के बार में एक important property, कि इसके तीनों angles का sum कितना होता है, 180 degrees के बराबर होता है, अगर हम यहाँ पर अपने radians में बात करें, तो 180 degrees क्योंकि πाई के बराबर है, तो मैं इस छोटी सी information से, एक equation generate कर सकता हूँ, कि A plus B plus C is equal to pi, ठीक है, हमें यहाँ पर यह पर यह पर यहाँ पर इनिशली यूज़ नहीं कर सकता हूँ, लेकिन इसको यूज़ करना है, इन फैक जो बच्चों ने हाँ पर गडबड answer निकाल ले है, उन्होंने शायद इसी information को अच्छे सी utilize नहीं किया है, इसलिए आपकी गलत answer निकले, ठीक है, तो देखों यहाँ पर आगे information किया है, हमारे पसमें sin A का value given है, sin B का value given है, और हमें sin C का value यहाँ पर find करके बताना है, ठीक है, so if you look at this particular equation, अब sin C बढ़ी आसानी से calculate कर सकते हो, अगर आप A plus B को right hand side में भेज़ दो तो, क्योंकि आपका C का value कितना हो जाएगा, फिर उसकिस में pi minus A plus B के बराबर हो जाएगा, अगर आप यहाँ पर दोनों side sign लेते हो, तो आपको sin C का value मिलता है, sin of pi minus something के बराबर, तो क्या आपको याद है कि sin of pi minus theta कितना होता है, sin of pi minus theta, sin of 180 degrees minus theta कितना होता है, sin theta के ही बराबर होता है, allied angles, lecture number 4 में हम दो जी हाँ पर complete किया है, उसकी मतलब से हमें आपर बोच सकते हैं कि, आपका sin C का value actually, sin of A plus B के ही बराबर होना चाहिए, sin of pi minus theta, इस सेम है sin theta, sin of pi minus theta, इस सेम है sin theta, ठीक है, तो मुझे ये clear होगा है, कि मुझे sin of A plus B का value निकाल के बताना है, and now I am feeling very comfortable, लेकिन बहुत जादा comfortable हो जाओके तो दिक्कते, बहुत जादा comfortable हो जाओके तो गलत answer आएगा, ठीक है, तो यहाँ पर देखो, आपको अगर यहाँ पर sin of A plus B, अब ultimately अगर find करना है, तो आपको last class में compound angles का formula बता दिया गया है, कि आपको यहाँ पर लिखना है, sin A cos B plus cos A sin B, yes, agree करते हैं सारे बच्चे, यह हमने फार्मा पढ़ लिया है, sin A cos B plus cos A sin B, अब मेरे पास में already कुछ एक values तो यहाँ पर available है, तो जो जो values available हो, उसमें तर पेंचन लेने की बात ही है, आपको यहाँ पर sin A का जो value है, वो यहाँ पर 3 by 5 के बराबर given है, और आपको जो sin B का value है, वो आपको यहाँ पर कितना given है, 5 by 13 के बराबर given है, अगर मेरे पास में sin A का value है, तो क्या मैं cos A का value निकाल सकता हूँ, yes, obviously, यह तो हमने 10 वी class में करना सीख लिया था, कि sin square A plus cos square A, आपका 1 के बराबर होता है, ठीक है, हमने क्या सीख लिया है यह 10 वी class में, कि आपका sin square A plus cos square A, A जो है, वो 1 के बराबर होता है, तो आपको अगर यहाँ पर cos square A निकालना है, तो आप यहाँ पर 1 minus sin square A कर सकते हो, ठीक है, और अगर आपको cos A बताना है, तो आप दुमों साइट अंडूरूट ले सकते हो, तो अभी यहाँ पर अगली step में करते हैं, cos square एक step और आगे बढ़ने देते हैं, यहाँ पर देखो कि आपको बनने क्या वाला है, 1 minus sin square है, sin square अगर आप यहाँ पर करोगे तो 9 by 25 बनेगा, और 1 minus करते हो 9 by 25 तो आपको उसमें आएगा, 16 upon 25, नाउ, प्रॉलम है कि अब हमें पता है कि cos की values negative भी आ सकती, ठीक है, हमें पता है न, अभी हमें 10 वी क्लास ते की प्रॉलम नहीं, जो हैं, जिलने की जरूत पढ़ी थी, अभी हमें यहाँ पर इसका discussion अच्छे तरह की से करना पड़ेगा, cos a का value आपका plus या minus दोनों हो सकता है 4 by 5 के बराबर, equation को क्योंकि पता नहीं है न, कि आपके यहाँ पर statement में क्या लिखा है, आपकी equation जो है, वो तो इमानदारी से आपको दोनों possibilities यहाँ पर बता रही है, कि आपका cos a का value जो है, plus 4 by 5 भी हो सकता है, minus 4 by 5 भी हो सकता है, as per the identity that we know, as per this identity we know, कि भाई हमारे पास में यह दोनों answer आ सकते हैं, लेकिन अब question में specifically additional information जो दी है, वो क्या है, कि आपका a जो है, वो obtuse angle है, अगर आपका a obtuse angle है, मतलब obtuse मतलब कैसा हो गया, 90 degree से बड़ा हो गया, 90 degree और 180 degree के बीच में कहीं नहीं कहीं, आपका a angle है, जैसे कि 120 degree, 150 degree इस टाइप के, आपके कोई तो angles हैं, ठीक है, तो उस case में, आप यहाँ पर जो imagine कर रहे हो, a angle वो कौन से quadrant का imagine कर रहे हो, आप यहाँ पर second quadrant का angle imagine कर रहे हो, a is obtuse, अगर a आपका obtuse है, मतलब वो कैसा है, वो second quadrant में, लाए करने वाला angle है, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब यह है, कि आपका cost का जो value होगा, वो negative होना चाहिए, cost a का value आपका negative होना चाहिए, तो आप यहाँ पर plus वाले को discard करोगे, और minus वाला value इस्तमाल करोगे, ठीक है, cost a जो आपको इहाँ पर इस्तमाल करना है, that would be minus of 4 by 5, यही आपने अगर अच्छे तरीके से किया होगा, तो आपको इहाँ पर answer 16 by 65, बिल्कुल correct निकला होगा, ठीक है, cost b की क्या कहानी है, हमारे पास मैं already sin b है, जिसकी value 5 by 13 के बराबर है, ठीक है, और अगर मैं यहाँ पर अपने triangle की मदद से भी सोच हूँ, तो भी कर सकता हूँ, अगर मैं identity की मदद से भी सोच हूँ, तो भी कर सकता हूँ, कि आपका इसका जो counterpart, cost वाले value बनेगा, वो 12 by 13 बनेगा, ठीक है, यहाँ पर कई सारे बच्चे ने जो किया होगा न, गड़वर जो किया होगा, उन्होंने identity नहीं इस्तमाल करी होगी, उन्होंने क्या इस्तमाल किया होगा, triangle का इस्तमाल किया होगा, which is also okay, if you know, कि यहाँ पर triangle की मदद से हमारे पास में, हमेशा plus वाले answer आता है, बड़ हमें आगे चलके देखना चीए, कि हमें plus वाले answer चाहिए, या minus वाला answer चीए, ठीक है, क्या कहना चाता हूँ, यहाँ पर ध्यान से देखो, अगर आप यहाँ पर triangle वाली method लगाना चाते हो, instead of identity, तो भी यहाँ पर आपका answer आजाएगा, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, आप यहाँ पर basically क्या पोड़े हो, कि आपका sin b का value 5 by 13 है, और इस वज़ए से आपका hypertonus, hypertonus और अगर आपको perpendicular पता है, तो base का value आपका 12 निकल कर आता है, तो cost भी यहाँ पर आपका कितना बनता है, 12 by 13 बनता है, बट be very careful, जब आप triangle method इस्तिमाल करोगे, ठीक है, तो आपको यह देख लेना चाहिए, कि ultimately आपका angle कैसा है, अब मुझे already यह पता है, कि triangle के अंदर हमारा sum तो πाई के बराबर होता है, और मेरे पास में triangle के अंदर, एक ही obtuse angle हो सकता है, बाकी दोनों for sure acute हो जाते हैं, तो अगर यहाँ पर already given है, कि A आपका obtuse है, तो इसका मतलब B पक्के से acute angle है, और B अगर पक्के से acute angle है, then cost B का answer positive ही होना चाहिए, और इसलिए यहाँ से जो आप 12 by 13 डालोगे, वो बिल्कुल सही value होगी, 12 by 13 जो आप यहाँ से डाल रहे हो, वो बिल्कुल सही value है, आप triangle actually यहाँ पर भी बना सकते हो, आप यहाँ पर A वाला भी triangle बना सकते हो, लेकिन याद क्या रखना है आपको, कि magnitude तो आपको यहाँ पर 4 by 5 आ गया, कोई tension वाली बात नहीं है, है ना, आपने अगर triangle भी लगाया था, तो दिक्कत नहीं है, ऐसे ठीक है, आपको यहाँ पर क्या दिख रहा है, कि sin A का value आपका 3 by 5 के बराबर है, तो आपको यहाँ पर पाइधाफरस theorem कम्लीट करके, अपना base जो है, वो तो 4 मिल रहा है, बट डोंट राइट 4 by 5 डिरेक्टल, आपको यहाँ पर क्योंकि पता होना चाहिए कि, आपका क्योंकि A optus angle है, तो cost negative है, और इसलिए यहाँ पर magnitude तो 4 by 5 है, यहाँ लेकिन negative sign के साथ में, ठीक है, और यह अगर आप calculate करते हैं तो आपका final answer क्या आता है, आपका final answer फिर यहाँ पर 16 by 65 आता है, यह सुनू, आपको यहाँ पर यह calculate करना है, और अपना final answer यहाँ पर report करना है, which is 16 by 65, कहीं सारे बच्चों ने इसको बिल्कुल correctly answer कर दिया था, आगे बढ़ सकते हैं, येस, गड़बड हो गई थे कुछ बच्चों से कोई बात नहीं है, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, है ना, ऐसे था हम सीखते हैं, यह गलतियां करके ही हम सीखेंगे, और इसलिए mathematics के लिए हर बार क्या बोले जाता है, कि if you want to learn mathematics, you have to do mathematics, आप अगर यहाँ पर करोगे नहीं, तो कभी आपको पता ही नहीं चलेंगी छोड़ी-छोड़ी बाते हैं, जो actually important role play करती ही, अपने final answer तक सही तरीके से पोच्चन में, फिर आपको लगता है कि match tough है, match tough नहीं, match अच्छली सबसे आसान है, ये बात आज आपको शायद realize नहीं होगी, शायद 6 मैने बाद realize नहीं होगी, लेकिन आप जब अपना पूरा जेए का syllabus पढ़ लोगे न, दो साल बाद आपको ये बात realize होगी, कि आप starting से match को अगर tough मान रहे थे, तो बाद में जाते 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 है, ऐसा लग रहे है कि ये बाद की दोनों subject में तो काफी कुछ महनत करनी पड़ रही है, match काफी जल्दी आसानी से हो रहा है हमारा, ठीक है, और वो कब हो पाएगा, इस situation में आप कब आप आओगे, जब आप यहाँ पर concepts को अच्छी तरीके से पकड़ोगे, ठीक है, छोटी-छोटी बात हैं, लेकिन यहाँ पर अगर आपने practice अच्छे सकी है, then you will find it very very easy, J.E. के अंदर, तीनों जो आपके subject है, सबसे कम syllabus पदा है किसमें है, mathematics में, सबसे कम syllabus, सबसे उधा syllabus किसमें में बता है, chemistry में, chemistry में काफ़ी जादा चीज़े आपको याद करनी पड़ती है, काफ़ी जादा चीज़े पड़नी पड़ती है, maths में लेकिन यहाँ पर concepts काफी limited है, and questions लेकिन infinite है, questions का कोई यहाँ पर limit नहीं है, है ना, लेकिन एक time के बाद में आपको question की भी feel आ जाएगी, कि हाँ यार, इस तरह का question आते हैं, तुम्हें इस तरह से attempt करूँगा, even if it is a new question, you will go ahead and solve it, ठीक है, अगर आपके फंडे अच्छे तरीके से ready हैं तो, कल हमने यहाँ पर अपने derivations में काफी time spent किया था, तो हम कल के लेक्षे में ज्यादा सवाल compound angles की उपर नहीं कर पाया था, ठीक है, so I am taking a few more questions, काफी interesting सवाल है, है ना, तो एके करके उनको start करते हैं, let us do this one, सारे बैचों के यहाँ पर सवाल दिखाई दे रहा है, बैकलोग कैसे खतम करने के लिए आपके अभी तो ज़्यादा बैकलोग खतम करने के लिए आपके अभी तो ज़्यादा बैकलोग ख्रीट हुआ नहीं है, आपकी class 11 की अगर बात करोगे तो, ठीक है, अभी आपने just अपनी J की journey start ही करी, ठीक है, make sure कि यहाँ पर आपको जैसे Sundays यहाँ पर मिल रहे हैं, Sundays को आपकी यहाँ पर J live daily के sessions नहीं हो रहे हैं, आपके हो जाते हैं, GPP sessions कई बार हो जाते हैं, PYQ sessions हो जाते हैं, लेकिन हमने कोशिश किए कि Sunday आपको free मिले, और वो इसलिए ताकि आपको यहाँ पर backlog अगर by chance create हो आप एक दिन में, काफी कुछ यहाँ पर sessions एक साथ बैट के देख सकते हैं, but don't make it a habit, क्योंकि उसमें होता क्या है कि retention थोड़ा सा कम होता है, you will understand everything, लेकिन retain कितना कर पाओगे, वो थोड़ा सा doubtful होता है, तो आपको थोड़ा सा revision वापस करना पड़ेगा, उन sessions का, ठीक है, लेकिन आप जो है थोड़ा सा, तीन से चार session एक साथ बैट के देखने की कोशिश कर सकते हो, कोशिश कर सकते हो, that is how you can maybe clear your backlog, alright, तो इसका answer क्या बना चाहिए, इसका answer C बना चाहिए, बहुत ही बढ़िया बचो, आपने काफी जल्दी कर लिया, यहाँ पर देखो कि मैं आपको suggest कर रहा हूँ, कि इसके अंदर ऐसा करते हैं, क्या suggest करें, इसके अंदर वैसे एक बहुत ही simple thought तो हो सकता है, यहाँ पर मैं जो आपको formula याद दिलाना चाहा रहा हूँ, उसके लिए थोड़ी से मैं आपसे महनत extra करवाऊंगा, ठीक है, क्योंकि formula याद दिलाने के साथ साथ एक और बात में आपको realize करवाना चाहता हूँ, ठीक है, और वो realize कराने के लिए मैं हाँ पर sin cost में इसको change करूँगा, ठीक है, और multiple approaches, आपको पता है कि 10 वी class से आपको पता है कि आपके पास में trigonometer के question को solve करने के लिए अलग-लग approaches होती है, ठीक है, कुछ approaches में ज़्यादा steps लगती है, कुछ approaches में कम steps लगती है, ठीक है, here I am trying to change it into sin cost, अगर मैं यहाँ पर इसको sin cost में change करूँगा, तो क्या आप यहाँ पर सोच पा रहे हों कि आपके पास में क्या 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 बनने वाला है, आपके यहाँ पर sin alpha, sin beta उपर बनेगा, और नीचे आपके पास में यहाँ पर cos alpha, cos beta बनेगा, इसका हो जाएगा whole square, and plus, यहाँ पर भी अगर मैं sin cost में change करूँगा, तो मेरे पास में sin alpha upon cos alpha बनेगा, minus, मेरे पास में आएगा यहाँ पर sin beta upon cos beta, ठीक है, इसका कर लेते हैं square, जैसे कि given है, ठीक है, अगर मैं यहाँ पर lcm लेता हूँ, तो मेरे पास में numerator में क्या बनेगा, जल्दी से सोच के बताओ, मेरे पास में numerator में बनेगा, cos alpha, cos beta, plus sin alpha, sin beta, क्या यह कोई formula है, जो हमके कल के lecture में पढ़ा है, cos a cos b, plus sin a sin b, cos cos साथ में आ रहा है, साइन साथ में आ रहा है, मतलब यह cos वाला formula है, लेकिन बीच में अगर plus sin आ रहा है, मतलब यह minus वाला formula है, है कि नहीं, या अगर किसी ने अभी तक भी पिसले lecture के questions और जो अपने form में से याद नहीं किये, है ना, तो यह बहुत बड़ी गलती कर रहे हो, आपको यहाँ पर trigonometry में, हर lecture में जो form में मिल रहे है, उसी दिन अच्छे दरीके से याद कर लेने, ठीक है, तो यहाँ पर क्या आपको दिख गया, cos a cos b plus sin a sin b का formula यहाँ पर लगते हुए, ताकि आपका numerator क्या बनेगा, cos of alpha minus beta बनेगा, उसका square यहाँ पर है, और आपका जो नीचे आएगा, वो क्या है, नीचे आपके उसमें cos alpha, cos beta का whole square आएगा as lcm, ठीक है, मैं यहाँ पर square को दो parts में split कर दिया, numerator में square अलग से दे दिया, दिन order में square अलग से दिया, ठीक है, और अगर यहाँ पर आप देखो के तो देखो, यहाँ पर आपका lcm लेकर क्या बनेगा, sin के साथ में cos जा रहा है, cos के साथ में sin जा रहा है, तो यहाँ पर sin और cos, mix and match होके जो है, यूज हो रहे हैं, मतलब यह sin वाला formula है, लेकिन अगर बीच में minus वाला ही formula है, sin के formula में minus आता ह तो यहाँ पर भी आपका numerator में square अलग से कर लेते हैं, और denominator अलग से देखेंगे, तो यहाँ पर denominator भी कितना हो जाएगा आपका, cos alpha, cos beta, और उसका कर लेंगे square, मतलब मैंने square उपा नीचे split कर दिए, तो आपके दोनों के दोनों denometers यहाँ पर same बन रहे हैं, तो हम numerator को directly add कर सकत अंगल को theta भी नाम दे सकते हो, तो ultimately आपको क्या दिख रहे हैं हापे, sin square theta plus cos square theta दिख रहे हैं, अगर आपको sin square theta plus cos square theta दिख रहे हैं, तो आप यहाँ पर बीना डर रहे हैं, उसको one लिखो, कोई tension वाली बात नहीं है, लगिन आपको पहले LCM लेना है, LCM लेने के बाद में आपको यहाँ पर 1 लिखना है, ठीक है, तो आपका बनेगा क्या, cos square alpha minus beta plus sin square alpha minus beta, numerator हो जाएगा आपका 1, denominator में आपका उसमें लिखा हुआ है, cos square दोनों ही angles के साथ हुआ, ठीक है, आपके इसमें cos square alpha लिखा हुआ है, और cos square बीटा लिखा हुआ है, numerator में हो जाएगा 1, नीचे आपका cos square, तो उपर जाकी कितना हो जाएगा, ultimately, secant square हो जाएगा, और हमारा answer कितना आजाएगा, हमारा answer यहाँ पर c आजाएगा, clear, formless दिखने लग गए आप सारे बच्चों को, है न, अगर formless दिख रहे हैं, मतलब आप यहाँ पर सही जा रहे है, formless अगर देखने में दि बराबर है, और x plus y आपका pi by 6 के बराबर है, then tan x and tan y satisfy which of the following equations, tan x and tan y satisfy which of the following equations, here I would suggest कि आप पहले options को देख लो, कि आपकी equation कैसी है, आपकी equation basically quadratic equation है in t, quadratic equation हमें पता है थोड़ी बहुत, दसवी class में हमने यहाँ पर sum of roots and prot of roots का discussion किया हुआ, और उसकी मतलब से हमने अपने quadratic equation लिखना भी सीखा हुआ, ठीक है, उसका कही ने कहीं हमें इस्तमाल थोड़ा यहाँ पर करना पड़ेगा, मतलब यह एक ऐसा सवाल है जिसके अंदर multiple concepts involved है, trigonometric के साथ साथ हमें क्या करन आइडिया लेना पड़ेगा from quadratic है ना, और ऐसे mix and match वाले question जाद करके आपको मिलते हैं अपने exams में, ठीक है, तो यहाँ पर हमारे पास में एक information है, इसको में straight away शायद इस्तमाल नहीं कर पाऊंगा, which is tan x into tan y is equal to a, है ना, next information जो मेरे पास में है, जिसको शायद में यूस कर पाऊंगा directly, which is, which is x plus y is equal to pi by 6, अगर x plus y is equal to pi by 6 है, तो क्या मैं यहाँ पर दोनों साइट tan ले सकता हूं, और tan ही क्यों लेना चाहरा हूं मैं दोनों साइट, मैं दोनों साइट tan इसले लेना चाहरा हूं, क्योंकि मेरे पूरा question ही tan में framed है, ठीक है, तो मेरे पास में एक angle व plus y, वाकई tan of pi by 6 के बराबर होना ची, है न, thought generate करते हैं सर्वेच होगी, हम एक question में दोनों साइट tan ले रहे हैं, अब जैसे मैं यहाँ पर right hand side में tan लोंगा, तो मेरे पास में तो tan pi by 6, मतलब 30 degrees का already value 1 by root 3 के बराबर available है, ठीक है, और left hand side में मुझे यहाँ पर tan of a plus b का formula कल प और यहाँ पर आजेगे मेरे परस में बनवाए, root 3, तो अब मेरे पास में इहाँ पे information जो है, usable format में आ गई है, यह जो मेरे पास में tan x tan y की value a के बराबर given है, वो में यहाँ पर इस्तिमाल कर सकता है, और अगर मैं यहाँ पर इस्तिमाल करूँगा, तो मेरे पास में tan x plus tan y क तो कितना हो जाएगा 1-a upon root 3, clear, 1-a upon root 3, all right, B answer आ रहा है, B for BB की वाइन्स, हाँ, yes, B answer आ रहा है शायद आपका, ठीक है, मैं भी एक बार चेक हलेता हूँ, आपका answer लेकिन ठीक लग रहा है, मुझे, तो हमारे पास मैं बेसिकली पूछा जो गया है, वो क्या है, कि 10x और 10y कौन सी equation को satisfy करेंगे, इसका मतलब क्या है, कि 10x और 10y कौन सी equation के roots है, तो अगर मुझे एक ऐसी equation चाहिए, जिसके roots 10x और 10y हैं, तो क्या मैं यहाँ पर create कर सकता हूँ roots की मदद से equation, सोच के देखो यहाँ पर, आगर मेरे पास में alpha और beta किसी equation के roots होते हैं, यह यादा आ रहा है आपको, दसवी class से, creating equation using roots of quadratic, ठीक है, तब जैसे ही आप यहाँ पर बोलते हूँ कि आपको इसका मतलब, एक equation ready करनी है, जिसके अंदर 10x और 10y, basically आपके roots है, तो alpha और beta के place में आपको 10x और 10y imagine करना है, ठीक है, लेकिन अब यहाँ पर equation जो है, उसने t में लिखी हुई है, तो हम भी t में लिखते है, variable change करने से क्या पर रख़ट रहा है, ठीक है, तो हम यहाँ पर x में equation नहीं लिखके t में लिखते है, तो यहाँ पर confused नहीं हो जाए, इसलिए t ही जादा बहतर है, ठीक है, so t square minus, instead of alpha plus beta में क्या लिखना चाहूँगा यहाँ पर, tan x plus tan y, है न, into x में, t, हमारा variable क्या चल रहा है, यहाँ पर equation का variable, equation का variable t चल रहा है, और plus यहाँ पर कितना आ जाएगा, alpha, beta के place में, tan x into tan y, ठीक है, तो यह जो हमारे पास में, दो अलग-लग chapters का knowledge है, हमने एक साथ, एक question में इस्तिमाल किया, और अब यहाँ पर, tan x plus tan y का value में, यहाँ पर इस्तिमाल कर सकता हूँ, t square minus, 1 minus a upon root 3, ठीक है, into t, और यहाँ पर tan x into tan y, तो question में इस्तिमाल कर सकता हूँ, root 3 जो है, अगली step में cross multiply कर दो, इधर, इधर, और आपके हाँ पर answer, I think b विल्कुल सही है, ठीक है, एक बार चेक कर लें सारे बच्चे, b answer आ रहे है, yes, all right, चलो, आगर बढ़ते हैं यहाँ पर, आगर आपके यहाँ पर b answer आ चुका है, then we need to do one more question, before I guess we move on to some new formulas, ठीक है, before we move on to some new formulas, हम यहाँ पर जल्दी से j advance 2009 का एक सवाल करते हैं, ठीक है, और यह सवाल देके एकदम से initially weird लग सकता है आपको, लेकिन tension मतलो, इसको बड़े अच्छे तरीक से समझने वाले हैं, बस भल्ड़ो इसको भी, यह सवाल का solution थोड़ा सा lengthy है, advance का सवाल है, थोड़े तो यहाँ पर हाथ पर मानने पढ़ेंगे, ऐसा नहीं कि बिल्कुल जो है, you answer निकल के आजाएगा, थोड़े कुछ steps extra यहाँ पर आपको करने पढ़ेंगे, जितने आसानी से हमें पिछले questions में answer मिलें, ऐसा नहीं होगा, ठीक है, अगर आपको समझ में आ गया है, तो एक बार समझ नहीं कि कुछ करें सार वेचे, शिवा मैं से हमें कि उसने आज से लेक्ट्र अटेंड करना स्टार्ट किया है, कैसे करेंगे, आज से अगर आपने स्टार्ट किया है, तो instead you can skip this live session, आज से यहां पर live session अटेंड करना स्टार्ट मख करो, you can go back and start watching from lecture 1, ठीक है, that would be better, और यहां पर कोशिश करो कि मैं यहां पर एक session बढ़ा रहा हूँ, आप दो session पड़ो एक दिन में, ठीक है, तो आप यहां पर 4-5 दिन के अंदर अपना पूरा backlog भी फिनिश कर लोगे, और live session फिर आप देखना start कर पाओगे, ठीक है, 10x10y ही root से अनन्या आइस आसकें कि 10x10y ही root से कैसे परणा चला, satisfy करने का मतलब वो ही होता है, अगर एक कोई equation जिसके अंदर ये values satisfy कर रहे हैं, जैसे कि अगर यहां पर बिल्कुल simple example लेके चलो, तो आपके अगर एक quality की equation है, x square minus 5x plus 6, ठीक है, अगर इसके अंदर 2 satisfy कर रहा है, तभी तो उसका root है, x square minus 5x plus 6 के अंदर 2 satisfy करता है, 4 minus 10 plus 6, satisfy करता है, मतलब equal to 0 आ जाता है, तो इसलिए था हम 2 को इसका root बोलता है, तो अगर 10x और 10y satisfy कर रहे है, मतलब वो clearly भूनना चाहरा है कि roots, ठीक है, all right, so let us get back to this question, I hope everybody has seen what this is, ठीक है, तो solution देखना स्टार्ट करें इसका, और आप सारे बच्चे भी थोड़ा सा ध्यान जो है, यहाँ पर दो कि मैं कैसे इसको समझा रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि पहले तो मुझे यह क्या है समझना पड़ेगा, उसके बाद में solution तो बात की बात है, ठीक है, तो मेरे पास में पहली बात है, यहाँ पर theta के पर कुछ तो restriction दिए, यह लेकिन यह बहुत अच्छी restriction ऐसा लग रहा है मुझे, 0 से pi by 2 की बीच में, हमें अच्छा लगता है, ठीक है, और मतलो 0 से 90, acute angle बेसिकली है, ठीक है, तो अच्छी बात चलो, the solutions of this equation are what, मतलब यहाँ पर आपको theta के, है न, कौन-कौन सा answers satisfy होते हुए मिलेंगे, यह हमें basically इस equation को solve करके बताना है, ठीक है, तो LHS में आपके उसमें जो है sigma वाला एक expression लिखा हुआ है, sigma अगर मुझे open करना होता है, तो मैं क्या करता हूँ, एक-एक करके value डालना start करता हूँ, sigma के साथ में मेरे खाल से, अगर कोई बच्चे starting से जुड़े होगे, तो अभी तो comfortable हो गए होगे, ठीक है, क्योंकि हमने multiple questions अभी sigma वाले कर लिये हैं, ठीक है, let this be the final question, जिसके अदर आपको doubt है sigma के अंदर, तो वो clear हो जाए, ठीक है, तो mq value 2 डालना है, आपका दूसरा term create होगा, mq value 3 डालना है, आपका तीसरा term create होगा, ऐसे आपको 6 तक जाना है, बलाँ आपके हाँपे 6 अलग-लग terms create होगे, उन 6 अलग-लग terms का आपको क्या करना है, sum करना है, ठीक है, और sum करके, आपके इसमें एक expression create होना चाहिए, उस expression को पहली बात हमें इस होन में आ रहा है कि है, मैं अगर पहले ही step से, यहाँ पर 1, 2, 3, 4, 5, 6 डाल दूँगा, तो फिर तो काफी गंदे expressions अंगे, वो जो गंदे expressions आएंगे, 6 अलग-लग, उनको समेटना और मुश्किल हो जाएगा, so instead of that, what we do is, हम पहले इस expression को simplify करने के उपर फोकस डालेंगे, किसके पर फोकस डालेंगे, इनको simplify करने के उपर focus डालेंगे, ठीक है, so let us forget about everything, and let us try to simplify this, अब simplify करने के लिए एक बात मुझे आपर नजर आ रहे हैं कि यह कोजेक में दिया हुए, पहली बात ने है कि कोजेक हमें वैसे ही पसंद नहीं है, तो हम यहाँ प इसको open कर दिया सारे बच्चों ने, m के साथ में πाई multiply करो, नीचे 4 है, 1 के साथ में πाई multiply करो, नीचे 4 है, 1 के साथ में πाई multiply करो, नीचे 4 है, ठीक है, तो यह हमारे पस में एक बड़ा सा गंदा सा दिखने वाला angle है, for simplicity of understanding, मैं इसको अभी थोड़ी देर के लिए alpha नाम द देना चाह रहें, और अगर इसका नाम alpha है, तो इसका नाम हम automatically रख चुके हैं, इसका नाम हम automatically रख चुके हैं, क्या रख चुके हैं, इबार ध्यान से देख के बदाओ, हमारे पास में यह जो angle है, this is theta plus m pi by 4, इसके अंदर minus pi by 4 नहीं दिख रहा है मुझे, मतलब भी minus pi by 4 add क परोगे, तो pi by 4, pi by 4 cancel हो जाएगा और आपको चाहिए, मतलब यह जो expression आपका लिखा हुआ है, this can be written as alpha plus pi by 4, इतना clear है, पहले तो हमें क्योंकि इस अंदर वाले गंदे से expression को simplify करना है, उसके बाद हम यहाँ पर अपना कुछ आगे का step कर पाएं, तो अगर मैं इस पहले वा यहाँ पर pi by 4 बड़ा है, है ना वैसे भी आप इस बात को समझ सकते हो, काफी आसानी से, यहाँ पर m-1 times of pi by 4 है, और यहाँ पर m times of pi by 4 है, तो यहाँ पर pi by 4 जाता है, एक pi by 4 जाता है, तो pi by 4 जाता है, ठीक है, इतना चमग गया सर बच्चोगो, first things first, did you understand this, कि अगर मैंने इसका नाम अलफा रखा, तो अगले वाले का नाम अलफा प्लस pi by 4 रख सकता हूँ, ठीक है, तो मेरे पास में है टास्क कोजेक को सिंप्लिफाई करके लिखने की, तो यार कोजेक तो मुझे अच्छे ने लग रहा, मैं यहाँ पर instead क्या कर रहा हूँ, इसको one upon लिख रहा हूँ, one upon, sine के अंदर पहला वाला एंगल मैंने अलफा रखा है, और दूसरा वाले अंगल का नाम मैंने अलफा प्लस pi by 4 automatically रख दिया है, ठीक है, what I am solving is basically, इसका sigma कितना हो जाना चाहिए, इसका sigma मेरे पास में 4 root 2 के बराबर हो जाना चाहिए, ऐसा मैं इ इचे अलफा और अलफा प्लस pi by 4 create करने, then उपर भी अगर मैं यहाँ पे 1 by root 2 की मदद से sin pi by 4 create करूँगा, ठीक है, और वो मैं कैसे करूँगा, मैं दोनों साइड यहाँ पे root 2 से divide कर रहा हूँ, ठीक है, हमारे पास में एक equation है, इस equation को मैं यहाँ पे भी root 2 से divide कर रहा तो फिर तो कोई thought ही नहीं, यहाँ पे आपका root 2 cancel हो जाएगा, और अगर मैं यहाँ पे root 2 से divide कर रहा हूँ, तो 1 upon root 2 आपका पता है हमें कि sin pi by 4 लिखा जा सकता है, इसमें कोई यहाँ पे दिक्कत वाली बात आने नहीं चीए, ठीक है, तो हम यहाँ पे sin pi by 4 generate कर वा रहे है ठीक है, बाकि हमने यहाँ पे अभी कोई change नहीं किया, इससे क्या फाइदा हुआ, यहाँ पे pi by 4 create करवाने से फाइदा क्या हुआ, 1 by root 2 के value sin pi by 4 मतलब 45 degree के बराबर आती है, यह तो सबको पता ही है, ठीक है, इससे फाइदा यह हुआ है, कि अभी यह जो pi by 4 लिखा हुआ ह साइन के साथ में यहाँ पर लिख सकता हूँ, अलफा प्लस pi by 4 माइनस अलफा, यह बास वान में आ रही है, इंस्टेट अफ जस्ट राइट प्लस pi by 4 माइनस अलफा, तो अलफा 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 कैंसल हो कि एक्शली pi by 4 ही बन रहा है न, मतलब सही जा रहे हैं, और आपका ज सारी चीज़े सिग्मा में चल रही है, और यह सारी चीज़े इकल टू सम्थिंग है, इकल टू आप यहाँ पर आलड़ी जो है, root 2 कैंसल करके 4 create कर चुके हो, ठीक है, now comes the interesting part, अब मैं अगर यहाँ पर इसको sign of a-b के formula से open करता हूँ, इसको a imagine करो, इसको b imagine करो, अगर मैं numerator क तो sign of a-b के formula से open करता हूँ, तो मेरे पास में क्या आता है, वो अगले page के उपर लिख रहा हूँ, ध्यान से देखना सारे बच्चे, मेरे पास में आएगा, sign of, sign a, is what this, sign a, cos b, minus cos a, sin b, ठीक है, यह हमारे पास में basically बन रहा है, sign a, cos b, minus cos a, sin b, और इसके नीचे क्या कर रहा हूँ है, अब अपने denominator को दो parts में break कर रहा हूँ, ठीक है, तो मेरा denominator actually जो है, एक single entity है, लेकिन अगर numerator में दो अलगलग terms है, तो इसके नीचे भी अलग से लिखा जा सकता है, इसके नीचे भी अलग से लिखा जा सकता है, तो यह इससे फायदा क्या हुआ है, इससे फायदा यह हुआ है, कि दोनों side एक एक term cancel हो रही है, ठीक है, यहाँ पर आपका sin of alpha plus pi by 4 cancel हो रहा है, और यहाँ पर आपका sin alpha cancel हो रहा है, लेकिन यह सारी चीज़े कैसी है, यह सारी चीज़े तो अभी sigma के अंदर लिखे हुए और यह equal to 4 के साथ में चल रही है, ठीक है, और अब मैं यहाँ पर जो है, cot में अपना expression split किया हुआ, देख पा रहा हूँ, मेरे पास sigma के अंदर अब क्या आ रहा है, cot के साथ में alpha, दिख रहा है, cos alpha upon sin alpha कितना है, cot alpha, minus cos के साथ में नीचे sin, मतलब यह भी क्या है, cot है, लेकिन cot of what है, alpha plus pi by 4, ठीक है, और यह equal to 4 चल रहा है, sigma के साथ में, तो हमने हाँ पर क्या किया है, अपने expression को something minus something के format में change किया है, इस तरह का जो idea है, हम आगे चलके sequences in series में बहुत जादा इस्तमाल करने वाला है, ठीक है, जिसको हम VN method नाम से पढ़ेंगे, ठीक है, जहाँ पर हम एक single term को द ठीक है, यहाँ पर दिहान से देख लो, कि actually आपका जो M है, वो variable है, अब हुआ क्या है, कि जैसे ही मैंने यहाँ पर अपना understanding purpose से, इस बड़े से expression को छोटा सा alpha लिखा, और इसको भी मैंने alpha plus pi by 4 लिखा, ठीक है, तो अब यहाँ पर मुझे M दिखाए ही नहीं दे रहा, ले हमारा जो actual equation अब हम solve करने वाले हैं, कौन सा है, sigma के अंदर, cot के अंदर alpha, और alpha क्या है, alpha तो यह वापस में अब इस्तिमाल करना start करूंगा, theta plus M minus 1 के साथ में pi by 4, यह आपका alpha का वापस back substitution हो गया, and minus, cot के साथ में कितना आएगा, alpha plus pi by 4 यह कौन सा वाला था, alpha plus pi by 4 यह वाला ठीक है, और यह आपका equal to कितना जा रहा है, 4 के बराबर, clear, यहाद के बाद समझ में आ रही सारे बच्चे को, उजवाली सेंग सर कुछ समझ में नहीं है, अरी अभी पूरा complete नहीं हुआ है, अभी रूपो, वापस बता दूँगा, थोड़ा यहाँ पर जो है, लेकिन कोश है न, वो भले एक tagline है, लेकिन वो सही बात है बिलकुल, डर के आगे ही जीत है, अगर आप डर के वहीं रह जाओंगे तो फिर तो नहीं होगा आपसे कभी भी, ठीक है, और डरना नहीं है, पहली बात तो यह है, हम है न, डरना नहीं, ठीक है, समझा देंगे इसको अच्छ है, अगर M आ चुक है, तो यहाँ पर हमें सिग्मा की उपर भी M की वेल्यों के लिखूंगा, तो थोड़ा सेंस बनाएगा, ठीक है, वन से लेकि सिक्स तक, इसको अपर M था ही नहीं, तो यहाँ पर अगर मैं M लिख भी देता, तो फिर आप बूलते कि सर्क क्या M, क्या है किया, ठीक है, तो उपर लिखा निए M हमने, क्योंकि यह पूरा को पूरा जो हमारा, यह दो पेज का कैल्कुलेशन है, दो पेज वैसे नहीं है, यह तीन स्टेप यहाँ पर है, और दो स्टेप यहाँ पर हमने इसको सिंप्लिफाई किया, यह जो पांस स्टेप है, इनके हमें अब देखना है कि क्या बनेगा, ठीक है, बड़ा ही आसान सा यहाँ पर आपका एक्स्प्रेशन बनने वाला है, जल्दी से मुझे बताओ कि अगर आप M की वैलू 1 डालोगे तो क्या होगा, 1 डालो, M की वैलू 1 डालो, 0 हो जाएगा, तो किता माच जाएगा, कॉर्ट ठीक है, यहाँ तर्वी सब कुछ, आपको अगर कोई सा भी स्टेप अगर बीच में चमका नहीं है, तो भी आप ऐसा मानों कि चलो, अगला वला स्टेप तो समझ लें कम से कम, यह नी समझा तो कोई बात नी, अगला वला समझ लें, क्योंकि वो समझ में आ जेगा, तो आग मतलब ठीक है, यहाँ पर आप बन डालोगे तो यह थीटा प्लस पाइब फॉर बन रहा है, मतलब यहाँ ला स्टेप आपको समझ में आया है, ठीक है, अब सिगमा वाले कोईशन में करना क्या होता है, आपको यहाँ से लेकर वहाँ तक वैलिस डालते रहने पड़ती है, त तो next आपकी जो value बनेगी वो two डालके बनेगी, तो two अगर आप यहाँ पर डालोके तो theta प्लस πाइब फॉर बनेगगा, two minus one मतलब one, तो यहाँ पर आपका जो next term बनेगा, that would be cot of theta प्लस πाइब फॉर, उसके बाद जो आपका term बनेगा, उसके साथ में आपे, वो two डालके कित एक कम होके आ रही है और यh आपके सारे टर्म बन रहे इन सब टर्म का सिग्मा करना है मतलब क्या करना है निस rたम दो Тरी एसा बहुत जाल हो जाएगा इस मिहां पर ऐसा करते थैं । और सीधे लास्ट वाली टर्म लिख देते हैं क्योंकि समझ में तो आपको आए गया करना गया है तब अगर नोट्बुक में लिखना चारे तो बीच के दो टम्स और एक्स्ट्रा लिख लेना ठीक है लेकिर हमें यह आदद भी डालनी कि हमें पैटन केंसलेशन करते आना तो आप यहाँ पर देखो कि आपके असमें जो लास्ट टम बनेगी यह कौन सी होगी जब में यहाँ पर 6 डालूँगा तब आपकी लास्ट टम बनेगी, 6 डालूँगा यहाँ पर बनेगा 5 times of pi by 4, theta के साथ में 5 times of pi by 4, और यहाँ पर आया का-कोण के साहथ में, theta के साथ मे 6 times of 5 by 4 ठीक है तो हमारे यहाँ पर जो 6 value substitute करने का target था वो हमने complete कर दिया बीच में को इस terms मैंने लिखी नहीं लेकिन वो लिखने की जरूत नहीं क्योंकि मुझे एक pattern नजर आ रहा है ठीक है आप यहाँ पर देखो कि अगर मैं यह सारे की सारी terms add करूंगा तो यहाँ पर एक term है जो negative sign के साथ में है वैसे की वैसे एक term यहाँ पर नीचे है जो plus sign के साथ में यहाँ पर एक term negative के साथ में है और बिल्कुल वैसे की वैसे एक term यहाँ पर है नीचे जो positive के साथ में है तो जो मिने लिखा नहीं है क्या वो भी आपको दिख रहा है यहां पर जो एक term negative के साथ में बिल्कुल वैसिक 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 positive यहां पर आएगी जो एक term negative के साथ में यहां पर होगी वो उसके नीचे आएगी जो negative में यहां term होगी वो यहाँ पर बनी हुई है आइ तो अब सबकुलेट करने के बाद आपके पास में क्या बच रहा है मात्र दो टर्म्स बच रही है यह सिग्मा सॉल हो चुका है लेकिन यह सिग्मा है किसके बरावर है ये sigma sawl होके equal to 4 है ये sigma sawl होके equal to 4 है और जैसे कि मैंने आपको बولा था कि हाँ पर final equation बड़ी छोटी सी बनने वाली है बहुत simple सी बनने वाली है तो वो equation बनी क्या है आपको एक तो term यहां पर बचावा दिख रहा है और एक तो term आपको यहाँ पर बच्चावा दिख रहा है ठीक है तो इन तीरों चीजों को लिख लेते हैं green color से जो marked है cot theta यह cot वाल टर्म और एक यह 4 तो आपके कितनी छोटी equation बचें न ultimately this is what we were targeting तो हमारे पास में आया है cot theta के साथ में minus of cot of कितना है ज़रा यह ध्यान से देखना theta plus 3 pi by 2 है यह कि आपको यह नजर आ रहा है कि यह 3 pi by 2 है यहाँ पर 2 2 cancel कर दो 6 pi by 4 मतलब क्या है 3 pi by 2 and 3 pi by 2 plus theta कितना है 3 pi by 2 मतलब कितना हो थे 270 degrees 270 degrees मतलब आपका यहाँ पर ratio change होगा and 270 plus allied angles का देखो यहाँ पर फिर से use हो रहा है तो इस सवाल में हमने क्या किया है देखो एक point था जहाँ पर हमने compound angle का इस्तेमाल किया एक point था जहाँ पर हमने compound angle का इस्तेमाल किया formula का इस्तेमाल किया यहाँ पर open करने के लिए अदरकलर terms create करने के लिए यहाँ पर मैं allied angles का जो है requirement feel कर रहा हूँ कि मुझे हाँ पर पता होना चीए कि cot of 352 plus theta आपके हाँ पर minus 10 theta होता है और क्योंकि यह minus 10 theta होता है इसलिए आपकी equation बनेगी cot theta plus 10 theta is equal to 4 ठीक है, so this is the final equation जहाँ से हमें अपने answers check करने है ठीक है, clear हो रहा है अगर मुझे अब यहाँ से answer निकालने तो क्या मैं इसको solve कर सकता हूँ by converting cot into tan, यह तो हम 10th class से करते है cot को tan में change करके solve करने वाला idea हमें पहले से आता है ठीक है, so let us do that, let us change cot into tan यहीं पर कर लेते हैं इस simple system तो 1 upon tan theta plus tan theta is equal to 4 है यहाँ पर आप LCM लेके cross multiply करोगे तो 1 plus tan square theta is equal to 4 tan theta ऐसा बनेगा ठीक है, 1 plus tan square theta is equal to 4 tan theta 1 plus tan square theta is equal to 4 tan theta और यहाँ से आपकी जो quadratic equation आ रहे है क्या आप quadratic का formal लगाना जानते हो quadratic equation फिर से यहाँ पर इस सवाल में जो है थोड़ी सी use हो रहे है यहाँ पर tan theta को थोड़ी दर के लिए आप T imagine करो तो T square minus 40 plus 1 लिखा हुआ है T square minus 40 plus 1 लिखा हुआ है तो यहाँ से आपका इसमें जो answer निकल कर आ रहा है T का, T का answer मतलब tan theta का answer वो कैसे निकलेगा minus B plus minus under the root B square minus 4AC upon 2A यह formula सब को पता है minus B, मतलब 4 बनेगा minus of minus 4 minus B plus minus under the root B square B square मतलब कितना हो जाएगा 16 minus 4AC minus 4AC मतलब 4 upon 2A मतलब 2 तो यह हो जाएगा आपका कितना 12 और 12 का root कितना होता है 2 root 3 12 का root होता है आपका 2 root 3 और अब आपके बास यहाँ पर जो answer आ रहा है अगर आपको वो नहीं दिखा तो फिर से आप यहाँ पर इसका मतलब मेहनत नहीं कर रहे हो आपको यह दिखना चाहिए क्योंकि कल के ही lecture में हमने यह expression create किया था अगर 10 theta की आपके बास में 2 values निकली है अगर 10 theta की आपके बास में 2 values निकली है plus के साथ में आ रहा है 2 plus root 3 और minus के साथ में आ रहा है यही तो important है 2 plus root 3 हमारा निकला था 75 degree के discussion में 75 degree का जो discussion था उसके अदर हमने बोला था कि आपका answer root 3 plus 1 upon root 3 minus 1 आता है तो आप इसके अंदर root 3 plus 1 ऊपर नीचे multiply करके इसको rationalize कर सकते हो नीचे आपके समें बनता है कितना नीचे आपके समें बनता है यहाँ पे 2 और उपर बनेगा root 3 plus 1 का square मतलब 4 plus 2 root 3 cancel हो कि आपके समें कितना आता है 2 plus root 3 ठीक है यह calculation हमने किया हुआ है याद आ रहा है सारे बच्चों को 75 degree के case में तो आपको यहाँ पर इसका मतलब अब यह equation देखते से क्या answer बताते है आना चाहिए यह equation देखते से आपको अपना answer बताते है आना चाहिए क्योंकि अब उसे यह भी आपके standard values है जैसे tan theta is equal to 1 by root 3 देखते से आपको answer बताते आता है जैसे tan theta is equal to root 3 देखते से आपको answer बताते आता है वैसे ही tan theta is equal to 2 plus root 3 10ателя is equal to 2 minus root 3 देखते से ही आपको answer बताते हैं आना चाहिए आपको यहां से answer मिलेगा क्या यहां से आपको answer मिलेगा 75 degrees यहां से आपको answer मिलेगा theta is equal to 75 degrees यहां से आपको answer मिलेगा theta is equal to 15 degrees clear लेकिन अप एक और इशू है यहां पे कि आपको final answer जो है वो radiance में गीवन है तो आप यहाँ पर देख लो कि radiance में यह किसके equivalent जा रहा है आपका 15 degrees जो है सोचना हो कहा भी आसान है 15 degrees मतलब 30 का आधा 30 हमें अल्डी पता है 5 by 6 होता है उसका आधा कर देंगे तब 5 by 12 ठीक है और अगर आप यहाँ से देखोगे तो इस जिसका 5 times यह angle है 15 degrees जो है वो आपका 5 by 12 अगर हो गया है 15 degrees आपका convert करने के बाद में अगर 5 by 12 हो गया है जिसको convert करना काफी आसान है क्यों आसान है क्योंकि 30 का आधा है मतलब 5 by 6 का आधा मतलब 5 by 12 और आप यहाँ देख सकते हैं कि यह 5 times है तो यह कितना वाजाए का 5 times of 5 by 12 हो जाए ठीक है तो ऐसे दोनों आंसर्स आपके यहां पर सही निकल रहें ठीक है एक बड़ जल्दी से इसको go through करते हैं और फिर अपने नए फॉर्मिस के तरफ बढ़ते हैं आज का discussion अभी यहाँ पर जो है खतम नहीं होता है यहां सब शुरू होगा आज का discussion हमारा ठीक है हम यहाँ पर जो है trigonometry जो है इस तरह सकते हैं कि आपका secant square theta is equal to 4 times theta बनेगा आप यहाँ पर cancellations अगर करोगे तो आपको sin 2 theta is equal to 1 by 2 मिलेगा लेकिन वो अभी हमने पढ़ा नहीं है इसलिए I took a different route to explain and क्योंकि यह value हमें याद है यह standard value है तच्छी बात एक बात फिर से revise होगे ठीक है this is also a valid way to solve this question finally तो हमारे पास मैं यहाँ पर जो यह advance का सवाल था इसके अंदर कोई भी conceptually नहीं चीज़ है क्या नहीं है लेकिन मेहनत करनी पड़ रही है डर को भगाना पड़ रहा है अगर आप डरते रहोगे तो फिर नहीं होगा सवाल ठीक है तो पहली बात तो यह ठीक है कि ऐसे बड़ी बड़ी और खराब सी चीज़े देखने की आपकी आदत हो जानी चाहिए अभी नहीं है मैं जानता हूँ अभी आपने यहाँ पर जो है कि द्यारी करना start किया है लेकिन within a span of time आपको यह चीज़े ऐसे लगनी चाहिए कि हाँ ठीक है ऐसे ही आते हैं स this is equal to alpha तो यहाँ पर यह हमारा alpha plus pi by 4 हो गया है जब मैंने यह किया तो अगला मैंने सोचा है कि है कोजिक अच्छे नहीं लग रहा मैं इसको sign में change करता हूँ तो मैं इसको sign में change कर लिया अब यह देखके गंदा है यह देखके कोई जादा गंदा नहीं लग रहा लेकिन यहाँ पर alpha plus pi by 4 है तो numerator में pi by 4 बनेगा तो आगे चलके कुछ किया जा सकता है जो हमने यहाँ पर किया भी है ठीक है तो numerator में pi by 4 कैसे आ सकता है अगर मैं दोनों साइट root 2 से divide करूं मता आ सकता है तो मैंने यह root 2 से दोनों साइट divide किया आपका जो 1 by root 2 है उसको sign pi by 4 लिखने थी उसको हमने और गंदा कर दिया गंदा क्यों किया है नीचे वालों से match करवाने के लिए गंदा किया है ठीक है pi by 4 की जगे उसको alpha plus pi by 4 minus alpha ऐसा लिखा है ठीक है और उससे फायदा भी हमें clearly नजर आ गया हम यहाँ पर sign of a minus b का formula open किया तो यहाँ पर cancellations के बाद में something minus something बन यह जो आपका step है ना यह आपको फिर से जही देते समय इतना जो है difficult नहीं लगेगा अभी आपको हो सकता है कि यह idea जो है इतना अच्छा नहीं लग रहा ठीक है लेकिन आप यह सोचों कि आप बहुत बार अपने sigma को देख चुके हो practice करते करते हैं आप used to हो ठीक है उसके ब बुराइंग लएगा अगर आप actual paper में जाते समय सब कुछ पढ़ चुके हो ठीक है लेकिन अभी थोड़ा सा weird लग रहा होगा इसलिए एक बार फिर से explain करा हमें ठीक है हमारे पास में ultimately हाँ पर M की values जानले के बाद में 6 levels पे हमने M की values जाली है तो हमारे पास में first और last time भी करा होगा या फिर फियूकर विखाए का रहूंगा बिकास a को रिचंटली भी पूछा गया था ठीक है बिल्कुल ऐसा ही दिखने वाल एक और सवाल अभी आया था ठीक है तो अब तक आप बिसकी इसी को एक बार फिर से रिवाइस कर सकते है ठीक है और एक है रिच्शुन ह यहां पर नमबर ओफ एंगल शायद जाद है अभी तो हमने यहां पर साइन ओफ ए प्लस भी पढ़ा है लेकिन अगर कोई मुझसे पूछता है कि साइन ओफ ए प्लस बीप्लस सी कितना होगा तो extend हो गया formula ठीक है तो यह extended compound angles के category में आप इनको डाल सकते हो कि sign of a plus b plus c का formula क्या है तो वो यह है है ना दिग्या सारे बच्छे को जिसको यहां पर अभी पिछला question समझने में दिक्कत आई है पहली बात तो आप यहां पर ज्यादा अपने आपको जो है अंडर एस्टिमेट ना करें ठीक है आपके साथ में अच्छी बात यह है कि technology आपके साथ में already है and all you need to do is rewind this session and watch the solution once again ठीक है यहां पर किसी भी बच्चे को एक बार में समझ में आ जाएगा तभी हो जेए क्लियर करने लाइक बच्चा है ऐसा बिल्कुल भी नहीं है ठीक है जो बच्चे यहां पर मेहनत करेंगे जो बच्चे यहां पर जो है लगे रहेंगे उनको definitely बहुत इस टाइप की questions आपको actually अपने exam में मिलते हैं ठीक है all right so पहली बात तो यह कि यह जो हम अभी discuss करना चाहरे है यह अपने आप में जो है काफी बड़ा formula है and I am expecting कि आप इसको याद कर लो तो आप पहली बात तो इसको याद कैसे करो को यह बताया तो मैं ठीक है तो पहली बा ठीक है आपके यह चार टर्मस है इसके अंदर तीन टर्मस आपके प्लस साइन के साथ में पहला टर्म प्लस साइन के साथ में दूसरा टर्म प्लस साइन के साथ में लेकिन आखरी वाले टर्म माइनस साइन के साथ में पहले वाले तीनो टर्मस आपके प्लस साइन के साथ में एक एक करके आपको यहां पर पहले फॉर्म में ज्याद हो जाने चाहिए, डेरिवेशन तो यहां पर इसका दो स्टेप करें है, ठीक है, दूसरी बात आप हमें नोटिस करोगे कि एक जो सिंगल टर्म यहां पर नेगेटिव साइन के साथ में हो, उसके अंदर सारे के सारे रेशोस साइन है, साइन ओफ ए, साइन ओफ बी, साइन ओफ सी, लेकिन जो तीनों यहां पर आपको प्लस साइन के साथ में वैलूज दिखाई दे रहे हैं, उसके अंदर दो कॉस है और एक साइन है, तो एक बार sin of A आ गया, एक बार sin of B आ गया, एक बार sin of C आ गया, ठीक है, फॉर्म में symmetry है, symmetry है, मतलब याद करना आसान है, ठीक है, तो हमें अगर कोई बोलेगा कि sin of A plus B plus C का फॉर्म ना use करके कोई question को solve करो, तो हम बड़ी आसानी से ये statement लिख देंगे, उसको open करके बता देंगे, ठीक है, चार टर्म्स लिखनी है, चार टर्म्स में से पहली तीन टर्म्स पॉजिटिव है, जिसके अंदर एक sin आना चाहिए, और दो कॉस आना चाहिए, interchange करके लिखते जाना तीनो टर्म्स, और उसके अंदर आख्रिव लिटर माइनस के साथ में आएगी, जिसके अंदर सारे का सारे sin है, तो याद होगे हमें, अब अगर कोई पूछता है, यहाँ पर कि आप इसको नहीं derive करके बताओ, आप इसको derive करके बताओ, ठीक है, तो अगर आपको इसको derive परना है, तो यहाँ पर हमें फिर से, जो standard compound angles का formula है, उसी को इस्तिमाल करना पड़ेगा, अगर आपको मुझसे पूछता है कि, what is sin of a plus b plus c, I can imagine b plus c as a single angle, इसको थोड़ी दिर के लिए d imagine कर लो, क्योंकि b plus c भी एक angle तो ही न, तो मैं उसको अगर एक single angle d imagine कर रहा हूँ, तो मेरे पास में फॉर्म जोगे काफी छोटा हो जाएगा, मेरे पास में फॉर्म है, sin of a plus d कितना होना चाहिए, तो sin of a plus d का formula हमें पता है, sin of a plus d कितना होना चाहिए, sin is cos d, मतलब b plus c, plus cos is sin d, मतलब b plus c, बस, अब आप अलोड़ी जो है, एक step नीचे उतर चुके हो, अब आपके पास में यहाँ पर extended compound angle की requirement नहीं बची, आप यहाँ पर normal standard compound angle इस्तिमाल करके, अपने final answer दो बहुत सकते हो, एक step और करते तो हो आप लोग के लिए, देव इहाँ पर क्या हो रहा है, आपके पास में यहाँ पर cos of b plus c ki place में आपके डाल सकते हो, cos b cos c, minus sin b sin c, और यहाँ पर क्या हो रहा है, cos a के साथ में आपके डाल सकते हो, sin b cos c, plus cos b sin c, ठीक हैं? और यहाँ पर आप जैसे ओपन करोगे, आपको चारो की चारो टम्स यहाँ पे एक एक करके बनते हुए नजर आ जानी चाहिए ठीक है अगर आप पहला वाला यहाँ पे टम्स देखते हैं तो आपको कौन सा मिल रहा है साइन एक के साथ में बाकी दोनों कॉस साइन एक के साथ में बाकी दोनों कॉस cos ये अंदर multiply करोगे तो sin b के साथ में cos a cos c आ रहा है और वैसे ही यहाँ पर अगला term जो आप open करोगे उसके अंदर sin c के साथ में cos a cos b आ रहा है ठीक है तो इसको create करना important नहीं create तो हम यहाँ पर बड़ी आसानी से करी रह रहे हैं इसको important यह है कि हमें याद भी रहे ठीक है तो याद रखने का तरीका मैंने आपको बता दिया so it should not be very difficult to revise this again yes all right एक तरीका और है इसको लिखने का वो भी यहाँ पर हम समझना सारे ठीक है वो तरीका जो है वो basically यहाँ पर क्या बोल रहा है कि आप यह जो बड़ा सा expression है sign of a plus b plus c जो आपका यहाँ पर बड़ा सा expression है आप इसको लिख सकते हो by multiplying and dividing these four terms with cos a cos b cos c अगर मैं RHS में multiply भी कर देता हूँ और divide भी कर देता हूँ मतलब मैंने literally कुछ नहीं किया मतलब मैंने divide भी कर दे है multiply भी कर दे है value तो same है तो वो करने से हाँ पर हमारा expression दिखने में थोड़ा अलग हो जाएगा लेकिन बनेगा तो वोई तो मैंने हाँ पर multiply किस से किया है मैंने multiply किया है cos a cos b cos c से और मैं आप divide भी कर रहा हूँ cos a cos b cos c से लेकिन divide करते समय मैं actually expressions को divide कर रहा हूँ तो मैं अगर यहाँ पर cos a cos b cos c से divide करूँगा तो cos b cos c तो cancel हो जाएंगे आपका sin a की नीचे cos a बचेगा सही? cos a cos b cos c से अगर आप divide करोगे तो cos b cos c cancel हो जाएगा sin a की नीचे cos a बचेगा वो tan a बनेगा तो यहाँ पर जैसे आपका tan a बना है अगला वाला आपका tan b बनेगा अगला वाला आपका tan c बनेगा और last में आपके पास में tan a tan b tan c आएगा क्योंकि वहाँ पर सारे के सारे sign है last में आपके पास में tan a tan b tan c आने वाला है clear है सारे बचेगो yes all right तो आपके बास में ये जो formula है ये भी जो है आगे चलके आपको help करेगा आप इस तरीके से भी इसको याद कर सकते हैं and similar formula we have for cos as well ठीक है, cos of a plus b plus c cos of a plus b plus c का जो आपके हाँ पर formula है cos of a plus b plus c का formula फिर से एक बार इसको समझ लेते हैं कि यहाँ पर भी हमर पास में 4 terms है लेकिन इस बार एक positive term है और 3 negative terms है फिर से आप यहाँ पर देख सकते हूँ कि जो आपके एक single अलग से दिखने होली term है उसके अजारे सारे सारे sin थै अब cos वाला formula कर रहे थे हाँ पे सारे सारे cos है ठीक है एड बाकी जो तीन अगर ऐख ल&ट इंप्र याद होगे हो प्योपसर में क्षाइब हा सब्लया शेड़ी डैप से टॉपर में तो सॐमझा वस्कांड ऑई ये तेला इस्मियर शेचे में वर एकन यौपर चायर देंर साथ पर टॉपर सब्सक्राइब करें लेकिन फिर से हमारा यहाँ पर आईडिया है वह है कि हम इसको एक दूसरे तरीके से भी याद करें ठीक है, दूसरा तरीका क्या है, कि अगर मैं इस expression को cos A, cos B, cos C से multiply करूँ, cos A, cos B, cos C से multiply करूँ और फिर divide भी कर दूँ, तो कोई change नहीं होना चाहिए, तो अगर मैं यहाँ पर multiply करूँ तो उसको बाहर रख रहा हूँ, तो दो टैन आपके कौन सा मन रहे है, tan B, tan C, ठीक है, माइनस, अगला वालो कौन सा मन रहे है, tan A, tan C, एंड लास्ट वालो कौन सा मन रहे है, tan A, tan B, ठीक है, तो अब इसको थोड़ा सा आगी बीचे करके भी लिख सकते हूँ, प्लस माइनस C, एल्टिमिटली, ठीक है, तो आप इसको ऐसा कुछ याद कर सकते है, 1 माइनस, tan A, tan B, माइनस, tan B, tan C, माइनस, tan C, tan A, है न, ऐसा उल्टा याद करोगे तो ज़्यादा सही रहेगा, एक order ABC वालो आपको याद करने में आसा नहीं रहेगा, क्लियर हो गएוצारे बच्वेट, कोесть हमारे पास में हमें इसको दिवाइड कर सकते हैं, जैसे कि हमारे पास में क्या होता है, वैसे ही tan A, A, प्लस B प्लस C कितना हो जाएगा, tan of A plus B plus C कितना हो जाएगा, tan of A plus B plus C होना चाहिए, आपका यहाँ पे, sin of A plus B plus C, upon cos of A plus B plus C, अब जो हमने यहाँ पर additional formulas generate किये थे, cos A, cos B, cos C से multiply, divide करके, वो यहाँ पर इस्तिमाल करके, आपको directly answer दिख जाएगा, ठीक है, तो वो step का importance यह भी आपने, sin of A plus B plus C के फॉर्ण में क्या लिखा था, याद करू, आपने हुआ पर लिखा था, cos A, cos B, cos C के साथ में, 10A plus 10B plus 10C minus 10A 10B 10C 10A plus 10B plus 10C minus 10A 10B 10C इसके साथ में बाहर क्या था? cos A cos B cos C B था और cos A plus B plus C के फॉर्मिंग आपने क्या लिखा था? आपने cos A cos B cos C के साथ में additional multiply क्या क्या था? 1 minus 10A 10B minus 10B 10C minus 10C 10 ठीक है? तो 1 minus 10A 10B minus 10C 10B 10C minus 10C 10 तो आपको यहाँ पर दिख रहा है लेकिन क्योंकि हमने divide कर दिया है तो उपर वाले bracket में भी जो additionally आपके उसमें 3 cos वाली terms आ रही थी और नीचे वाले bracket में भी आपके उसमें 3 cos वाली terms आ रही थी वो दोनों हो गई है, यह cancel पहली बार में ऐसा हो सकता है कि समझ में ना है ठीक है? क्योंकि होता क्या है कि हर एक का यहाँ पर पढ़ने का और समझने का speed सेम नहीं होता है ठीक है? बट इसलिए बोल रहा हूँ यहाँ पर अच्छी बात ही है कि आपका technology आपके साथ में है ठीक है? आपको यहाँ पर एक बार फिर से rewind करके देखते आएगा so don't worry है न यहाँ पर आपके comment में काफी वरी नजर आ रही है ठीक है? तो वरी ना करें पहले बात तो कभी भी हम यहाँ पर थोड़ा सा भी अगर level up करते हैं तो दिक्कत होती है कोई बात नहीं लेकिन उस दिक्कत को जो हम झेलेंगे तभी तो grow करेंगे नहीं तो grow कैसे करेंगे ठीक है? तो दिक्कत होरी है मतलब अच्छी बात है यह और growing ठीक है? कोई tension वाली बात नहीं है मैं यहाँ पर आपको कह रहा हूँ कि आपके ऐसमें एक formula है cos का जो हम denominator में चाहते है तो denominator में यह बड़ा सा expression लिखा हूँ है ठीक है? और वैसे ही एक formula है हमारे पास में sign का जो हम numerator में चाहते है so numerator में ऐसा imagine करोगी यह बड़ा सा लिखा हूँ है तो होगा क्या? यह बाहर वाला cos से cos cos c और यह बाहर वाला cos से cos tan a tan b plus tan c tan a plus tan b plus tan c minus tan a tan b tan c upon 1 minus tan a tan b minus tan b tan c minus tan c tan a इसको याद करने के लिए आप एक और तरीके सी इसको याद कर सकते हो, ठीक है? इसी form में को लिखने का तरीका ऐसा भी हो सकता है हो सकता है कि यह आपको और बुरा लगे but you should know this ठीक है? पता होना चीए कुछ-कुछ चीज है जैसी हाँ पर अगर मुझे tan a tan b tan c अगर मुझे tan a tan b tan c लिखना है तो मैं उसको sigma के format में sigma tan a notation से represent कर सकता हूँ b और c लिखने के ज़रूत नहीं है केवल sigma tan a अगर आपने sigma tan a लिख दिया ना तो सामने वाले की जिम्मेदारी है कि वो समझे कि आप क्या बोलना चाहरे हो ठीक है? तो जैसे मैंने यहाँ पर sigma tan a लिख दिया तो आपकी जिम्मेदारी है कि आप यहाँ पर समझो कि 3 angles क्योंकि involved है तो tan a जैसे आप कितने similar expressions create कर सकते हो आप tan a जैसा tan b create कर सकते हो और tan c create कर सकते हो ठीक है? तो यह जो आप एक जैसे 3 expressions create कर रहे हो उनका आपको sigma करना है sigma करना है मतलब क्या करना है? sum करना है ठीक है? मतलब आपके पास में यहाँ पर इस expression से क्या बनेगा? आपको sigma किसका करना है, tan a जैसी जितनी term से सबका sigma करना है मतलब tan a के साथ में क्या आएगा, tan b आएगा, tan c आएगा तो ये जो तीन term से उसको हम compress करके sigma tan a बोल सकते हैं ठीक है, लेकिन अगले वाले term के अंदर ऐसा कुछ है नहीं अगला वाले तो एक single term है, ठीक है तो single term को आप directly भी आसा लिखता है, तो भी कोई tension वाले बात नहीं है, tan a, tan b, tan c ठीक है तो वैसे मैंने आपको pi notation भी बता दिया है जैसे यहाँ पर sigma को मैंने sigma tan a लिखा है, वैसे इसको pi tan a लिख सकते हैं, जो बच्चे हाँ रेगुलर है, उनको याद होगा कि हमने हाँ सिग्मा और pi, दो अलगले चीज़े एक बार अपने lecture में discuss की हुई है, now I am also not sure कि कौन से lecture में की थी, but I am pretty sure कि हमने करी थी, ठीक है ओल्राइट, वैसे ही यहाँ पर नीचे एक discussion देखते हैं, नीचे में क्या कर सकता हूँ, नीचे में यहाँ पर जो है already एक one देख पा रहा हूँ, नीचे already में एक one देख पा रहा हूँ, ठीक है, अगर में इन तीनों terms में से minus common निकालूंगा तो क्या होगा, अगर minus common निकालूंगा तो मेरे पास में अंदर चीज़े plus के साथ में आएगी, something plus something plus something, something plus something plus something, ठीक है तो यहाँ पर जो तीनों term से क्या वो एक जैसी हैं जैसे यहाँ पर मेरे पास में tan a tan b और tan c एक जैसी terms है, एक जैसी मतलब क्या है, एक एक expression का use कर ठीक है तो अगर मैं यहाँ पर use करके sigma notation का इस्तमाल करके अगर लिखना चाहता हूं तो यह जो बड़ा सा ब्राकेट इसको में क्या लिख सकता हूं इस ब्रडे से ब्राकेट को में लिख सकता हूं sigma of sigma of tan A tan B अब सामने वाला समझेगा कैसे कि मैं क्या वोलना चाहरो सामने वाला ये समझेगा कि tan A tan B जैसे मैं जितने terms बना सकता हूँ मैं सबको बनाऊंगा और फिर उनका sigma करोंगा अब कितने terms बनाने कैसे पता चलता है आपके form में कितने अलगलं angle से उससे पता चलता है आपको अगर दो-दो के combinations बनाने ता आप किस-किस का combination बना सकते हो आप A और B का बना चुके हो एक बार आप B और C बना सकते हो और एक बार आप A और C बना सकते हो और कुछ नहीं बनेगा आपके बास में तो जितने भी combinations यहाँ पर दो-दो के बन सकते हैं उन सबका sigma करके आपको यह bracket की value मिलती है इसका मतलब यह है और जैसे कि मैं आपको यहाँ पर बता रहा था कि आपका product भी actually जो है compress करके लिखा जा सकता है तो अगले step में वो भी लिखते तो हमें आपके यहाँ पर sigma कितना आएगा tan a आएगा minus आपके इसमें आपके यह जो है इसको pi tan a बोल सकते हो यह जो आपका pi है यह represent क्या कर रहा है कि tan a जैसी जितनी भी values आप create कर सकते हो कितनी कर सकते हो tan a जैसी हम 3 values create कर सकते है tan a, tan b और tan c उन सब का आपको क्या करना है product करना है ठीक है तो यही चीज expand होके ऐसी दिखती है यह चीज expand होके ऐसी दिखती है tan a plus tan b plus tan c और नीचे हमारे पास में क्या आचुका है one minus sigma tan a tan b clear तो यह हम अपने form इसको लिखने का तरीका सीख रहे है okay कहीं पर भी अगर ऐसी कंडिशन आईगी तो अलग से बताया जाएगा ठीक है आपको यहां पर यह कभी भी टेंशन लेना है कि यह हमारी जो है कौन से एंगल्स की लगेगा आपके जो कंपॉर्ण एंगल्स है वो हर एक एंगल के लिए एक तरीके से लगते हैं ठीक है आपके क्कूसिंजन पर डिपन करता है कि वो आपको ट्रेंगल का डिसुच्शन दे रहा है तो फ्र ए प्लस डी प्लस सी का वालिव आपका 180 डिग्री के बरावर हो जाYUगा नहीं है तो फिर कुछ भी हो सकता है अगर आपके यहां पर ट्रेंगल का डिस्कॉशन नहीं है तो आपक को एक बार फिर से देखना है, because there is no other way out, समझना था हमें पढ़े गई, समझना था हमें पढ़े गई, और यहाँ पर कोई भी जो है, आपको, अगर एक ही step है, तो और क्या explanation देगा है, ठीक है, आप यहाँ पर भटकते हैं, कि इससे better explanation आपको मिल सकता है, तो वो नहीं मिल सकता क्योंकि यह की step है, इसके अंदर कोई क्या explain करके देखा, आपको और अच्छे तरीके से, ठीक है, और अगर आपको cos of a plus b plus c का formula, अगर देखना है, ठीक है, तो आपको यहाँ पर basically क्या करना है, इस formula को तो open करके देखना ही है, जहाँ पर मैंने आपको बताए कि आप पहले b b plus c को एक साथ लेके इसको open करोगे और अगले step में एक बार फिर से derivation complete करोगे, ठीक है, तो आपको यह actually करके देखना है, इसके पिछला आप मैंने करके दिखा दिया, लेकिन आगे जो tan का understanding हो आपको ज़्यादा आसाने से आता है, अगर आप यहीं पर cos ay cos भी cos से अलग नि cos b cos c के साथ में आपको क्या मिलेगा, cos ay cos b cos c के साथ में 1 minus, minus अगर आप यहां से common निकालोगे, तो आपके इसमें plus sign के साथ में क्या क्या आएगा, tan a tan b जैसी सारी चीज़े हैंगी, tan a tan b जैसी सारी चीज़े हैंगे, ठीके तो इसको, ऐसा अभी इसको लिख सकते हो, clear हो र cos b plus c का formula, cos of a plus b plus c का formula और tan of a plus b plus c का formula अभी हमने आपे पढ़ा है, ठीक है, let us try to apply this in questions, है न, all right, lecture आपका आज का भरी हो गया है, कोई बात नहीं, आज अच्छी नीन दाएगी फिर आपको, यहला question अगर मुझे करने के लिए बोले तो कैसे करेंगे, in a triangle a b c, if cos a cos b cos c is equal to 1 by 3, then find the value of sigma tan a tan b tan c, अब अगर आपने notation नहीं पढ़ा होता तो यह सवाल तो आप करीं नहीं सकते थे, so कभी भी यहाँ पर theoretical discussions को, तो आपको यहाँ पर weightage दे नहीं, अगर sigma tan b tan c आप कभी पता करने की कोशिच ना करो, आप अगर यह बोलो कि नहीं, sir मैं तो नहीं, ऐसे ही य you're missing out on this idea of sigma tan a, आपको पर पता ही नहीं, और सवाल में अगर वो पूछ लिया, तो फिर कैसे answer करोगे, ठीक है, इसमें पता तो सब होना चाहिए, और एक और चीज़ आपको यहाँ पर पता होना चाहिए, कि यार आप यहाँ पर sigma tan b tan c लिखो, चाहे sigma tan a tan b लिखो, चाहे sigma tan c tan a लिखो, उससे फर्म नहीं पढ़ रहा है, आपको यहाँ पर देखना है, कि आपके पास में अगर 3 angles हैं, तो आपको यहाँ पर 2-2 के combinations जितने भी possible हैं, सब create करके sigma करने, मतलब आएगा actually answer वही, जो sigma tan a tan b से आता, sigma tan a tan b से जो answer आता, वही यहाँ पर आपका sigma tan b tan c से भी आ जा रहा है आपसे, ठीक है, मतलब क्या है, इस फर्म में के अंदर में यहाँ पर sigma tan a ना लिखे, sigma tan b भी लिख सकता हूँ, तो भी सामने वाला समझ जाएगा, sigma tan b का भी क्या मतलब होगा, वही मतलब होगा, कि tan b जैसे जितने भी आप create कर सकते हो, तो tan b जैसे हम कितने create कर सक मेरे पास में यहाँ पर information क्या क्या है, मेरे पास में information है about cos a cos b cos c, so cos a cos b cos c, फिर से हमने यहाँ पर एक formula जो है, अच्छे तरीकी से पढ़ा हुआ है, ठीक है, अगर में यहाँ पर इस information को equation के format में लिखू, मेरे पास यहाँ पर starting point आ जाएगा, क्योंकि आपके ABC जो है, triangle के angles से, इसलिए a plus b plus c क्या है आपका, a plus b plus c आपका πाई के बराबर है, 180 degrees के बराबर है, तो अगर मैं 2 side cos ले लेता हूँ, तो मुझे फायदा मिलेगा, यह मुझे कैसे पता चल रहा है, कि cos लेके फायदा मिलेगा, sin का भी formula मैं आपको बता है, मैंने आपको tan का भी formula बता है, ल इसलिए हमें cost लेना है, ठीक है, फिर से, अगर आपको formula ही नहीं आदे, आप कैसे सोचोगे, फिर बच्चे यहाँ पर बोलते है, सर, आप कैसे सोच तो यहाँ पर आपका, जो approach है, यह कैसे develop करें, approach develop करने के लिए पता दो होना चाहिए कि आपको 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 आप job के बारे में सोचो, ठीक है, इसका example शायद पहले भी दिया होगा मैंने, ठीक है, आप अगर एक mechanic हो, ठीक है, आपको एक car की servicing करनी है, ठीक है, लेकिन आपके यहाँ पर mechanic वाली shop में, है ना, जो जो आपके इसमें tools है, आपको पता ही नहीं, कि वो tools कैसे function करते है, है ना, क कि ये expression कौन से formula में आता है, ये वाला expression भी कौन से formula में आता है, तो आप यहाँ पर सूचोगे कि ये formula अपलाए करते हैं, तो approach अपने आप बन गई, approach आपने यहाँ पर formula की मतदद से develop कर ले, because you are now able to fill in the gaps, जो यहाँ पर create हो रहे है, ठीक है, तो यहाँ पर अगर मैं cos of a plus b plus c का formula open करते हो, तो मेरे पास में क्या आता है, cos a cos b cos c के साथ में आता है, हमारे पास में, one minus, अभी मैंने short hand notation फिर से आपको लिखके बता दिया था, इस formula का, ठीक है, one minus, कितना होता है, sigma tan a tan b, अब हमने formula में tan a tan b लिखा है, लेकिन उसने question में tan b tan c पूछा है, उसे फरक नही minus one के बराबर होता है, तो इसके अंदर कोई doubt नहीं है, now actually the question is done, आईए question basically 2-3 step का ही है, cos a cos b cos c का value उसने 1 by 3 दिया हुए, यहाँ पर 1 by 3 substitute कर देते हैं, और यहाँ पर 1 minus sigma tan a tan b का value हमें निकालना है, तो जो निकालना है वही तो बचा है, बागि सब तो यहाँ पर दिया और simplify करके आपका समया पर answer क्या रहा है, जन्दी से देखने सारे बच्चे, 4 answer आ रहे, yes, 4 answer आ रहे, yes, 4 answer आ रहे, yes, 4 answer आते हैं, 4 answer आते हैं, सारे बच्चे को दिख जाना चाहिए, ठीक है, यहाँ पर क्योंकि आप जब यहाँ पर cross multiply करोगे, तो यहाँ पर 3 बनेगा, और यह जो है, इस तरफ आके 3 बनेगा, minus 1 बनेगा, sorry, so sorry, यहाँ पर यह minus 1 है, minus 3 बनेगा, और minus 3 जो है, इस तरफ आके फिर 1 के साथ में मिलके 4 बनेगा, ठीक है, यह minus वाला sigma आपको right hand side में भेजना है, यहाँ पर clarity के लिए एक बार फिर से लिख देता हूँ, जो मैंने पर बात पर कही है, ठीक है, कि this expression is actually equivalent to sigma tan a tan b, कोई फरक नहीं है, चाहे आप इसका answer निकालो, चाहे आप उसका answer निकालो, आपके बास में same ही answer आ रहा है, लिखने का बस तरीका दूसरा है, all right, चलो, so, एक question और हो जाए, बिल्कुल similar सा सवाल, in triangle ABC, find the value of cot A cot B, plus cot B cot C, plus cot C cot A, try it out everyone, cancer आना चीज़ का, okay, try करें सार बच्चा, मैंने इस साल 12th क्यों नहीं लिया, आपका सवाल है, इसके अंदर फिर से आपका स्टार्टिंग पॉइंट कौन क्रियेट करके दे रहा है, इन triangle ABC, अगर मैं triangle ABC के अंदर discussion करना चाहता हूँ, मतलब मैं यहाँ पर क्या जानता हूँ, कि यहाँ पर A plus B plus C का value कितना है, पाए के बराबर, अगर A plus B plus C का value पाए के बराबर है, और यहाँ पर आपको cot में चीज़े नजर आ रहे हैं, तो cot मतलब भाई कौन है उसका, cot का भाई कौन है tan है, तो पिछली बार तो cost लिया था, इस बार लेकिन मैं tan लेना चाहता हूँ, इस बार में tan लेना चाहता हूँ, tan of A plus B plus C किसके बराबर हो जाएगा, tan A के बराबर हो जाएगा, tan pi, sorry, tan pi के बराबर हो जाएगा, ठीक है, और tan pi का value हमें पता है क्या, tan of 180 degrees, कि नहीं पता, tan of 180 degrees आपको पता है क्या, tan of 180 degrees is basically tan of 180 plus 0, और tan of 180 plus theta, tan theta ही होता है, मदब tan of 180 degrees basically tan 0 के बराबर है, which is equal to 0, ठीक है, तो आप पकर यहाँ पर formula open करोगे तो आपका असमें क्या है यहाँ पर, tan of A plus B plus C का formula, एक बार लिखते हैं चलो याद हो जाएगा, tan A plus tan B plus tan C, tan A plus tan B plus tan C, minus tan A tan B tan C, minus tan A tan B tan C, ठीक है, और नीचे क्या आता है, नीचे भी बहुत बड़ा सा expression है, 1 minus tan A tan B, minus tan B tan C, minus tan C tan A, यह हमारा बड़ा सा tan A plus B plus C का formula है, ठीक हैं, और यह किसके बराबर जा रहे हैं, यह हमारा 0 के बराबर जा रहे हैं, तो denominator आपका 0 से multiply होके waste हो जाएगा, तो ultimately आपके उसमें क्या आ रहा है, ultimately आपके उसमें numerator बच रहा है, और numerator में अगर मैं यहाँ पर 0 के side में इसको ले जाता हूँ, right hand side में इसको shift करता हूँ, तो मिरे पास में expression क्या आएगा, अगले step में, मिरे पास में expression आ रहा है कि tan of, tan A plus tan B plus tan C कितना हो जाएगा, एक बार फिर से देखने हैं सारे बचे, tan A plus tan B plus tan C अभी left में बचा हुआ है, right side में क्या भेज़ दिया मैंने tan A tan B tan C, tan A plus tan B plus tan C is equal to कितना हो गया, tan A tan B tan C के equal हो गया, तो आप अगर यहाँ पर आप दोनों side tan A tan B tan C से divide कर दोगे, तो क्या आप luckily वही generate कर रहे हो जो आपको चाहिए, अगर आप दोनों side divide कर देते हो, tan A tan B tan C से, ठीक है, तो right hand side में आपको क्या मिलेगा, one मिलेगा, ठीक है, लेकिन left hand side में हाँ पर क्या हो रहा है, जब आप यहाँ बेंड दिस्रिबूट करोगे, ऑफर जाके क्या हो जाएगगा, ऐसे ही अगला वाला जो टर्म बने गhu, तो tan A tan C नीचे बनेगा, उपर जाके क्या हो जाएगा, और वैसे ही आपके सम्में अगले term में तर्म T कांसल हो गगा, औरłe cubic बनेगा, ठीक है, तो यही actually आपको चाहिए था, जिसका value कितना बना है ultimately 1 के बराबर बना है ठीक है इसका answer कितना आ रहा है हमारा plus 1 हमारा answer निकल रहा है clear okay हाँ जी 1 बिल्कुल आपका correct answer है और मेरे क्याल से अभी के लिए आपको जादा मैंने परिशान कर दिया है तो इस topic को अभी change करते हैं और कुछ दूसरे results का discussion करते हैं ठीक है extended compound angles जो है हम जो है बीश में से revisit करते रहेंगे जैसे सहमें जरूत पड़ेगी वैसे वैसे ठीक है अभी के लिए एक important result देख लो यहाँ पर ये नीचे कैसे आगे नीचे क्या कर रहा है ये a इसको उपर भेशने रुको ये a यहाँ पर नहीं होना चाहिए ये a वहाँ होना चाहिए cos square के पास में होना चाहिए तो हमारा यहाँ पर जो अभी discussion है वो basically कुछ इस तरह से है कि हमें in formulas का भी इस्तवाल करने के जरूत पड़ सकती है ये भी क्या है ये basically आपके compound angle formulas का ही एक तरीके से variation है आपने किया किया compound angle formulas को multiply कर दिया compound angle formulas को हमने multiply कर दिया तो अगर हमने multiply कर दिया है तो यहाँ पर result derive करना हमारे बिल्कुल भी difficult नहीं होना चाहिए important तो बहुत है difficult नहीं होना चीए हम यहाँ पर क्या इसको actually derive कर सकते हैं दो step में मैं यहाँ पर जाना चाहरा हूँ कि अगर मैं sin of a plus b के अंदर multiply कर देता हूँ sin of a minus b तो क्या बनता है है ना दिख रहा है वैसे हमें sin square minus sin square b भी बनने वाला है है ना mystery already यहाँ पर solved है लेकिन क्या है पूरी कहानी क्या है उसको एक बार देखने के लिए इसको open करना है आपको बस ठीक है इसको अकर आप open करोगे तो कितना बनेगा आपके इसमें हाँ पर sin a cos b plus cos a sin b बनेगा यह plus वाला formula है और minus वाले formula में क्या change होता है बस इतना सही change होता है कि बीच में minus आजाता है sin a cos b minus cos a sin तो जैसे आप यहाँ पर open कर रहे हो आपको यहाँ पर अपने आप click कर गया होगा ठीक है कि यार something plus something into something minus something something plus something into something minus something कितना होता है यह तो a square minus b square अला formula है a plus b into a minus b is equal to a square minus b square ठीक है तो आपका अगला step यहाँ पर simplification का बड़ा ही आसान है a square मतलब sin square a cos square b minus b square b square मतलब cos square a sin square b ठीक अगर मैं अपने final result तक जाना चाहता हूँ तो यहाँ पर आपको एक छोटा सा step और additional करना है कि यहाँ पर जो cos में expression दिखाए दे रहे है उनको आप sin में change कर लो ठीक है so cos square b को में क्या लग सकता हूँ 1 minus sin square b और cos square a को में क्या लग सकता हूँ 1 minus sin square a जैसे आप यह open करोगे आपको यहाँ पर अपना answer मिल जाएगा ठीक है क्या है यहाँ पर sin square a जो है वो तो direct है लेकिन cos square b के place में में हाँ पर 1 minus sin square b substitute कर रहा हूँ और cos square a जो है उसके place में में हाँ पर 1 minus sin square a लिख रहा हूँ ठीक है और अलग से यहाँ पर आपके उसमें sin square b तो पहले से है so I'm trying to convert entire expression into sin ठीक है yes तो हमारे पास में हाँ पर क्या हो रहा है second step में क्या होगे second step में हमारे पास में sin a cos b minus cos a sin b है अच्छा ठीक है अल्राइट यहाँ पर b कर लाते है thank you very much अल्राइट तो बागी सही है sin a cos b plus cos a sin b बागी सब सही है बल्कुल अल्राइट तो हमारे पास में हाँ पर अब जो next step create हो रहा है हमारे पास में हाँ पर आ रहा है sin square a minus sin square a sin square b और क्योंकि minus sin है यहाँ पर तो multiply करते समय ध्यान देना sin square b बनेगा तो सही लेकिन minus sin के साथ में बनेगा और sin square a sin square b बनेगा तो सही लेकिन minus minus plus हो जाएगा तो plus sin के साथ में आपका sin square a sin square b बनने वाला है और यही तो cancel हो गया क्योंकि एक जगे plus के साथ में एक जगे minus के साथ में तो we have our result finally which is sin square a minus sin square b ठीक है तो यह variation एक तरीक से compound angles कर और यह actually क्योंकि कम बार इस्तमाल होता है न इसलिए अगर इस्तमाल होता है तो हमें एकदम से click नहीं करता है इसलिए मैं आपको suggest कर रहा हूं कि इसको जादा importance दे कि याद करना ठीक है इसलिए हम यहाँ पर जो जाएगा और आपके समें cos square b minus cos square a आएगा कौन पहले है कौन बाद में है कौन plus sign के साथ में कौन सा minus sign के साथ में इसको अच्छे तरीके से देख लो और अच्छे तरीके से याद कर लो ठीक है कैसे आया है वो तो उसने काफी आसान है हमने दोनों form is open की multiply करके वाकई वही आया है जो हम यहाँ पर याद करना चाहा रहे है ठीक है तो ऐसे कैसे आया हमें कोई mystery नहीं है कैसे है हमें दिख रहे है कि आया तो यह काफी आसानी से लेकिन याद कर लेना अच्छे से याद कर लेना अच्छे से और वैसे ही obviously एक अगर यहाँ पर हमने discussion sign के साथ नहीं किया था एक तो कॉस के साथ में बनता है बिल्कुल ठीक है सो कॉस ओफ ए प्लस बी इंटू कॉस ओफ ए माइनस बी भी आपके वास में एक result है लेकिन यहाँ पर ध्यान देना कि पिछली बार तो आपका साइन साइन और कॉस कॉस वाला फॉर्मला था इस बार आपके असमें एक कॉस है और एक साइन है अब एक कॉस है और एक साइन में हम पर आप फिर से देखो कि A और B में actually symmetry है ठीक है आप यहाँ पर A और B को exchange कर दोगे तो भी आपका formula चल जाता है ठीक है यह सारी चीज़े देख देखके याद करना ताकि आपको confusion नहों आगे चलके कि यह formula था कि वो formula था ऐसा क्यों हो रहा है यहाँ पर यह symmetry क्यों मिल रही है हमें अगर यह समझ लोगे तो आपको confusion नहीं होगा यह symmetry आपको इसलिए मिल रहे है because cos of minus theta is same as cos theta and that is the reason कि cos of minus of A minus B is same as cos of A minus B ठीक है और यहाँ पर minus अगर अगर अंदर multiply कर रहे हो जाएगा cos of B minus A ठीक है छोटी सी बात है लेकिन थोड़ा सा इस तरह से सोचना स्टार्ट करों नहीं तो आपको questions में भी करने में थोड़ी सी दिक्कत आ सकते हैं आप यहाँ पर A minus B की जगे actually क्या लिख सकते हो A minus B के place में आप B minus A भी लिख सकते हो कोई tension नहीं है तो अगर आप यहाँ पर B minus A लिख सकते हो और यहाँ पर तो B minus A obviously लिख सकते हो क्योंकि A plus B तो B plus A के बराबर होता ही तो अब अगर अपने actual LHS के अंदर A और B को exchange कर पा रहे हो तो जो formula है उसके अंदर भी A और B को exchange करी सकते होंगे फिर तो इसलिए यहाँ पर आपको यह notice करना है कि important क्या है कि cos वाला expression plus के साथ में आता है और sin वाला expression minus के साथ में आता है cos वाला expression plus के साथ में आता है और sin वाला expression minus के साथ में आता है यह ज़्यादा important है जो आपको याद रखना है ठीक है point clear, point taken कैसे आया, oops क्या हो गया हुई कैसे आया, है ना, वो अगर आपको देखना तो फिर से आपको करना क्या पड़ेगा वो ही, simple सी बात करने पड़ेगी कि आप इसको भी open करोगे, इसको भी open करोगे तो can I leave this task up to you students आप यहापर cos of a plus b cos of a minus b का formula कैसे open करोगे, cos a cos b minus sin a sin b ठीक है, और आपका जो cos of a minus b का formula है, उसको कैसे open करोगे, cos a cos b plus sin a sin ठीक है, तो फिर से हाँ पर आपको a square minus b square होते वे दिख रहा है ठीक है, a square minus b square को आप यहाँ पर simplify करना, and you will get to your answer, चलो दो कोई step पर वैसे मैं करते था हूँ, चलो, क्या ही, आपका wait करेंगे, हम यहाँ पर खुद से ही करते थे, चलो तो हमरे पास में आ रहा है, यहाँ पर cos square a cos square b minus sin square a sin square b तो यहाँ पर हम obviously, अब sin वाले expression को change करना चाहेंगे, so cos square a cos square b minus 1 minus cos square a into 1 minus cos square b ऐसा बचने वाला है, ठीक है, so होगा क्या, क्या आपका cos square a cos square b cancel होगा cos square a cos square b हाँ पर plus के साथ में बन रहा है, लेकिन बाहर एक और minus है तो इस वएसे वो minus के साथ में create होगा finally और इस plus वाले expression के साथ में cancel हो जाएगा, लेकिन अंदर आप बचेगा क्या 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 आपके आसमें एक तो 1 बचेगा और 1 के साथ में आपके बास में minus of cos square minus of sin square sorry, minus of cos square a minus of cos square b बचेगा minus of cos square a and minus of cos square b बचेगा ठीक है, बस अब यहाँ पर आपको 1 बचेगा, फिर से इहाँ पर द्यान से देखे निया साथ में यहाँ पर 1 बन रहा है लेकिन with a minus sin, यहाँ पर minus cos square b बन रहा है with a minus sign, तो minus cos square b with a minus sign कित्arna हो जाएगा, plus cos square b और plus cos square a भी हो जाएगा, ठीक है तो आप यहाँ पर चेंज कर सकते हो, अगर आप इसको merge करते हो तो आपके पास में sin square a वाले format create होता है which is cos square b minus sin square a है ना क्योंकि आपको इन दोनों में से minus common निकालना पड़ेगा तब 1 minus cos square a actually sin square a बनेगा ठीक है लेकिन आप अगर इन दोनों को merge करते है अगर आप इन दोनों को merge करते हैं तो क्या होता इस case में cos square a के साथ में आपका sin square b बनेगा cos square a के साथ में आपका sin square b बनेगा ठीक है all right so derivation भी हाँ पर हमने completely देख लिए clear है सरे बच्चे को okay हाँ जी आसान है बहुत दी बढ़िया बात है सुनके अच्छा लगा तो question भी आसान लगेगा फिर तो जल्दी से इसका answer बताओ क्या आएक है actually question भी काफी आसान है try करें सारे बच्चे इसको क्या answer आना चीज़ का what should be the answer for this question जल्दी से बताएं यहाँ आपके देख पा रहे हो कि आपके पास में sin square something minus sin square something denominator में लिखा हुआ है और अगर आप उसको देख पा रहे हो तो आपको यहाँ पे अब reverse direction में formula दिखना चीज़ रिवर्स direction में आपको यहाँ पर formula आदे आना चीज़ यहाँ पर आपके बस में sin square a minus sin square b कौन सा वाला formula था पहला वाला साइन, साइन, दोनों साइन है न अभी जो हमने किया उसके अंदर तो एक कॉस और एक साइन है दोनों साइन वाला कौन सा formula है दोनों साइन वाला यह formula है तो आपका sin square minus sin square b कहीं पर भी आपको नजर आ रहा है तो even replace it with sin of a plus b into sin of a minus b यह हमें बेसिकली अभी सीखने के लिए मिला है न वह यहांपर अपलाय करते है ठीक है तो कितना बनेगा यहांपर sin of a plus b पहला वाला प्लस दूसरा वाला into sin of पहला वाला angle minus दूसरा वाला एंगल बस आपका question solve हो गया यह question इतना ही आसान था आपको यहांपर formula पता होना चाहिए to actually get to your final step which is this this is the final step आप यहांपर यह pi by 12 और pi by 12 cancel करोगे ठीक है ओके और उस side आपका cancel करोगे देहां से देखना चाहिए उस side आप cancel करना चाहरे हो I guess theta by 2 इस side up theta by 2 cancel करना चाहरे हो ठीक है तो आपको जो पहला वाला expression उसके अंदर sin theta के नीचे देखो sin theta आगया theta by 2 add होके sin theta होके और यहां पर आपके उसमें कितना हो जाएगा सी आंसर आगया है हमारा बहुत बढ़ीया बात है तो आपको अब यहां पर अगर additional formulas यह वाले भी अगर पता चल चुके है sin of a plus b into sin of a minus b वाले तो हम अब आपको एक homework question दे सकते हैं ठीक है so with this homework question we will end our today's session हो सकता है कई सारे बच्चों को आँच का session जो है repeat देखना पड़े तो देख ले न right but be comfortable with these ideas as well नहीं तो हम वो advanced level कैसे touch कर पाएंगे ठीक है we cannot always discuss things जो हमें पहली बार में समझ में आ रहे हैं हमें कभी तो यह discussion करने पड़ेंगे जो हमें पहली बार में समझ में नहीं आ रहे हैं ठीक है but that is also important जैसे कि मैं आपको बुला कि जब हम उस तरह के discussions करेंगे तब हमारा main growth होगा ठीक है और मैंने comment section में बच्चों आपके comments देखे कई सारे बच्चों ने इस question का सही answer निकाला है ठीक है इस question का बहुत सारे बच्चों ने correct answer बताया है लेकिन साथ में उन्होंने ये भी लिखा कि sir यहाँ पर हमने identify कर लिया कि यहाँ पर shortcut लग रहा है क्या आप भी उनमें से एक है जिन्होंने इस question का answer shortcut के through निकाला है yes 3x4 जैसे कि यहाँ पर संभव बता रहा है इसका correct answer है बिल्कुल 3x4 बेटा आपका यहाँ पर जो answer 3x4 निकला है यहाँ पर कहीं सारे बच्चों ने इसका जो step किया है वो कुछ इस तरह से suggest किया है कि क्योंकि sir यहाँ पर given आपके जो expression है आपके जो given expression है उसके अंदर a और b unknowns है और वो बहुत अच्छा logic है वो बहुत अच्छा logic है आपको यहाँ पर जो calculate करना है उसके अंदर the unknowns है लेकिन जो आपके बास में यहाँ पर final options नजर आ रहे है वो ultimately constants है इससे सीधी सीधी बात हमें सवनी में आती है कि यहाँ पर na a और b ultimately mix and match होके cancel वाइंसल हो जाते होंगे और इसलिए हमारे यहाँ पर answer calculate कर लिया होगा और उनको यहाँ पर 3 by 4 दो step के अंदर ही मिल गया होगा ठीक है तो यहाँ पर एक shortcut definitely मैं आपको suggest मैं खुद भी करूंगा इस case में ठीक है कि इस case में आपका shortcut क्योंकि यहाँ पर काफी options support कर रहे हैं आपको है ना आपके options यहाँ पर जो है उसके अंदर a और भी वाले terms क्योंकि नहीं हम यहाँ पर clearly बता चल रहा है कि यहाँ पर constant यह answer आना है तो हर बार same answer आएगा जो 0 और 5 by 3 के combination में answer आएगा वही 5 by 6,5 by 6 वाले combination में भी आएगा ठीक है तो अगर हर case में same answer आ रहा है तो किसी भी एक constant के लिए आप answer calculate कर लो और वही answer mark करके आगे बढ़ जाओ 3 by 4 इस तरीके से आपने answer निकाला है तो आपने बहुत अच्छा सोचा ठीक है आपने बहुत अच्छा सोचा है लेकिन मैं यहाँ पर आपको बता रहा हूँ कि 0 और 5 by 3 के comparison में 5 by 6,5 by 6 यहाँ और ज्यादर बेटर option है आप यहाँ पर A और B को दोनों को ही 30 degrees ल plus cos square 5 by 6 minus cos 5 by 6 cos 5 by 6 तो यह भी क्या हो गया? cos square 5 by 6 ही हो गया ना? यह भी cos square 5 by 6 ही हो गया तो एक cos square 5 by 6 तो हो गया cancel और cos 5 by 6 का value आपका होता है root 3 by 2 उसका square करोगे तो कितना हो जाएगा? 3 by 4 हो जाएगा, ठीक है? कितने बच्छों ने इसी तरीके से अपने question को solve किया है? जलसी which will help us understand कि हम यहाँ पर exact approach भी पता क्यों होनी चाहिए? यहाँ पर यह shortcut enough नहीं है, हमें इसका exact approach भी पता होना चाहिए कि इसको solve कैसे करेंगे, which will be our method 2. यहाँ पर जो हमने discuss किया है, this is method 1, which works for this question brilliantly. इसलिए यहाँ पर आपने इसको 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 important समझाने के लिए मैं आपको दिखाना चाहरा हूँ यहाँ पर J main 2019 का question, J main 2019 में April में यह question आया था, question देखने भी बार देहां से, आपको जिए हाँ पर J main में question आया था, वो यह था, cos square 10 degrees, क्या लिखा है यहाँ पर? cos square 10 degrees minus cos of 10 degrees, cos of 50 degrees and plus cos square 50 degrees का answer क्या होना चाहिए? now in this question, what they did? यहाँ पर अच्छा काम क्या किया इन्होंने? कि इन्होंने यहाँ पर यह जो हमारा thought है उसी को kill कर दिया, कि यहाँ पर हम अपने खुद से values ले सकते हैं, उस thought को इन्होंने kill कर दिया, तो कोई भी बच्चा इस question को देखके कभी भी यह नहीं सोचेगा कि यार, 10 और 50 के लिए जो answer निकलेगा न, वही same answer 30-30 के लिए भी निकलेगा और वही same answer 0-60 के लिए कोई ऐसा सोच सकता ही नहीं है, because we are not primed in that way, अगर इस तरह से question आपको सामने आ जाता है तो, ठीक है, और इसी लिए यहाँ पर 2019 में उन बच्चों को फायदा हुआ होगा, जिसको actually इस सवाल का answer, इस सवाल का answer सही तरीके से calculate करते आ रहा होगा, इसलिए मैं आपको हर बार यह बोल रहा हूँ कि आप यहाँ पर कभी भी जो है न, shortcut अगर आप इस्तिमाल कर रहे हो तो बहुत बढ़िया बात है, लेकिन जो इसा भी question ऐसा तो होगा नहीं कि उसका solution केवल shortcut से आएगा, जो भी question यहाँ पर create किया गया है, उसका actual formula application और actual steps होते हैं, उसको use करके कोई तो solution exist करता होगा न, we should always think of that solution as well, बास होई में आ रहे सारे बच्चों को, this is the same question, this is the same question, अगर मैं यहाँ पर बोलता हूँ कि आपका angle A जो है, वो 10 degrees है, angle B जो है, वो 50 degrees है, तो यहाँ अबर A plus B कितना हो गया, 60 degrees, which is 5 by 3, और उसकेस में आपको यहाँ पर क्या पुछा गया है, cos square A plus cos square B minus cos A cos B, इसका answer भी क्या निकल कर आया है, obviously इसका answer 3 by 4 निकल कर आयागा, yes or no, इसका answer भी 3 by 4 निकल कर आयागा, yes or no, yes, all right, तो आपके पास में, अब हाँ, जैसे कि यहाँ पर तो आपको यहाँ पर, एक तो आप यहाँ पर ट्रिणोमेटर के बहुत सारे सवाल करने वाले हो, ठीक है, अब जब ट्रिणोमेटर के बहुत सारे सवाल करोगे, आपको यहाँ पर क्या लगता है, कि दो साल बाद आपको याद रहेगा, कि इस question का answer 3 by 4 आया था, और यह बि आपको बता देता हूँ, आप अगले वाल में अप्लाय कर लें तो उसका भी आपको correct solution बता चल जाएगा, so what we have at hand is this expression, cos square a plus cos square b minus cos a cos b, यह हमारे पास में target ही की, इसको simplify करके हमें बताना है, ठीक है, और यह मैंने आपको last class में एक बहुती बढ़ी आसा फॉर्मा बताया था उसके थुरू बड़ी आसानी से solve हो जाता है, आपको एक simple step यहाँ पर सोचना है कि आप cos square a को क्या कर सकते हो, cos square a को आप यहाँ पे 1 minus sin square a लिख सकते हो, ठीक है, और जैसे आप यह काम करोगे, आपको कल की class का, जो बिलकुल end में former discuss किया थो, वो याद आ जाएगा, cos square b minus sin square a क्या होता है, देखो 1 तो यहाँ पर अलग कर लो, लेकिन इन दोनों का combination क्या है, cos square b minus sin square है, यह a cos और एक sin वाला combination वाला कौन सा फॉर्मला होता है, cos of a plus b into cos of a minus b, ठीक है, यह बनेगा, साथ में हाँ पर cos a cos b तो आपके पास में है ही, अब जैसे आप यहाँ पर यह formula अपल हम तो directly convert हो जाएगा, because a plus b आपके question में given है, आपके question में a plus b का value pi by 3 given है, इसलिए यहाँ पर में pi by 3 use करके, cos pi by 3 का value कितना use कर लोंगा, 1 by 2 के बराबर में इस्तिमाल कर लोंगा, and I will get a simpler expression, तो यहाँ पर 1 plus 1 by 2 के साथ में आपको क्या मिल रहा है, 1 plus 1 by 2 के साथ में we have cos of a minus b, can open this, यह अगर मैं open करूँगा, किसी को पुरान लगना चाहिए, क्योंकि यह form लोंगा, तो हमने और पहले पढ़ लिया था, तो cos of a minus b क्या होता है, cos a cos b plus sin a sin b, और उसके साथ में अलग से आपके उसमें cos a cos b भी लिखा हुआ है, अब जब आप यहाँ पे 1 को अभी भी आएगा sin a sin b, और a cos a cos b plus sin के साथ में है, और lcm के वैसे यहाँ पर minus 2 times of cos a cos b generate होने वाला है, इस वज़े से आपके पास में यहाँ पर बनेगा क्या, 1 plus ultimately आपके यह expression आता है, now I guess सभी बच्चों को दिग्या होगा, यहाँ पर answer आते हो, हमारे पास यहाँ पर बनेगा, 1 plus half क साथ में, sin a sin b, and minus of cos a cos b, this should be the simplification that we get, और यह आपका फॉर्मला क्या है, यह आपका फॉर्मला क्या है, cos of, यह आपका फॉर्मला क्या है, cos of, हाँ ने, अभी यहाँ पर minus common निकालना पड़ेगा, उसके उन्हें फॉर्मला बनेगा, है न, cos of a plus b का फॉर्मला के अंदर, cos positive मे आता है, sin negative में आता है, तो पहले यहाँ से minus common निकालो गया, तो minus common निकालने के बाद में, आपके उसमें, आपके cos a cos b आएगा, and minus sin a sin b आएगा, जिसको अगली step में, आप क्या कर सकते हो, sin a sin b, जिसको अगली step में, आप cos of a plus b लिखके, 1 by 2 फिर से create कर सकते हो, clear हो गया सारे बच्चो को, ति हो जाएगा आपके समें, 1 minus 1 by 2, into 1 by 2, which is 1 minus 1 by 4, which is 3 by 4, ठीके, वैसे solution तो simple ही है, solution तो वैसे इसका simple ही है, ठीके, clear हो रहा है, okay, alright, चलो, तो आगे बढ़ें, इतना समय में आ गया सारे बच्चो को, right, so यहाँ पर importance भी clear हो गया, कि हमें क्या करना है, उसका importance clear हो जाता है सारे बच्चों, तो आगे बढ़ते हैं, अब यहाँ पर हमारे पास में, a plus b का value, जैसे हमें दिखाई देगा, a plus b का value हमें यहाँ भी दिखाई देगा, 60 degrees के बराबर है, same arrangement है, तो हम इस question को भी solve कर लेंगे, तो now, let us come to our today's new topic, which is trigonometric ratios of multiple angles, तो यहाँ पर basically इस मुझे ऐसा लगता है कि, just theoretical point of view से बोलना जरूरी है, but otherwise तो उसके अंदर जो हमारे फॉर्मेस होते हैं, वो बिल्कुल same, ditto same आते हैं, ठीक है, तो आपको अलग से यहाँ पर मेहनत नहीं करने पड़ेगी, सब multiple समझने के लिए, अगर आप फंडा समझ जाओगे कि सब multiple basically कि बोल रहे हैं, ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं, हाँ पर trigonometric ratios of multiple angles के साथ में, multiple वैसे आपको पता हैं न, जैसे x का multiple क्या हो जाएगा, 2x हो जाएगा, 3x हो जाएगा, theta का multiple क्या हो जाएगा, 2 theta, 3 theta, यह सारे multiples हैं, तो अगर मेरे पास में sine of 2 theta पूछा जा रहा है, या फिर sine of 3 theta पूछा जा रहा है, then in that case, I will say कि यहाँ पर multiple angles का discussion चल रहा है, multiple angles मतलब ऐसे अलग अलग नहीं, multiple मतलब multiple, 2 का multiple, 3 का multiple, 4 का multiple, यह हमारे multiple का मतलब हैं, ठीक है, तो सबसे simple वाले idea के साथ में यहाँ पर start करते हैं, ता कि आपको एक funda पकड़ में आए, कि यहाँ पर हम करने क हाले, हमारे पास में आज का जो सबसे पहला और सबसे simple सा formula generate होड़ा है, that is for sine 2a, अगर कोई आप से पुछता है कि sine 2a का value कितना होगा, तो आप उसको वोलोगी कि यह 2 sine a cos a के बराबर होता है, लेकिन यह कहां से आया, देखो अब यहाँ पर अच्छी बात किया है, कि हमने compound angles फढ़ लिए है, compound angles में आपको याद है कि हमने वो figure वगर आप बना के derivation किये थे, काफी समय हमने spend किया था, compound angle sine of a plus b निकालने के लिए, ठीक है, perpendicular drop दिये थे बड़ा आजी वोजिब सही हाँ आपर, triangles का discussion हुआ था, और finally हमरे पास में sine of a plus b का formula आया था, उसके बाद में हम यहाँ पर प्रूब कर चाहिए, उसको base मान के अब उसके उपर build up करते हैं, तो हमरे पास में already एक understanding है, since we already know कि sine of a plus b जो होता है, वो कितना होता है, sine a cos b plus cos a sine b, यह आपका understanding होता है, ठीक है, तो यहाँ पर अगर आपसे कोई पूछ रहे कि sine 2a का value कितना होना चाहिए, तो कि आप ही realize कर पा रहे हो, कि हम यहाँ पर b को भी किसमे change कर दें, b को भी अगर मैं a create कर दूँ, तो यहाँ पर आपका lhs के अंदर a plus a हो जाएगा, मतलब sine 2a का answer आएगा, बस आपको यही करना है, और आपका formula आपके सामने आ जाएगा, sine 2a कितना बन रहा है, sine 2a बन रहा है, यहाँ पर sine a cause है, यह बनेगा sine a cause है, और यहाँ पर b के place में अगर आप डालोगे, तो यह बनेगा cause a sine, लेकिन यह दोनों तो same ही है, इनको add करो, add करके इसको क्या बोल सकते हो, आप two sine a cause है, थीक है, तो sine 2a का formula कितना होगया हमारा, sine 2a का formula कितना होगया, two sine a cause होगया, clear है, और रहे लेकिन अब आपको यहाँ पर जो है कभी भी यह नहीं सोचना है कि मुझे क्योंकि यह आता है तो मैं इसको याद नहीं करता ऐसा कभी भी गलती से मत करना क्योंकि अब हम जो आगे पढ़ने वाले है वो हमेशा ही compound angle formulas की मदद से निकाले जा सकते हैं आगे आने वाले सारे formulas ठीक है लेकिन इसका यह मतलब नहीं कि इसका अपने आपमे importance कम है इसका importance है इसलिए इसको पढ़ रहे हैं अगर नहीं होता तो हम पढ़ते ही नहीं हमें बो आपको अगर sine 2a को expand करने की जरूत पढ़ रही है तो आपको यह arrangement पता होना चाहिए कि sine 2a का जो value निकल कर आता है it is actually equal to 2 times of sine into cos है जैसे कि आप यहाँ पे अगर sine 120 degree अगर नहीं जान रहे होते है तो आप उसको actually calculate कर सकते थे by using 2 times of 60 degrees अगर आप sine 120 degrees निकलना चाहते हो तो 120 क्या है 2 times of 60 है तो उसका value कितना आएगा exactly 2 times of sine of 60 into cos of 60 which will ultimately give you the correct value which is root 3 by 2 ठीक है और एट तो ही हमारा आज का पहला formula है I hope सारे बच्चों ने अपना formula लिख लिया है ठीक है clear हो रहे है हाँ जी next यहाँ पर जो important formula आपको पढ़ना है अच्छा एक question कर लेते हैं चलो जल्दी से उसका अपना जो cost way वाला formula है उसको देखेंगी अगर आपके समें कोई सवाल पूछता है कि cot theta plus tan theta का equivalent ABCD में से कौन सा है कि आप जल्दी से उसको solve करके आप बता सकते हो I guess yes काफी काफी straightforward question है यहाँ पर आप देख सकती हूँ कि अगर आपको इन दोनों को merge करना है then one idea could be कि हम cot और tan दोनों को ही sin cost में change कर ले तो यह हो जाएगा आपका cos theta upon sin theta और यह हो जाएगा आपका sin theta upon cos theta ठीक है तो अगर मै यहाँ पर LCM लेता हूँ तो मेरे पास में क्या आ रहा है cos square plus sin square which is one और नीचे आ जाएगा मेरे पास में sin theta cos theta अब जो sin theta into cos theta है यह बहुत सही चीज है sin into cos sin into cos के साथ में अगर 2 भी आ जाता है तो हम उस चीज को sin 2a बोल सकते हैं ठीक है तो वैसे यहाँ पर हमारे पास में sin theta cos theta already exist कर रहा है बस एक constant की ही कमी है तो क्या करते हैं यहाँ पर constant 2 ऊपर और नीचे multiply कर लेते हैं तो 2 sin theta cos theta कितना हो जाएगा यह हो जाएगा आपका sin 2 theta के बढ़ा हो अगर 2 sin a cos a sin 2a होता है तो 2 sin theta cos theta sin 2 theta हो जाएगा क्या यह एक ही जगे मैंने theta लिख दिया है ना एक ही जगे मैंने theta लिख दिया लेकिन formula का arrangement जो है वो तो वैसे काम करेगा जैसे a के लिए करता था ठीक है तो हमारे पास में यहाँ पर ultimately simplify होके आएगा किया आपका जो one upon sign है उसको आप cosec लिख सकते हो सो यह 2 coset 2 theta basically आपका create होता है which is your c option clear है सारे बच्चों को yes हमारे यहाँ पर c answer बिल्कुल correct निकल कर आ रहा है ठीक है तो आपको idea clear हो गया यहाँ पर अगर आपको फॉर्म पता ही नहीं होता तो आप आगे transition कैसे करते हैं आगर आपको फॉर्मा ही नहीं पता होता कि यह 2 sin theta cos सब्सक्रा कुछ होता है तो आप यह सारे आगे के steps नहीं कर बाता है इसलिए इन फॉर्मेस का अपने आपने importance से इनको हमें अलग से लिखना है याद करना है अपने node book में available होना चाहिए ठीक है all right so let us move on to our next set of formulas which is for cos 2a अब लेकिन आपको एक idea चमक गया है तो मेरे खाल से आ है वो already बन चुका है आगे आने वले जो आपके 5-6-10 formulas जितने भी है बहुत सारे formulas ठीक है सभी formulas में basically आपको एक ही काम करना है आपको already बता है कि cos of a plus b का formula क्या होता है यह होता है आपका cos a cos b minus sin a sin b ठीक है और अगर आप यहाँ पर काम करते हो वही कि आप b को replace कर देते हो a से तो यहाँ पर lhs में आपके बसमें क्या आजाएगा आपके बसमें lhs में cos 2a ही तो आ रहा है ना cos 2a ही आ रहा है और यहाँ पर क्या हो जाएगा b के place में a तो cos a into cos a can be written as cos square a और minus of sin A into sin A क्योंकि आपने B के प्लेस में भी A डाल दिया है तो sin A into sin A हो जाएगा आपका sin square A ठीक है तो यह आपका पहला result है अब इस cost to A के formula में थोड़ी सी जो है interesting बात यह है कि हम A की formula को अलगलग तरीके से बोल सकते हैं और questions में भी इसका एक arrangement जो है वो तो cos square A minus sin square A obviously है जो हमें यहाँ पर मिल रहा है लेकिन हम यहाँ पर एक छोटा सा change कर सकते हैं हम यह बोल सकते हैं कि cos square को मैंने क्या कर दिया 1 minus sin square कर दिया अगर मैं छोटा सा change करता हूँ ठीक है कि आपका जो cos square है वो 1 minus sin square है तो यहाँ पर 2 sin square A आपके एकटा हो जाएंगे और आप इसको बोल सकते है 1 minus 2 sin square A लेकिन यह करने के place में आप यह भी बोल सकते थे कि मैं यहाँ पर sin square है न उसको मैं यहाँ पर cos square में change करना चाहरा हूँ तो आपका फिर से एक अलत तरीके से दिखने वाला फॉर्मा रेडी हो जाएगा है न और वो क्या होगा यहाँ पर cos square A के साथ में आपको मिलेगा minus of 1 minus cos square A तो यहाँ पर minus minus आपका हो जाएगा plus and this will create 2 cos square A minus 1 ठीक है again very very important कि आप यहाँ पर तीनों ही arrangements को याद रखें ठीक है एक arrangement आपका कौन सा है एक arrangement आपका यह वाला है cos square A minus sin square एक arrangement यह वाला है 1 minus 2 sin square A और एक arrangement यह वाला है जहाँ पर 2 cos square A minus 1 हमें मिलता है ठीक है तो questions में आप अगर यहाँ पर 1 cancel करवाना चाहरे हो तो उपर वाला formula आपकी help करता है minus 1 cancel out तो इस तरह से हम basically सोचेंगे कि simplification में हमें तीनों में से कौन सा arrangement इस्तमाल करके जादा जल्दी answer तक पहुचते आ रहा है ठीक है that is the main idea but otherwise these three formulas are interconvertible very easily यहाँ पर क्या करना है आपको sin square theta plus cos square theta is equal to 1 वाला identity पर सितमाल करना है और आपके चीज़े एक दूसरे में change हो जाती है ठीक है alright so यहाँ पर I hope सारे बचों ने तीनों equivalent expressions cos to a के लिख लिए हैं अपने notebook के अंदर सवाल करेंगे बचों तो आपको यहाँ पर ज़रूद पढ़ने वाली है questions को solve करता समय फॉर्मलिस की so make sure that you are noting these down miss n ही करना है जल्द सी आले question का answer बता है क्या निकल कराएगा sin theta plus sin 2 theta upon 1 plus cos theta plus cos 2 theta क्या होना चाहिए इस question का answer क्या होना चाहिए try करें सर्वच्छे alright हाँ यह tan वाले वी equivalent पढ़ेंगे अभी हम पढ़ेंगे बहुत चल्दी sin theta plus sin 2 theta upon 1 plus cos theta plus cos 2 theta का simplified expression क्या होना चाहिए ऐसा यहाँ पर पूछा गया है so one thing is for sure कि मुझे जो भी यहाँ पर options नजर आ रहे है उसके अंदर 2 theta तो पक्के से नजर नहीं आ रहा मतलब में 2 theta वाले formage तो उपर और नीचे दोनों जगे अपलाए करना चाहूंगा ठीक है तो निउमेटर में तो देखो doubt ही नहीं न sin 2 theta के मैंने multiple formage अभी आपको बताए ही नहीं sin 2 theta जब भी दिखेगा we will prefer कि हम यहाँ पर 2 sin theta cos theta ही इस्तमाल करें लेकिन अभी यहाँ पर नीचे हमारे पास में 1 plus cos theta है और उसके साथ में cos 2 theta है अब cos 2 theta के हमारे 3 equivalent expressions है ठीक है 3 equivalent expressions में से यहाँ से मुझे देखके ऐसा लग रहा है कि मैं 2 cos square theta minus 1 लिखुँँगा तो शायद जादा फायदा होगा कौन सा हुला equivalent अगर मैं इसके place में 2 cos square theta minus 1 लिखुँँगा तो जादा फायदा होगा क्योंकि यहाँ पर अगली step में 1 1 cancel होगा 1 cancel होगे कुछ तो फायदा मिलेगा तो यह आप देख सकते हों कि आपकी बास में 1 के साथ में cos 2 theta अगर है तो plus के साथ में है या minus के साथ में this is interesting that we can further discuss going back here है ना इसको एक बार फिर से हम discuss करते है एक interesting सी चीज हम फिर से यहाँ पर जो है आपको बताने वाले है ठीक है पहले आप इसको simplify कर लो आप यहाँ पर देखो कि यह काम करने से आपका यह 1 और 1 cancel होगा numerator से आप यहाँ पर sin theta common निकाल कि यहाँ पर 1 बचेगा यहाँ पर आपका 2 cos theta बचेगा और आपका answer के आएका फिर यहाँ पर tan theta will become our final answer ठीक है tan theta is the answer for this particular question तो यहाँ पर वापस आते है अपने interesting discussion के उपर और इस particular combination को cos 2a along with 2 cos square minus 1 and cos 2a along with 1 minus 2 sin square a एक बार फिर से देखते हैं अच्छे तरीके से देखते हैं ठीक है so यहाँ पर अगर आप इसको ऐसे लिखोगे न आपको थोड़ा सा और याद रहेगी यह चीज़े की हमने discuss करें थी cos 2a का value आपका 2 cos square a minus 1 होता है ठीक है अगर आप यह minus 1 left hand side में लेके जाओगे तो आपका 1 plus cos 2a expression create हो रहा है ठीक है यहाँ सवाल में आपको doubt ही नहीं आएगा because आप इसको देखोगे कैसे है आप इसको 1 plus cos 2 theta की तरह से देखोगे और क्योंकि आप इसको 1 plus cos 2 theta के वज़े से देखोगे इसलिए आपका answer क्या आएगा 2 cos square वाला ही आपका answer यहाँ पर create होगा जैसे कि यहाँ पर actually create हुआ भी है 2 cos square वाला answer आपका create हुआ है और अगर आपके पास में second discussion करना है तो second discussion देखो हमारा क्या है कि cos 2a जो है वो 1 minus 2 sin square a भी होता है तो आप यहाँ पर अगर चीज़े आगे पीछे करोगे तो देखो आपको क्या मिल रहा है cos 2a को उस साइड ले जाओ sin square a वाले term को left hand side में लेके आओ so 2 sin square a जो है वो basically आपका 1 minus cos 2a होता है ठीक है तो अगर आपके उपर वाले question में जो भी हमने solve किया अगर यहाँ पर minus का sign होता है we would have preferred उस case में जो है और भी कई सारी changes करने पढ़ते ताकि इतने आसानी से simplification हो जाए लेकिन अगर यहाँ पर 1 minus cos 2a दिख रहा है 1 minus cos 2a दिख रहा है then we need not think much हम यहाँ पर sin square वाले equivalent जो है answer निकाल के आसानी से देता है ठीक है अब आप इसको इस तरीके से समझो चाहिए आप इस तरीके से समझो उससे फरक नहीं पढ़ रहा है आपको question में apply करते है आजाना चाहिए फॉर्म ने ता सेम ही है न चीजों को left से right और light से left मिले जाना से change तो नहीं हो रहा है कुछ भी लेकिन हाँ हमारा यहाँ पर जो है एक बार visual जो है create अगर हो गया कि अच्छा ठीक है तो शायद यह आगे चल के कहने की हमें help करेगा ठीक है तो अपने दिमाग में इस बात को रखना कि 1 के साथ में combinations basically हमें guide करते हैं कि cost 2A में से कौन सा equivalent हमने इस्तमाल करना that's it ठीक है और रट चलो तो हमारा next formula obviously कौन सा होना चाहिए next formula will be for tan 2A tan 2A निकालना फिर से हमारे लिए बिल्कुल बच्चो वाला टास्क है यहाँबर कोई साभी formula बताने में आज बुझे जो है बिल्कुल भी जहमत नहीं उढ़ाने पड़ेगी क्योंकि मैंने आपको अलड़ी बड़ी मेहनत से compound angle formula पढ़ा दी है ठीक है बी के place में भी a replace कर दो तो क्या होगा यही तो बनेगा अगर आप बी के place में भी a replace कर दोगे तो आपका यहाँपर जो answer बनेगा वो कौन सा बनेगा आपका answer बनेगा यहाँपर tan 2A के लिए और यह बन जाएगा कितना 2 tan A numerator मे ये भी 10 A है ये भी 10 A है तो 2 10 A है और नीचे यहां पर 10 A into 10 A मतलब 10 square है simple है na formula तो बहुत simple है formula तक पहुचता हम भी बहुत simple है formula अपने आपने भी simple है ठीक है questions में हाँ पर जोई थोड़ी जहमत हमें definitely उठानी पड़ती है ठीक है all right so 10 2 A का formula है हमारे पास में 2 10 A upon 1 minus 10 square A 2 10 A upon 1 minus 10 square A ठीक है हमारा तीसरा formula आज का है ना complete होता है इतने इतने से छोटे-छोटे से हमारे discussion से जो हमें formula पूरी निकाल के दे रहे है ठीक है नो ये जो particular discussion है इसको एक बार फिर से देखने सार बच्छे we are again discussing equivalent expression for sine 2 A and cos 2 A हम already sine 2 A का एक formula पढ़ चुके है which is 2 sine A cos A ठीक है और हम इसके 3 formulas पढ़ चुके है जिसमें से एक formula है हमारे पास में cos square A minus sine square A इंट्रेस्टिंग्ली हम इनको further change कर सकते है in terms of tan इसका अपने आपने एक अलग importance है अगर आपके पास में यहाँ पर एक बहुत बड़ा question है जिसके अंदर sine भी है cos भी है tan भी है आगर आपके उसमें बहुत बड़ा question है जिसके अंदर sine भी है cos भी है tan भी है ठीक है तो आप क्या कर सकते हो आप तीनों ही expressions को sine cos tan को tan के terms में change कर सकते हो and this is something really important in case of integration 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 में in fact हमरे पास में एक type होता है चेंज करते हैं ठीक है यह क्या है 2a का answer a की terms में निकल करा रहे है इसके पहले भी 2a का answer sine 2a का answer a की terms में निकल कराया था ठीक है तो यह भी आपका half angle ही है लेकिन इस standard half angle formula है यह जो यहां लिखा हुआ है यह क्या है यह half angle formula in terms of tan और वैसे ही cost to a के तीन answer है हमारे पास में लेकिन यह जो है यह क्या है cost to a का answer in terms of tan ठीक है और importance बहुत जादा है है ना लेकिन यह आया कैसे अभी तो हम वो discuss करना चाला है है ना questions करेंगे तो यहां पर आपको automatically जो है इसका importance अपने आपे clear हो जाएगा ठीक है लेकिन यहां पर जो है अगर आप इसको केवल अगर जो है एक तरीके से समझना चाहरे हो कि यह कहां से आ गया ठीक है तो आपको कोई major यहां पर जो है दिक्कत नहीं है आप बस यहां पर एक काम करूँ कि यह जो आपके समें already existing formula है sin 2a का जो आपके समें already existing formula है इसको एक बार आप cos a से divide कर दो और cos a से multiply कर दो ठीक है तो जैसे आप यहां पर sin a upon cos से देखोगे तो आपके समें tan a आ जाएगा 2 tan a हाँ पर आपको दिग्या सार बच्चोंगा ठीक है और इन दोनों का अगर combination लेते हो तो cos square a बनेगा cos square a को में denominator में secant square a लिख सकता हूँ सो अगला जो step होगा यहां पर वो क्या है अभी तो हम इस step पे हैं अगले step में मैं आपको बोल रहा हूँ कि यह already 2 tan a बन चुका है आप यह जो cos square a बन रहा है इसको denominator में secant square a लिख दो and secant square is what? secant square is 1 plus tan square ठीक है तो फॉर्मा दिखे है सार बेचो बेसिक सा जो हमारा standard फॉर्मा है 2 sin a cos है उसी का ही converted expression है लेकिन इसको भी याद करना है लेकिन इसको भी याद करना है हर एक चीज़ का कही ने कही importance आपको दिखाई देगा और वैसे ही आपके उसमें already अगर ये knowledge है कि cos to a जो है वो तो cos square minus sin square a होता ही है ठीक है एक छोटा सा काम करो आप यहाँ पर ऐसा करो कि आप cos square common निकालो ठीक है cos square अगर आप common निकालोगी आफिर ऐसा हिर्मानों कि cos square से divide भी कर दिया है multiply भी कर दिया है something like that ठीक है जो भी है यहाँ पर आपको जैसे भी समझ में आ रहा है समझो है ना but all you need to do is cos square आपका एक अलग से बाहर मिलना चाहिए ठीक है तो cos अगर आपने cos square अगर common निकाले है यहाँ तो 1 बचेगा यहाँ पर तो cos square था नहीं तो आपको basically ऐसा feel हो का जैसे आपने cos square से divide किये है ठीक है तो 1-tan square था आपको already बन गया 1-tan square आपका बन चुका है है अब यह जो cos square ए denominator में मैं उसको secant square लिख सकता हूं तो यह क्या हो जाएगा 1-tan square a upon secant square a and secant square a is obviously 1 plus tan square ठीक है so that gives us our formula cos 2a is equal to 1-tan square a upon 1 plus tan square इसको भी note कर ले cos 2a is equal to 1-tan square a upon 1 plus tan square and sin 2a is equal to 2 tan a upon 1 plus tan square ठीक है clear and obviously tan 2a is 2 tan a upon 1-tan square which can be obtained by dividing these two expressions अगर आप इन दोनों expressions को divide करोगे so 2 tan a upon 1-tan square आप यहाँ पर tan 2a ही generate कर रहे हूं कोई tension वाली बात नहीं ठीक है all right so here comes another set of formulas हम यहाँ पर अप्ग्रेड कर रहे है ठीक है अब इदक हम 2 multiple में चल रहे थे अभी हमने यहाँ पर sin 2a cos 2a tan 2a देखा अब यहाँ पर हम क्या करना चाहरे है अब हम sign 3 यह देखना चाहरे है लेकिन आपको अगर idea clear हो गया है तो फिर यह formulas आप निकाल तो बड़ी आसाने से लोगे याद लेकिन आज राद तक हो जाना चाहिए आपको ठीक है अभी तो आप यहाँ पर जो है इस lecture में तो आप definitely जो है formulas देख देख के apply करना question solve करते समय लेकिन जैसे आपके JPPs यहाँ पर मैं आपको दूँगा ठीक है आप यहाँ पर अपनी reference book जब solve करोगे तो आपको यहाँ पर जो है बिना देखे भी formulas याद आ जाने चाहिए ठीक है यह उस formula में सही बैठ रही है आपको basically यहाँ पर formula में दिमाग में होंगे तो information ऐसे जगे जगे put करके आपको बता लएगा कि आपका approach क्या होना चाहिए कौन से formula सबसे तरीके से यह basically expression काम कर रहा है ठीक है इसलिए formula इस पता होना चाहिए तो sin 3a का formula हमारा निकल कर आता है 3 sin minus 4 sin cube a यह भी क्या है यह a का multiple है हम क्या कर रहे है multiple angle formula इस यहाँ पर पढ़ रहा है sin 3 है अब sin 3 निकालने के लिए हम यहाँ पर step by step वैसे आगे बढ़ सकते हैं कि हम इसको बोल सकते है a plus sin a plus 2a और 2a का formula हमें पता है तो हम उसके मदद से कर सकते हैं बट मैं यहाँ पर चाह र यह का answer achieve करना चाहते हूं one idea is to actually break it down into two portions like this a b कर दो 2a कर दो और इसको actually पर revise हो जाए जल्दे से यहाँ पर सारे बैच्चे याद करके बताएं क्या था हो उससे दो तीन step में आप यहाँ पर अपने answer पहुंचा हो अगर मैं आपसे पूछ रहा हूं कि sin of a plus b plus c कितना था तो आपको याद आना चाहिए कि इसके अंदर 4 terms होते हैं जो पहले 3 terms होते ह मानस sign के साथ में होते हैं जो पहले 3 terms होते हैं उसके अंदर 1 sign आता है 2 cos आते हैं ठीक हैं तो 1 sign 2 cos तो sign a cos b cos c plus sign b cos a cos c and plus sign c cos a cos b हैं इस तरह से हमारे पास में combinations create होते हैं अगर sign a के साथ में जो है है तो फिर आपके पास में cos के साथ में b और c होगा interchange करके हमने सारे values यहाँ पर लिग दिया हैं ठीक है sign b वाला लिग दिया है और हमने यहाँ पर sign c वाला लिग दिया है sign a sign a sign b and sign c ठीक है all right so now only thing you need to do is this time we will be replacing b and c बोथ with a आपका जो भी हमने approach इस्तेमाल किया था उसी को यहाँ पर आपको continue करना है इसलिए आपको additionally सोचना जीचिए b को भी हम replace करेंगे a से और c को भी हम replace करेंगे a से और ऐसा करेंगे तो यहाँ पर कितना हो जाएगा a plus a plus a मतलब sign 3a ही तो बन रहा है यही तो चाहिए था हमें एक sin है और दो कॉस है तो यह तीन बार आएगा 1 sin और 2 कॉस एक साइन और 2 कॉस वाले टर्म तीन बार आएंगे और minus last में कीतना हो जाएगा आपको साइन क्यूक्य तीनों की दिन आपने हापर क्या कर दिए ऑक कर दिए अब एक स्वा स्वार्मॉला आपके वन माईनस सामने आ गुद हूँ हैं टीक है अगे यह इसको ओपन करते होत систем क्रिकुड दोडम क्या हो रहा है ऊपन क्या हो रहा है ऋपन कवास में सबसे फहला transit तो प्रीट हो रहा है तो टोल केतने होगे माइनस 4 साइन क्यूब है एंड डेट इसन कि हमारे पास में यह फॉर्मॉला अल्टिमेटली आता है याद आगया सबको फिछला लेक्चर याद आगया येस ओर राइट थ्री साइन माइनस 4 साइन क्यूब है यह हमारा साइन 3 एका फॉर्मॉला है तो इसी का भाई हमें पढ़ना पड़ेगा इसका भाई क्या है कॉस 3 एका फॉर्मॉला क्या है तो कॉस 3 का फॉर्मॉला फिर से हम जल्दी से निकाल लेते हैं इसके अंदर कोई नया जो है सर्प्राइज एलिमेंट तो है नहीं देखो ठीक है कि अगर मुझे कॉस 3 ए निकालना है तो मुझे यहाँ पे आसानी से का फॉर्मॉला अगर यहाँ तो मैं कर सकता हूँ ठीक है अगर नहीं भी यहाँ तो भी आप कर सकते हो मैंने आप अलड़ी इसका एप्रोच बता दिया आपको आप यहाँ पे कॉस 3 को लिख सकते हो कॉस ओफ ए प्लस 2a और फिर आप अगली स्ट्मेंट 2a का फॉर्मॉला कर लोगे तो आपको यहाँ पर फाइनल आंसर मिलेगा लेकिन तब भी यहाँ पर जो है में एक दूसरा यहाँ पर जो है एप्रोच इस्तमाल डेलिबरेटली कर रहा हूँ ताकि आपका एक बार फिर से कॉस ओफ ए प्लस बी प्लस सी का जो फॉर्मॉला होता है उसके अंद ऐसा है एक कॉस है तो कॉस से आ गया है तो साइन बी साइन सी आएगा ठीक है उसके बाद में आपके पास में अगर कॉस बी आ गया है तो साइन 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 बी आएगा ठीक है तो फिर से हम यहाँ पर अगर अपना ट्रांजिशन करवाएं कि बी के प्लेस में आपको a डालना है और c के place में भी आपको a डालना है then we will get the required result which is cos 3 तो cos 3 है कितना हो जाएगा cos 3 है हो जाएगा हमारा यहाँ पे यह तीनों कितीनों cos है तो यह हो जाएगा cos cube है और यहाँ पर minus 3 times क्योंकि सारे के सारे terms साथके सेम बने वाले है यह यह आला term यह आला term सेम बने वाले है इसलिए तीन बार हम यहाँ पर जो है minus 3 करके लिख सकते हैं इसको लेकिन वो बनेगा ख्या यह बनेगा आपके cos a into sin square a दोनों sin यहाँ पर जो है sin a बनेंगे तो साइन स्क्वेर यह आप लिख सकते हो फिर से आपको यहाँ पर एक स्टेप एडिशनली करना है एक त्रे कॉस क्यूबज बेai चैक्श अधाट हर लिख लैगा हो labrisa उना कुस्टाइफ हो चया है I don't think this will come as a surprise, अगर मैं यहाँ पर फिर से आपको बोलूँ कि आपको पता होना चाहिए, 10 of A plus B plus C का formula, 10 of A plus B plus C का formula हमें याद है क्या अलड़ी, 10 of A plus B plus C, यह काफी interesting और काफी symmetric formula है, यहाँ पर हमारे पास में आता है, 10 A plus 10 B plus 10 C, 10 A plus 10 B plus 10 C, minus 10 A 10 B 10 C, minus 10 A 10 B 10 C, और नीचे आता है हमारे पास में क्या, 1 minus 1 minus 10 A 10 B, minus 10 B 10 C, minus 10 C 10 A, यह हमारा बड़ा सा 10 of A plus B plus C का formula है, भई अगर यह याद नहीं है तो फिर आप मेहनद नहीं कर रहे हों, ठीक है, जब कल की class में formula आपको बता दिया है, और आज की class में अगर में लिख रहा हूं, तो आपने agree करना चाहिए बिल्कुल, है ना conference के साथ में हाँ से यह ही है, ठीक है, अगर नहीं है ऐसा, तो फिर आप यहाँ बर जो है, अभी serious नहीं हुए है उसका मतलब, थोड़ा serious हो जाओ, अगर आगे जाके अच्छी नहीं लेगेगी, अभी से ही वैसे कुछ बच्चे को परिशान करना, start कर दिया होगा ट्रिनोमेटरी नहीं, ठीक है, लेकिन आगे जाके और ज़्यादा परिशान होगी, अगर आप यहाँ पर formulas को, हर दिन याद नहीं कर रहे हो तो, ठीक है, एवरी डे आपको जो भी बताय जा रहे है, वो आपको उसी दिन याद कर लेना है, तो वो सबस्यादा फाइदे मन्द है, और टैन थ्रिया का formula देखो, यहाँ पर कितना systematically create होगा, यह टैने टैने टैने, आपके समें हाँ पर किया हो रहे है, और यहाँ पर कितना हा जागा, तो यहाँ पर कितना हो जागा, 3 times of tan square, घैक है, यह एक्षली ज्यादा यहाँ से हमें दिख रहा, एस दिख रहा, ठीक है लिख लिए न सारे फॉर्मलेस सही बच्चों ने अपने फॉर्मलेस लिख लिए हैं तो करते हैं फिर सवाल इसका अंसर क्या निकल कराना थी यह काफी कुछ वैसे लग रहा है जैसे अभी हमने एक कोशन सॉल किया था है यहाँ पर लेकिन क्या है यहाँ पर थ्री थी और याँख जो तो हैंट करते हैं मंकी मदब रिदियूज़ डाउन तो पक्के से करना में तो हम यहां पर थ्री थीट के फॉड्मलीस स्था मोथी इस्तवाण पक्के से करेंगे जल्दी से अपलाए करो और देखू आपका एंसर आता है कि SAN हाँ जी ट्राइग रहे साइन थ्री थीटा का फॉर्मला क्या है साइन थ्री थीटा का फॉर्मला क्या है ठीक है तो यहाँ पर हमारे पास में साइन क्यूब थीटा है उसके साथ में 3 साइन थीटा माइनस 4 साइन क्यूब थीटा ऐसा फॉर्मला है और नीचे हमारे पास में कॉस्ट थीटा का फॉर्ण ओपन करने का टार्गेट है तो वहां पर हमारे पास में आएगा फॉर कॉस्ट क्यूग थीटा माइनस थ्री कॉस्ट थीटा है ना यह सारी चीज़ें आपको भी याद हो जाएंगे दिरे दिरे सो यहाँ पर देखो नुमेरेटर में क्या हो रहा है नुमेरेटर में थ्री साइन थीटा माइनस थ्री साइन थीटा माइनस है ना थ्री साइन थीटा तो अलग है q वाली चीज़े आप simplify करोगे तो minus 3 sin cube theta आपके उसमें बचेगा denominator को भी एक बार देख लेते हैं आपके उसमें minus minus जो है वो plus होने वाला है so 3 cos theta आपका यहाँ पर plus हो जाएगा 3 cos theta आपका plus में आएगा और अगर आप इन दोनों को 3 sin theta common निकालता हूँ तो क्या होगा 3 sin theta common निकालके 1 minus sin square theta बचेगा which we all know की cos square theta है और वैसे ही denominator denominator में से 3 cos theta common निकालों तो मेरे पास 1 minus cos square theta बचेगा जो हम सब को बताएगी क्या है sin square theta है तो आपका नीचे sin square है तो उपर वाले से एक cancel हो के नीचे एक sign बचेगा और उपर cos square है तो नीचे वाले cos से cancel हो के उपर एक cos बचेगा so we will get ultimately cot theta is the correct answer this time around the answer is cot theta not tan theta ठीक है आपका b answer इस case में correct है ठीक है कई सारे बचे यहाँ पर a बता रहे थे लेकिन पहले ठीक है तो थोड़ों और यहाँ पर हो है question के साथ में आपको रुखना पड़ेगा जल्द वाजी ना करें कोई भी ठीक है cot theta becomes the correct answer for this particular question ठीक है alright so formulas की बहुचार अभी खतम हुई नहीं आपके उपर ठीक है अब यहाँ पर जारी है so trinoptic ratios of some multiple angles भी करते हैं में और भी questions है हमारे साथ में जो हमें यहाँ पर solve करने होंगे आज के ही lecture के अंतर ठीक है but let us get over with the formulas ठीक है and by the way we are already done with the formulas यह जो भी हम यहाँ पर discussion start करने वाले है आपको यहाँ बहुत जल्दी समझ में आ जागा कि यह बिल्कुल फर्जी यह discussion बिल्कुल फर्जी discussion नहीं है ठीक है क्योंकि हमें यहाँ पर क्या दिखाई देगा हमें दिखाई देगा कि सब multiple पर अगर आपको जाना है पहली बात है समझो कि यह multiple तो एक बार समझ में आता है कि theta का multiple 2 theta हो गया 3 theta हो गया है ना लेकिन सब multiple मतलब क्या होगा तो आपके पास में अगर theta by 2 create हो रहा है या theta by 3 create हो रहा है तो हम उसको बोलेंगे कि वो angle कैसा है सब multiple angle है ठीक है So this time around we want to change our sine theta into sub multiples Alright So क्या यह formula देखके आपको लग रहा है कि यह तो सर अभी अभी पढ़ाया शायद आपने यह वो ही है लेकिन यह अलग से बताया जा रहा है as some multiple ठीक है तो आप भी इसको लिख लो लेकिन बाद में ignore कर देना ठीक है Because we will all know कि यह सारी चीज़े तो same ही है क्यों same है क्योंकि मेरे पास में already जो है अभी अभी एक discussion के थुरू पता चला था कि sin 2a जो होता है वो 2 sin a cos a होता है So all I need to imagine is कि आप मैंने न a का value theta by 2 डाल दिया अगर मैं a का value theta by 2 डाल दूँगा तो मेरा answer आजाएगा न यही फॉर्मा basically हम नया सीखने वाले है लेकिन हमें यह realize हो रहा है अगर हमें काफी beneficial लगना चाहिए बात ठीक है तो अगर मैं यहां पर इतना काम करता हूं कि sin 2a को अभी मैंने formula पढ़ा है उसके अंदर a के place में theta by 2 अगर मैं डाल दूँगा है तो यहां पर two times of theta by 2 कितना हो जाएगा तो यह देखके हमें yes on में आता है basically arrangement याद रखना important है actual angles क्या है वो important नहीं है मतलब है उसका discussion अलग से करेंगे लेकिन arrangement important है कि sin को हम यहां पर represent कर सकते हैं in terms of sin and cos ठीक है लेकिन आपने एक बात जो ध्यान रखनी हो क्या है कि हम जहां से start कर रहे है जिस angle से start कर रहे हैं उसके comparison में आपके final answer में जो angle होता है वो आधा होता है आपने अगर 2a से start किया तो इस arrangement का इस्तमाल करके आप उसके आधे वाले angle पे पहुचोगे अगर आपने theta से start किया तो इस arrangement का इस्तमाल करके आप theta by 2 पे पहुचोगे हम जहाँ से start कर रहे हैं उसके आधे में हम अपना final answer expect कर रहे हैं हम यहाँ पर final answer जो expansion के बाद में मिल रहा है वो उसका आधा है and this will work both ways अगर यह ऐसा है तो हम इसको simplify करते समय compress करके sin theta भी लिख सकते हैं ठीक है तो यहाँ पर ज्यादा बहतर होगा कि हम इनको half angle formulas बोलना start करें in general इनको हम क्या बोल सकते हैं half angle formulas क्योंकि ultimately आपका answer जो है जो given होता है उसके half के terms में आता है जो given होता है उसके half के terms में आता है ठीक है arrangement आपका same रहे है arrangement यह आपको maintain करके चला है ठीक है बड़ इसको पर discussion बात में करते हैं अभी हाँ पर जल्दी जल्दी देख लेते हैं कि यहाँ पर हमारे जो formulas है वो नए formulas नहीं है जो भी हमने multiple angle के लिए पढ़ा है वही exactly हम यहाँ पर सब multiple के लिए भी सेम arrangement पढ़ रहे हैं बस a के place में आपको यहाँ पर theta by 2 imagine करना है ठीक है अगर मैं यहाँ पर आपको बूलू कि आपका और यहाँ पर cos 2a का formula ready है which is 2 cos square a minus 1 and now if I ask you to replace a with theta by 2 क्या आपके पास में उपर वाला arrangement आ जाएगा क्या बनेगा अगर आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं यह ले जा सकते हैं अब ऐसे याद करो चाहे ऐसे याद करो यहाँ चाहे वैसे याद करो या तो आप वही arrangement इस्तमाल करना है जहाँ पर भी आप हो उसके आधे पर अगर जाना है तो यह arrangement इस्तमाल करना है ठीक है so 2 cos square something minus 1 this something will be half of whatever is written on the left hand side ठीक है so यह तो काफी आसा अंकाम हो गया क्या हम इसी की मदद से अगला वाला भी कर सकते हैं यहाँ पर है नहीं यहाला भी काफी आसान है क्योंकि अभी अभी हमने यहाँ पर फिर से समझदार तो हो सारे बच्चे ठीक है इतना समझ ही जाओगे तो यहाँ पर जल्ली से देख लो आखरी बार कर रहा हूं ठीक है आपको यह सम मुल्टिपल आंगल फॉर्मलेस का ही इक तरीके से रूप मतलब करूंटिट फॉर्म है एक तरीके से ठीक है तो कितना हो जाए गई यह वाजाए गा आपका कॉस थीटा इस एक पर यहाँ पर यह सेम चीज़ लिखे भी है आप चाहे उसको ऐसे याद करो जाहे वैसे आद करो आप याद तो सेम ही चीज़ कर रह है ठीक है अल्राइट सू हमारा जो नेक्स्ट है विच जस अगर हमारे पास में टुट है अपॉन मायनस टीटा वाई टू होनाची कुछ नहीं हमने इए के प्लिश में फिर से थीटा वाई टू का इस्तिमाल के इस नॉट निव फॉर्मला एस वारेंजमेंट इस अर्गें में arrangement थी ठीक है all right and इसी वज़े से हम इन सभी को एक साथ क्लब करके बोल सकते हैं as half angle formless ठीक है so now this is important discussion half angle formless का discussion हम यहां पर एक बार देख लेते हैं जो अभी अभी हमने discuss किया ना उसको एक बार फिर से देख रहे हैं आप यहां पर बताओ कि कि आपने already अभी यहां पर देखा है कि sin 2a का formula क्या होना चाहिए sin 2a का formula होता है 2 sin a cos है so what we are saying is कि arrangement को याद रखो आप इस arrangement को याद करो ठीक है और इस वज़े से अगर आपको कोई बोलता है कि sin a को लिखो तो sin a को आप 2 sin a by 2 cos a by 2 बोल सकते हूं है क्या बोल सकते हूं इनको half angle formulas बोल सकते हूं क्योंकि आपका इधर वाला जो angle है इसके comparison में right hand side में आधे angles लिखे हुए है ठीक है and अगर हमें ये बात क्लिक कर ही है कि आधे angles हमें लिखना है तो इसका मतलब अब मैं sin 4a का भी equivalent लिख सकता हूं this is important to know इस arrangement का इस्तेमाल करके मैं sin 4a का भी equivalent लिख सकता हूं वो कितना हो जाएगा वो हो जाएगा आपका 2 sin 2 है into cos 2 है simple क्योंकि यहाँ पर जो भी लिखा है मुझे उसका आधा करना है अगर यह arrangement इस्तेमाल करना चाहता हूं arrangement क्या है 2 times of sin of some angle into cos of some angle ठीक है इसका मतलब मैं 8 के लिख सकता हूं अगर मैं 8 के लिख सकता हूं तो यहाँ पर आपके लिए answer किसमें आएगा 4 में answer आएगा आपका ठीक है but interestingly enough मैं यहाँ पर इसका मतलब sin 3a को भी change कर सकता हूं यहाँ पर just because 3 लिखा है इसका यह मतलब मतलब समझना कि आप इसके अंदर half angle formula इसका arrangement इस्तेमाल नहीं कर सकते है कर सकते हो लेकिन उसके अंदर आपको अच्छा नहीं दिखाए देगा यहाँ पर क्या दिखाए देगा आगर मैं sin 3a को लिखना चाता हूं तो अलग से एक format है हमारे पास में but we can also think कि अगर जरुवत पड़ती है तो हम यहाँ पर sin 3a upon 2 into cos of 3a upon 2 ऐसा लिख सकते हैं यह सही है क्योंकि यह जो arrangement है न यह जो standard arrangement है सबसे पहला वाला formula जो है हमारा इसको हमें किस नजर से देखना है वो नजर develop कर लो नजर क्या develop करना है यहाँ पर क्या visual आपका यहाँ पर create होना चाहिए कि यहाँ पर जो होता है उसका आधा यहाँ पर होता है बस खतम बाद तो यहाँ पर जो है उसका आधा यहाँ पर है बहुत बढ़ी है अब यही सेम चीज़ आप जो है अलग से हमें थ्री थीटा के लिए नहीं बता रहा हूं यहां समझ गया आप सारे बच्चे कि अगर मैं यहां पर बोलूँगा कि आप और फॉर्मलेस करो तो यार और फॉर्मलेस ऐसे हम बहुत सार बना सकते हैं यह फॉर् ऐसे हमें पर फॉर्मलेस नहीं बोचता मिन को नोटसां बैगा हमारा यहां पर चाहिकन आरूम theta minus 4 sin cube theta मतलब इस arrangement का अगर आपको इस्तमाल करना है तो यहाँ जो angle है उसका 1 third angle इन दोनो locations पे होना जाए अगर आपको इस arrangement का इस्तमाल करना है अगर आपको इस arrangement का इस्तमाल करके sin theta लिखना है तो आप यहाँ पर answer क्या बताओगे 3 sin theta by 3 क्योंकि यहां जो है उसका वन थर्ड हो जाना चाहिए माइनस फूर टाइम सो साइन क्यू थीटा वाई थ्री ठीक है इसके पहले हमने साइन थीटा ही लिखा था लेकिन वो बाई टू वाले अर्रेंजमेंट से लिखा था यहां पर देखो इसके पहले हमने साइन थीटा ही लिखा था लेकिन बाई टू वाले अर्रेंजमेंट से लिखा था इस बार फिर से हमने साइन थीटा ही लिखा है लेकिन बाई थी वाले अर्रेंजमेंट से लिखा है अगर question में हमें by 3 करने से फायदा मिल रहा है तो by 3 से करेंगे, by 2 से फायदा मिल रहा है, by 2 से करेंगे लेकिन आप यहाँ पर दिमाग हमारा खुल चुका है, ठीक है, दिमाग यह खुल चुका है कि सम multiple अलग से करने की ज़रूत नहीं है multiple angle formulas में जो हमने arrangement पढ़ लिया है न, वही सब कुछ है, वो जो arrangement है, वही सब कुछ है, ठीक है, दिमाग का दही, अभी से दिमाग का दही नहीं होना चाहिए आपका, because this is just lecture number 7, अभी हमारे 4-5 lectures और बचे हैं, ठीक है, तो आगे जाके और जादा फिर तो मतलब आपका दिक्कत ह हो जाएगी, है न, so अभी यहाँ पर जो है, थोड़ा और regularly, है न, revise करते हो, मैं मानता हूँ, आप यहाँ पर attend कर रहे होंगे lectures regularly, कोई दिक्कत नहीं है, यह तो बिल्कुल करना ही आपको, लेकिन regular basis पर revise भी करना है, ठीक है, revise करते रोगे तो आपको यहाँ पर connection बैठा रह रहेगा, ट्राइ करें सारे बचे, आरे यह न, सहीं कि इतना मच चमकाओ कि दिमाग ट्रांसपरेंट हो जाए, ओके, ट्राइ करो सारे बचे इस question को, reference book solve नहीं कर पा रहे हो, हाँ, यहाँ पर बटा, मुबीन, यह problem हो सकता है, कि कई बार होता क्या है, कि educator जिस flow से पढ़ाता है, जैसे कि मैं यहाँ पर जिस flow को लेके चल रहा हूं, ठीक है, हो सकता है कि आपके reference book के अंदर वो flow ना हो, हो सकता है कि मैं जो next lecture में आपको formulas बता हो सकता है कि उस question को solve करने के लिए एक दूसरे का भी discussion करना पड़ रहा है, जो मैं बाद में पढ़ाऊंगा, लेकिन book वाला ने पहले कर दिया, ठीक है, so इसलिए यहाँ पर जो थोड़ा सा reference book solve करने में, जब chapter ongoing होता है तो दिक्कत आती, ठीक है, so make sure कि आपके reference book के अंदर, अगर title same है, तब तो आप उसी time पे practice अपनी पूरी continue कर सकते हो, उसी order में चल रहा है अगर जिस order में पढ़ा रहा हो तो, क्यूंकि author के ओपर depend करता है, ऐसा कुछ नहीं है और educator के ओपर depend करता है कि वो पहले क्या पढ़ा रहा है, ठीक है, so that is something that you need to look at, अगर आप reference book को अभी यहाँ पर एकदम से standard मान के चल रहे हो तो, ठीक है, chapter खता होने के बाद, जब हम यहाँ पर सारे concept पढ़ लेंगे, तब तो आपको सारे question करता है, आई जाएंगे, obviously, ठीक है, अभी लेकिन अगर यह mixture हो रहा है, तो आप थोड़ा सा भी wait कर सकते हो, ठीक है, alright, so here, I think, हम यह यहाँ पर एक बाद तो समय में आगे होगी, कि sin theta जो है, वो तो अपने आप में half angle में change किया चा सकता है, लेकिन 1 minus cos theta is something that we can club together and think of, 1 minus sin theta, यहाँ पर सोच के देखो, और 1 plus cos theta, है न, हम चाहा रहे हैं कि यह simplify हो, यह simplify हो, तो उपर हम चाहा रहे हैं कि 1 cancel हो, ठीक है, और नीच 1 plus cos 2 और 1 minus cos 2 के नज़रे से देखना start कर दिया, तो तो आपको काफी आसाली से सौन में आ चुका होगा, ठीक है, बट हाला कि मैं तो हर बार यह सोचता हूँ, मैं यहाँ पर multiple तरीके से जो ही इसको लिखने की कोशिश करता ही नहीं हूँ, मैं हर बार यह सोचता हूँ कि यह मेरे पास में दो ही options है, मैं अपने cos 2a को या तो 2 cos square a minus 1 जैसा imagine कर सकता हूँ, या फिर cos 2a को मैं 1 minus 2 sin square a जैसा imagine कर सकता हूँ, ठीक है, ताकि दिमाग पे ज़ादा जोर ना पड़े हर बार, ठीक है, तो अब मैं यहाँ पर सोच लूँगा, मैं यहाँ पर सोच लूँगा कि होगा, क्योंकि मुझे पता है न, यहाँ पर सब multiple angle formulas तो fake है, वो unnecessary है, ठीक है, सब कुछ जो है, वो arrangement ही है, तो arrangement ही अगर मुझे देखना है थे, आपर multiple angle वाला ही, मैं expression लिख रहा हूँ, लेकिन अपने दिमाज में यहाँ पर सब multiple वाला, यहाँ पर मैं ultimately expression लिख दूँगा, मुझे अगर यहाँ पर one plus cos theta चाहिए, तो मैं यहाँ पर अगर theta चाहिए, तो यहाँ पर theta by 2 खुद से कर दूँगा न, ठीक है, so I will not be forcing you to remember, सब multiple angle formulas separately, ठीक है, आपको अगर करना है तो बहुत बढ़ी है बात है, बट मैं तो नहीं करता हूँ, मैं हमेशे इसी form में से अपन theta का हमें formula जो है, 2 sin theta by 2, cos theta by 2 ही, इस्तेमाल करना है, ठीक है, और numerator में 1 minus है न, तो 1 minus के लिए में क्या सुचूँगा, arrangement कैसे create होगा, नीचे अले formula से arrangement create होगा, cos 2A को उस side, और sin square को इस side, ठीक है, so 1 minus cos वाला जो arrangement होता है, वो 2 sin square वाला arrangement होता है, जो 1 minus cos वाला arrangement होता है, वो 2 sin square वाला arrangement होता है, लेकिन अब यहाँ पर क्योंकि theta है, तो मेरा answer में theta by 2 आना चीए, ठीक है, मेरा answer में theta by 2 आना चीए, arrangement is important, यहाँ पर जो है, half angle तो हम उसको करी लेंगे फिर, ठीक है, and plus आपके साथ ने यहाँ पर कितरा मनेगा, 2 sin theta by 2, cos theta by 2, so I guess if you take something common, multiple things should get cancelled out, है न अकी क्या common निकालना, यकि पर देखना, 2 sin theta by 2, I guess common निकल रहा है उपर से, 2 sin theta by 2, उपर से common निकलेगा, तो क्या भचे देखना, 2 sin theta by 2, अगर common निकल गया, तो enc theta by 2 एक बजगे आपके साथ, ठीक है, और 2 sin theta by 2 निकल कहे तो cos theta by 2 आपके बज़े, और नीचे, आपके साथ क् तो 2 cos theta by 2 common निकालने के बाद में आपके बाद में यहाँ पर बचे का cos theta by 2 और अगले वाले में हैना भगवान की देया से बचे का sin theta by 2 ताकि यह cancellation हो जाए ठीक है और cancellation होके आपके यहाँ यहाँ पर 2 भी cancel हो जाएगा tan theta by 2 आपके यहाँ पर final answer create होगा ठीक है arrangement is important tan theta by 2 becomes our final answer ठीक है तो c answer ही हाँ पर आपका correct है clear होता है सारे बच्चों को बढ़ सकते हैं आगे ओल्राइट ओके 99.989 परसेंटाइल अनुरा का आया है बहुत बढ़ी है बिटा और अनकेडमी जहीं से पढ़ाई की थी तो बहुत ही बढ़ी है बाती फिर तो ओल्राइट सींगेज कैसे सॉल करने है प्लीस बताइए सिंगेज कैसे सॉल करनी है सिंगेज तो देखो अल्टिमेटली ऐसा कुछ नहीं कि सींगेज तो वो क्यआ बुक है उसके अंदर question question को solve करना है ठीक है उसके अपने theory पढ़नी पढ़ेगी तो यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं है कि exercise point of view से आप at least single correct जो है first go में करने की कोश्च कर सकते हैं जब आपका यहां पर कोई topic रहनी है ठीक है आपका यहां पर trigonometry कुछ time giveaway में खता हो जाएगा ठीक है तो उसकाद में आपको नया chapter भी तो start करना रहेगा ठीक है तो I don't think कि आप trigonometry के चलते हुए जब मैं आपको trigonometry पढ़ा रहा हूँ तभी आप पूरी single solve कर लोगे या पूरी अरियन solve कर लोगे ऐसा हो इनी सकता क्योंकि आपको समी तरन टाइम नहीं होता आप आप सीखी रहे हो आप सीखी रहे हो ना तो तब तक आपको यहाँ पर पूरी बुक solve करने का समी मिलता नहीं लेकिन आप यह सोचो कि भई आपके पास में पूरी बुक अगर अभी अभी solve कर लोगे तो दो साल तक क्या ट्रिणोमेटर नहीं करोगे कभी ऐसा थोड़ी होता है कि आपको यहाँ पर रेफरेंस बुक अभी ही solve करनी जब ट्रिणोमेटर पढ़ाया जा रहा है आपको रेफरेंस बुक के at least a decent enough portion solve कर लेना होता है ठीक है तो आप यहाँ पर कोशिच करो कि solve example और जो उसके बीचिस में जो unsolved चीज़े होती है for practice ठीक है वो आप solve कर लेना ठीक है and exercise में से single correct करना केवल ठीक है ताकि multi correct comprehension match the column यह सारी जो चीज़े हैं वो आपकी बची वी रहेंगी for later practice अगर हो पारा है किसी बच्चे से तो कोई मना ही नहीं नहीं ठीक है लेकिन I don't think is a practically possible in most of the cases in 99% of the cases it is not possible ठीक है so don't take it upon yourself कि यार हम से नहीं हो रही है point is किसी से नहीं हो रही है ठीक है है और चलो तो यहाला social question काफे आसा निकला है यहां पर लेकिन यहाला सवाल देखते हैं चलो यह interesting लग रहा है इसके अंदर क्या हो रहा है पहली बात तो इसके नदर एक बात नजर आ रही कि बहुत सारा है कि हम यहां पर जो है arrangement कौन सा इस्तिमाल कर सकते हैं half-angle form इस वाला arrangement इस्तिमाल कर सकते हैं ठीक है so now if you look closely हम यहां पर अंदर से simplification करना start करेंगे यह सबसे अंदर वाला expression है इसमें मैं देख सकता हूं कि two common निकल रहे ठीक है तो एक जो है बहुत बड़ा अंडरूट है उसके अंदर एक और अंडरूट है और उसके अंदर एक और अंडरूट है जिसके अंदर में आपको two common निकालने के लिए बोल रहा हूं so two common निकाल हूं में तो मेरे पास में यहां पर बचे का one plus cost eight theta ठीक है this is a very important question to actually build the concept जो में कबसे बोलने की कोशिश कर रहा हूं ठीक है इस question के बाद में automatically you develop हो जाएगा ठीक है all right so यह जो आपके उसमें one plus cost eight theta वाला arrangement है यह आप कहां से उठाओगे ठीक है अगर आपको यह arrangement उठाना है है तो आपको यहां पे cost to a के formula से ही उठाना पड़ेगा ठीक है so cost to a का भी आप कौन सा formula इस्तेमाल करोगे जिसके अंदर one plus cost to a बन पा रहा हो क्योंकि one plus cost है नहीं हापे तो मुझे one plus cost create करना है तो मैं यहां पे two cost square यहां पे जो भी है उसका आधा हमारे final answer में आता है तो यहां पे अगर 8a है तो हमारे final answer में क्या आएगा 4a आएगा ठीक है आगर यहां पे eight theta है तो हमारे final answer में क्या आएगा four theta आएगा ठीक है that is what we want to understand through this question कि भाई यह formula काफी हद तक universal type के formula है यह लग जाते हैं आगर आप यहां पे arrangement की ही बात करो तो यह arrangement जो है केवल 2a के लिए काम नहीं कर रही है 4a 8a सब के लिए काम कर रही है आपको यह काम करना है कि यार यहां पे जो भी है न उसका आधा यहां पर लिखना है जैसे आप यह बोलते हैं यह formula ज्यादा universal हो जाते हैं ठीक है एंड नाओ वी कन सिंप्लिफाइब इस हापर सिंप्लिफाइब करते जाएंगे एक ही थॉट्ट आपको तीन चार बार इस्तिमाल करना है ठीक है यहां पर one plus cos जब भी होगा तो आप two cos square वाला arrangement इस्तिमाल करोगे इसके अंदर जितना भी एंगल है उसका आधा इस्तिमाल करोगे तो जैसे आप यह करते हो आपके असमीं हापे कितना आगे four आगया है और cos square आगया unroot है तो simplify हो जाएगा बस यहां पर जो है फिर से आपका जो है यह जो idea है कि theta belong करता है zero से लेके five by sixteen का यह आपको help करेगा to actually simplify the unroot क्योंकि आपको पता है यहाँ पर एक दिक्कत होती है वो दिक्कत हम सबको पता है I guess कि unroot of x square जो होता है वो कितना होता है mod x होता है unroot of x square actually x नहीं होता है unroot of x square mod x होता है ठीक है लेकिन अगर आपको पता है कि आपका x positive है if you know कि x आपका positive तो फिर आप यहाँ पर बोल सकते हो कि unroot of x square x ही है tension मतलो mod what के tension मतलो x positive है tension मतलो ऐसे कुछ यहाँ पर हमें बोलना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पर आपका 4 वो तो unroot के बाहर 2,1 के आई जाएगा लेकिन cos square 4 theta जो है cos square 4 theta का जब में unroot लोगा तो यहाँ पर cos 4 theta mod के साथ में बनेगा लेकिन हमारा theta क्योंकि काफी छोटा है तो आप इस अभी भी यह first quadrant के अंदर लाय करने वाला ही angle है ठीक है और that is the reason that is the reason कि आपको यहाँ पर क्या करना पड़ रहा है आपको यहाँ पर basically यह देना पड़ रहा है question बनाने वाले को ठीक है चलो लेकिन यहाँ पर आगे बढ़ते हैं अपने simplification की तरफ तो यह हो जाएगा अपना अंडरूट के अंदर 2 times of sorry 2 plus अंडरूट के अंदर 2 plus और यह simplify हो गया है यह बन गया है हमरे पास में 2 cos 4 theta है ना हमारा पहला अंडरूट यहाँ पर simplify हो गया 2 cos 4 theta में alright next हमारे यहाँ पर फिर से काम जो है फिर से same ही काम करना है तो अब यहाँ पर फिर से ज्यादा explain करने की को 12 and create होना चाहिए so यहाँ पर 2 times of cos square तो हो गई होगा लेकिन 4 theta starting point है तो end point हमारा 2 theta हो जाएगा ठीक है फिर से हाँ पर मैं अंडरूट लोगा अंडरूट लेते समय आप मुझे पताए कि यह positive expression ही बनने वाला है इसलिए अंडरूट के अंदर simplify हो कि यह 2 cos 2 theta बनेगा ठीक है और यह 4 1 के 2 बना और यह cos square के वैसे cos बना and next यहाँ पर फिर से हम इन दोरों मैंसे अब 2 common निकालेंगे इन दोरों मैंसे अगर मैं 2 common निकालता हूँ तो मेरे पसमें फिर से 1 plus cos 2 theta बनता है 1 plus cos 2 theta ठीक है तो यह फिर से कितना हो जाएगा अंडरूट के अंदर यह तो actually वही 2 cos square theta हो गया तो यह क्या हो जाएगा फिर ultimately 2 cos theta हो जाएगा और इसका answer क्या आएगा फिर आपका यहाँ पर D answer आपका करेंट टाएगा ठीक है So next question, let us move on to our next question, let this be the next question, आप बताओ यहाँ पर की a का value क्या होना ची, try करने सारे बच्छा, what will be the value of a? Yes यह दिख रहा है न सारे बच्छा को, a काहाँ पर है, a यहाँ पर है, basically a is some constant which is multiplied with cos 2 theta, so whenever you will simplify this, It is expected कि आपका answer some constant into cos 2 theta आएगा, तो अगर वो constant बता कर लोगे, तो आपको यहाँ पर ABCD में से mark भी answer करते आजाएगा, ठीक है Sir, सिंगेज 11 में करें कि 12 में करें, यह कसा सवाल है, सिंगेज, सिंगेज जो publication है, ठीक है, सिंगेज is not a book, सिंगेज is a publication, ठीक है Similarly, Ariant is a publication, Magra Hill is a publication, बहुत सारे यहाँ पर publications है, ठीक है, ओर रेट तो उनके एक किताब नहीं solve करनी है आपको, 556 किताब solve करनी है, ठीक है, आभी trigonometry की book लो, उसको solve करो फिर algebra पढ़ाय जाएगा, आपको quadratic equation, sequence series, permutation combination, ठीक है, तो उसके अलग से algebra की book आती है, उसको solve करो ठीक है, फिर coordinate geometry पढ़ाय जाएगा, straight line circle, तो coordinate geometry की book आती है, उसको भी solve करो ठीक है, but you are understanding this, कि यहाँ पर 11th के topic है, तो 11th में करो, और 12th के topic जैसे calculus आएगा, differential calculus, integral calculus, vector 3D, इसकी अलग से book आती है, तो उनको आपको अलग से solve करना है, हाँ जी, last 41 year वाले PYQ तो बेटा, आपके पास में विलकुल basic book होना ही चाहिए, है न, and आप यहाँ पर जो है, अलग क्योंकि एक ही साल में आपके multiple months में paper हो रहे है, और एक month में जो attempt है, उसके अंदर multiple, इसमें papers हो रहे है, slots में, ठीक है, so you have a lot of jman questions to solve now, यहाँ सवाल हमें दिख रहा है कि यहाँ सॉल करने में बिलकुल भी परिशानी नहीं आने ची, यह बिलकुल बस unnecessary यहाँ पर जो है 3 theta होता है हमारे पास में 3 sin theta minus 4 sin cube theta, divide करना है sin theta से तो अच्छी बात है कि sin theta उपर भी है, अलग से cancel हो जाएगा, और वैसे यहाँ पर हमारे पास में क्या है, cos 3 theta का formula कितना होता है, 4 cos cube theta minus 3 cos theta, नीचे हमारे पास में cos theta है, और फिर उसका हमें क्या करना है, square करना है, ठीक है, त squaring 3 minus 4 sin square theta, this is what is left after cancellation, और यहाँ पर 4 cos square theta minus 3, तो square open कर लेते हैं, देख लेते हैं, simplification क्या हो रहे है, square open करना को अच्छी बात है, ठीक है, और तो square open करना है, यहाँ पर क्या आएगा आएगा, आपके पस में, 9, फिर आएगा है, यहाँ पर 16, sin की power 4, और उसके साथ में हमारे पस में आएगा कितना, यह 12 होता है, तो 2AB की वाज़े से minus 24 आएगा, minus 24 sin की power 2 theta, ठीक है, यह आपका पहला bracket है, ऐसे आपका दूसरा bracket भी open कर लो, क्या अटेंचन इसकंदर, तो यहाँ पर आएगा, आपके समें 16 cos की power 4 theta, तो यह आजाएगा plus 9 हो, और यह आजाएगा कितना यह 12 है, तो 2AB करने से minus 24 cos square theta बनने वाला है, ठीक है, तो आप यहाँ पर 20 minus का sin है, इसका थोड़ा सा importance है, है ना, क्यूंकि आपके यहाँ पर एक तो 9 और 9 cancel हो रहा है, minus की वज़़े से, ठीक है, next आप यहाँ पर देख सकते हो कि, आपके कौन-कौन से terms merge होंगे, ठीक है, so if 24 वाला है, उसको भी यहाँ पर ध्यान से देखो, 24 वाले की case में यह minus minus क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, तो plus के साथ में cos square theta है, और यह तो minus है अपना, तो यह minus of sin square theta है, ठीक है, एक काम और कर लेते हैं यहाँ पर, यह जो हमारे पास में expression है, इसको a square minus b square से factorize कर लेते ह हम यहाँ पर अलड़ी, अब cos to theta दिखने लगा है शायद, नहीं दिखने लगा है कि है, यहाँ पर बन रहा है, sin square theta minus cos square theta, ठीक है, और वैसे ही आगे जो लिखा हुआ है, 24 times of cos square theta minus sin square theta, तो cos square theta माइनस sin square theta था आपको cos to theta होता ही है न, ठीक है, यह तो आपका 1 होता ही है न, यह यहाँ पर थोड़ा सा tension है, आपको पहले हैं आपर minus common निकालना पड़ेगा, तो आपको हैं आपको cos to theta दिखाई देगा, ठीक है, sin square theta minus cos square theta, cos square theta माइनस sin square theta, आपको cos to theta होता है, तो आपका यह जो 24 वाला term है, 24 वाला term है, वो तो cos to theta ही बन रहा है, लेकिन यह 16 वाला term है, यह minus 16 cos 2 theta बन रहा है, so what we end up with is, 24 minus 16 मतलब 8 cos 2 theta, 8 cos 2 theta, इसलिए आपके हैं पर, जो constant आपको दिख रहा है, multiplication वो क्या है, 8 नजर आ रहा है, तो आपका D answer correct is case, दिख रहा है सर बच्चों को, simple थाना सवाल, कि वाल फॉर्मले का direct application है, nothing else, आचा कुछ बच्चों नहीं हावे, जैसे आरियन है, इसने addition कर दिया है, शायद, ठीक है, आपने addition, minus sign का ध्यान नहीं रखा है, है न, तो आपके हैं पर 40 answer आ रहे, नहीं, यहाँ पर subtraction होगा, और आपका answer 8 आएगा, एक बार फिर से चेक कर लें, yes, all right, 8 cos 2, 8 cos 2 theta, बिल्कुल, ठीक है, एक यह सवाल करने की कोश्च क करते हैं, यह भी काफी अच्छा सवाल है, लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा जो है, मुझे सवाल पढ़के दिखाना पड़ेगा, कुछ तो यहाँ पर गढ़वड हुई है, प्रिंटिंग में, okay, so, let me just try to, decode की यहाँ पर क्या है, if 2 cos theta is equal to x plus 1 by x, यह तो सब को दिख रहे है, multiple angle of theta, यहाँ पर क्या लिखा है, यहाँ पर लिखा है, of the multiple angle of theta, multiple angle of theta मतलब 2 theta, 3 theta, cos 2 theta, cos 3 theta, cosine लिखा है, cosine मतलब क्या है, cos, ठीक है, so, आपको यहाँ पर नीचे आरे जो options है, वो बताने है, कि cos 2 theta, cos 3 theta में क्या आना चाहिए, अरे भोती फर्जी तरीके से पूछा question, है ना, directly पूछ सकते थे, if this is equal to that, if this is equal to that, तो नीचे में से कौन सा सही है, in short यह हमारा question है, ठीक है, अगर यह given condition है, तो A, B, C, D, में से कौन सा आपको यहाँ पर option सही है, यह जल्दी से आप यहाँ पर solve करके बताओ, ठीक है, try करने सारे बचे, हाँ, जी, तो क्या लगता है आपको, अगर कोई आप से यहाँ पर check करने के लिए बोल रहा है, तो आप यहाँ पर देख लो, पहले तो आपके options किस तरीक से create किये गए, ठीक है, हमारे पास में x square प्लस 1 by x square है, हमारे पास में x square प्लस 1 by x square है, तो इन दोर में से कोई एक ही तो इन दोर में से कोई एक ही correct हो सकता है, ठीक है, तो बस हम यहाँ पर बिल्कुल बच्पन में, algebraic identities पड़ी थी, तो शायद इस तरह के सावा हमें सबसे पहले solve किये थे, इसमें परिशाह नहीं है कुछ, इसके अंदर परिशाह नहीं है, गिवन कंडिशन को square कर लो, आगर आप यहाँ पर square करते हो तो आपके इसमें क्या आता है, 4 cos square theta आएगा, यहाँ पर x square प्लस 1 by x square के साथ में 2ab वाले term basically 2 बन जाएगा, because ab का multiplication 1 हो जाएगा, ठीक है, तो क्या करना है अब यहाँ पर, आपको x square प्लस 1 by x square निकालना है, तो इसको left hand side में ले जाओ, आगर आप यहाँ पर left hand side में ले जाते हो, तो x square प्लस 1 by x square कितना आता है, x square प्लस 1 by x square यहाँ पर आजएगा, आपका 4 cos square theta minus 2, यहाँ से एकर आप 2 common निकालोगे, तो हो जाएगा, 2 cos square theta minus 1, तो यह तो कुछ होता है, यह क्या होता है, 2 cos square theta minus 1, क्या होता है, यह cos 2 theta होता है, यह cos 2 theta होता है, ठीक है, so 2 times of cos 2 theta is the correct answer, a is the correct answer in this case, लेकिन question क्योंकि आपका multi correct है, आपको यहाँ पर अभी x cube plus 1 by x cube भी find करना है, but I guess अब आपको सभी बच्चों को clear हो गया होगा कि हाँ पर हमारा next step क्या होना चाहिए, ठीक है, हम अपने original expression को square करनी की जगे, अपकी बार cube करेंगे, हमें निकालना ही cube है न, COD option में, तो cube कर लेते, now again we have the expression x plus 1 by x is equal to how much, x plus 1 by x is equal to 2 cos theta, if I cube both sides, this time we are doing cube both sides, last time हमने क्या किया था, square both sides, square both sides किया था हमने last time, ठीक है, और तो अगर मैं यहाँ पर cube करूँगा, तो यहाँ पर बस एक बार जो है, formula अच्छे से लगाना सीख जाओ, अगर आप यहाँ पर cube करते हैं, तो आपकास में क्या आता है, a cube plus b cube, a cube plus b cube plus 3ab into a plus b, ऐसा आपका basically formula है, a plus b का whole cube का formula यह है, ठीक है, अगर मैं left hand side cube करता हूँ, तो ऐसा यह open होना चाहिए, और right hand side में जो cube है, वो क्या create करेगा, 8 times of cos cube theta, 8 times of cos cube theta, ठीक है, अब यहाँ पर धिहाँ से देखो, कि आप एक जो है, चाला की यहाँ पर कर सकते हो, आप यह बोल सकते हो, यह यहाँ प्लस 1 by x जो यहाँ पर नजर आ रहा है न, वो ही तो 2 cos theta था, तो यहाँ पर डाल, यही तो आपका 2 cos थी रहा था, अगर आप यहाँ पर डाल दोगे तो आपको actually x plus 1 by x, x cube plus 1 by x cube जो चाहिए, वही आ जाएगा, x cube plus 1 by x cube यहाँ पर आपका कितना आ जाएगा, already right hand side में आपका 8 cos cube theta है, आपने यहाँ पर जो basically 3 के साथ में multiply किया, वो क्या बनाएगा, 6 cos theta, तो आप right hand side में ले जाएगा, minus 6 cos theta, है न, अगर किसी को भी ऐसा लग रहा है कि यहाँ पर बीच में जो है, एक-दो step और होनी चाहिए थी, तो आप यहाँ पर अपने नोडू बूग में करते समय, कुछ steps और additional कर सकते हो, ठीक है, no problem with that, A and C are the correct answer, बहुत बढ़ी है बच्चा, यहाँ पर आप यहाँ पर 2 common निकालों, अगर आप 2 common निकालते है तो आपको formula यहाँ पर दिख जाना चाहिए, 2 common निकालके आपके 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 आपर बन क्या रहा है, यह बन रहा है, आपके इसमें 4 cos cube theta minus 3 cos theta and यह formula भी हमें दिख जाना चाहिए कि यह क्या है, cos 3 theta का formula है, ठीक है, तो 2 times of cos 3 theta becomes the correct answer, ठीक है, 2 times of cos 3 theta, 2 times of cos 3 theta becomes the correct answer, ठीक है, So, A and C are the correct answer in this case, ठीक है, and I guess with that, we have done enough practice, and now I can give you one very recent question, J main 2020, अगर आज की यहाँ पर महनत आपने अच्छे से देखी है, और आपने सारे formula समझे है, तो आपको J main 2020 का यह सवाल करते हैं, ठीक है, All right, so this is your homework question, सारे बच्चे इसको एक बार try जरूर करें, ठीक है, थोड़ा सा यहाँ पर मैं extra उमीद लगाए बैठाओं कि आप यहाँ पर थोड़ी सी चीजें decode करोगे, ठीक है, यहाँ पर मैं आपको अगर hint देना जाहूं, तो hint यह है कि this question involves a concept that we have studied in earlier lectures as well, ठीक है, अगर lecture के formals तो देखने ही पड़ेंगे, आपको आज के lecture के formals तो लगाने ही पड़ेंगे, बट पुराने lectures के formals भी आपको यहाँ पर लगाने की जरूरत पड़ेंगे, ठीक है, all right, so all the best, आप try करना है इस question को, है न, अगर किसी नहीं हाँ पर इसके पहले के sessions miss कियो है, तो यहार जा के एक बार जो है, इस link के उपर देख लेना सारे बच्चे, live.me.je के उपर, ठीक है, जहाँ पर आपको पूरा content, access हमने देखे रखा है, ठीक है, DPVs, Parabolas के नहीं हुए है, कोई बात नहीं आप यहाँ पर जो अपने, जो special classes है, उसके अंदर जा के अपने discussions को देख लेन ठीक है, वहाँ पर मैंने कई सारे discussions किये है, YouTube पर नहीं हो पाई, कोई बात नहीं है, हमारे पास में यहाँ पर और भी free resources है, special classes is one of them, ठीक है, and you can definitely take help from those classes as well, ठीक है, alright, तो इस साल कर लेंगे, इस साल कर लेंगे, है न, don't worry, alright, चलो, great, तो आज का session यहीं पर app up करते हैं, कल हम यहाँ पर जो session होने वाला है, बच्चो जे पीपी का, उसके दर हम जे एडवांस की previous year questions discuss करेंगे, ठीक है, actually, actually हो क्या रहा है, कि sequence and series में बहुत अच्छे previous year questions है, and I want to discuss a lot of questions with all of you, ठीक है, but I cannot do it in one single session of PYQ that we decided, when we were thinking about 3.0, हम दे डिसाइड कहा था कि हम यहाँ पर एक session तो कम PYQ का बच्चो के साथ में लेंगे, ताकि उनको एक confidence है कि हाँ यहाँ पर जो हमारे अभी recent PYQ है, हम सभी सभी को actually target कर सकते है, attempt कर सकते हैं, ठीक है, but यह वाला जो particular chapter is के अंदर वाकई बहुत अच्छे previous year questions है, तो what I have done is, I have created JPPs, जिसमें previous year questions मैंने incorporate कर दिए, ठीक है, तो होंगे, ठीक है, so उनको भी आपको देखना है, and मेरी खाल से उसके बाद आपको काफी अच्छा लएगा, हैना सारे questions देखके अच्छा लगना जी आप, ठीक है, आपको यह feel होना जीए कि यह question के अंदर जो भी steps है, सारी steps मुझे पता थी, हैना कल के session में आपको ऐसा feel आने हम अगर वो नहीं कर पाएंगे, तो फिर क्या पाएंगा, ठीक है, just knowing the concepts is not enough, हैना, getting to the answer, that to an exam is very important, ठीक है, तो कल के session में आपको यह पता चलने होले है, कि आपको कितना शान्ती से, जे advance के questions के साथ में dealings करनी पड़ते है, ठीक है, आपको एक एक step में यहापे, जो है, calculation भी करनी पड़ सकते है, आपको यहापे question lengthy भी लग सकता है, आपको हो सकता है कि एक ही question multiple concepts लगते होई नजर आएं, ठीक है, बट मज़ा आएगा आपको, है न, जेए advance के questions करोगे तो काफी मज़ा आएगा, especially in this chapter sequence series, ठीक है, और आप अगर एक अदम आगे बढ़ना चाते हो, आ आपके साथ में Unacademy subscription तो है, ठीक है, जहाँ पर live and interactive classes आपकी होती है, और साथे साथ आपको यहाँ पर पता होगा कि इंडिया के कई सारे top educators एक साथ आपको यहाँ पर accessible हो जाता है, जिनकी classes आप यहाँ भी देख सकते हो, mental download कर सकते हो, उनसे doubt पूच सकते हो, और यह सारे resources क साथ में बचों ने इतना amazing जो है perform करके दिखाया है, आप यहाँ पर Unacademy app को अभी आपने अगर download नहीं किया तो कर लो, और उसके इंदर मेरी profile को जाके follow जरूर कर लेना, ताकि आपके पास में कोई भी class का notification miss नहीं होगा, and साथे साथ आप जब subscription लेना चाहोगे, तो फिर स Samir Life के साथ में आपको maximum possible discount वैसे मिली जाता है, so make sure कि you know all these things before taking the subscription as well, ठीक है, और अगर कोई बच्चे इहाँ पर अभी afford नहीं कर सकता है, वो अगर हमारे साथ में इहाँ पर Unacademy JET योपर ही जुड़े होए हैं, तो उन्होंने बिल्कुल भी tension नहीं लेना है, क्योंकि आपक आपको अलग से कुछ करने की सुरत नहीं पड़ती है, है न, वहाँ पर ही आपको जो है test series मिल जाती है, वहीं पर आपको practice sessions मिल जाते हैं, वहीं पर आपको doubt cleaning sessions मिल जाते हैं, ठीक है, लेकिन आप अगर अभी यहाँ पर Unacademy JET से अपनी पढ़ाई कर रहे हो, तो आपको अ that's what I wanted to convey, so that's it, आज का session यही कतम करते हैं, take care बचो, bye-bye